सफल सोच का सफल जादू डेविड जे स्वाड्स अध्याए एक सफल जीवन की शुरुवात एक सपने से होती है सफल लोग अपनी वर्तमान नोकरी, परिवार, सेहत या आमधनी की तरफ नहीं देखते वे भीड से आगे निकल जाते हैं और एक छोटा परंतु मैतवपूरुन काम करते हैं वे जीवन को उस तरह नहीं देखते जैसा वह है बलकि उस तरह देखते हैं जैसा वह हो सकता है वे देखते हैं कि जीवन कैसा होगा जब वे इसमें मैं जीतूंगा कि लगनशिल वे बुद्धि मतापुरून प्रयास भर देंगे किसी काम में प्रगति तभी हो सकती है जब उसकी संभावनाओं को देखा जाई महान आर्किटेक्ट, भवन निर्माता और निवेसक बड़े शहर की जुगियों और खंडरों की वास्थुगियों को नहीं देखते वे उन जुगियों को नई बस्तियों में बदलने की संभावनाओं को देखते हैं जहां लोग रहें, काम करें और जीवन का आनंद लें हर कमपनी, स्कूल, संस्था और इमारत एक सपना है जिसे किसी ने देखा और रहकिकत में बदला महान जीवन हमेशा एक सपने से शुरू होता है, हर इनसान के पास दो तरह की द्रिष्टी होती है नेत्र द्रिष्टी और मस्तिस्क द्रिष्टी नेत्रद्रष्टी हमें बताती है कि हमारे चारों तरफ कौन सी वस्तुए हैं नेत्रद्रष्टी पुरक्षों, लोगों, इमारतों, पहाडों, पानी, सितारों और अन्य बोतिक व्य मूर्द वस्तुओं की तस्वीर बनाती है नेत्रद्रष्टी बोतिक है मस्तिस्क दरश्टी नित्र दरश्टी से अलग है मस्तिस्क दरश्टी यह देखने की शक्ति नहीं है कि क्या मौजूद है बलकि यह देखने की शक्ति है कि इनसान की बुद्धी के प्रियोग के बाद क्या संभव हो सकता है मस्तिस्क दरश्टी सपने देखने की शक्ती है मस्तिस्क दरश्टी भविश्य की तस्विरे बनाती है वह है घर जिसका हम ख्वाब देखते हैं वे पारिवारिक संबंद जो हम चाहते हैं वह है आमदनी जिसका हम आनंद लेंगे वे छुटियां जो हम मनाएंगे या वह है दोलत जो भविश्य में हमारे पास होगी नित्र द्रश्टी पूरी तरह बोतिक है और सिर्फ वास्त्विक्ता देखती है मस्तिश्क द्रश्टी पूरी तरह मानसिक है और सिर्फ संभावनाई देखती है मस्तिष्क दरश्टी वह दिखाती है जो अभी वास्त्विक या बोतिक नहीं है हम सपने देखने की अपनी मस्तिष्क दरश्टी को किस तरह चूंते हैं इससे हमारी सफलता, हमारी संपत्ती और हमारा सुक तै होता है लोगों की नेत्र दरश्टी एक सी होती है बहुत कम उमर में ही सभी बच्चे वस्त्वों को सपस्ट रूप से देख सकते हैं जैसे लोग, हमारते, सितारे और पानी परन्तु लोगों की मस्तिष्क दरश्टी में बहुत अंतर होता है यानि उन चीजों की मानसिक तस्वीर देखने में जो अभी वास्त्विक या बोतिक नहीं है ज्यादातर लोग बविश्या को मुश्किलों से बरा देखते हैं नोकरी या बिजनस के छेतर में वे एक ओसत कम तनखवा के काम में खुद को जिंदी की उजारते देखते हैं सामाजिक जीवन में उनकी मस्तिस्क द्रश्टी बहुत कम खुशी देख पाती है और यहां उन्हें बहुत बोरियत तथा बड़ी समश्याइन दिखती है और पारिवारिक जीवन में भी वे ज्यादा से ज्यादा सिर्फ एक उबाऊ, सामान्य और समश्याओं से बरा जीवन देखते हैं दूसरी ओर सफलता की दोर बढ़ रहे कुछ स्वपंदर्सी बविश्य को चुनोतियों से बरा देखते हैं वे काम को प्रगती और प्रतिष्टा की राहा के रूप में देखते हैं, जिस पर आगे चलकर बड़े पुरुष्कार मिलेंगे रचनात्मक स्वपंदर्सी सामाजिक सबंदों को उच्छा वर्दक, प्रेरक और खुश्नमा नजरिये से देखते हैं पारिबारिक जीवन में वे रोमांच, रोचकता और खुशी देखते हैं वे एक सुखद और अच्छे जीवन का सपना देखने का विखल्प चुनते हैं हम अपनी जिन्दगी को विजेताओं की तरह जीएंगे या पराजितों की तरह यह इस बात पर निर्वर करता है कि हम अपनी मस्तिश्क द्रश्च्टी का प्रियोग किस तरह करते हैं हम क्या देखने या किस चीज़ के सपने देखने का विखल्प चुनते हैं हम मेंसे हर एक के पास इस्जीवन को स्वर्ग या नरक बनाने की शक्ति है जो इस बात पर निर्वर करती है कि हम इसके बारे में किस तरह से सपने देखने का विकल्प चुनते हैं जो लोग जीवन को स्वर्ग की तरह देखते हैं वे बीजेता होते हैं जो लोग जीवन को नरक की तरह देखते हैं वे पराजित होते हैं कुछ लोग मानते हैं कि उनका भविश्य, तकदीर या किस्मत से तैह होता है ये लोग सोचते हैं कि दोलत, सफलता और अच्छा जीवन पासे फैंकने, पईये के गूमने या लोटरे में खुलने वाले नंबर पर निर्वर होता है कितनी मुर्क तपूर्ण बात है आंकडों के हिसाब से लाटरे में दस लाख डोलर जीतने की संभावना करोडों में एक है लाटरियां उन लोगों को आकरशित करती हैं जो मानते हैं कि सिर्फ कुछ डालर के निवेस से दोलत हासिल की जा सकती है लोटरी या किसी तरह का जुआ उनहीं लोगों को फसाने के लिए चलाया जाता है जो सोचते हैं कि वे तकदीर या किसमत के सारे अमिर बन सकते हैं चाहने और सपने देखने में अंतर होता है चाहना निस्क्रिये होता है चाहना एक आलसी मन और अंजन है इसके पीछे ने तो बुद्धी होती है ने ही प्रियास परन्तु सपने देखने के पीछे परिणाम हासिल करने की कारिय यूजना या एक्शन प्लान होता है जिम चाहता है कि उसे प्रमोशन मिले परन्तु जिम कभी स्वेचा से अत्रिक्त काम करने की पहल नहीं करता क्यों नहीं आजबाते क्या जिम की अधिक धन कमाने की इच्छा कभी याकीकत में बदल पाएगी जाहिर है नहीं मेरी चाहती है कि वह उस अकाउंटिंग फर्म में पार्टनर बन जाई जहां वह काम करती है परन्तु उसके पास एडवांस अकाउंटिंग कोर्स करने का समय ही नहीं है जब दिन में बारा या चौदा गंटे काम करने की जरूरत होती है तब वह अपनी तरफ से मदद करने का कोई प्रस्ताव नहीं रखती वह फर्म के एगराकों को टेक्स बचाने के सुझाओ देने में बिलकुल भी मेनद या कोशिश नहीं करती है परिणाम मेरे की कभी पूरी नहीं हो पाती टीम और सूजन चाते हैं कि उनका अपना सफल बिजनेस हो परंतु वे वीकेंड के मनोरंजन को प्राथ्मिक्ता देते हैं उनका सारा समय पार्टियों सेर सपाटिक और मनोरंजन में ही गुजर जाता है और उनकी चाहत सिर्फ चाहती बनी रहती ह देखिए कोई भी कुछ भी चाह सकता है परंतु सपने देखने वाला जब कुछ चाहता है तो वह उसे हासिल करने के लिए मेहनत करता है आप अपने परिचितों को दोस रेने में बांट सकते हैं वीजेता और पराजित वीजेता सक्रियत सफंतर्स्टी होते हैं वे अपने सफनों को सकारात मत वह बहुतिक उपलबदियों में बदलने के लिए मेहनत करते हैं पराजित निसक्रियत दोस दर्षी होते हैं वे यह मानते हैं कि सिस्टम उनके खिलाफ है और भवीशे भग्यदवरत होता है पराजित लोग दूसरों की बुराई करते हैं जून को प्रमोशन इसलिए मिला क्योंकि उसने बोस के साथ थोड़ा अतिरिक्त काम करवाया फ्रेड को बड़ा आफर इसलिए मिला क्योंकि उसने खरीदार को रिश्वत दी पीट और सारा के पास नई मर्सिडीज है पर शायद उने पांच साल तक इसकी किस्तें चुकाने पड़ेगी विजेता सदभावनाओं से बरहे होते हैं मैं जोन की उपलब्दी पर खुस हूँ वह कड़ी मेनत करता है और उसे पूरुसकार मिलना ही चाहिए बेटी का प्रमोशन यह साबित करता है कि जब कोई बहुत अच्छा काम करता है तो उसे इसका इनाम मिलता है पराजित लोग निराशावादी होते हैं अर्थ व्यवस्ता चोपट हो चुकी है देश कर्ज में डूबा है व्यापारी का ऐसंतुलन के चलते मंदी के बुरे दिन आने वाले हैं इसलिए भविशय के लिए निवेश करने की जंजट में मत भसो जो बड़े सपने देखते हैं वे सोचते हैं इस समय अर्थ व्यवस्ता कितनी ही अच्छी या बुरी हो यह बेहतर हो जाएगी यहां हमेसा होता है मैं एक महान भविशय की कल्पना कर रहा हूँ इसके अलावा मैं देश की अर्थ व्यवस्ता को नियन्तिरित नहीं कर सकता हूँ विजेता उदार होते हैं पैसे कमाने में मैं दूसरों की जितनी मदद करूँगा बदले में मुझे उतने ही ज़्यादा पैसे मिलेंगे दूसरे लोगों के लिए किये गए अच्छे कामों का पुरुस्कार हमेसा मिलता है पराजित लोग बिना कुछ दिये सब कुछ हासिल करना चाहते हैं मैं एक बड़ी कमपनी के लिए काम करता हूँ मुझे ज़्यादा तनक्वा मिलनी चाहिए मैं यहाँ पर दस साल से हूँ कमपनी को मुझे ज़्यादा तनक्वा देना चाहिए एकस्पेंस अकाउंट में गड़बड़ी करो सभी ऐसा करते हैं हालांकि मैं बिमार नहीं हूँ फिर भी मैं तीन दिन की बिमारी की चुक्टी ले लूँगा यहे मेरा अधिकार है विजेता जानते हैं कि दुनिया में मुफ्त में कुछ नहीं मिलता त्याग का मतलब है अपने और अपने प्रियजनों के सुख़द बविश्य के लिए निवेस करना और कड़ी मेनत इनसान को सुखी बनाती है जब हम लोगों को अधिकांस संभावनाओं को विक्षित करने में उनकी मदद करते हैं तो यहे अपने आप में एक बड़ा पुरुसकार होता है कई मैनेजर मुझे बता चुके हैं लोगों को ओसत जिन्दगी से बचाने और उन्हें सफलता का रास्ता दिखाने में मुझे बहुत संतोस मिलता है सेल्जमेन बताते हैं कि किस तरह वे गराहक की मदद करते हैं ताकि वहे अपने बिजनस को नया आयाम देकर उसे लाबदाइक बना सके खेल पर सिक्षक बताते हैं कि किस तरह वे किसी खिलाडी को साहस वे दिसा देते हैं और फिर उसे मशूर होते देखते हैं हाले में मैंने पांचमी कक्षा की एक स्कूल टीचर के सम्मान में आयोजित समारों में भाग लिया यह ऐसा मन्य बात थी क्योंकि यह दिकांस वियसक अपनी पांचमी कक्षा की टीचर की परवान नहीं करते हैं कई बार तो वे उसे पूरी तरह भूल जाते हैं परन्तो इस समारों में सैंक्डों लोग मुझूद थे इन लोगों ने मिस बावर का आभार माना कि उन्होंने उनके लिए कितना कुछ किया था समारों के बाद मैंने मिस बावर से पूछा आपने बच्चों के लिए क्या किया उन्होंने सोचते हुए जवाब दिया मैंने बच्चों को कभी बच्चा नहीं माना मैंने अपने मस्तिस को इस तरह पर शिक्षित किया ताकि मैं यह देख सकूँ कि ये बच्चे फ्यासकता की मंजिल की और बढ़ रहे यात्री हैं ये बच्चे एसे पोदे हैं जो धीरे धीरे परंदु निश्चित रूप से विशाल वरक्ष में विक्षित हो रहे हैं मैंने अपनी शेक्षिनिक जिम्मेदारियों को तीन आयमों से देखा अच्छे माता पिता अच्छे नागरिक और अच्छे करमचारी बनने में उनकी मदद करना इसी मुख्य विचार ने मुझे रहा दिखाई कि मैं उन्हें किस तरह और क्या पड़ाऊं कितना अद्बुत उधरन है यह उससे तो बहुत बेतर है कि बच्छों को सिर्फ बच्चाई माना जाए और यह सोचा जाए कि शिक्षा देना सिर्फ एक नुक्री है मिस्ट बावर ने बच्चों में छुपी संभावनाओं को देखा और उस संभावना को हकीकत में बदलने के लिए मारक दर्शन देने के अपनी जिम्मेदारी समझी सपने को किस तरह बढ़ा करें किसी दूसरे की गती वीदियों को नजर अन्दाज करने के लिए इस तरह की बात कहना आसान है कि उनकी किस्मत अच्छी थी उसमें बेतर खेलने की क्षमता है वह पैदाई सी जीनियस है उसने यह फर्ष पर लेट कर हसल किया या किसी और तरीके से यह बताना कि सफलता किस्मत की वज़े से मिली बहराल सस्तो यह है कि सफलता दूलत और खुशी किस्मत की वज़े से नहीं मिलते सभी उपलब्दियां उन सपनों की वज़े से पैदा होती है जिने साथ सी लोग हकीकत में बदल देते हैं हम जिन बड़ी बड़ी मारतों में रहे रहे हैं, जो करसी उत्पादक हमें अनाज खिला रहे हैं, जो उद्द्योग हमारा मनोरंजन कर रहे हैं, जो संस्ताइं सिक्षा दे रही हैं और प्रेरित कर रही हैं, वे रसनात्मक व्यक्तियों के वीचारों और सपनों से विक्सित ह जब आप किसी सफल बिजनेस, स्कूल, सांसकर्टिक या राजनेतिक संस्ता को देखते हैं तो आप किसी इनसान के सपने को देख रहे हैं जो हकीकत में बदल चुका है रचनात्मक सपनों की बदोलत ही सुखी परिवार संभव होता है जीवन को बगेचे की तरह माने एक समय था जब कैलिफोर्निया की वादियां रेगिस्तान थी परंतो सुपन दर्शियों ने इस बेकार भूमी को संचित क्षेतर के रूप में देखा जहां लोगों के लिए उप्योगी अनाज हुगाया जा सकता था जिनोंने यह जमीन खरीदी वे अपने सपने पर मेनत करके माला माल हो गई सफल लोग वे होते हैं जो अपने सपने को दूसरों द्वारा चाही जाने वाली सेवा और सामान में बदल देते हैं किसी सपने को सफलता तक विक्षित करना बगीचे को विक्षित करने की तरह है इसमें च्छे कदम सामिल है नमबर एक अपने सपने का बीज चुनिए नमबर दो उस बीज को स्विकार करने के लिए अपने मस्तिस को तैयार कीजिए नमबर तीन, अपने सपने का बीज बोईए नमबर चार, अपने सपने के बीज को खाद पाने दीजिए नमबर पांस, अपनी उर्जा को एकागर कीजिए मैं करके दिखाऊंगा, कप्रियोग कीजिए नमबर छे, समय से अपने लिए काम करवाईए पहला कदम अपने सपने का बीज चुनिए जिस तरह अच्छी खेती के लिए मक्का का बीज सावदाने से चुनना मैतो कुर्ण है उसी तरह अच्छे जीवन के लिए सपने का बीज समझदारे से चुनना चाहिए बीज हमेशा अपनी तरह के फल देते हैं गेहूं की बीच से हमेशा गेहूं की फसल मिलती है, मक्का की नहीं, निम्बू के बीजों से निम्बू के पेड़ मिलते हैं, आडू के नहीं, सपने का बीज भी अपनी प्रकृति के फल देता है, किस सपने का बीज बोया जाई, यह है फैसला करते समय, आपको खुद से दो एहम सवाल पूछना चाहिए, मैं क्या करना चाहता हूँ, इसमें कितने लाव की संभावना है, दूसरों की सेवा के बदले में, मिलने वाला लाव आपका पुरुषकार है, बिजनस में हम अच्छे सामान और सेवाओं को उचित कीमत पर देकर लाव कमाते हैं, बिजनस के जैसे स्कूलों और सेवावावी संस्ताओं में लाव के माइने बदल जाते हैं, लाव का मतलब यह हो सकता है कि कितने लोगों को सिखाया गया था, या बेहतर डंग से जीने में उनकी मदद की गई, किसी चर्च के लिए लाव का मतलब यह हो सकता है, कि उसने कितने लोगों की मदद की किसी परुपकारी संस्ता के लिए लाव का मतलब यह हो सकता है कि उसने कितने गरीबों को भोजन कराया किसी ट्रेड एसोशेशन के लिए लाव का मतलब यह हो सकता है कि उसने अपने सदश्यों की कितनी सेवा की लाव हमेशा हमारे द्वरा की जाने वाली भलाई का पैमाना है आपका सबना चाहे जो भी हो यह बात तो तैह है कि आप अधिक्तम लाव की फसल पाना चाहते हैं क्योंकि लाव से ही परिणाम तोले जाते हैं संभावना बहुत मैतोपूर्ण है हर व्यक्ति में कई योग्यताई होती है अच्छे जीवन की एक पूंजी है आपकी स्रेश्टम योग्यता को चुनना और उसे विक्सित करना दुखी जीवन का रास्ता वह काम करना है जिसके बारे में हम जानते हैं कि वह गलत है कोई महिला चित्रकार किसी पेंटिंग के बदले में 25 डोलर हासिल करके बहुत खुश हो सकती है क्योंकि वह जानती है कि उसकी मेनत से दूसरे की आत्मा को सुख मिलेगा जब आप सपने का चुनाओ करें तो खुद से पूछें मेरा सपना पूरा होने से दूसरों को कितनी संतुष्ट अगतिवीदियों को उर्जा वैदिसा देता है और स्कोर रखने का तरीका है एक तरफ पैसा स्कूल तथा अस्प्ताल बनवाता है और हमारी सरकारें चलाता है दूसरी तरफ पैसा अपराद बढ़ाता है विश्वस्त पदों पर बैठे लोगों को रिश्वत खोर बनाता ह और सरकार शिक्षा तथा चर्च के कुछ सद्शियों को बरहष्ट करता है मैं क्या करना चाहता हूँ सफलता बहुत आसान होती है अगर हम किसी स्टोर में जाकर दुकानदार से यह कह सकते एसे सपने का बीश दीजी जो मुझे गारंटी से सफल और अमीर बना दे परंतु ह अमेसा नहीं कर सकते सपनों के वीज बाजार में नहीं बिकते नए ही उन्हें विरासत में हासिल किया जा सकता और ना ही उदार लिया जा सकता ना ही किसी दूसरे को हस्तांतरित किया जा सकता है दोस्त माता पिता और सिक्षक लक्षक के बारे में सुझाओ दे सकते हैं परं बिजनस में धेर सारी दूलत कमा सकता हूँ, यह सवाल किसी रोसनी वरे दिन में यह पूछने की तरह है, सूरज की रोसनी कहा है, या समुन्दर में किसी जहाज के डेक पर खड़े होकर यह पूछने की तरह है, पानी कहा है, पैसा कहा है, इस सवाल का जवाब है, हर तरफ, अ जादातर संगीतकारों की आमदनी कम है परंतो कुछ संगीतकार हर साल करोडों कमाते हैं। इसी तरह आम तोर पर पादरियों को कम वेतन मिलता है परंतो कुछ को बहुत अधिक धन मिलता है। कई छोटे बिजनस मालिक बहुत कम कमाते हैं परंतो कुछ अमीर बन जाते हैं और उन्हें आशा से अधिक पुरुषकार मिलते हैं। आर्थिक अफसर के संदर्ब में कहा जाए। तो कोई व्यवसाई किसी इनसान को अमीर नहीं बनाता। इनसान खुद अपने आपको अमीर बनाता है। सपने का सबसे अच्छा बीज वह है जिसे आप अपने दिमाग से बाहर ने निकाल सकें। ऐसा विचार जो कभी आपका साथ ने छोड़े। ऐसा उदेश्य या काम जिसमें आप डूब जाएं और दिवानगी की हद तक पहुँँ जाएं। आदर सपने का बीज वह काम है जिसे किये बिना आप रहे ना सकें। दूसरा कदम उस बीज को स्विकार करने के लिए अपने मस्तिस्क को तैयार कीजिए। हर माले जानता है कि बीज बोने से पहले जमीन को कितनी अच्छी तरह से तैयार किया जाएगगा बीज उतने ही अच्छे होगेने। जिस तरह जमीन पोदे के लिए है उसी तरह आपका मस्तिस्क सपने के लिए है। सपने के बीज को स्विकार करने के लिए आपका मस्तिस्क जितनी अच्छी तरह से तयार होगा आपके सपने की जड़े उतनी ही अच्छी तरह से जमेंगी अच्छी तरह से तयार जमीन कहती है मैं बीज को स्विकार करती हूँ सपने के लिए तयार मस्तिस्क कहता है मैं सपने को स्विकार करता हूँ मैं इसके लिए तयार हूँ अपनी स्वपन मशिन पर गरव कीजिए आपका मस्तिस्क जहां आप अपने सपने को बोते और पालते हैं अनूठा है पूरी स्रेश्टी में ऐसा कोई नहीं है जो आपकी तरह दिखता, बोलता, चलता और सुचता हो इस बात पर खुश हों अनुठे होने का आर्थी यह है कि जिस अपने कुआभा की कदमें बदलना चाते हैं उसके लिए आपके पास सर्वेस्रेश्ट सोपन मशीन है किसी सत्तादारी व्यक्ति की जगह होता जो लोग ऐसा कहते हैं वे अपने महान उपार को नजर अंदास कर रही है अनुठाबन यह हो सकता है कि आप अमेरिका के राष्टबती के साथ उसका पद बदलना चाहें परन्तु आप निश्चित रूप से जिन्दगी की अदला बदली नहीं करना चाहेंगे अपने जीवन को पसंद करना एक अच्छी बात है आपके उदेश्यों के लिए आपके पास सर्वेस्रेश्ट स्वपन मसीन है अपने मस्तिस को PMA Positive Mental Attitude यानि सकारात मानसिक नजरिये के द्रवे से दोई आपके हाथ और चेरा धूल की चड़ और घ्रीस की वज़े से गंदे हो जाते हैं कुछ समय बाद हताशा, हार और निराशा की वज़े से आपके मस्तिस्क में भी गंदगी जमा हो सकती है जिस तरह बोजन करने से पहले हमें अपने हाथ दोने की जरूरत है उसी तरह सपने पर काम करने से पहले हमें अपना मस्तिस्क दोने की जरूरत होती है अपने सपने की जड़ों को मजबूत करने के लिए आपको उन यादों को दो कर साफ कर देना चाहिए जो आपको पीछे दकेल रही है जैसे वह समय जब आपने कोई काम करने की ऐसा फलकोशिस की थी जिस वज़े से आप मुर्क साबित हुए और अप्मानित हुए या वह समय जब आपने बिजनेस, विवा या निवेस में हार का सामना किया हो अपने मस्तिस को साफ करने के लिए उस पर पी-ए में दरवे छिड़के यानि अपनी सफलताओं और उपलबदियों के सकारात्मक मानसिक नजरिये के विचार सोचे वह परसंसा याद करें जो आपको अपने पसंदिदा लोगों से मिली या वह जीत जो आपने हासिल की अपनी पराजय की तरफ सिर्फ सबक सीखने के लिए देखें फिर उसे भूल जें नकारांदमक यादों को दोकर मिटा दें अपना सपना निरोगी भूमी में बोई अपने सपने की सेर का ब्रोशर तयार कर लें कल्पना करें कि कोई दोस्त आपको और आपकी पत्नी को मोस्को की यात्रा पर चलने का सुझाओ दे रहा है परंतु वहां जाने में आपकी कोई दिल्चस्पी नहीं है उसकी कोई बज़े नहीं है आप बस यूहीं नहीं जाना चाहते हैं फिर आपका दोस्ता आपको मासकों के इतिहास, संस्कृती, प्रिती रिवाज, मनोरंजन और सामाजिक समश्यों की तस्वीर दिखाता है। और कुछ समय बाद आप जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। हम किसी चीज के बारे में जितना अधिक जानने लगते हैं, उसके बारे में हमारी जिग्यासा उतनी ही बढ़ जाती है। हमारा मस्तिस्क भी हमारे सपनों को इसी तरह से स्विकार करता है। आपके पास अपने सपने की तस्विर जितनी सपस्ट होगी, आप उसके बारे में उतने ही अधिक उत्साई होगी। सपने को स्विकार करने के लिए मस्तिस्क को तयार करने का एक जरूरी हिस्सा है। अपनी बोतिक द्रस्टी से सपने को पूरी सपस्टता से देखना। उस विशविदेले या स्कूल का ब्रह्वण करें, जहां आपका सपना सच होगा। अपने दम पर कोई नया करियर या बिजनस शुरू करने का सपना देख रहे हैं। इसके बारे में जितना संभव हो, उतना अध्यन करें। उस करियर या बिजनस में काम कर रहें लोगों से बात करें, अपनी योजना को कागज पर लिख लें, पहले तो बड़ी तस्वीर, इसके बाद विश्तरत विवरान आपनी मस्तिस्क दरस्टिका प्रियोग करके, अपनी मस्तिस्क को तयार करें, ताकि वह महान सपने के बीज क को विक्सित कर सके तीसरा कदम अपने सपने का बीज बोई ये सावदानी से चुने गए बेहतरीन टमाटर के बीज के बारे में सोचिए इस छोटे से बीज में 25 पॉन फल देने की संभावना छुपी है एक बीज आसानी से अपने वजन से 10 लाग मुना अधिक वजन के फल पै आने जाई यही महान सपनों के साथ होता है धन कमाने बिजनस खड़ा करने समाजिक समस्चें सुल जाने या जीवन को बेहतर बनाने के लिए दुनिया के सरवस्रेस्ट विचार भी विर्थ हैं जब तक कि उन्हें बोई आने जाई और जब अच्छी तरह से तयार किसी मस्त कोका कोला तक हर महान व्योसाई कभी सिर्प एक विचार था जिसे बोया गया इनकी दोलत एक विचार से पैदा हुई जिस पर मेहनत की गई हमारे चारो तरफ ऐसे लोग हैं जो काश मैंने इसा किया होता कि बिमारी के सामने हार मान लेते हैं यह बिमारी कई रुपों में मिलती है निवेस के बारे में चर्चा करते समय लोग कहते हैं काश मैंने दस साल पहले अमुक शेर खरीद लिये होते ही मेरी छटी इंदरी ने मुझे फलां कमपनी में निवेस करने को कहा था परन तो मैंने इसा नहीं किया जिन लोगों ने अपने सपने को नहीं बोया तो बिजनस शुरू करने की बात करते समय कहती है मैं 1980 में अपना बिजनस शुरू करना जाता था परन्तु मेरे सामने कुछ परिशानिया थी या जब मैं पीछे पलट कर देखता हूँ तो मैं अमुक आउसर का लाब ने उठाने के लिए खुद को लानत बेशता हूँ करियर के बारे में चप्चा करते समय आप अक्सर लोगों को यह कहते वे सुन सकते है कि किस तरह उन्होंने अपने सपने की संभावना को मर जाने दिया मैं अपना खुद का बिजनस खड़ा करना चाहता था परन्तु मुझे रास्ता साफ नजर नहीं आ रहा था या बहुत पहले मैं दरसल कम्प्यूटर लाइन में जाना चाहता था परन्तु फिर मैंने सोचा कि कम्प्यूटर का फैशन सिर्फ कुछ समय तक ही रहेगा काश मैंने ऐसा किया होता कि बिमारी उतनी ही आम है जितने की जुकाम बुद्धि माने से बरी एक पुरानी काहावता है बोले या लिखे जाने वाले दुखत शब्दों में सबसे दुखत शब्द है ऐसा हो सकता था इसकी वज़े से उन लोगों का जिवन निरासा जनक हो जाता है जिन के पास महान विचार तो होते हैं परंतू बे उन्हें मर जाने देती हैं सपनों को हकीकत में बदलने के लिए यहां पर दो योजनाई हैं नमबर एक सपना बोई ये करम कीजिए अभी शुरू कीजिए आज मुझे एक कार डिलर ने फोन करके आगरे किया कि मैं उसकी कंपनी के सर्वस रेष्ट वर्स के समारों में उसके सेल्स टाप के सामने भासन दूँ उसने मुझे से कहा आठ साल पहले मैं पूलिस अबसर था नोकरी ठीक ठाक थी परंतु कम तनक्वा राजनेतिक और नकारात्मक माहूल मुझे पर बुरा असर डाल रहे थे एक वीकेंड में मैंने आपकी पुस्तक दे मैजिक आफ तिंकिंग बे पढ़ी और अध्याई दस काम में जुटने की आदत डालिये का एक वाक्या पढ़ा सोंवार के सुबह मैं अपने बोस से मिलने गया और अपना इस्तिफा दे दिया मैंने फैसला कर लिया कि अगर मुझे इस जीवन का आनंद लेना है तो मुझे अभी शुरू करना होगा मैंने एसा ही किया और शिर्फ आठ साल में ही मैं आर्थिक रूप से सोतंत्र हो गया जब हम अपने सपने को सच करने के लिए मेहनत करते हैं तब एसा ही होता है कोलेज जाकर डिग्री हासिल करना चाहते हैं आप ही शुरू कीजिए आपको लग रहा है कि आप अपने नोकरी में प्रगती नहीं कर रहे हैं आप ही अपने वरिष्ट अदिकारी से बात करें, करज में गले तक डूपे हैं, अभी हाल अपनी आर्थिक स्तितिका विशलेशन करें. नंबर दो, अपने सपने को बोने के लिए आदर स्तितिका इंतजार ने करें. बच्मन में खेती करते समय मैंने जब शीख लिया था कि बुआई की इस्तितियां कभी आधर्स नहीं होती बीज बोने के लिए मوسم या तो जरूरत से थोड़ा नम होता था या फिर थोड़ा ज्यादा सुखा या तो यह थोड़ा जल्दी होता था या फिर थोड़ी देर हो चुकी होती थी मुझे याद है एक बसंद में मेरे पिताजी ने कहा था हमने आज तक मका इतनी देर में कभी नहीं बोई है और हमें शायद अच्छी फसल नहीं मिले परन्तु हमने इस समय मका नहीं बोई तो हमें बिलकुल भी फसल नहीं मिलेगी इसलिए जब के पलाइनवादी बाक्यों पर साबदाने से गोर करें जैसे मैं अपने सपने पर काम करना तब शुरू करूंगा जब अर्थ वे उस्ता सुदर जाएगी या जब मैं कर्द से बाहर निकल लाऊंगा या जब छुटियां खत्म हो जाएगी या जब अमुक ऐसा काम कर लेगा याद रखें एक वक्त ऐसा आएगा जब आगे होंगी चौथा कदम अपने सपने के बीज को खाद पाने दीजिए अपने टमाटर के बीज के बारे में थोड़ा और सोचिए बीज बेहतरीन है जमीन अच्छी तरह से तयार है और आपने बीज बो भी दिया है पर अच्छे सुआद वाले टमाटर उगें और डेहर सारी उगें इसके लिए इस बीज को पोशन की जरूरत है सूरज की रोशनी, खाद और पानी की आपके सपने के बीज को भी पोशन, कलपना, प्रोटसाहन और विचार की जरूरत है ताकि वह विक्सित हो सके और आपको दोलतमंद बना सके सरकारी आंकडों के अनुसार हर साल बीस लाख बिजनस शुरू होते हैं मैं आपको एक दमपती टाम और सूजन के बारे में बता दूँ जो एक मल्टी लेवल मार्केटिंग बिजनस में आर्थिक सुतंतर था और समरदी के अपने सपने को विक्सत कर रहे हैं सूजन ने इसे इस तरह से बताया हमने फैसला किया कि इस मूलबूत विचार में जिसे आपने सपने का बीज कहा है वे सारी संभावनाएं थी जो हम चाथते थे हमने दूसरे लोगों को इसमें सफल होते देखा और वे हमसे ज़्यादा स्मार्ट या बेतर नहीं थे इसलिए हमने फैसला किया नहीं हमने संकलप किया कि हम अपने बीजनस को सफल बनाएंगे हमने हर रात को तीन गंटे बीजनस के लिए अलग निकाल कर रख लिए और हर विकेंड में आठ गंटे समय निकालने के लिए हमें त्याग करना पड़ा वे हंस्ते वे आगे बोली हमें टीवी बॉलिंग आदी छोड़ने पड़ी जिसमें हमें वैसे भी कोई मज़ा नहीं आ रहा था हम इस बिजनेस में सब्ता में कम से कम एक बार लोगों से आमने सामने मिले और अपने ग्रूप लेडर से फोन पर बातें की जितनी बार कर सकते थे हमें उन लोगों से बहुत उपियों की विचार मिले जो इस बिजनेस में बहुत अच्छा परदसन कर रहे थे जब भी हमारे सामने कोई समझे आती थी हम मदद मांग लेते थे और इसमें हमें थोड़ी सी उम्मीद की रोशनी और परोटसान दिया जिसकी हमें जरूर थी हमने अपने खाली समय का एक एक मिनट बिजनस फैलाने में लगाया हमने बैटकों वैसे मेनारों में भाग लिया और अपने बिजनस को उतनी ही सावदाने से पाला पोशा जितनी सावदाने से हम अपने दो बच्चों को पालते हैं टाम ने मुझे बताया कि बिजनस के पहले साल में उन्हें 31,000 डालर की कमाई हुई परंतु मुख्य मुद्दा यह है है कि वे अपने बिजनस को सफल बना रहे थे इसकी देख बाल करके इसे पोसन दे कर ताकि यह सफल बन सके सबक एक बार सपने को बोने के बाद इसे पोसन दे सेमिनारों में भाग लें अगर जरूरी हो तो कोलेज जाई ट्रेड एसोशेशन के सदश्य बने सफल लोगों से बात करें पढ़ें सफलता की मान सिक्ता वाले दूसरे लोगों की मदद लें मानविय सबाओ का एक पुराना नियम है एक जैसे पंक वाले पक्षी एकठे उड़ते हैं यह नियम हमेशा सही है इसलिए अगर आप बहुत कमाना चाते हैं और दोलतमन बनना चाते हैं तो एसे लोगों के साथ जुड़ें जिनकी आमदनी बहुत जादा हो अगर आपके दोस्तों के सुमूँ में ऐसे लोग हैं जो ओसत जिन्दगी से संतूष्ट हैं जिनके जीवन की फिलासपी है जो किस्मत में होगा वही मिलेगा तो समय के साथ आप भी वैसा ही बन जाएंगे आपका सपना मर जाएगा आपकी दरश्टी धुंदली हो जाएगी और आपकी अध्यात्विक मरती हो जाएगी इसका उदाहन देखिए मान लेजिए आप अपने ओसत मित्रों को बताते हैं कि पांच साल के बीतर आप हर साल दो लाग डालर कमाने जा रहेंगे आपके साधान दोस्तों आप पर हंसेंगे वे आपको बताएंगे कि आप नादान है मुरख है यहीं नहीं वे अपने दूसरे दोस्तों को भी मज़े लेकर बताएंगे कि आप कितने मुरख है जो सोच रहे हैं कि आप इतना सारा पैसा कमा सकते हैं परन्तु अगर आप उन लोगों को अपनी योजना बताएंगे, जो दो लाग डालर परती वर्स कमा रहे हैं, तो वे कहेंगे, बहुत बढ़िया, यह बहुत अच्छी बात है, मैं इसमें आपकी किस तरह मदद कर सकता हूँ? इस बात का ध्यान रखें, जो लोग सफल नहीं हो पा रहे हैं, वे यह नहीं चाहते कि आप सफल हों, वे चाहते हैं कि आप उसत जिन्द की जीएं, क्योंकि इससे उन्हें अपने बारे में कोई शिकायत नहीं होगी, दुख में संगी साथी अच्छे लगते हैं, इसलिए हम क सफल हो जाएं, अगर आप सफल हो जाएंगे, पैसे कमाएंगे और अच्छे जीवन का अनंद लेंगे, तो इससे वे ऐसा हज़ हो जाएंगे, इसा करके आप उनके समू के साथ विश्वासगात करेंगे, जबकि अगर आप ऐस सफल होंगे, तो आपके ओसत मित्र आपके ब बांटने के लिए बहुत कुछ है अपने सपने को बड़ा करते समय अपने आपको सकारात्मक लोगों से गेर ले सकारात्मक लोग चाते हैं कि आप जीते हैं सफलता हासिल करें अच्छे जीवन का आनंद ले वास्तविक संतुष्टी प्राप्त करें और दूसरों के जीवन में योगदान दे दूसरी तरब नकारात्मक लोग चाते हैं कि आप जीवन में अपनी वर्तमान स्थिती को स्विकार करें बोरियत और ओस्त दरजे के साथ संतुष्ट रहें कम आमदने में गुजरा करें और उन पुरुसकारों से बन्चित रहें जो दूसरों की मदद करने के लिए मिलते हैं खर्पतवार और इलियों को दूर रखें आईए हम दुबारा आपके तमाटर के पोदे की तरफ चलते हैं अगर सूरिय की उरजा, पानी और पोशन के लिए इसे खर्पतवार से मुकाबला करना पड़े तो इसकी फजल कमजोर होगी और मौका पाते ही इलियां इसे कुतर जाएंगी और नश्ट कर देंगी आर्थिक सवतंतर ताका आपका सबना भी खर्पतवार और इलियों को अपनी तरफ आकर्शित करेगा यह काम नहीं करेगा तुम अपना समय वरबाद कर रहे हो जैसी बातें कहे कर आपके नकारातमक दोस्त खर्पतवार के बीजबो देंगे इतने बड़े सपने देखने पर कुछ मित्राप का मजाक उड़ाएंगे कई लोग आपकी तरफ आज के लिए जीयो का परलोबन भी उचा लेंगे आपके सपने को खत्रे में डालने के लिए इलिया भी आ जाएंगे हो सकता है कि किसी दोस्त के मन में आपसे पैसा उदार लेने के इच्छा जाग जाए या फिर वहे आपको किसी बेतर अवसर की खोज करने के लिए प्रेरित कर देए इसके अलावा मीडिया की तरफ से भी खर्पतवार और इलिया आएंगे इस बात के लिए तैयार रहें कि आप पर नकारात्मक ख़बरों की बंबारी होगी और यह खबरें बिजनस अर्थ बेरस्था व्यपारी के सफलता हो संसत्की जांस और टेक्स कानून में परिवर्तन के बारे में होगी नकारात्मक लोगों से खुद को अलग करने के लिए बहुत कोशिस करने पड़ेगी परन्तु यह लगवक तैय है कि अगर आप सफलता की मान सिकता वाले लोगों के साथ जुडेंगे तो आप दोलत्मन बन जाएंगे इसलिए किसी समय यह है फैसला करें कि जिन लोगों के साथ जुडें आप उनकी हर दिन जांच करेंगे ऐसे लोगों से खुद को दूर कर लें जो हर चीज़ के बारे में बुरी बात करते रहते हैं और आपके सपने की मोच चाते हैं पांचवा कदम अपनी उर्जा को एकागर कीजी मैं करके दिखाँगा कप्रियो कीजी फुटबाल मैच के कोच विन्स लामर्डी का परसिद कथन है आदर्स रूप से एनुसासित इच्छा सक्ती को कोई भी थाकत नहीं रोक सकती उनके जीतने के रिकार्ड ने एक काहवत में गहरा अर्थ बर दिया जहां चाह वहां रह कोच लामर्डी का उतकर्स योगदान यह था कि उन्होंने यह दिखाया कि इच्छा सक्ती क्या कर सकती है यह नहीं सिर्फ फुटबल मैच जीत सकती है बलकि जिन्दगी के मैच भी जीत सकती है जीत आती है जब आप सोचते हैं मैं जो चाहता हूँ पाकर रहूँगा जीत तब नहीं आती जब आप सोचते हैं मैं कुछ पाना चाओंगा देखिए किसी इनसान का सबसे सशक्त संकल्प होता है मैं करके दिखाऊंगा जब आप ठान लेते हैं मैं करके दिखाऊंगा तो आपका मस्तिस्क दो आस्चरे जनक काम करता है पहला यह आपको बताता है कि किस तरह अपने सपने को सच किया जाई और दूसरा मैं करके दिखाऊंगा का संकल्प आपको आवशक शक्ती देता है इसे इस तरह से देखें आपकी सारी मस्तिस्क शक्ती आपकी सारी मानसिक शक्ती मैं करके दिखाऊंगा वाले मानसिक हिस्से में है आप अपने सपने को जितनी गहराई से अपने मस्तिस्क में रोपेंगे उनका साकार होना उतना ही तै है अगर आप सोचते हैं मैं जो घर चाहता हूँ उसे खरीद कर दिखाऊंगा तो पैसे का सुरोत अपने आप पर कट हो जाएगा अगर आप सोचते हैं, मैं अपने बिजनस के विचार को हकीकत बना कर दिखाऊंगा, तो इसे करने का तरीका अपने आप सामने आ जाएगा अगर आप सोचते हैं मैं नोकरी में प्रमोशन लेकर दिखाऊंगा तो आपके सामने ये हैस्पस्ट हो जाएगा कि आपको क्या करना है एक बार मैं करके दिखाऊंगा कि इच्छा सकती आपके पूरे नियंतरन में आ जाई तो फिर मैच जीतना, पैसे कमाना, आपका पसंद दिदा जीवन साती पाना, सुनाओ जीतना यानि आप जो चाते हैं उसे पाना आपके लिए आसान हो जाएगा हर इनसान के मस्तिस्क में दो पहलू होती है मैं कोशिश करूँगा का पहलू और मैं करके दिखाऊंगा का पहलू जब कोई कहता है मैं कोशिश करूँगा तो इसका मतलब होता है मैं प्रक्रिया तो पूरी करूँगा परन्तु मुझे यकीन है कि मैं ऐस अफल हो जाऊंगा मैं कोसिस करूंगा वाले लोग अवचेतन मन से हार के बारे में पहले से सोच रहे हैं वे हारने के बाद बचाओ के रास्ते या अच्छे से बहाने के बारे में सोच रहे हैं जो सेल्जमेन अपने मैनेजर से कहता है मैं मिस्टर ब्राउन से मिलने की कोसिस करूंगा नहीं जानता की कैसे परंतु मैं यह करके दिखाऊंगा। वहें नहीं सिर्फ मिस्टर ब्राउन से मिलेगा बलकि मिस्टर ब्राउन को कुछ बेच कर भी आएगा। सबक किसी भी सपने दोलत प्रसंसा बिजनेस में सफलता को हासिल करने के लिए लक्षा के प्रती पूर्ण समर्पन की आवशक्ता होती है। को ही समान उम्र के हैं। कोन जितेगा। वहें खिलाडी जिसमें अधिक संकल्प शक्ती होगी। कोलम्बस ने नई दुनिया खोजी। क्यों। उस समय कम से कम सो समुदरी कप्तान उतने ही योग्य थे। उन में से कई तो अंजान समुदर में पस्चिम की और यात्रा करने के बारे में विचार भी कर रहे थे। फरक शिर्प यह था कि कोलम्बस ने फार इस्ट का शोटकट खोजने का द्रड़ संकल्प कर लिया। दो दसक से भी अधिक समय तक उसने अपने उर्जा को समुदरी अभियान पर जाने पर एकागर किया। साल्स लिंडबर्ग पहला पाइलेट नहीं था जिसने मन में अंटार्क्टिका को भिना रुके अकेले पार करने का विचार कवाया। पर उसकी सपने की मशीन उसकी उड़ने वाली मशीन से कहीं बेहतर थी उसके संकलब ने उसे पहला पाइलिट बनाया और उसका नाम दुनिया में मशूर हो गया बान बान सबसे स्मार्ट या सबसे अच सिक्षित राकेट इंजिनियर नहीं था परंतु वह सबसे समर्पित, निश्टावान और प्रेरित राकेट इंजिनियर था और उसने चंदरमा पर हमारी विजे में मुख्य भूमिका अदा की अमेरिकी जंडा चंदरमा पर हमेशा रहेगा क्योंकि उसके सपने ने दूसरे इंजिनिरों की कलपना और अन्तताय विस्व की कलपना को प्रेरित किया कौन जीत रहा है टीपी या जेई दो लोगों पर विचार करें टेड़ पी और जॉन ई दोनों की ही उमर 35 की लगबग है किसी भी पारंपरिक पैमाने से ट्रेड का IQ चोटी के एक प्रतिसत लोगों के बरावर है उच सिक्सित ट्रेड के पास PhD की डिगरी है वह है आकस्टक और स्वस्थ है अपने विवास से खुश है और उसकी एक प्यारी सी बेठी है ट्रेड की रूचिया बोतिकी से बास्केटबाल और विस्थ की राजनितिक तक फैली हुई है ऐसा लगता है जैसे यह ऐसा आदारन रूप से सफल वेक्ति का वरणन हो कलत टेड एक messy ऐलेक्टोनिक्स इंझिनियर है जिसने 6 साल में 4 नोकरिया बदली है टेड कहीं नहीं जा रहा हर नोकरी से निकाले जाने का कारण एक ही होता है टीपी बहुत ज़्यदा प्रजेक्ट में शामिल हो जाता है टेड बहुत ज़्यदा प्रोजेक्ट्स में शामिल हो जाता है कभी किसी प्रोजेक्ट को पूरा करके नहीं दिखाता अद्बूत इंचान परंतु वह गेंद को गोल में नहीं डाल पाता समश्या टेड अपनी उर्जा को एकागर नहीं करता उसका मस्तिस्क कभी पूरी तरह एक जगह नहीं रहता दूसरी तरफ जोन ई उपर से टेड की तुलना में बहुत कम योग्य नज़राता है जोन की समान्य बुद्धी है उसके पास कोई डिगरी नहीं है उसका वजन जाता है और वह बहुत कम पड़ता है एसा लगता है जैसे जोन साधारन होगा गलत जान और उसका परिवार खुश है जोन का अपना खुद का विजनस है वह डिलरों को खेल की नोकाईं बेशता है और हर साल धाई लाक डालर से अधिका नगद मुनाफ़ा कमाता है जोन की सबलता का रहशे क्या है उसे नाओं से प्रेम है वे किस तरह बनाई जाती है वे क्या कर सकती है उनका प्रियोग कैसे करना चाहिए और उसका विस्वास है कि हरा आदमे के पास कम से कम एक नाओ होनी चाहिए जान के घर के हर कमरे में आपको एसा फरनिचर लेंप या पेंटिंग मिल जाएंगी जिससे नाओं के प्रती उसका प्रेम परकट हो टेड और जान के बीच मुख्य अंतर क्या है टेड अपनी उर्जा को बरबाद करता है जबकि जान अपनी उर्जा को एकागर करता है टेड दूर के कई लक्षों पर अपनी पेलेड गंज से निसाना लगाता है जान अपनी उर्जा को राइफल में एकागर करता है और पास के एक लक्षा पर निसाना साथता है यह करें अपने सपने को हकीकत में बदलने के लिए जीरो इन करें अपने काम को इकठा करें मैं करके दिखाऊंगा कि अपने उर्जा को एकागर करें और संकल्प लें छटा कदम समय से अपने लिए काम करवाई किसी बच्चे के लिए यह समझना बहुत मुश्किल होता है कि सबजी के बीच से फल उगने में कई सफ़ता या महिने लग जाएंगे क्या फिर यह समझाना कि छोटे देवदार के पोदे को विशाल ब्रक्ष बनने में कई दसक लग सकते हैं दरसल किसी भी उमर के किसी भी व्यक्ति के लिए यह समझना मुश्किल है कि समय से अपने लिए काम करवाना कितना जरूरी और समझदारी का काम है करियर बनाने के लिए समय का निवेस करें आप अपने सपने के बीच से जो लाब चाते हैं उसे मिलने में समय लगता है मैं आपको रशेल के बारे में बता दू जो मेरे एक दोस्त की बीस वर्षिय बेटी है वह है सचमुच दूइदा में थी उसने मुझसे कहा मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ मेरे नमबर इतने अच्छे हैं कि मुझे पांच सबसे अच्छे मेडिकल कालेजों में से एक में प्रविस मिल जाएगा मैंने जवाब दिया मुझे एसा नहीं लगता कि इसमें कोई समश्या है मेडिकल कालेजों का स्टंडर बहुत उंचा होता है वे दस में से नो आविदकों को ऐस विकार कर देते हैं मैं जानती हूँ रसेल ने सहमत होते हुए कहा पर मेडिकल कालेज जाने का मतलब है बिना आमदनी के दस साल तक बहुत ज़्यादा मेंनत करना और अगले दस साल मेरे जीवन के बेतरीन साल है मैं गूमना फिरना चाहती हूँ बहुत से लोगों से मिलना चाहती हूँ ज्यादातर यह वालोग जो करते हैं मैं वह करना चाहती हूँ मुझे क्या करना चाहिए मैंने कहा काम इनसान के जीवन का एक परमुख हिस्सा होता है अगर तुम्हें लगता है कि तुम कोई और काम करने के बज़ाई डोक्टर बनना चाहती हो तो फिर डोक्टर बन जाओ दस साल बहुत लंबे दिखते हैं परंतु तुम्हें इस अनुबव में आनन दाएगा और इसके बाद भी प्रेक्टिस के लिए तुम्हारे पास 40 साल का समय बचा रहेगा सपनों की परिक्षा देने माली यह चुनोती सब के सामने आती है क्या मैं बवीशे के अधिक बड़े पूरसकार के लिए अभी समय और योगिता का निवेस करूं या मैं अपने समय का निवेस ज्यादा तर लोगों की तरह करूं और सिर्फ आज के लिए जीएं धन कमाने के लिए समय का निवेस कीजिए आप अक्सर काहवत सुनते हैं बहुत सा पैसा कमाने के लिए बहुत से पैसे की जरूरत होती है एक और पुरा निकाहवत है जो सच नहीं है अमीर लोग अधिक का अमीर बनते हैं और गरीब लोग अधिक करीब दरसल निवेस में धनकी मातरा से अधिक में तो पूर्ण होता है समय एक डोलर अधिक नहीं होता परंतु बारा परतिसद की दरसे निवेस किये जाने पर चक्रवर्ती ब्याज के इसाब से यह 30 साल में 32 डोलर कमाएगा 60 साल में 1024 डोलर और 90 साल में 32,768 डोलर चक्रवर्ती के सिदांद का सीदासा अर्थ है कि आपको अपने निवेस से जो लाब मिलता है आप बविशय में ज्यादा लाब कमाने के लिए उसका दुबारा निवेस कर सकते हैं इस उदारन की तरफ देखें कि चक्रवर्ती का जवरदस जादू समय भी इतने पर किस तरह दोलत परदान करता है जेन और जिल दोनों की उमर 25 साल है दोनों ही एक बार 1000 डालर का निवेस करती है जिन में 18% की दर्शे लाबांस मिलेगा बारा मैने के बाद जेन फैसला करती है कि वह अपने 180 डालर के लाबांस से अपने लिए कुछ ऐसा खरीदे जो वह सचमुच चाती है जिल अपने 180 डालर को अपने 1000 डालर के मूल निवेस में जोडने का फैसला करती है इस तरह एक साल के अंत में जेन के पास 1000 डालर का निवेस है और 180 डालर का वह सामान जिसके पीछे वह पागल थी जिल के पास 1000 डालर और 180 डालर है जो उसके लिए काम कर रहे है यानि कुल मिलाकर उसका निवेस 1180 डालर अगर जेन अपने लाब को हर वर्ष खर्च करती रहे और जिल अपने लाब का लगातार निवेस करती रहे तथा ब्याज की दर 18% बनी रहे तो उनके धन की तस्वीर कैसी होगी 40 साल के अंत में जब जेन और जिल 65 की हो जाएंगी तो यह रहे परिनाम जेन के पास अब भी उनके 1000 डालर और 40 तोफे होंगे जो उसने 100 सी डालर परती वर्ष के इसाब से खरीदे होंगी जील का निवेश चक्रवर्दी के जादू से जील का निवेश 1000 गुना बढ़ गया अगर जील का धन सिर्फ 15% की दर से ही चक्रवर्दी हो रहा होता तो भी उसके पास 65 साल की उम्रे में 3 लाख डालर से अधिक होती निवेश के बारे में आपको जो सबसे महत्वपूर्ण सिधान्द मालूम होना चाहिए वह है चक्रवर्दी का सिधान्द इस पर विचार करें हर मईने 12% के ब्याज पर सिर्फ 100 डालर का निवेश करने से आपके पास 30 साल बाद 3,897 डालर हो जाएंगी हर मईने 100 डालर की रकम 50 साल में 30 लाख डालर हो जाएंगी याद रखें तीन चीजें तैय करती हैं कि दोलतमंद बनाने वाली योजना आपको कितना अमेर बनाएंगी आपने कितनी रकम का निवेश किया है किस ब्याजदर पर निवेश किया है और आप अपने धन को कितने लंबे समय तक अपने लिए काम करने देते हैं 72 के नियम को जाने यह जानने के लिए कि आपका पैसा कितनी तेजी से दुगना होगा सिर्फ बहतर की संख्या को ब्याजदर से भाग दे अगर आपका धन 9% पर निवेश किया गया है तो यह 8 साल में दुगना होगा 72 को 9 से भाग दे अगर आपका धन 18% ब्याजदर कमा रहा है तो यह सिर्फ 4 साल में दुगना हो जाएगा 72 को 18 से भाग दे जरा देखें 10,000 डॉलर का एक मुस्त निवेश 12, 18 और 24 परतिसद के चकरवरती ब्याजद के इसाब से आपके लिए कितना कुछ कर सकता है बसरते आप समय को अपने लिए काम करने का मौका दे आप जो भी चाहते हूं एक समय में एक कदम से आप उसे पा लेंगे सफलता, दोलत और खुशी हमेशा कदम दर कदम हासिल की जाती है ने की एक बार में चलांग लगा कर इन उदारनों पर विचार कीजिए एक नवजात शिसू के लिए महेंगी कालेज सिक्षिया का सपना सिर्फ 50 डोलर परति माहा के समझदारी पूर्ण निवेश से पूरा किया जा सकता है आकरशक शरीर का आर्थ है हेल्थ सेंटर और जोगिंग ट्रेक की बार बार यात्रा वजन एक बार में एक पॉंड करके ही कम किया जा सकता है कोई लड़की राष्टे ब्यूटी की विन बन सकती है एक बार में एक सौंदरिय प्रतियुगता जीत कर और प्रतियुगताओं के बीच में कोचिंग तदा अनुसासन से कोई फूटवाल टीम चेंपियंशिप जीत सकती है अगर वह एक अच्छे मैच के बाद दूसरा अच्छा मैच खेले तदा उसके बाद एक और अच्छा मैच पीट रोज बेसबाल हिट करने की संख्या में सरवादिक लीडर बनी उन्होंने एक बार में एक हिट करके यह रिकोर्ड बनाया उन्होंने अबने सामने के ततकालिक लक्षे पर पूरा ध्यान एकतरित किया हिट करना और बड़ा सपना नया रिकोर्ड बनाना सच हो गया जो अविनिता एक बार में एक द्रश्या पर ध्यान के निरित करते हैं महान अविनिता बन जाते हैं एक पैरवाला एक आदमी देश के इस छोर से उत छोर तक तीन अजार बहतर मिल दोड़ा ताकि अपने इस सपने को सच कर सके कि अपगनता सिर्फ मस्तिस्क में होती है उसने एक बार में एक कदम दोड़कर एसा किया एक मैनेजर कमपनी में एक के बाद एक प्रमोशन पाकर चोटी पर पहुंचा ने की अचानक उपर की तरफ एक ही छलांग में पहुंचा लाखों राकेट परक्षेपनों के बाद जाकर यह पूरी तरह समझ में आया कि चंदरमा तक पहुंचने और वहां से लोटने के लिए किन चीजों की जरूरत है इस पुराने निती सुत्र को याद रखिए लंबी से लंबी यात्रा भी एक कदम से सुरू होती है महान दोलत की सुरुवात सिर्फ कुछ डालरों से होती है सुखी जीवन एक बार में एक दिन में बनाया जाता है इन सिदान्तों को अवल में लाइए अभी पहला ब्रड़ता से अपनी सक्ति साली तस्वीरें बनाये कि आप क्या हो सकते हैं या क्या हासिल कर सकते हैं और किन चीजों के स्वामी बन सकते हैं सफलता एक सपना है जिस पर मेहनत की गई हो दूसरा जीवन को एक बगीचे की तरह मानिये हमें वही पोदे मिलते हैं जिनके बीज हमने लगाई है तीसरा बीज अवेसा अपनी तरह की फसल देता है पूछिए मैं कौन से बीज की फसल काटना चाहता हूं और मेरे सपने से लाब की संभावना क्या है चोथा अपने महान विचार को स्विकार करने के लिए अपने मस्तिस को तैयार कीजिए धूल, कीचड़ और ग्रिस को दो कर साफ कीजिए इसे महान विचार स्विकार करने के लिए तैयार कीजिए पांचवाँ एक महान सपना बोईए दोलत सिर्फ एक विचार है जिस पर मेहनत की गई है आदर्स परिस्तितियों का इंतजार मत कीजिए छठा अपने सपने के बीज को कलपना प्रोथ साहन और विचारों द्वारा पोशन दीजिए सफल्दा की मान सिक्ता वाले लोगों को अपनी मदद करने दीजिए साथवाँ मैं करके दिखाऊंगा कि नजरिये से अपनी उर्जा को एगा कर करें आप सफल होंगे विजेता बनने की सिर्फ कोशिस ने करें आठवाँ समय का लाब लें करियर बनाने में समय का निवेस करें दोलत बनाने में इसका प्रियोग करें धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई 2 की तरफ जो है काम करते समय सीटी बजाई दोस्तों उमीद है आपने मेरे इस चैनल लेश्ट 13 को सब्सक्राइब कर लिया होगा अगर नहीं किया है तो इसे तुरंट सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन बटन को दवाई ताकि आपको हर वीडियो तुरंट उपलब्द हो सके धन्यवाद आपका दिन शुब हो सफल सोच का सफल जादू अध्याई 2 काम करते समय सीटी बजाई 20 साल पहले एक कालेज के डिन रिटाइर हो रहे थे मैंने उनके विदाई समारों में भाग लिया उन्होंने संक्षिप्त धन्यवाद बासन दिया और उसमें इस शांदार आदमी ने अपने फिलोस्पी बताई कि सफल जीवन की राह क्या है उन्होंने कहा मित्रो सुख की सिर्फ दो रहे हैं एक है प्रेम और दूसरा है काम जीवन में वास्तविक संतुष्टी हासिल करने के लिए दो कदम उठाइए पहला हर मानवी संबद में प्रेम का समावेस कीजिए दूसरा एसा काम खोजिए जिसमें आपको आनन्द आए और फिर उसे अच्छी तरह से करने में अपनी शत्त प्रतिशत उर्जा लगा दीजिए सबसे प्रेम करें और काम करने का आनन्द लें अगर आप ऐसा कर लें तो यहे बात तैह है कि आप सुखी और अमीर होंगे वहे विद्वान सही था प्रेम करिए और अपने काम का आनन्द लेजिए जब आप ऐसा करते हैं तो सुख समरदी तथा सफलता सुनिश्चित हो जाती है मैं कई लोगों से बात करता हूँ जो अपने करियर से एसन दुष्ट हैं जब हमारी चर्चा इस सवाल पर आती है कि अगर आप इतने ही दुखी हैं तो दूसरी नोकरी क्यों नहीं तलास करते हैं तो मुझे कई बहाने सुनने को मिलते हैं वे लोग इने कारण कहते हैं वे अपनी खुद की ओड़ी हुई नोकरी की गुलामी में क्यों पड़े हुए हैं ये रही वे जंजीरें जिनके द्वारा लोग अपने आपको उस नोकरी से बांध लेते हैं जिसे वे पसंद नहीं करते नोकरी की पहली जंजीर नोकरी बदलने के लिए मैं ज़्यादा बुड़ा हूँ या ज़्यादा छोटा हूँ बहुत से लोग 40 गंटे परती सब्ता की अपनी नोकरी की जेल में सिर्फ इसलिए कैद रहते हैं क्योंकि वे सोचते हैं कि उनकी उमर ज्यादा हो चुकी है उन्हें लगता है कि वे इतने बुड़े हो चुके हैं कि वे बाहर जाकर अपना मंचा काम नहीं कर सकते जो लोग इस तरह से सोचते हैं उन्हें यह याद रखना चाहिए कि अमेरिका के पहले बिलिनियर हेंडरी फोड सिर्फ एक शेड़ ट्री मेकैनिक थे दुनिया भर में मसूर मैकडोनाल्स की स्ताफना करने से पहले पचास की उमर तक रेक राक कम आमदनी वाले सेल्जमेन थे जब करनल सैंडर्स ने केंटकी फ्राइट चिकन स्टोर शुरू किया तो उनकी उमर साट से अधिक थी और जब राष्टपती रेगन को पहली बार राष्टपती पद की सपद दिलाई गई तो वे सत्तर के थे उमर के दूसरे छोर पर एपल कम्प्यूटर सोर कैबेज पैस डोल्स के संस्ताफक ने जब अपना बिजनस शुरू किया तब उनकी उमर लगवग 25 साल की थी किसी करियर को शुरू करने या बदलने की सबसे अच्छी उमर क्या है वही जो इस वक्त आपकी है सफल लोग नोकरी समद्धिन निरने लेते समय उमर को अंदेखा कर देते है नोकरी की दूसरी जनजीर परन्तु मेरी वर्तमान नोकरी में ठिक ठाक पैसा मिल रहा है कम आमदनी में मेरा गुजारा नहीं हो पाएगा पिछले महिने मैंने अटलांटा के एक अच्छे रेस्तरा में लंच किया वेटर ने मेरा नाम लेकर मेरा विवादन किया और फिर बताया कि वह मेरा पूर विद्यार थी था आप शायद मुझे भूल गए होगी पर चार साल पहले आपने मुझे पढ़ाया है दो साल पहले मैंने फाइनांस में एमबीए की डिगरी ली थी यह हैस्पस्ट था कि वेटर मुझे बात करना चाता था जब मैंने लंच खत्म कर लिया तो उसने मुझे कहा आपको शायद हैरानी हो रही होगी कि एमबीए की डिगरी होने के बाद भी मैं वेटर का कम क्यों कर रहा हूँ मैं बताता हूँ मुझे जो सबसे अच्छी नोकरी मिल रही थी वहे थी 22,500 डोलर की यहाँ पर मैं हर साल लगबग 30,000 डोलर कमा लेता हूँ मैं एक अच्छा वेटर हूँ और इस रेश्टरा में बहुत अच्छी टिप मिलती है जब नोकरियों में फाइनांस के M.B. के लोगों की मांग और तनकुएं बढ़ेंगी तब मैं वहे नोकरी पाने की कोसिस करूँगा जहां मैं अपने शिक्षा का परियोग कर सकूँ मैंने जवाब दिया देखो तुम्हें यहाँ देखकर मुझे आस्चरिया हो रहा है पर मैं तुम्हें आस्वस्त कर दूँ ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि तुम जैसा कुछ लोग कहते हैं सिर्फ एक वेटर हो फिर मैंने बताया कि मैं भी एक वेटर था और ड्राइवर होटल कलराग खेत में काम करने वाला मजदूर गरगर जाकर सामान बेचने वाला सेल्जमेन भी और यह सारे काम मैंने अच्छी तरह से मन लगा कर किये थे मैंने उसे यह समझाने की कोशिश की कि हर काम मैं तो पूर्ण होता है और उसका सम्मान किया जाना चाहिए मैंने अपने मित्र को बताया कि अगर वह सचमुच रेस्तरा बिजनस को पसंद करता है तो उसे यहीं पर रुके रहना चाहिए हर काम सम्मान जानक होता है परन्तु अगर उसे इस उद्योग में अपना बविशय नहीं दिखता तो उसे कम आमदनी को स्विकार करना चाहिए और फाइनास की नोकरी कर लेनी चाहिए मैंने इस मुद्दे पर जोर दिया कि लंबे समय में लोग वह काम करके सबसे अधिक पैसा कमाते हैं जो उन्हें चुनोती देता है कई लोग यह गलती करते हैं कि वे सिर्फ शुरुवाती तनकुआ पर विचार करते हैं और भविशे के आमदनी को नजर अंदाज कर देते हैं दो सबता बाद मेरे पास इस पूर विद्यार्थी का फोन आया मैं फाइनास में नोकरी खोज रहा हूँ मैं सचमुच यही काम करना चाहता हूँ सबक संभावना पर विचार कीजिए लंबे समय के बारे में सोचिए काम की शंतुस्टी के बारे में सोचिए कुछ समय के ताथ कालिक पुरुसकारों को देखकर लाल 꼭 मत कीजिए नोकरी की तीसरी जंजीर पर मेरा परिवार मुझसे उमीद करता है कि मैं अमुक काम करूँ आप निश्चित रूप से ऐसी मैलाओं को जानते होंगे जो कोई करियर शुरू करना चाहती है परंदो ऐसा इसलिए नहीं कर पाती क्योंकि उनके पती आपती करते है और शायद आप ऐसे पतीयों को भी जानते होंगे जो दूसरी संभावनाओं का पीछा करना चाहते होंगे परंदो ऐसा इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि उनकी पत्नियां मना कर देती है और कुछ बच्चे जब व्यवसाइच चुनते हैं तो ऐसा अपने इच्छाओं से नहीं करते हैं बलकि इसलिए गरते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके माता पिता ऐसा करने के लिए उन पर दवाव डाल रहे हैं जब कोई अपने जीवन साथी को उसकी पसंद की नोकरी या करियर चुनने से रोकता है तो उसका व्यवार स्वार्थ पूर्ण होता है इस तरह से रोकने से अक्सर गहरा संगर्स छिट जाता है रिष्टों में हर व्यक्ति को दूसरे की रूच्छियों को ध्यान में रखते हुए उदार्था पूर्ण करिया करने चाहिए और सांजे लाव के लिए त्याक करने का इच्छुक रहना चाहिए जब दोनों ही एक दूसरे के प्रतियुदारता पूर्ण व्यवार करेंगे और इच्छा से त्याक करेंगे तो नतीजा निश्चित रूप से सुख़द होगा आदर्स चीती में पती-पत्नी दोनों को एक सांजे आर्थिक लक्षय का पीछा करना चाहिए जब अमेरिका मूलता एक क्रिसी परतान समाज था तब पती-पत्नी के रिष्टे सबसे मदूर थे क्यों? क्योंकि जिस आर्थिक लक्षय तक पहुंचने की वे कोसिस कर रहे थे वह एक ही था एक दूसरे पर निरवर होने के कारण दमपत्ती आद्यात्मी ग्रूप से भी एक ही सुत्र में बंदे रहते हैं आज बहुत कम परिवार आर्थिक द्रिष्टे से परस पर निरवर्था के लाबों का आनंद उठा पाते हैं वह है आनंद जो सांजा लक्षयों को हासिल करने के लिए इकठे काम करने में आता है परन्तु कई पती पतनी अपने रिटेल स्टोर्स, रेस्ट्राओं, डे केर सेंटर्स, कानूनी दफ्तरों, मेडिकल क्लिनिक्स और सर्विस एंटरप्राइजेस में इकठे काम करके बहुत सुख हासिल कर रहे हैं कई माता पिता चाहते हैं कि बच्चे उनके नक्षे कदम पर चलें खास कर चिकित्सा और कानून जैसे व्यवसायों में या खांदानी बिजनस में परन्तु मम्मी या डैडी के मनपसंद काम करने के लिए बच्चों को प्रोच्षाइद करना गलत है जब तक कि बच्चों को उस व्यवसाय से प्रेम नहीं हो मैं एक उदहर्ण देना चाहूंगा लगबग 15 साल पहले मेरे दो विद्यार थी थे दोनों ही अन्तेष्टी करने वाले निर्देशकों के बेटे थे इस बिजनस में लंबे समय से यह परंपरा चली आ रही थी कि पुत्र खांदानी बिजनस संभालेगा सैयोग से दोनों ही पुत्रों ने अपने परिवार का बिजनस संभाला एक यूवक को अन्तेष्टी का निर्देशक बनने का विचार बहुत पसंद था और इस वज़े से उसका बिजनस फला फुला दूसरे यूवक ने अपने पिता का अन्तेष्टी बिजनस संभाला परंटों सिर्फ परिवार के प्रबल दवाव की वज़े से चार साल बाद उसका बिजनस चोपट हो गया और इस बिजनस को इसके वास्तिक मुल्य से कम कीमत पर बेचना पड़ा किसी बच्चे को अपने माता पिता के बिजनस में जाने के लिए विवस करना या उस पर दवाव डालना तीन कारणों से गलत है नमबर एक, जब तक पुत्र या पुत्री उस बिजनस को पसंद नहीं करे तब तक वह अपने माता या पिता के बिजनस में सफल नहीं हो सकता नमबर दो, बच्चे अपने जीवन में माता पिता के हस्त क्षेप से चिड़ जाएंगे माता विता उन दोयम दर्जे की उपलबदियों से निरास होंगे जो निश्ची दूरूप से मिलेंगी समझदार माता विता जानते हैं कि बच्चों को उनकी मन पसंद के क्षेतर में सफल होते देखना बहुत संतोस जनक अनुबव होता है नोकरी की चोथी जंजीर परंतु मैं जिस खेतर में जाना चाहता हूँ वहां बहुत भीड है मैं आपको एक बात जितनी परबलदा से बता देना चाहता हूँ इसे दो बार पड़ें ताकि आगे बढ़ने से पहले यह है आपके अवचेतन में समा जाए जिस व्यक्ति में सफल होने की प्रबलिच्छा है उसके लिए कोई भी बिजनस कभी बहुत योग के लोगों से बरा नहीं रहा है नहीं बविश्य में बरा रहेगा वकालत को ही ले वकालत में रूची और सही नजरिया रखने वाले अच्छे लोगों को एक दसक तक यह बताया गया वकालत से बचो यहां बहुत भीड है हर साल साथ हजार वकील वकालत छोड़ देते हैं जापान की तुलना में हमारे यहां बीस गुना वकील है अगर तुम वकील बनने की कोशिस करोगे तो भूके मर जाओगे इसके अलावा वकालत अब सम्मान चनंक पेसा नहीं रह गया है यकीन नहो तो अकबारों में वकीलों के विग्यापन पढ़ लो यह है सच है कि संख्या के इसाब से वकालत के पेसे में भीड दिखती है पर जब आप नयाई विदों पर ख्यात कानूनी फर्मों के पार्टनरों और कानूनी विदवादों से बात करेंगे तो आपको यह है पता चलेगा कि गुनवत्ता के स्तर पर वकालत के पेसे में बिलकुल भीड नहीं है समझा यह हैं कि जो लोग वकालत कर रही है उनमेंसे कई यह काम गलत कारणों से कर रही है पहला मैं इसमें आसानी से बहुत से पैसे कमा सकता हूं दूसरा यह राजनिती में जाने का एक अच्छा रास्ता है और तीसरा, मैं कानून नहे जानने वाले लोगों के अग्यान का लाव उठा सकता हूँ परंतु जो सही कारण से वकालत का पेशा चुनते हैं, उनके लिए इसमें बहुत संभावनाई है इस पेशे में जाने के सही कारण है नमबर एक, मुझे यह चुनोती पूर्ण लगता है नमबर दो, समाच जितना जटिल होता जाएगा, योग्या वकिलों की मांग उतनी ही बढ़ती जाएगी और नमबर तीन, कानून तथा न्याई हमेशा एक सम्मान जनक पेशा रहेगा यह क्षेतर भीड बरा हुआ है, कि सला अब उन लोगों के उन्दी जाती है जो चर्च, कालेज परशिक्षन, चिकित्सा, अभीने, पत्तर कारिता और बिजनस में जाने के बारे में विचार कर रही है सच तो यह है, कि किसी भी पेसे में ऐसे लोगों भी भीड नहीं है जिनमें व्यवसाई के प्रतीस रिष्ट नजरिया हो और अच्छा परदसन करने की प्रभलिच्छा हो यह ध्यान रखें कि सभी भविशे वक्ताओं की तरह करियर के भविशे वक्ता भी अक्सर गलत होते हैं उधारन के तोर पर जब सरकार राष्ट ये रख्षा पर अधिक जोर देती है तो इंजिनियरों के सुनेरे भविशे की भविशे वानी की जाती है परन्तु जब रख्षा भी हमें कटोती होती है तो लोगों को इंजिनिरिंग से बचने की सला दी जाती है रोजगार के उसर हमेशा मतलते रहते हैं जब दूइतिय विशे समापत हुआ तो किसी ने कम्पिटरों की जबरदस्त मांगी वविशे वानी नहीं की टेलिविजन, सडक निर्मान, जेट, एरकराफ्ट और लोजिंग उद्योग जो आज रोजगार के जबरदस्त स्त्रोत हैं उस वक्त छोटे उद्योग थे आज बहुत कम लोग जेनेटिक्स, यात्रा और मनोरंजन के नए प्रकारों में लोगों की जबरदस्त भावी मांग की वविशे वानी कर रहे हैं सबक अगर आप समझदारी से करियर चुनना चाते हों तो सिर्क उसी क्षेत्र के बारे में विचार कीजी जिसमें जाने की आपकी धदकती हुई प्रबल इच्छा हो नोकरी की पांचवी जंजीर वह काम मत करो जिसमें आगे रास्ता बंध है पूरे देश में फास्ट पूर्ट रेस्त्राओं, दवा की दुकानों, फोटोग्राफी, स्टूडियो, सूपर मार्केट और कार गरेजों हर तरह के रिटेल और सर्विस बिजनस में करमचारी चाहिए के साइन बोटंगे हुए है और परतेक उद्योग, वेवेवसाई में हर दिन अकबारों की वरगिकरत रोजगार परस्टों में नोकरियों के अवसर उपलब्द है रोजगार की मांग रोजगार की पूरती से बहुत ज़्यादा है इसके बाद भी 70 लाग से लेकर एक करोड़ लोग हर समय बेरुजगार रहते हैं क्यों? एक कारण तो यह है कि बेरुजगारी के लाव कुछ ज़्यादा ही उदार है परन्तु मुख्य समश्या यह है कि कई लोग उपलब्द नोकरियों को बंद रास्ते वाली मानते हैं या अपने स्तर से हीन समझते हैं कई लोग अवसरों के प्रती अंदे होते हैं और वे जल्दी ही इस निसकर्ष पर पहुंच जाते हैं कि कई नोक्रियां कहीं नहीं ले जाती सच तो यह है कि मुक्त समाज में बंद रास्ते वाली कोई नोक्री नहीं होती सिर्फ बंद रास्ते वाले लोग होते हैं जो अवसरों के परती अंदे होते हैं मुझे उधान देने दे हमारे घर के अलावा 15,000 अन्यागरों का कच्रा उठाने वाली फर्म के मालिक ने 18 साल की उमर में हेलपर के रूप में काम शुरू किया था 12 साल बाद आज वैं मल्टी मिलेनियर है जहां दूसरों ने सिर्फ एक गंदा, बदबूदार, घटिया से भी घटिया काम देखा वहीं उसने सेवाओं को सुधारने, उत्पादक्ता बढ़ाने, लागत कम करने और इस प्रक्रिया में पैसा कमाने की संभावना को देखा सबक हर काम में बविश्य होता है, हर काम खुले रास्ते वाला होता है अपने काम को उस तरह देखें, जिस तरह यह हो सकता है ने की उस तरह जिस तरह वह वरतमान में है स्मार्ट लोग उस काम को नहीं देखते, जो इस समय उनके पास है बलकि यहे देखते हैं कि यहे उन्हें कहां ले जा सकता है यहे ने देखें कि क्या है बलकि यहे देखें कि क्या हो सकता है हमारे सबसे बड़े संग्टनों के बहुत से परमुक ऐसे हैं जिनोंने कमपनी में अपने निचले स्थर से काम शुरू किया और एक एक सीड़ी चड़कर वे कमपनी के मैनेजमेंट की चोटी तक पहुंचे मैंने हाल में ओरेगन में एक एसे ही परमुक से बात की इस आदमे की ओप चारिक सिक्षा हाई स्कूल से अधिक नहीं थी मैं कमपनी में आया तब मैं 20 साल का था उसने बताया मुझे असेंबली लाइन का काम दिया गया इमानदारी से कहूं तो मुझे उस काम से नफरत थी परंदु मैंने उसे एक आउसर की तरह देखा अगर मैं अच्छा काम करूंगा तो मेरा प्रमोशन हो जाएगा मैंने जल्दी से काम सीखा और फिर इस बारे में सुझाओ देना शुरू किये कि हम पुर्जों के असेंबल करने के तरीके में किस तरह सुधार कर सकते हैं जल्दी मुझे तरक्की मिल गई और अगले काम में निफुन होने के बाद मैंने सवाल पूछना और सुझाओ देना शुरू किया जिसका परिणाम यह हुआ कि मुझे तेजी से पर्मोशन मिले जब मैं 48 साल का था तो बोर्ड आप डारेक्टर ने मुझे प्रेजिडेंट बना दिया मैंने टिपणी की आपको खुद पर बहुत गर्व होना चाहिए मुझे है मेरे मित्र ने जबाब दिया पर मैं अभी भी अपने सबी करमचारियों में उपर उठने की इच्छा जागरत करने में सफल नहीं हो पाया हूँ जैसा आप जानते हैं कि कंपनी करमचारियों की सिक्ष्यागा खर्च उटाती है हमारी अतिरिक्ट सूदाएं बहुत अधिक हैं और हम लगबग हमेशा कंपनी के लोगों को ही प्रमोशन देते हैं जो लोग रूटीन काम करते हैं वे कम से कम उतने खुश हैं जितने की वेस्ट कोस्ट पर किसी भी अन्या फर्म के उनके साथी मैं ऐस अंतूस्ट हूँ उन्होंने कहा क्योंकि हमारे बहुत कम करमचारी खुद को उपर उठाने की कोशिज करते हैं मैंने अपने संगटन के ढांचे को इस तरह तयार किया है ताकि हर करमचारी के पास उपर उठने की संभावना रहे फिर भी निचली पाइदान के अधिकांस लोग सोचते हैं कि वे जो काम कर रहे हैं उसमें प्रगती नहीं हो सकती और इसलिए वे आगे बढ़ने के लिए कोई प्रयास नहीं करते याद रखें ऐसे लोग होते हैं जो प्रगती नहीं करते ऐसा कोई काम नहीं होता जिसमें प्रगती नहीं होती डेल्टा एरलाइन्स हो या आई बियम या बैंक आउफ अमेरिका हर महान बिजनस कभी छोटा बिजनस था परन्तो इस बिजनस का मार्क दर्शन उन साधान लोगों ने किया जिन के पास ऐसाधान लक्षे और द्रस्टी थी चेक अकाउंट काउंटर को चलाना होटल के आंगतुकों का नाम रजिस्टर में लिखना टेबलों पर वेटर का काम करना अस्पताल में अर्दली होना टेक्सी चलाना और पैकेट इदर से उधर पूँचाने जैसे मैतव ही इन काम सीखने के अफसर हैं लगातार यह देखा जा सकता है कि एगजिक्यूटिव भावी मैनेजर के रूप में ऐसे उम्मेदवार चाते हैं जो हर तरह का काम जानते हों और जिनके पास जमीनी अनुभव हो काम की दुनिया में जो चीज सचमुच मैतो पूर्ण है वह है काम करके हासिल किया गया ग्यान ने की पठे पुस्टकों में काम के बारे में दी गई जानकारी पढ़कर हासिल किया गया ग्यान बेहतर सहत चाहिए अपने काम का अनंद लेजिए हर आदमी बेहतर सहत चाहता है यह बहुत अच्छी बात है हम एक अदबुत संसार में रहे रहे हैं और हमारी यवदी बहुत सिमित है अगर आप इसका अनंद ले सकते हैं तो आपको यह जीवन बहुत ही चोटा लगेगा परंतु हम जिस बहुमुल्य सवाल का सामना करते हैं वह है कैसे हर साल हम नए रिकोर्ड बनाते हैं कि हमने विसेश आहार दौाईयों, जोगिन, हेल्थ कलब की फीस पर कितना पैसा खर्च किया छुट्टियों पर जाने बहतर दिखने, बहतर अनुगव करने बहतर सोने और जीवन को लंबा करने की कोशिस पर कितना खर्च किया सेहत मन्द जीवन की अपनी खोज में हमने अंजाने में ही सेहत मन्द तता सुखी जीवन के लिए आवशक सबसे मैतो पूर्ण ततो खो दिया है वह है काम जिसका हम आनंद लें आधिकायू और चुनोती पूर्ण कारिया में एक सीधा संबन होता है अगर आपको काम में मजा आ रहा है तो यह लंबे सुखी और स्वस्त जीवन की सर्वस्रेस्ट गारंटी है नेशन बिजनेस पत्रिका नेक सर्वे में अपने पाठकों से कहा कि वे अमेरिका के दस सिर्षत बिजनेसमेनों की सुची बनाए जो अमेरिका की सोतंतरता प्राप्ति की शुरुवाती दो सो वर्सों में रहे कोई भी यही सोचेगा कि इस तरह के व्यक्ति को बहुत चिंता, कड़ी मेनत, कुंठा और काम धंदे समंदी अन्य मुश्किलों का सामना करना पड़ा होगा तभी वह इतना महान बन पाया होगा सर्वे में पाटकों ने एडिशन, बेल और फोड जैसे लोगों के नाम लिखे चोटी के सभी दस व्यक्ति लाखों करमचारियों की जीविका के लिए उतरदाई थे इन में से परतेक ने बिलिनों डालर उगाई और खर्च किये थे और ये सब अत्यन्त परतियोगी उद्योगों में थे जिसे स्वास्ते पत्रिकाई एकसर जल्दी होने वाली मोत का कारण मानती है इन महान उपलब्दी हासिल करने वालों की ओसत आयू कितनी थी 88 वर्ष इस सदी के महान राजनेता विन्स्टन चर्चिल ने बहुत शराब पी हर दिन दरजन भर सिगार पीए और कभी ने तो जोगिंग की ने ही जिम गए ने ही कोई व्यायाम किया और चर्चिल ने हर मनफसंद चीज मन्चाई मातरा में खाई उन्होंने ब्रिटेन का सबसे कठिन समय में नितरतों किया उस्त के लिखी हर आउसर पर बोले और एसंख्या मुश्किल निरने लिए चर्चिल ने अच्छी सेहत के बारे में नियमों की अवेलना की सिवाए उस एक नियम के जिसे हम नजर अंदास कर देते हैं उन्होंने अपने काम का आनंद लिया चर्चिल 91 साल तक जीए बहुत कम लोग बॉब होप और जार्ज बर्णस जितनी कड़ी मेंनत करते हों और ये लोग असी पार करने के बाद भी बहुत भजबूत है इन्हें पैसे या परसंसा की जुरूरत नहीं है उन्हें हजारों सम्मान मिल चुके है उनके चलने का कारण क्या है उन्हें कौन सी चीज सेहतमन बनाती है वे जो करते हैं उन्हें उससे प्रेम है कुछ साल पहले देश के एरक्राफ्ट कंट्रोलर हरताल पर गई यूनियन ने सामाने मांगे रखी थी अधीक धन, बेहतर अतिरिक सुईदाएं और काम करने के कम घंटे यूनियन लेडर ने अपनी मांग के समर्तन में सबसे मुख्या दलील यह दी कि कंट्रोलर को बहानक तनाव जहलना पड़ता है कंट्रोलर की शिकायत थी कि हवाई अडे में ट्रेफिक को अंदर जाने और बाहर जाने देने की प्रकिरिया मांसी ग्रूप से इतनी तनाव पूर्ण होती है कि इस से कई लोग मदेरापान, मादक दरव्य और नर्वस ब्रेकडाउन के सिकार हो चुके हैं उनका यह भी कहना था कि हवाई या तायात को नियंतरित करने का ऐसा मान्य तनाव, हरदेरो, हाई बलड प्रेशर, बच्चों पर रहिंसा और तलाक के लिए भी जिम्मेदार था इन सबी तनाव सबंदी समश्याओं के इलाज के लिए यूनियन ने जो सुझाओ दिये थे, उनकी मूल बात यह थी, कि उन्हें अधिक धन दिया जाई कुछ मनोवेगैनकों और मनोविसलिसकों ने काम समंदी तनाव की सबसे ज़्यादा शिकायत करने वाले हर्ताली कंट्रोलर्स के एक समूव की जांच की इस जांच में यह मैत्वपून परंतु सीदी सी बात सामने आई तनाव के शिकार कंट्रोलर अपने काम को पसंद नहीं करते थे, उन्हें कभी एरक्राफ्ट कंट्रोलर बनना ही नहीं चाहिए था मस्तिस्क की जांच करने वालों ने एक और चीज़ खोजी जो कंट्रोलर हर्ताल पर नहीं गई थे और जो तनाव की शिकायद नहीं कर रही थे वे अपने काम की चुनोती, जिम्मेदारी और रोमांच का अनन लेते थे मैं एक कंट्रोलर को जानता हूँ जो दुनिया के सबसे व्यस्त हवाई अड़े अटलांटा हवाई अड़े पर काम करता है, उसने मुझे बताया कि वह सचमुच अपने काम को पसंद करता है परन्तु समू के दवाव के कारण भी वह अड़ताल पर चला गया मेरे दोस्त ने मुझे एक दिल्चस बात कही, उसने कहा आप जानते हैं, मुझे हड़तालियों की उस मुर्क तप उनलाइन में चल कर जाने में बहुत अधिक तनाव महसूस हुआ इतना तनाव मुझे उस समय महसूस नहीं होता था जब मैं हर मिनट तीन सो से पान सो यात्रियों को जमीन से उड़ाने या जमीन पर उतारने का काम करता था यात्रियों को यह बताने के लिए साइन बोर्ड उठाना, मुझे अजीब लग रहा था कि हमारी जिन्दगियां तनाव की वज़े से बरबाद हो रही है जबकि मैं जानता था कि मेरे मामले में यह सच नहीं था चुकि हवाई या तायात रास्टर के लिए अनिमारिया है और सरकारी करमचारियों की हड़ताले गैर कानूनी है इसलिए रास्टरिय रेगन ने कंट्रोलर से कह दिया अपने काम पर वापस जाएए वरना आपको नोकरी से निकल दिया जाएगा उन मेंसे कईयों नोकरी से निकलने का विकल्ब चुना यूनियन ने वविशवाणी की थी कि बहुत सी हवाई दुरुट नहीं होगी परन्तु यह वविशवाणी सच नहीं होई और हर साल लाखो मिल हवाई यात्रा करने वाले वेक्ति की रूप में मुझे यह जानकर रहात मिली कि उन कंट्रोलर्स की जगए अब नए कंट्रोलर्स रख लिए गए हैं जिने हवाई यातायात को नियंतृत करने में आनदाता था इस बात की संभावना है कि आप ऐसे लोगों को जानते होंगे जो तनाव की शिकायत करते होंगी इन में से कुछ अपनी समश्या को अधिक तीखिपन से परिवासित करते हुए बर्नाउट की संग्या देते हैं जो तेजी से लोगप्रिय हो रही है एक नई मनोवगैनिक सब्दावली गल्ट फेमी ना पालें तनाव बहुत वास्तविक दिखता है लोग हर साल अपनी समश्याओं के इलाज के लिए दवाईयों, आहार, व्यायाम और डाक्टरी खर्च में बिलियनों डालर खर्च करते हैं परंतु दवा, जोगिंग, वजन उठाने और डोक्टरों की सला लेने से तनाव का इलाज नहीं होता असली इलाज इतना असान है कि उसकी तरफ हमारा ध्यानी नहीं जाता तनाव का इलाज करने के लिए आपको इसके कारण पर आकर्वन करना चाहिए और तनाव का कारण है वह है काम करना जो आपको आनन्दाय, चुनो तिपूर्म और अपने या दूसरों के लिए लाबकारी नहीं लगता हो जो लोग काम सम्मंदी तनाव की शिकायत करते हैं वे मिस्फिट होते हैं संक्षेप में वे अपने काम को पसंद नहीं करते उन्हें लगता है कि वे आयोग्य हैं, उब चुके हैं, गलत जगए पर हैं, अक्षम हैं उनके सास्थ दुर्वेवार होता है उन्हें धंकियां दी जाती है और उनकी कभी परसंसा नहीं होती एक डोक्टर ने तनाव के लिए यही इलाज सुझाया, अपने काम को पसंद करो दो साल पहले मुझे अपने बाएं पैर में एक बड़ा उपरेशन करवाना पड़ा अगले दिन डोक्टर यह देखने के लिए मेरे पास आई कि योजना के अनुसार मेरी हालत में सुधार हो रहा था या नहीं मैंने सफल आपरेशन के लिए डोक्टर को धन्यवाद दिया फिर मैंने पूछा कि हर सबतर पांच या अच्छा आपरेशन करने के तनाव को आप कैसे जहल पाते हैं जिसमें ऑपरेशन के बाद के काम और मरीजों के रिष्टेदारों से निफट नाम शामिल है डोक्टर ने मुस्करते हुए कहा मैं अपने काम से प्रेम करता हूँ मैंने आपका जिस तरह का आपरेशन किया है उस क्षेतर में मैं देश के सबसे अच्छे सरजनों में से एक हूँ अब अगर मुझे वह करना पड़े जो आप करते हैं तो मेरी हालत बहुत खराब हो जाएगी मैं बासन देने के डर से मर जाऊंगा देखिए डोक्टर ने आगे कहा मुझे अपने काम पर गरव है मैं जानता हूँ कि मैं बहुत योक्य हूँ अधिक सुखत जीवन जीने में लोगों की मदद करना और कई मामलों में तो जिन्दा रहने में उनकी मदद करना बहुत बड़ा पुरुसकार है आदे गंटे बाद मैं एक बहुत दुखत आपरेशन करने जा रहा हूँ मुझे एक मरीज का दाहिना पैर काटना है इसके बाद भी मैं उसके बचने की गारंटी नहीं दे सकता परन्तु आपरेशन के बाद मैं प्रास्पना करूँगा और इस वर को धन्यवाद दूँगा कि उसने मुझे वह योग्यता सहन सकते दी कि मैं उस आदमी को बचाने का परियास कर सकूँ और उसके इलाज के लिए संगर्स कर सकूँ मैंने पूछा ऐसा लगता है जैसे यह बहुत घंबीर आपरेशन है डोक्टर अगर मरीज मर जाए तो आपको कैसा लगेगा डोक्टर का जवाब था मैं तब भी गहरी नीन सोऊंगा क्योंकि मैंने अपनी तरफ से सर्वेस रेस्ट परियास किया है मैं जानता हूँ कि अगर मैंने उपरेशन नहीं किया तो मरीज तीन चार दिन में मर जाएगा मुझे विश्वास है कि इस वर यही चाहता है कि इनसान अपना सर्वेस रेस्ट परियास करे मैं वही करूंगा बाकी सब उसके उपर है अगर आप अपने काम को पसंद करते हैं तो तनाव होता ही नहीं है डोक्टर के साथ चर्चा के बाद मुझे दूसरे कमरे में पहुंचा दिया गया अपनी खिड़की से मैंने देखा कि मजदूर अस्पताल के लिए एक और भावन बना रहे थे उस काम को देखते समय मैंने गोर किया कि मजदूर जमीन से ग्यारा मंजिल उपर बने बारा इंच चोड़े स्टील गाडर पर आराम से और शांती से चल रहे थे एक गलत कदम का मतलब था निश्चित मृत्यू हम में से ज़्यादातर लोग अक्सर एस इस इस्तिति में काम करें तो हमें सच्मुत तनाव हो जाएगा परंतु मजदूर अपने काम को पसंद करते थे इसलिए उन्हें बिल्कुल तनाव नहीं होता था कोई भी काम तनाव पूर्ण हो सकता है अगर उसे करने वाले व्यक्ति को उसमें मज़ा नहीं आ रहा हो सिक्षन कार्या में जिसकी रूची नहीं हो वह स्कूल में पढ़ाने में पागल हो जाएगा अगर हमें किसी महत्वपून फुटबाल मैच में निर्णा एक मैदानी गोल दागने के लिए कहा जाए तो हमें से बहुत से लोगों के होस उड़ जाएगे जब विद्यार्ती किसी विशे को सिर्फ मजबूरी में पढ़ता है तो उसे बहुत तनाव होता है परन्तु अपना मन पसंद विशे पढ़ते समय उसे तनाव होने की संभावना कम होगी मैंने हाली में उन कामों के सूची बनाई जो मेरे लिए सबसे तना उबरे होंगे अगर आप भी ऐसी सुची बना लें तो शायद आपको भी लाप पहुंचे यह रही मेरी सुची पहला, न्यू यार्क में टेक्सी चलाना दूसरा, पुलिस वाले के रूप में काम करना तीसरा, इंकम टेक्स रिटर्न तैयार करना चोथा, तलाक के मावलों का वकील होना पांचवाँ, ड्राफ्ट्समेन के रूप में काम करना सबक, जिस काम में आपको सच्मु चानन दाता है वहे काम करना सुख, सफलता और समरदी की कुणजी है जिस नोकरी को आप पसंद ने करते हों उसे करके अच्छे जीवन की संभावना को कमजोर मत बनाईए मैनेजमेंट के सेमिनारों में कई सालों तक मैंने पर्तियोगियों को दो संख्याएं लिखने को कहा पिछले साल उन्होंने बिमारी की वज़े से कितने दिन चुटी ली और उनके अधिनस्त ओस्त करमचारियों ने बिमारी की वज़े से कितने दिन चुटी ली उत्तर हैरान करने वाले थे ओस्त मैनेजर लगवग दो दिन बिमार रहा जबकि ओसत करमचारी अठारा दिन बीमार रहा था यानि कि मैनेजर की तुल्ला में नो गुना अधिक क्यों? मुख्य स्पेस्टिकरणी यह है कि मैनेजर करमचारीयों की तुल्ला में अपने काम से अधिक संतूस्ट रहते हैं जो लोग अपनी नोकरी से खुश नहीं रहते उनके हर आउसर पर बीमार पढ़ने की संभावना अधिक होती है जब तक की बीमारी की चुटियों की संख्या यूनियन के समझोते या कमपनी द्वारा निर्दारित चुटियों से ज़्यादा नहीं हो जाए यही नहीं जो करमजारी अपने काम को पसंद नहीं करते वे पहला कमपनी का माल ज़्यादा चुराते हैं दूसरा ज़्यादातर जगडे और नोक जों का कारण बनते हैं तीसरा अफवा भैलाते हैं जिससे काम काज में रुका उटाती है और चोथा कम उत्वादगता का मूल कारण होते है मदपान का असली कारण क्या है मेरा एक मित्र जो एक प्रसिद अलकोहल रिहेबिलिटेशन सेंटर चलाता है सेंटर का अंसिक मालिक और मैनेजिंग डिरेक्टर है उसकी सेवाओं की बहुत जरूरत है बीस वर्ष की अधिकाईयो की जन संक्या की कम से कम दस प्रतिस्यत हिस्से को अलकोहलिक माना जाता है और अलकोहलिजम की लागत दुरगटनाई, काम चेनुस्तिती, काम में गलतियां, गलत निरने और तूटे घर हमारे राष्ट्रिय रक्षा के खर्च से कम से कम दुगनी होती है मैंने अपने मित्र से शराव के आदी होने के असली कारण पूछे वह अब धीमे से असा और बोला इनसान सराव का आदी तब होता है जब वह बहुत ज़्यदा सराव पीने लगता है परंतु गंबिरता से कहा जाए तो ज़्यदा सराव पीना समश्या नहीं है यह है तो समश्या का सिर्फ एक लक्षन है उसने सपस्ट किया हमारे सेंडर में हम सावदाने से रिकोर्ड रखते हैं और पूरे मैनोवेगनिक परिक्षन करते हैं हमने पाया है कि हम जिन लोगों का उपचार करते हैं उन में से सत्तर प्रतिशत लोग मूलते अपनी नोकरी से एसंतुस्ट होते हैं एसंतुस जनक नोकरी के दर्द को बुलाने के लिए वे शराब पीते हैं फिर एलकोहल रिहेबिलिटी सेंटर के डारेक्टर ने एक ऐसी बात कही जो हम सभी के लिए मैत्वपूर्ण है पिछले पंदर एवर्सों में हमने एक सो चोदर पादरियों की शराब की लटका इलाज किया हमारे विशलेशन के अनुसार दस में से साथ को धर्मी कुपदेसक का का काम करने में आनंद नहीं आता उन में से एदिकांस धर्मी कुपदेसक इसलिए बने क्योंकि उन्हें लगा कि उनका परिवार एसा करने के लिए उन पर दवाब डाल रहा है हमने पाया है कि सिर्फ शराब ही नहीं बलकि मादक द्रवियों के अधिकांस समश्याओं के पीछे का मूल कारण काम की ऐसंतुष्टी ही है इसलिए हमारी चिकित्सा के हिस्से के रूप में हम अपने मरीजों के रोजगार संबंदी मारक दर्सन देने पर बहुत जोर देते हैं ताकि वे ऐसा काम खोच सकें जिसमें उन्हें आनंदाई आपके मरीजों के ठीक होने की दर्व क्या है मैंने पूछा मुझे लगता है कि जो लोग इलाज करवाते होंगे उनमें से ज़्यादातर देर सबेर दुबारा पिना शुरू कर देते होंगे आप ठीक कह रहे हैं परन्तो हमने यह भी पाया है कि जो लोग हमारे करियर परमर्श के सुजाओ को मान लेते हैं उनके ठीक होने की दर्व बहुत अधिक होती है बजाए उन लोगों के जो अपने काम को नापसंद करने के बावजुद उसे करते रहते हैं त्याग करने में आनंद लीजिए त्याग सफलता में निवेस है एपी गती ने एक बार लिखा था बिना जोकिम के लाव कमाना बिना खत्रे के अनुबव पाना और बिना काम की पुरुषकार पाना लगवग उतना ही असंबव है जितना के बिना पैदा हुए जिन्दा रहना इस प्रेर्णा दाई कतन में हमें सफल जीवन की एक अनिवारिय शर्थ मिलती है संक्षेप में बिना त्याग के सफलता नहीं मिलती परन्तु क्या त्याग करना बुरा है हमारी बासा के कई शबदों की त्याग शबद को भी गलत समजा जाता है अधिकांस लोगों के लिए त्याग का मतलब होता है समय या पैसा देना मुस्क के लिए जीलना या कोई आपरिय काम करना खलंकि यह सच है कि त्याग के यह सब आर्थ हो सकते हैं परंतों यह परिवासा का सिर्फ आधा इसा है इस परिवासा का दूसरा इसा भी है जिसे हमेसा लगबग नजर अंदाज कर दिया जाता है त्याग किसी अधिक मुल्यवान वस्तु को प्रापत करने के लिए भी किया जा सकता है इसलिए त्याग के पूरी बरिवासा है कि किसी मुल्यवान वस्तु, धन, समय या उर्जा को देना ताकि बदले में अधिक मुल्यवान वस्तु, अधिक धन, अधिक उंचा जीवनस्तर, बच्चों की बेहतर शिक्षा या अन्य मुल्यवान वस्तु में प्रापत हो या बहुत आसान सब्दों में कहें तो त्याग का अर्थ है बाद में बहुत कुछ हासिल करने के लिए अभी थोड़ा देना इस तरह से देखा जाई तो त्याग का अर्थ है निवेश हम आज कुछ देते हैं ताकि हमें कल कोई चीज अधिक मातरा में मिले मैं आपको अपने एक परिचित एक्जिक्टिव का उधारन दू डवल्यू जेरोम ने अपनी पत्नी चार बच्चों और खुद के लाव के लिए त्याग किया मैं जेरोम को 25 साल से जानता हूँ उस समय वह एक परसिद होम प्रडेक्शन कंपनी में सेल्ज मैनेजर था कमपनी में उसकी सबल था उलेखनिय थी उसके चीफ एक्जिक्टिव ऑफिसर बनने के एक महिने बाद मैंने उसके साथ लंच किया मैंने जेरोम से पूछा कि उसने उसकी पत्नी और उसके परिवार ने जो त्याग किये थे उनकी एवज में यह पूरुसकार पाना क्या लाब का सोदा था वह है सबसे बड़ा पूरुसकार जो उसने हासिल किया था जेरोम ने एक फल सोचा और फिर उसने एक घहरिक बात कई कंपनी में अपना करियर शुरू करते समय मैं इस पुरानी काहवत की बुद्धिमता को समझ गया था कि शिकार करने के बज़ाए पीछा करने में अधिक आनन दाता है मैंने इसका यह मतलब निकाला कि चोटी पर पहुंचने में जितना आनन दाएगा कम से कम उतना आनन तो मुझे चोटी तक पहुंचने की कोशिस में आना चाहिए देखिए जिरोम ने आगे कहा जीवन एक यत्रा है और हम सर्वी के लिए मोत आखरी मंजिल है मुझे लगता है कि सब इस बात पर सहमत होंगे कि रोमान चक जीवन जीना तीस या चालिस साल तक बोरियत की मुर्दा जिन्दगी जीने से कहीं अधिक आनन दाएग है इसलिए मेरी पतनी मेरी और मैंने शुरू में यह तैकर लिया था कि मैं इस कमपनी के शिखर पर पहुंचूँगा और मुझे यह कहने में कोई संकोच नहीं है कि शुरूआत से ही मैं सिखर पर पहुंचना चाहता था एक महान रोमान चक अभियान पिछले पच्चेस सालों में आपने कितनी बार शहर बनले मैंने पूछा जी रोम का जवाब था साथ इसका मतलब था साथ घर बेचना साथ घर खरीदना चार बच्चों को साथ अलगलग जगे के स्कूल सिस्टम में डालना और साथ अलगलग समुदायों के साथ तालमेल बैठाना मैंने बीच में कहा अधिकास लोग कहेंगे कि यह करियर के लिए बहुत ज़्यदा त्याग था जे रोम ने स्पस्ट किया मैंने और मेरी ने हर तबादले को रोमांच की तरह देखा हमने अपने बच्चों को सिखाया कि वे हर तबादले को नई दोस्त बनाने देश को ज़्यादा अच्छी तरह से देखने अलग-अलग रिती रिवाजों, मौसमों और लोगों के तोर तरिकों को जानने के आउसर की तरह देखें निश्चित रूप से बच्चे अपने दोस्तों को कुछ समय तक यात रखते थी परंतु छोटी उमर में लोग खुद को जल्दी ही नए मावल में डाल लेते हैं और मुझे कई दूसरी तरह की कीमते में चुकानी पड़ी मुझे इस पर किरिया में अलग-अलग मैनेजरों के साथ तालमेल बैठाना पड़ा उन में से कुछ बहुत अच्छे थे, कुछ अच्छे नहीं थे कई बार मेरे अदिनस सहीत रह के नहीं थे दो बार तो मेरे सहयोगियों ने मेरी कल अच्छवी बनाकर मेरे करियर की परगती में बादा डालने की कोशिश की परंतु मैंने इन अनुब़ों का स्वागत किया उन से मैं अधिक मजबूत हुआ जहरूम ने जो किया वहे दरसल यह था त्याक करना अक्सर एक मांसी का बस्ता होती है ज्यादातर लोग यह मानते हैं कि तबादला होने का अर्थ त्याक करना है परन्तु जेरेम और मेरी ने तबादलों को रोमांस की तरह लिया अगर त्याग करने से पूरुसकर मिलता है तो लोग इस से बचने के लिए दूर क्यों मागते हैं लोग बविशे में और अधिक संतुष्टी हासिल करने के लिए आज के आनद को क्यो नहीं छोड़ना चाते शायद ऐसा उस नजरी की वज़े से है जो युद्ध के दोरान सैनिकों में लोग प्रिय था खाओ पियो और मोच करो क्योंकि कल तुम मर सकते हो या शायद यह है अभी की पीड़ी की बच्चुई निशानी है जो चाहती है कि उसकी मांगे ततकाल पूरी हो ठीक उसी तरह जैसे कोई बच्चा ततकाल संतुष्टी चाहता है जो भी अधिक्तम सफलता हसिल करना चाहते है उसे बाद में मिलने वाले पुरुशकारों के लिए वर्तमान में त्याग करने या निवेस करने का इच्चुक होना चाहिए इस बिंदू के पक्स में आप आगे दी गई बातों पर बिचार करें पहला 65 साल की उमर तक पहुँचने वाले ज़्यातातर लोगों की बचत निवेस या अन्या जायरा कम होती है और यह तब होता है जब दुनिया के सबसे अमीर समाज में 45 वर्स का व्यसक जीवन बिता चुके हैं अगर गरीबी और गरीबी के निकट रह रहे इन लोगों में अपने कमाई धन का सिर्फ 10% सेंक्डों सुरक्षित निवेसों में से किसी एक में निवेस किया होता तो उनकी आर्थिक स्थिती बहुत अच्छी होती और समाज एक सुरक्षा की व्यवस्ता धीरे धीरे पूरी तरह खत्म हो सकती थी दूसरा कई युवा महसूस करते हैं कि उन्हें सब्ता में सिर्फ 35 से 40 गंटे तकी काम करना चाहिए इस से अधिक काम करने के लिए कहा जाना उन्हें इतना बड़ा त्याग लगता है कि वे दूसरी नोकरी खोजने लगते हैं तीसरा लाखों लोग ऐसे नोकरियां कर रहे हैं जिन में रोबोट और कंप्यूटर तेजी से उनकी जगह ले रहे हैं ये लोग सोचते हैं कि अधिक मांग वाले क्षेतर में संबंदि नई योग्यताईं सीखना बहुत बड़ा त्याग है चोथा अपनी कमाई का एक इसा निवेस करने के बजाई करोणों लोग परलोबन के सामने हार मान लेते हैं और अभी नगत नहीं 48 महीनों की आसान किस्तों में जैसी योजना पर चीज़ें खरीद लेते हैं पांचवा और लाखों विद्यार्ति किसी विशे को सचमुच सीखने के लिए त्याग करना पसंद नहीं करते पास होने के लिए पढ़ने की बजाई वे बाकी सभी संबह उतरीकों पर विचार करते हैं सकारातमक पहलों से सोचा जाए तो हर उमर में कुछ लोग इतने समझदार होते हैं कि वे त्याग करने के इचुक रहते हैं समाज में डोक्टरों का बहुत सम्मान होता है क्योंकि डोक्टर बनने के लिए बहुत अधिक त्याग करना पड़ता है डोक्टर बनने के लिए प्री मेडिकल कोलेज में बहुत अच्छे नमबर लाना पड़ते हैं और फिर मेडिकल कोलेज की तेल निकालने वाली पढ़ाई करना पड़ती है फिर असली त्याकाता है रेजिडेंट या परशिक्षू के रूप में किसी अस्प्ताल में अनुभव हासिल करने के लिए काम करना कम थनकुआवर परशिक्षू एक सब्ता में सो या इस से अधिक कंटे काम करता है बिना आराम या नींद के लगातार 36 कंटे गुजारता है और एक महिने में सिर्पू से एक दिन छुट्टी मिलती है डोक्टरों को परशिक्षित करने वाले विश्य सग्या कहते हैं कि काम की यह ऐसाधारन दिन्चरिया आवशक है ताकि नए डोक्टरों में उस अनुसासन और जिम्मेदारी का एहसास विख्षित हो सके जिसकी उनसे अपेक्षा की जाती है डोक्टर लाइन में बूट कैम में सेवा करना कठिन है परंतु जो डोक्टर अपने पर्शिक्षन काल में पास हो जाते हैं उन्हें अपनी उपलबदी पर बहुत गर्व होता है मेरे एक युवा डाक्टर मितर जान वाई एक उधारन है मैं उन्हें तब से जानता हूँ जब उन्होंने दस साल पहले प्री मेडिकल किया था हाले में उन्होंने मुझे बताया जब से मैंने मेडिकल कालेज में पढ़ना शुरू किया है तब से मैं सब्ता में साथ दिन हर तिन बारे से सोला गंटे तक काम करता हूँ त्याक करने में मुझे दिक्कत नहीं होती जल्दी मैं डॉक्टरों की प्रैक्टिस करने लगूंगा और अधिकांस लोगों के हिसाब से मेरी आमदनी अच्छी खासी होगी इसके बाद बरसों से 9-5 बजे तक काम करने वाले मेरे पुराने दोस्त मुझे जलेंगे क्योंकि मेरी जीवन सेली उनसे बेहतर हो जाएगी जोन की बातें सुनकर मैं उन परीचित यूगों के बारे में सोचने लगा जो कल बेहतर परिनाम पाने के लिए आस्तियाग कर रहे है डवलू पीट कम्प्यूटर सर्विसमेन के रूप में काम करता है उसका पेजर हर सबता 168 गंटे उसके पास रहता है वह सेवा के कॉल्स पर खुशी खुशी जाता है क्योंकि यह मेरा काम है मैं इसमें अच्छा हूँ और मेरी कमपनी ग्रहाकों को संतूष्ट रखने में विश्वास रखती है मैं 32 वर्षिय मैं इलाकों भी जानता हूँ वह सेक्रेटरी के रूप में फूल टाइम काम करती है और वेटर के रूप में पार्ट टाइम सिर्फ इसलिए ताकि वे अपने चोटी बेहन की मदद कर सके जो किड्नी की ला इलाज बिमारी से पीडित है उसके इलाज में बहुत कर्च होता है त्याग एक निवेस है और इसका अर्थ सिर्फ पैसाई नहीं होता इसका अर्थ उससे बहुत आगे होता है त्याग कारत होता है इस दुनिया में खुशी खोजने में दूसरों की मदद करना ताकि उनको गहरी संतुष्टी प्रापत हो आपको एपी गथी का वह वक्य याद है जो मैंने पहले बताया है बिना जोकिम के लाब ख़वाना बिना खत्रे के अनुबव पाना और बिना काम की पुरुसकार पाना लगवग उतना ही ये संबव है जितना की बिना पैदा हुए जिन्दा रहना मैं आपके सामने एक पुरानी कानी फिर से दोरा दूँ एक बहुत अमीर राजा संक्षिप में यह जानना चाहता था कि सफल होने के लिए क्या जानना जरूरी है उसने अपने राज्या के सबसे समझदार लोगों से यह रहशे खोजने को कहा मैं आप लोगों को जवाब खोज कर लाने के लिए दस साल का समय देता हूँ दस साल बाद समझदार लोगों लोटे और उन्होंने राजा की टेवल पर 24 पुस्तकें रख दी यह रहशे बहुत जटिल दिख रहा है राजा ने कहा संक्षिप जवाब खोजने के लिए आप दस साल और मेंनत करें दस साल बाद विद्वान दुबारा लोटे इस वार उन्होंने राजा की मेज़ पर शिर्फ एक पुस्तक रखी राजा ने कहा यह अब भी थोड़ा जटिल लग रहा है मैं आपको दस साल और देता हूँ ताकि आप सफलता का संक्षिप सिधान्त पता कर सकें दुनिया में कोई चीज मुफ्त वे नहीं मिलती राजा ने बहुत खुश हो कर समझ़दार लोगों को बढ़ाई देते हूए कहा आखिर कार आपने सफलता का सिधान्त खोजी लिया दुनिया में कोई चीज मुफ्त में नहीं मिलती सिर्फ त्याग के द्वारा मुझे दोस्त, सुक, उपलब्दी, धन, तरक्की, पुरुस्का, प्रेम, अन्य मुल्यवान वस्तु में मिली है त्याग करने का अनंद उठाइए, त्याग सफलता की ओर ले जाता है अधिक सफलता चाहिए, अधिक त्याग की आदर डालिए कई लोग मानते हैं कि प्रोफेशनल खिलाडियों को बहुत अधिक पैसा मिलता है खास कर फुटवाल खिलाडियों को परन्तु अगर त्याग के बारे में विचार किया जाई तो शायद उन्हें कम पैसा मिलता है प्रोफेशनल बनने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत, अभ्यास और त्याग की आफशकता होती है हाई स्कूल के बाराजार खिलाडियों में से एक फुटवाल खिलाडी के नाम पर विचार किया जाता है जब खिलाडी को कॉंट्रेक्ट मिल जाता है तो इससे भी बड़ी त्याग की जरूरत होती है अभ्यास बहुत ज़्यादा त्याग मांगता है टीवी पर तो आप जो एक पास देखते हैं वह पास देने के लिए क्वार्टर बैक ने सो पास देने का अभ्यास किया होगा किसी मैच में कोई तकनीक आजमाने से पहले उसे पचास बार अभ्यास किया गया होगा कई अन्य अत्याग भी सामिल है जैसे अपने परिवार से दूर रहना, घश्टकारी यात्राई, चोटें और जब परदर्शन आसा के अनुरूप ने हो तो एहें को चोट पोंचना और दर्सकों की गालिया बहुत से अत्याग करने के बाद ही किलाडी प्रोफेशनल बनते हैं सफल लोगों के बेहतरीन परदर्सन बहुत आसान दिखते हैं, जिस वक्ता के बासन पर जबरदस तालिया बजाई जाती है, जिस कलाकार की पेंटिंग उन्चे दाम पर विखती है, जो एक्जिक्यूटिव सिखर पर पहुन जाता है, जो सेल्जमेन राष्ट्री जो पियानो वादक सुरोताओं को मंत्र मुग्द कर देता है, उसने हर गंटे के प्रदर्शन के लिए 10 गंटे या इस से अधिक अभ्यास किया होगा, महान फुटवाल के लाड़ी अपने खेले जाने वाले हर मिनट का 20 गुना समय अभ्यास में लगाते हैं, सिर्शस्त लो मधूर सुर निकालने के सोभविक परती हुगा है, देखने वाले यह नहीं जान पाते कि सिर्शस्त लोगों को हर दिन अपनी योग्यताओं को विक्सित करने में कितना समय देना पड़ता है, या कितनी मेहनत करने पड़ती है, अगर आप किसी डोक्टर, संगीतकार या वक बताती है कि प्रोफेशनल्स लोग अधीक धन क्यों कमाते हैं, एक कंपनी में एक मशीन थी, जो खराब हो गई, करमचारियों ने अपनी तरफ से इसे ठीक करने के पूरी कोशिस की, आखिरकार मैनेजर ने एक सलाकार को बुलवाया, विसे सग्या ने मशीन को कुछ मिनिट तक देखा, अपनी किट में से एक रबड़ का हतोड़ा निकाला, मशीन में एक खास जगह पर धीमे से हतोड़ा मारा, और लो, मशीन अच्छी तर ऐसे चल गई, जल्दी मैनेजर को 300 डोलर का बिल मिला, मैनेजर हैरान था, सलाकार ने मशीन पर सिर्फ एक हतोड़ा मारा थ इसलिए उसने सलाकार से अपना बिल वस्तु वार देने को कहा, सलाकार ने यह बिल भेजा, मशीन पर हतोड़ा मारना एक डोलर, यह जानना कि हतोड़ा कहा मारा जाए, 299 डोलर, कुल 300 डोलर, कोई किस तरह प्रोफेशनल बनता है, सिर्फ अभ्यास, अभ्यास और अधिक अ अभ्यास की आफशकता होती है, क्या कालेज में कुछ समय, गुजारने बर से ही कोई व्यक्ति प्रोफेशनल बन जाता है, यह रहा एक मातर अर्थपूर्ण मापतंड, व्यक्ति तब प्रोफेशनल बनता है, जब उसका काम इतना आसान, इतना सहज, इतना सरल दिखने लग इसी तरह वहे गोता खुरबीन प्रोफेशनल है जो 60 फूट उपर से कुदे और पानी बिल्कुल ने उचले और वहे सिक्षक प्रोफेशनल है जो आठ साल के बच्चों को गुर्टो अक्षन का सी दान्त इस तरह समझाए कि वे समझ जाए हर वेवसाई में प्रोफेशनल लोगों की जरूरत है यसे लोग जो अपने काम को कुशलता विसेसग्यता और निश्टा के शाथ करें फास्ट फूड रेस्तरा और दान्त की सर्जरी से लेकर कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग तक हर क्षेतर में प्रोफेस्नल लोगों को ही सर्वादिक पूरुसकार मिलते हैं क्या अनुबाव किसी विक्ति की योग्यता का सूचक है एक रोजगार विसे सग्या ने मुझे बताया कि उसके वेवसाई में लोगों को एक समच्या यहा आती है कि लोगों और नुक्रियों में तालमेल कैसे बठाया जाए वे कहती है आज का लदिकांस विसे सग्यों तवारा फीस लेकर तैयार किये जाते है ज्यादातर वायोड़ा जिस तरह दिखते हैं और उन में जो लिखा जाता है उसकी वज़ाई से किसी व्यक्ति के वास्तविक योग्यता को समझबाना दिनों दिन मुश्किल होता जा रहा है हम रोजगार से जुड़े लोग इस मेतुपून बिंदों को अच्छी तरह समझ चुके हैं कि अनुभव और योग्यता के बीच अक्सर कोई तालमेल नहीं होता मैंने उन से इसे सपष्ट करने को कहा उन्होंने कहा देखिए अनुभव का योगार बहुत प्रामक हो सकता है उधारन के तोर पर पांच साल के अनुभव का आर्थ यह भी हो सकता है कि इस व्यक्ते ने पांच साल तक नोकरी तो की परन्तु उसने फिछले चार साल कुछ भी नहीं सीखा अनुभव को नोकरी के वरसों से ना पा जाता है परन्तु दरसल इस से किसी व्यक्ति की योग्यता के बारे में जरा भी पता नहीं चलता मेरी मित्र ने आगे कहा एसा अकसर होता है कि दो साल के अनुभव व्यक्ति दस साल के अनुवाव वाले व्यक्ति से अधिक मुल्यवान हो आज उपर बढ़ने के लिए दरसल मेत्वपून यह है कि नोकरी करते समय आदमी ने कितना सीखा सिर्क समय की मात्रा मेत्वपून नहीं है सबक अगर आप सर्वेस रेस्ट आर्थिक और मनोव एग्यानिक पुरुषकार पाना चाते हैं तथा अभ्यास करके निष्टा से आगे बढ़ना चाते हैं तो यह जान लें कि यदि आप किसी नोकरी में बिना विकास के समय गुजारते हैं तो अंततै आप उस समय को बरबाद कर रहे हैं बिजनसमेन भी त्याग करते हैं अधिकास मिलेनियर्स स्वे निर्मित हैं अधिकास मिलेनियर्स को दोलत विरासत में नहीं मिले अमेरिका के 10 लाख मिलेनियर्स में से 81 परतिसत ने अपनी दोलत अपने खुद के बिजनस से कमाई है और अपने खुद के बिजनस में सफल होने के लिए त्याक की जरूरत होती है जब कोई आम आदमी किसी स्वे निर्मित मिलेनियर्स को देखता है तो वह जलते हुए सोचता है कि किस्मत की वज़े से वह आदमी अमीर होगा उसका यह सोचना सही हो सकता है बसरते किस्मत से उसका यह मतलब है कुछ समय तक अच्छे घर, शानदार कारों, महेंगी चूटियों के बिना रहना हर सब्ता सतर से लेकर सो गंटे तक काम करना अपनी बज़त को बिजनस में गवाने का जोखिम उठाना अधिक धनुदार लेना और टीवी, पढ़ने और दोस्तों के साथ समय गुजारने जैसे आनंदों को छोड़ना सही करियर कैसे चुने आप शायर जीवन में जितना समय काम करने में गुजारते हैं उतना किसी अन्या चीज़ को करने में नहीं गुजारते और आपके काम के जीवन की गुणवत्ता आपके गरल्यू जीवन की गुणवत्ता को परभावित करती है जो आप अपने जीवन साती, बच्चों और मित्रों के साथ गुजारते हैं आप अपने काम को जितना पसंद करते हैं आप समय को भी उसी अनुपात में पसंद करते हैं यही नहीं, आपकी सफलता, दोलत, सुक और सेहत भी बहुत हद तक आपके काम पर निर्वर करती है सही करियर खोजने के दो मुख्ये प्रशन पहला, क्या पुरुसकार मारक दर्शन पर आदारित है? किसी नोकरी को चुनते समय, एक महतोपुन प्रशन यह है क्या मेरे पुरुसकारों, तंक्वा, बोनस, अतिरिक सुविदाई, प्रमोशन का आदार मेरा प्रशन होगा? दूसरे सब्दों में, अगर आप बहुत अच्छा काम करते हैं, तो क्या आपको सिर्फ अच्छा काम करने के तुल्ला में अधिक धन मिलेगा? कॉमन सेंसा में बताता है, कि तंक्वा की सभी योजनाई, इस बात पर आदारी तो ने चाहिए, कि करमचारी कितनी अच्छी तरह काम करता है, परन्तु अक्सर ऐसा होता नहीं है, मैं आपको एक उधारन ले दूँ, और इस बात की संभावना है, कि आपने भी ऐसा कुछ द सामान की इचकी मत जोड़ना, पैसे लेना, सामान को थेले में डालना और खुशी-कुशी धन्यवाद कहना, जिल में उत्सा और उर्जा वरी है, तथा वहे अपनी सिफ्ट में डेट सो ग्राकों की सेवा करती है, वहे सिर्फ औसत प्रियास करता है, और सो ग्राकों की सेव करता है, फ्रेंग का नजरिया है, मैं यहां सिर्फ इसलिए हूँ, क्योंकि मुझे अपना पेट पालना है, और वहे सिर्फ पचास ग्राकों की सेवा करता है, फिर तन्खवा का दिन आता है, अब जड़ा सोचिए, किसे कितनी तन्खवा मिलेगी, तिनों को बराबर तन्ख किया था, जितना बोग और फ्रेंड दोनों ने मिलकर किया था, कमिशन सेल्ज के एक्षेतर में पुरुसकार परदर्सन के अनुसार मिलते हैं, कमिशन सेल्जमेन को बुगतान इसाधार पर मिलता है, कि उसने कितना सामान बेचा, बिजनसमेन को भी इस बात के लिए पहले यह पता लगा लें, क्या आपके अतरीक्त परियास के बदले में पुरुसकार मिलेगा? दो क्षेत्रों में पुरुसकार और परदर्सन के बीच किसी तरह का कोई संबन नहीं है, अगर है भी तो बहुत कम, यह एक शेत्र हैं सरकार और सिक्षा, शायद आप कुस निष्टावान सरकारी करमचारियों को जानते होंगे, जो अपने सर्वेसरेस्ट प्रोफेसनल प् सरकार और सिक्षा, दोनों ही तंत्रों में अक्सर सेवा के वर्सों के लिए पुरुसकार दिये जाते हैं, बजाए इसके कि किये गए काम की गुणवत्ता के अधार पर पुरुसकार दिया जाए, जब तक अन्यतत्व आर्थिक पुरुसकार से बहुत वजंदार नहीं हों, तब तक बुद्धिवान व्यक्ति दूसरे चेत्रों में अपने करियर का विकल्ब चुनना चाहेंगे क्या यह नोकरी आपकी योग्यता का विस्तार करती है किसी नोकरी को करने से पहले खुद से पूछें क्या मैं आज से च्छे मेने या एक साल या तीन साल बाद अधिक मुल्यवान बन जाओंगा अगर आप अपनी वरत्मान नोकरी छोड़ने के बारे में सोच रहे हैं तो पूछें क्या मैंने वरत्मान नोकरी में कुछ उपयोगी सिखा है अगर पहले सवाल का जवाब नहीं है तो वहे नोकरी ने करें अगर दूसरे सवाल का जवाब नहीं है तो जितनी जल्दी हो सके नई नोकरी ढूंड ले अपना परशिक्षन काल सर्वेसरेस मारक दरसक के साथ गुजारें हर व्यक्ति को परसिक्षन के अंदर की आवशक्ता होती है जहां ग्यान, योग्यताईं और तक्निकें हासिल की जाती है ताकि वह व्यक्ति अपने मन्चाहे काम को करने के लिए तैयार हो जाई जो स्मार्ट फुटबाल खिलाडी प्रोफेसनल बनना चाहते हैं वे एसे कालेज को चुनते हैं जिन में से अधिकांस के लड़ी चुने जाते हैं बैतोकांक सी डोक्टर सबसे सम्माननी या मेडिकल कालेजों को चुनते हैं और कंप्यूटर के एक शेत्र में अंदर और बाहर की बात सीखने के इच्छुक लोग किसी सीरसस्त कंप्यूटर कंपनी में परशिक्षन लेते हैं किसी नोकरी को चुनने का मून बूत वीचार शुरुवातित तन्खवानाय होकर यह होना चाहिए कि क्या आप वहां कुछ हैसा सीखते हैं जो उपर उठने में आपकी मदद करेगा या आपका अपना वेवसाय सुरू करने के लिए आपको तैयार करेगा अधिकांस कानोनी और अकाउंटिंग पार्टनर्शिप एड़ोटाइजिंग एजेंसियों मेडिकल प्रैक्टिश और परामर्स दाता संस्ताये से लोगों द्वारा शुरू की गई है जिन्होंने किसी दूसरी फर्म के लिए काम करके आफशक योगताईं सिखी है किसी नोकरी के अवसर का मुल्यांकन करते समय मैं तो पूर्ण सवाल यह होता है मैं यहां क्या सीख सकता हूँ जो मुझे अपने बिजनस या इस चेतर में उपर की तरफ पर्मोशन के लिए तैयार करेगा कई लोग कालेज से निकल कर जल्द बाजी में किसी एसी जगह पर शिक्षन लेने लगते हैं जहां वे बहुत कम या बिल्कुल नहीं सीख पाते जिसका परियोग बेकेवल बढ़ने में कर सके कुछ नए सीखना सबसे बुरी बात होती है कोई कोच या मारक दर्सक ढूंडे जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिखा सके महान अविनेता महान निर्देशकों के अधिन काम करके अपनी योग्यताओं को निकारते हैं बहुत कम फूटबाल के लड़ी महान कोच के बिना सिखर पर पहुंच पाते हैं बेहतरीन सेल्जमेनों को मूल बू तकनिके बेहतरीन सेल्जमेनेजर सिखाते हैं इस बात को याद रखें अगर आप पहले से ही अपने बोस्ट से ज़्यादा जानते हैं तो आप अपना समय बरबाद कर रहे हैं बूट कैम्प में जाने के लिए खुशी खुशी तयार रहें नए लोगों को सिखाने के लिए मिलिटरी में बूट कैम्प का इस्तेमाल किया जाता है पर शिक्षन और अनुसासन बहुत कड़ा होता है बूट कैम्प के मुखे उदेशे है मूल बूट पर शिक्षन देना और बविशे के काम के लिए भिक्ति का मुल ल्यांकन करना परंतु एक और मैं तो पूर्ण लक्षय यह निर्दारित करना होता है कि क्या रंगरूट जहल सकता है कुछ लोग नहीं जेल सकते और उन्हें मुक्त कर दिया जाता है सिविलियन्स के लिए भी बूट कैम्प होते हैं मैं इस समय साउथ वेस्टरन कंपनी के बारे में सोच रहा हूँ नेश विले की वह कंपनी जो बाइबल साइटे बेशने के लिए गर्मियों में कालेज के युवा विदार्थियों को नियुक्त करती है नेश विले में कुछ दिनों के गहन पर्शिक्षन के बाद उन्हें सामान बेशने के लिए देश भर में बेजा जाता है और यह कड़ी मेनत का काम होता है वे सुबह जल्दी सुरू करते हैं और देर रात तक गराकों को सीधे सामान बेशने का काम करते हैं युवा सेल्ज मेनेजर कमिशन पर काम करते हैं और ओर्डर मांगते समय वे जितनी बार हां सुनते हैं उससे कई गुना बार ना सुनते हैं परंतुबे परभावी सेलिंग की मूल बूत बातें सीख जाते हैं। ठीक उसी तरह जिस तरह बूट कैम्प में नो सेनिक यह सीखता है कि युद में कैसे बचा जाई। मैं बहुत से साउथ वेस्टरन पर सिक्षूओं से मिला हूँ। और लगबग हमेशा में बिजनस में ब बहुत अच्छा होता है और लीडर्शिप उतकरष्ट होती है। फिर भी सफलता व्यक्ति पर निर्वर करती है। व्यक्ति को इसे अपने दम पर हासिल करना होता है। संक्षेप में नमबर एक करियर की गुलामी की जंजीरों को तोड़कर फैंक दीजिए। पहला अगर आप नोकरी बदलना चाते हैं तो आपकी वर्तमान उमर सही है। दूसरा वर्तमान की तनक्वा से अधिक मेतुपून बविश्य की तनक्वा है। तीसरा आपके सबसे करीबी लोग चा इसक करते हैं। नमबर दो, बेतर स्वास्ते जाते हैं अपने काम कान अदलीजी। नमंबर तीन, अपने काम से प्रेम करें और तनाववे अन्य अपिबारियों को हरा दें। 4. त्याग सभलता के लिए किया गया निवैस है त्याग करने से पुरुसकार मिलते है 5. नोकरी चुनते समय यह सुनी चिट कर लें कि तन्खवा और पुरुसकार परदर्शन के आधार पर मिलते हों नमबर छे एसी नोकरी चुने जो आगे बढ़ने और आपकी योग्यताओं को अधिक्तम करने में आपकी मदद करती हो धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याईत तीन की तरफ जो है बड़ी सोच का बड़ा जादो दोस्तों उमीद है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा अगर नहीं किया है तो मेरे इस चैनल लिष्ट धत्रिन को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि आपके पास जैसे ही वीडियो अपलोड हो तुरंत पहुंग जाए आपका दिन शुब हो सफल सोच का सफल जादू अध्याई तीन बड़ी सोच का बढ़ा जादू जब मैं कोलेज में था तो मैंने फैसला किया कि मैं एक साल तक हर वीकेंड पर एक अलग चर्च में जाऊंगा मैंने संकल्प कर लिया था कि मैं अधिक से अधिक आस्थाओं विश्वासों और अवदार्णाओं के संपर्क में आऊंगा मुझे आसा थी कि मैं वह खोज लूँगा जो हम सब खोजना चाहते हैं काम आने वाली सफलता की एक प्रैक्टिकल फिलोसिपी एक रवी बार मैं एक पूर्व निश्चित चर्च की तरफ जा रहा था रास्ते में मैं एक और चर्च के पास से गुजरा लौन में बुलेटेन बोर्ड लगा था जिस पर प्रवचन का सिर्चक लिखा था सिर्चक इतना रोचक था कि मैंने यहीं रुकने का फैसला किया प्रवचन का सिर्चक सचमुचाकर्शक था सबसे बड़ा प्रलोबन मैं युवा था और प्रलोबनों के बारे में पहले से ही बहुत कुछ जानता था परोचन की शुरुवात में पादरी ने स्पष्ट किया कि सबसे बड़ा प्रलोबन वासना नहीं है लोब भी नहीं है, चोरी भी नहीं है और जूट भी नहीं है उन्होंने जन समुदाय को बताया कि सबसे बड़ा प्रलोबन है छोटी मानसिक्ता वाले इर्शालू और नकारात्मक लोगों के गटिया जीवन मुल्यों के सिस्टम को स्विकार कर लेना पादरी ने इस पर जोर दिया कि अगर हम इस परलोबन को जीत ले तो बाकी परलोबनों से निवटना तुलनात्मक रूप से आसान हो जाएगा उन्होंने बार बार इस बात पर जोर दिया अपने जीवन को सही फोकस में करें इस बात पर ध्याने कागर करें कि बाकी चीजों की तुलना में सचमुच बड़ा क्या है आपका परिवार, आपका करियर, आपका धन और आपके लक्ष है कई दसक बीच चुके हैं परन्तु मुझे आज भी वह परवचन याद है जैसे मैंने उसे आज सुभई सुनाओ मुझे इसमें जो महान संदेश मिला उसे मैं आपके साथ बांटना चाहता हूँ पादरी ने समझदारी की जो बात मुझे बताई थी उसे आपको भी सफलता दोलत और सुख की यात्रा में मदद मिलेगी एक अच्छे केक में क्या खास बात होती है जाहिर है आईसिंग अतिरिक्त मिठी आईसिंग जो केक बन जाने के बाद उस पर लगाई जाती है कुछ बेकरियों का केक का बिजनस अच्छा चल रहा है और वेगरहक की पसंद के इसाब से उन्हें सजाती है कुछ मैने पहले की बात है मेरे पोती सारा बिमार थी मैंने उसके लिए एक केक खरीदा और बेकरी में बैठी महिला से उस पर लिखवा दिया सारा मैं खुश हूँ कि तुम ठीक हो रही हो वहे केक एक टन दवा के बराबर था और जब सारा ने अपने लिए विक्तिकत रूप से सजाया गया केक दिखा तो उसकी आंखों में चमक आ गई और आवाज की चहक से उसके दादा जी में भी नया जोस आ गया केक पर आइसिंग लगाना सफलता पूरवक धन कमाने का सिधान थै दो साल पहले बहुत ज़्यादा ठंड पड़ी पाइप जमने की बज़ए से पानी नहीं आ रहा था इसलिए मैंने पलंबरों को फोन करना शुरू किया पहले पांच पलंबरों ने साफ मना करते हुए कहा हम जितना काम कर सकते हैं हमारे पास उससे बहुत ज़्यादा काम है हम आपके पास शायद 48 गंटे या इससे अधिक समय तक नहीं आ सकते आखिरकार छटवे पलंबर ने कहा देखिए मैं लगातार 40 गंटे से काम कर रहा हूँ और मैं जानता हूँ कि आप कहां रहते हैं और मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ अगर आप बतियां जली रहने दे और मुझे बता दें कि चाबी कहां रखी है तो मैं रात को एक से दो बज़े के बीच वहां पर आ जाओंगा जब पलंबर रात को दो बज़े के कुछ समय बाद आया तो मैं काम कर रहा था कुछी समय में पानी आने लगा और पलंबर चला गया परंतु गंटना यहीं पर खतम नहीं हुई चार दिन बाद जब ठंड कम हो गई तो मेरे पास पलंबर का फोन आया मैं सिर्फ यह पता करना चाहता हूँ कि पाइप ठीक तरह से काम कर रहे है और उन मेंसे पानी तो लिक नहीं हो रहा है मैंने उसे बताया कि हर चीज ठीक तरह से काम कर रही थी फिर उसने कहा मुझे आपकी सेवा करके खुशी हुई मिस्टर स्वाड मेरा एर कंडिशनिंग का बिजनस भी है अगर आपको गर्मियों में सेवा की आवशकता हो तो सिर्फ मुझे फोन कर दें और मैं सीधे आपके पास आ जाओंगा और किसमत का खेल देखी कि सचमुझ मेरा एर कंडिशनिंग सिस्टम जून में खराब हो गया और जाहिर था उसे सुधारने का काम उसी पलंबर को मिला जिसने जमे हुए पाइप को ठीक करने का समय निकाला था क्यों? क्योंकि उसने ठंडे मौसम में पाइप ठीक करने के बाद मुझे फोन किया था सब कुछ ठीक तो है पलंबर ने केक पर आइसिंग लगाई और इस वज़े से उसे अधिक बिजनस मिला कुछ समय पहले की बात है मेरे 25 साल पुराने डेंटिस्ट ने मुझे पताया कि वहे रिटाइर हो रहा है उसने अपनी प्रेक्टिस एक युवा दंट चिकित्सक को बेश दी थी जिसने हाली में डेंटिक कालेज से परिक्षा पास की थी मेरे पुराने डेंटिस्ट ने मुझे आस्वस्त किया कि वहे युवक बहुत योग्य था इसलिए अगर उसे बविश्य में दान्तों की तकलीफ हो तो मैं उसी से प्रामर्श लो कुछ समय बाद मेरे दान्त में तकलीफ हुई और मैंने नए डॉक्टर से अपोइंटमेंट लिया सच कहूं तो मैं बहुत गबरा रहा था परन्तु मैंने पाया कि युवा डॉक्टर प्रोफेशनल था और उसमें बहुत आतमिस्वास भी था अगले दिन शनिवार को मेरे फोन की गंटी बजी मैं बिल विल्सन बोल रहा हूँ आपके दान्तों का डाक्टर मैंने सिर्फ यह जानने के लिए फोन किया है कि आपके दान्त ठीक तो है फिर उसने मुझे दो एक सुजाओ दिये और मुझे बताया कि मेरी सेवा करके उसे कितनी खुशी हुई है कल पना कीजिए दान्तों का डॉक्टर फोन करके आपसे पूछ रहा है कि सब कुछ ठीक तो है यहे फोन कॉल केक पर लगाई गई आईसिंग थी जिसने यहे थाबित किया मेरे ठीक होने में दान्तों के डॉक्टर को कितनी रूची थी तीन मिनिट की उस फोन काल ने इस बात को सुनिश्चित कर दिया कि मैं वरसों तक उसी नए दंत चिक एचसक के पास जाता रहूँगा और इसके बाद जब भी कोई मुझे पूछता था क्या आप किसी अच्छे दंत चिक एचसक को जानते हैं तो ततकाल मेरे दिमाग में उसी दंत चिक एचसक का नाम आए जाता था वह है एक फोन कॉल उस दंद चिकित्सक को कई वरसों में हजारों डॉलर के आमदनी परदान करेगा कोई किस तरह सफल डेंटल प्रैक्टिस बनाता है केक पर कुछ आइसिंग लगाएं सिर्फ एक काम करें आसा से अधिक सेवा करें सेवा को पहले रखें और पैसा अपने आप आ जाएगा यह सफलता का बहुत ही सठीक नियम है जितना की गुरुत्वा कर्शन बोतिकी का मेरी एक मित्र है जो रहवासी रियल इस्टेट बेजती है हर विक्री के बाद वे सद्वावनावश ग्रहाक को फोन करती है उनका यह काम केक पर लगी आइसिंग की तरह है वे कहती है रियल इस्टेट बिजनस में ऐसा आम तोर पर नहीं किया जाता ज्यादा तर एजेंट डरते हैं कि ग्रहाक शिकायत करेगा अक्सर लोगों को छोटी मोटी समझाई होती है और मैं उन्हें सुलजा रेती हूँ मेरे परतिष्टा के लिए और कोई चीज इतनी अच्छी नहीं होती जितनी की बिक्री के बाद की गई सेवा जब लोग शिकायत करते हैं तो एक तरह से मुझे खुशी होती है लोग जल्दी उस एजेंट को भूल जाते हैं जो सिर्फ मकान बेचता है पर वे उस एजेंट को याद रखते हैं जो बिक्री के बाद उनकी सेवा करता है और आपको यह जानकर आस्चरे होगा उन्होंने आगे कहा कि जिन लोगों को मैंने मकान बेचा था वे अक्सर कुछ साल बाद मुझसे दुबारा संपरक करते हैं और बताते हैं कि उनका ट्रांसफर हो गया है या वे किसी बड़े घर में जाना चाते हैं वे मुझसे उसी घर को दुबारा बेचने को कहते हैं जो उन्होंने मुझसे खरीदा था मैं इस बिजनस में 13 साल पहले आई थी और एक गर तो ऐसा है जिसे मैं 3 बार बेच चुकी हूँ सेल के बाद की जाने वाली सेवा यानि सोदे पर थोड़ी सी अतिरिक ताइसिंग से लाब होता है लोग जितना पाने की उमीद करते हैं मैं बस उससे थोड़ा ज़्यादा उन्हें देदेती हूँ होलसेल वस्तर वेफसाई में बहुत परतियों किता है कई वार तो ऐसा होता है कि छोटे रिटेलर के स्टोर में जितने गरहा काते हैं उससे ज़्यादा संख्या में सेल्जमेन होते हैं जो सामान बेचने की कोशिश करते हैं कपड़ों के बहुत कम सेल्जमेन बड़ी सफलता हसिल कर पाते हैं पर जोनेस काफी सफल है एक दिन मैंने जोन से पूछा कि वे बाकी होलसेल सेल्जमेनों से दूगनी कमाई कैसे कर लेते हैं जोन ने एक पल के लिए सोचा और फिर कहा शिक्षा इस पर मैंने जोन से कहा यह सुनकर मैं हैरान हूँ मैं जानता हूँ कि कई लोगों की उपलब्दियों में सिक्षा एक मैत्वपून तत्व होता है परन तो शायद ही कभी मैंने यह सुना है कि सिक्षा पहले स्थान पर आती है जोन हसा और बोला मैंने अपनी बात को ठीक तरह से सफ़ष्ट नहीं किया मेरा मतलब यह नहीं कि मेरी सिक्षा की बज़े से मेरी कमाई ज़्यादा हो रही है मैं सिर्फ कुछ समय के लिए नाइट स्कूल गया हूँ सिक्षा से मेरा मतलब दूसरा था मैं अपने रिटेल ग्राकों को यह सिक्षा देता हूँ कि उन्हें जो समान बेचता हूँ उसे वे अपने ग्राक को किस तरह बेचे है देखिए जो उनने समझाया मेरी विक्री दरसल तब तक पूरी नहीं होती जब तक कि व्यापारी मेरे समान को खरीदने ले यह विक्री का सिर्फ आदा इस्सा है दूसरा आदा इसा तब पूरा होता है जब उस व्यापारी के ग्राक उससे वह समान खरीदते हैं जो मैंने उसे बेचा था मेरे कई ग्राक अच्छे व्यापारी नहीं है वे नहीं जानते कि समान किस तरह बेचा जाई और अगर वे मुझसे खरीदे गई माल को नहीं बेच पाएंगी तो मेरा विजनच जल्दी ठप हो जाएगा इसलिए जब मैं अपने ग्राकों को कोई नई रिंज देता हूँ तो मैं उन्हें बता देता हूँ कि उस कपड़े के लिए किस तरह की मैला सबसे अच्छी ग्राक हो सकती है उसकी उम्र उसकी फैशन की रूची उसकी आमदनी इत्यादी फिर मैं यह समझाता हूँ कि कपड़े की किन विसेस्ताओं पर जोर देना होगा किस तरह उस कपड़े का परदर्शन करना है सबसे मैतवपूर्ण बात किस तरह ग्राक की कलपना को जकड़ना है कलपना को जकड़ने से आपका क्या मतलब है मैंने पूछा जोन हसा और उसने जवाब दिया मैलाओं और पुरुसों के कपड़े बेशने वाले ज्यादतर लोग सिर्फ कपड़ा बेशते है यह सो प्रतिसत उन से बना है या दोने पर यह कपड़ा नहीं सिक उड़ेगा परन्तु इस तरह की बातों से माल नहीं बिकता यह बोलते समय व्यापारी सिर्फ वही दोरा रहा है जो लेबल पर लिखा है मैं अपने रिटेल व्यापारियों को यह सिखाता हूँ कि वे ग्राहक को यह बताएं कि उनके कपड़े पहनने से ग्राहक आफिस में कितना अच्छा दिखेगा या लोग सोचेंगे कि यह कितनी महंगी ड्रेस है जबकि दरसल यह महंगी नहीं है या यह कहना कि आप इस ड्रेस में बहुत दूबली दिख रही है कलपना से मेरा यही मतलब है जब मैं कलपना को अपने रिटेलर के दिमाग में डाल देता हूँ तो वे ज़्यादा कपड़े बेशते हैं और इस कारण मैं भी ज़्यादा बेशता हूँ यह मूलबूत रूप से बहुत आसान है और मेरे अधिकांस परतिदोंदी इस मुगालते में रहते हैं कि रिटेलर अपने आप सामान बेशने के तरीके खोज लेगा मुझे लगता है कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा कि मैं सड़क पर काम कर रहे ओसत सेल्जमेंट से दो गुना अधिक क्यों कमाता हूँ सेल्जमें द्यान दे अपने ग्राकों के लिए केक पर थोड़ी आइसिंग लगाएं परडेक्ट बेचने में उनकी मदद करें ताकि वे आप से सामान ले एक प्रसुती विसेसगे ने मुझे बताया कि जब डिलिवरी के बाद मा अस्पताल से जाती है तो कुछ दिनों के बाद वे उसे फोन क्यों करता है यह पूरी तरह सदबावना की फोन कॉल होती है क्योंकि मा और शिसू की देखवाल अब दूसरे विसे से गय करते है परंतु इसके बावजूद मैं फोन करता हूँ इसके पीछे मेरा स्वार्थ होता है मैं चाहता हूँ कि नई मा अपने गरभ बती सेलियों को मेरे बारे में बताई दावा निप्टाने के बाद बीमा एजेट अपने गराहक को फोन करते हैं या उससे मिलते हैं ताकि यह सुनिश्चित कर सकें कि वह संतुष्ट हो गया है और चूंकि गराहक अब यह जानता है कि बीमा कंपनी बुगदान करती है इसलिए कॉल के लिए यह आदर समय होता है इस समय गराहक बीमे की अपनी दूसरी जरूरतों पर विचार करता है दावे का बुगदान करना अधिक बीमा बेजने का जबरदस्त अवसर है सब इक शेत्रों के स्मार्ट लोग जिस केक को बेजते हैं उस पर थोड़ी सी अतिरिक्त आइसिंग लगा देते हैं जो कंप्यूटर कंपनिया मार्केट में अधिक माल बेजना चाती है वे बिकरी के बाद यह जानकारी लेती है कि इंस्टोलेशन ठीक तो हुआ है मैं कपड़े के सेल्जमेन को जानता हूँ जो ग्राहक के सूट खरीदने के एक मैने बाद फोन करके उनसे पूचता है कि सूट संतोज जनक तो है कॉल के दोरान यह सेल्जमेन ग्राहकों को उन नए कपड़ों के बारे में बताता है जो स्टोर में हाली में आई है बेटी एम पहुत सा गरेलू सामान बेशती है डिटरजेंट, सिल्वर, पॉलिस, कार्पेट क्लीनर, डियोडरेन आदी वह हर मेंने अपने परते ग्राहकों फोन करके पूचती है कि सामान किस तरह काम कर रहा है इसके बाद वह दूसरे सामान सुजाती है जिनकी ग्राणी को जरूरत हो सकती है उसका कहना है निश्चित रूप से हमारे सामान सबसे अच्छे हैं कुछ ग्राहक मेरे घर पर फोन करके उनका ओडर देते हैं परंतु अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए मैं उन्हें फोन करती हूँ जो विद्यार्थी बेहतर आंक चाते हैं वे अपने रिपोर्ट तैयार करते समय कुछ अतरिक्त कारिया करते हैं जैसे अच्छी टाइपिंग या सुन्दर फोल्डर और वे टीचर के नाम की स्पेलिंग सही लिखते हैं केक पर आइसिंग लगाने का आर्थिया है कि लोग जितना पाने की उम्मीद करते हैं उन्हें उससे कुछ अधिक देना और यह चोटी चोटी चीजों से शुरू होता है जैसे फोन का जवाब देना अक्सर ऐसा होता है कि जब आप किसी कंपनी में फोन करते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि जैसे आपरेटर दरसल यह है कह रही हो मैं अपने काम को पसंद नहीं करती आप मुझे तंग क्यों कर रहे हैं अब आप क्या चाहते हैं जब आप देने वाले वेक्ति की आवाज की टोन से टेलिफोन ओपरेटर, रिसेपनिस्ट, चेक आउट स्टेंड कैशियर और टिकेट बेचने वाले कंपनी के ग्रहाग कंपनी के प्रेजडेंट या मैतवपून मैनेजर से शाइदी कभी मिलते हैं वे कंपनी के बारे में सही या गलत विचार उसी वेवार से बनाते हैं जिस तरह का वेवार उन्हें मैतवहिन लोगों से मिलता है अनुबवी या त्री एसे ओटलों में ठहरते हैं जहां रिजर्वेशन करने वाले करमजारी विनमर और सकारात्मक होते हैं लोग वेटरों के वेवार के आदार पर रेस्तरा चुनते हैं किसी रेस्तरा में बार बार जाने के पीछे सेवा अधिक मैतवपूर्ण होती है बोजन का स्वाद कितना अच्छा है यह हैं हमेसा कम मैतवपूर्ण है और कुरियर कमपनियां जानती है कि सरकारी डाग सेवा को पिछाडने में सिष्ट वैदोस्ताना सेवा उनका सर्वस्रेस्ट परतियोगी हतियार है क्योंकि सरकारी डाग सेवा में काउंटर पर बैठे लोगों का नजरिया आम तोर पर नकारात्मक होता है प्लीज थैंक यू और आज आप अच्छे दिख रहे हैं मुफ्त की आइसिंग है जिससे सामान बिखता है और बिजनस बढ़ता है मैनेजरों के लिए टिपणी अपनी कमपनी या आफिस में फोन करें अगर आपको अच्छी आवाज में मुझे सचमुच खुशी है कि आपने फोन किया सुनाई ने दे तो उस व्यक्ति को या तो शिखाएं या फिर बदल दे किसी मित्र से कहें कि वह आपकी कमपनी में आई अगर उसे वहाँ पर अच्छी सेवा ने मिले तो सुधार करने के कदम उठाई सफलता चाने वाले लोग पूशते हैं लोग जितनी आशा करते हैं मैं उसे उससे अधिक किस तरह दे सकता हूँ जिस केक को मैं बेच रहा हूँ उस पर मैं किस तरह से आईसिंग लगा सकता हूँ केक वह है सामान या सेवा जो आप दे रही हैं सिर्फ बेक की अवा आटा है परन्तों अगर आप इस पर थोड़ी सी आइसिंग लगा देते हैं और सामान बेशने के बाद थोड़ी सी अतिरिक्ट सेवा करते हैं तो आप उस आटे को जाएकेदार बना देते हैं इसे आजमा कर देखी और कुरुसकारों का आनंद लेजिए कुछ महीने पहले मैंने मीनी पोलिस में अपने युवा मित्र अलेग डबल्यू के साथ नास्ता किया जो अपनी मिटिंग प्लानिंग से वाचलाता है वह है मैत्वपूर्ण कॉर्पूरेट मिटिंगों की योजना बनाता है और सुईदाओं, मनोरंजन, वक्ताओं, पुरुसकारों और भाग लेने वालों में आने जाने की विवस्ता करता है वे सारे विवरन जो किसी सफल मिटिंग का हिस्सा है नास्ते पर अलेक ने मुझे कहा अभी आपकी फ्लाइट में तीन गंटे का वक्त है मुझे एक संभावित ग्राग से मिलने जाना है क्या आप मेरे साथ चलेंगी शायद आप शेल्ज प्रस्तुती देने के संबने मुझे एक दो सुजाओ दे सके मैंने कहा कि अगर मेरे जाने से कोई व्यवदान ने हो तो मुझे ऐसा करने में खुशी होगी अलेक ने बहुत अच्छी तरह से अपनी प्रस्तुती दी उसने अपने संभावित ग्राग से यह पूछा कि वह इस मीटिंग से जो सर्वस्रेस्ट परिनाम चाता है उन्हें विस्तार से बताई अलेक ने कहा मिस्टर ब्राउन यहें मान लें कि मीटिंग खतम हो चुकी है और इसमें भाग लेने वाले घर जा रहे है आप क्या चाहेंगे कि वह कंपनी को किस तरह देखें अगले साल के आपके लक्षों या प्रडेक्ट लाइन को किस तरह देखें आदर स्तीती में आप मीटिंग में क्या हासिल करना चाहते हैं अलेक ने अपनी पूरी प्रडिती इसी बात में लगा दी कि संभावीद ग्राख सर्वसरेश्ट परिणाम कावरनन करे जब अलेक ने सर्वसरेश्ट परिणाम के बारे में पता कर लिया तो उसने सावदानी से उन पर मुख लक्षों को दो राया जो संभावित ग्राक मीटिंग से चाहता था फिर उसने संभावित ग्राक को धन्यवाद दिया और एक समय तै कर लिया जब वह वापिस आकर कॉर्परेट मीटिंग के लिए एक विस्तरत योजना परस्तुत करेगा बाद में अलेक ने संभावित ग्राकों के साथ मैं हमेसा दो इंटर्यू की शेलिका प्रियोग करता हूँ पहले इंटर्यू में सिर्फ जानकारी कट्थी करता हूँ मैं कभी भी संभावित ग्राक को यह बताने की कोशिस नहीं करता कि मेरे सेवाइ कितनी अच्छ है इस से पहले मैं यह पता लगाता हूं कि ग्रहाद किया चाता है और उसकी जरूरतें क्या है दूसरे इंट्रुड़ू में मैं बताता हूं कि उसके लक्ष्यों को हासिल करने में मेरी सेवाई किस तरह उसकी मदद कर सकती है गर लोटने वाली फ्लाइट में मैं अलेक और उसकी अती परवावी सेल्स तकनिक को अपने दिमाग से निकाल नहीं पाया अलेक ने ग्राहक से यह नहीं का यह आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा या आपके पास आपके मीटिंग के लिए बहुत बढ़िया योजना है इसके बजाए अलेक ने एक डोक्टर की तरह व्यवार किया उसने अपने संबावित ग्राहक को यह बताने दिया कि वह मीटिंग में क्या हासिल करना चाहता है इसके बाद अलेक ने एक आदर सी उजना प्रस्तूत की ताकि उसके संभावित ग्राग के लक्षे हासिल हो जाए नोकरी पाने के लिए सर्वसरेश्ट परिनाम की शैलिका प्रियोग करें नोकरी पाने के लिए बायड़ेटा पर बहुत जोर दिया जाता है जबकि सच तो यह है कि बायड़ेटा सिर्फ इंटर्यू तक पहुचाने में आपकी मदद करता है यह आपको नोकरी नहीं दिलाता नोकरी आपको व्यक्तिकत इंटर्यू दिलाता है और इंट्रिवू में आप अलेक के सर्वसरेस्ट परिणाम के तरीके का प्रियोग करके इसका लाब उठा सकते हैं इंट्रिवू के सुरुवात में इंट्रिवू लेने वाले से कुछ इस तरह की बात कहें मैं जानता हूँ कि इस इंट्रू में आज हम इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि आप यह देखना चाहते हैं कि मैं आपके लिए ठीक हूँ या नहीं और मैं यह देखना चाहता हूँ कि आपकी कंपनी मेरे लिए ठीक है या नहीं हम यह देखने के लिए मिल रहे हैं कि क्या रोजगार के संबंदों से हम दोनों को लाब होगा क्या आप इस आदर्स व्यक्ति का बरनन करेंगे जो आप इस पद के लिए चाहते हैं जब आप इस तरह कुल कर सची बात कहते हैं तो आपके संभावित नियुक्ता इसके जवाब में इस तरह की बात कहींगे हम जो व्यक्ति चाहते हैं उसमें कई गुन होना चाहिए इमानदारी, युग्यता, पहल करने की सक्ति, सहयोग करने की इच्छा और मैतव काक्षा जब आप यह जान जाएं कि संभावित नियुक्ता कौन से गुन चाहता है तो आप यह स्पस्ट कर सकते हैं कि आप उसकी जरूरतों के इस हब से किस तरह आदर्स हैं इसके बाद आप उतने आदर्स तरों के अनुरूप अपनी युग्यता साबित कर सकते हैं उसे यह बताकर अपनी इमानदारी का परिचे दीजी कि पूरानी कंपनी में आप पर विश्वास करके आपको धन का जिमा सौंपा गया था आप निपून हैं यह बताने के लिए आप अपनी नोकरी का अनुबाव, सिक्षा और प्रापत हुए सम्मानों का उलेक करें जब आप अपने नियुकता से सरोसरेष्ट उम्मीदवार का वरणन करने के लिए कहते हैं तो आप परिपक को अबुद्धी का परिचे देते हैं क्योंकि इसके बाद आप अपने नियुकता के आवशक्ताओं के अनुरूप अपनी योग्यताओं का परदर्सन कर सकते हैं आप अपने नियुकता के सामने यह भी शावित कर सकते हैं कि आप नोकरी के लिए आविदन करने में बिजनसमेन की तरह व्यवार कर रही हैं अलेक ने सर्वस रेस्ट परिणाम की निती का सफलता पुर्वक इस्तेमाल किया यह देखने के लिए मैंने उस उपाई को सेलिंग क्लिनिकों में सिखाना शुरू किया और मैंने हमेशा यह उलेक किया कि मैंने इसे किस से सिखा है लगवगा ठरा मैने बाद मैंने रियल एस्टेट एजेंटों के एक समोगे के सामने सर्वस रेस्ट परिणाम बेचने की अवदारना समझाई और वहां मैं लाउस एंजलिस के रियल एस्टेट एजेंट जैक ऐसे मिला जैक ने मुझे बताया कि उसने किस तरह इस उपाई के अनुरूप काम किया आपके सेमिनार के कुछ समय बाद ही मेरे पास पिट्स बर्ग से एक एक एजेक्जेक्टिव का फोन आया यह एक्जेक्टिव अपनी कंपनी की ब्रांच आफिस शुरू करने के लिए लोस एंजलिस में रहने आ रहा था मैंने सर्वस रेस्ट पर इनाम वाली सेल्ज निती का प्रियोग करने का फैसला किया मैंने उससे पांच या दस मिनिट तक शुरू आती बात की और उसे विश्वास दिलाया कि मैं उसे कुछ गरोंगे विस्तरत विवरन बेजूंगा फिर मैंने उससे पूछा कि वह इस बारे में विस्तार से बताए कि वह किस तरह का घर चाता है फोन पर एक गंटे की इस बात्चित के बाद मैं जान गया कि उसे अपना घर कितने एकांत में चाहिए था किस तरह के पडोसी चाहिए थे और शोपिंग सेंटर, स्कूल और गोल्फ कोर्स कितने पास चाहिए थे मैंने वह हर चीज जान ली जो मेरे संभावित गराग के इसाब से मैं तो कुर्ण थी मैंने उससे वादा किया कि मैं 2160 घरों की अपनी सूची में उसके मन पसंदगर की तलास शुरू करूँगा और उसे दो दिन में जवाब दूँगा मैंने फोन किया और संभावित गराग को बताया कि मुझे चार घर मिले हैं जो उसकी आवशक्ताओं को पूरा करते हैं मैंने उससे वैब उसकी पतनी से अगले इविकेंड में standards से यात्रा करने का अनूरोद किया मैं संभावित ग्रहा को और उसकी पतनी से शनिवार के सुबह हवाई अड़े पर मिला मैं उन्हें लंच के लिए शेहर के उस हिस्से में ले गया जहां चारों गर स्थित थे फिर मैंने उन्हें वे चारों गर तिखाई तीन गंटे में पती पतनी ने अपने लिए घर पसंद कर लिया और सेल पूरी हो गई परन्तो आपने तो कहा था कि सर्वस्रेस्ट परिणाम की तकनिक का परियोग करके आपने पंद्रे लाख डोलर की जायतात बेची क्या उस आदमी ने एक गर की इतनी भारी कीमत दी थी अरे नहीं एजेंट ने मुश्कराते हुए कहा परन्तो अगले च्छे मैंनों में पांच और परिवारों का यहां ट्रांसपर हुआ चुकि मैंने मालिक की इतनी अच्छी सेवा की थी इसलिए यह स्वबाविक था कि मालिक ने स्टाफ को सला दी कि वे गर खरीदने के बारे में मुझसे संपरक करी इस तरह मैं अच्छाए गर बेचने में सभल हुआ मैंने अपने एक मित्र को भी सर्वसरे इस्परे नाम की निती समझाई जो अपना मल्टी लेवल मार्केटिंग बिजनस करता है उसके संगठन में लोग शुरुआत में पार्ट टाइम सामान बेचते हैं और तूसरे लोगों को अपने बिजनस में शामिल करने का मंतरन देते हैं लोगों को शामिल करने के लिए उनसे पूसता है कि वे उस आधर्स पार्ट टाइम बिजनस का वर्णन करें जिसके वे मालिक मनना चाते हैं मेरा दोस्त मुझे बताता है कि लोग अपने पार्ट टाइम बिजनस में जो चीजे चाते हैं वे ऐसे मितामदनी, पारिवारिक हिस्सेदरी, काम के लचिले गंटे, कम लागत और एसा सामान जो सचमुच उप्योगी हो मेरे मित्र ने सपस्ट किया जब मैं लोगों को इस बारे में संकल्प करवा लेता हूँ कि वे क्या चाते हैं तो इसके बाद उन्हें यह दिखाना आसान होता है कि मेरा बिजनस की इस तरह उनकी रूचियों के हिसाब से आदर्स है सर्वस्रेस्ट परिणाम की निती काम करती है, इसका प्रियोग करें सर्वस्रेस्ट परिणाम की निती काम प्रियोग करती है, साल में दो बार कमपनी एक सम्मेलन आयोजित करती है, जिसमें ग्राकों को अपने खर्चे पर भाग लेने का आमंतरन दिया जाता है इस सम्मेलन का मुख्य उद्वेस्ट यह है, कि ग्राक सोफट्वेउर निर्माता को यह है बता सके की वे वरतमान परडेक्ट में क्या परिवरतन देखना चाहते हैं या उनके इज़ाव से किन नए प्रडेक्ट्स की जरूरत है इस तरह से सोफ्ट्वेर कमपनी अपनी मार्कटिंग लागत कम कत लेती है और ग्राकों की बहुत अधिका वफादारी हासिल करती है सर्वेस्रेस्ट परिणाम की तकनीक का एक मुख्य हिस्सा यह है कि आप दूसरों को अपने विचार व्यक्त करने का अवसर दें हर व्यक्ति के मन में बहुत से विचार होते हैं कम्पनी जो कर रही है वह सही है या गलत अर्थ व्य Wind उस्ता के बारे में क्या अच्छा है क्या बुरा गवर्नर मेर प्रेजडेंट किस तरह काम कर रही हैं और क्या समज़िक सुरक्षया चलती रही है और किम्पनी में बहुत से लोगों के पास इस बारे में विचार होते हैं कि कमपनी को बेतर तरीके से कैसे चलाया जा सकता है समझ्या यह है कि अधिकांस कमपनियों में जो लोग काम करते हैं उनसे यह कभी नहीं पूछा जाता इस बारे में आपके क्या विचार है क्या आप जानते हैं कि इसे बेतर तरीके से कैसे किया जा सकता है और क्या आप कोई रास्ता सुझा सकते हैं जिससे इस काम को कम समय में किया जा सके इसका परिणाम यह होता है कि समझदारी के बहुत से विचारों का कभी दोहन नहीं हो पाता विचार सील वेक्ती कुंठित मैसूस करते हैं और कमपनी का परदर्शन परवावित होता है फ्लोरेडा में मेरा एक दोस्त है पीटर एफ जो स्टील फेबरिकेशन बिजनस में है पिछली मंदी के दोरान अधिकान स्टील कमपनियों की समझ़ाई निरासा जनक थी परदो पीटर का बिजनस तरक्की कर रहा था मैं फीटर से एक महीने पहले उसकी कमपनी के रिजोर्ट होटल में मिला मैंने उससे पूछा कि जब उसके परतियों की कस्ट में है तो उसका बिजनस क्यों तरक्की कर रहा है मुझे लगता है कि इसके पीछे कई कारण है परंतु सबसे मैतवपूर्ण का अंशाइद यह है कि मैं कोई भी मैतवपूर्ण निन्ने लेने से पहले अपने करमचारियों के विचार जान लेता हूँ मैं नियमित रूप से दवाल स्ट्रीट जन्र और अन्य बिजनस परकाशन पढ़ता हूँ परंतु जैसा मैंने सेना में सीखा सर्वेस रेस्ट ग्यान अक्सर पैदल सिपाईयों से मिलता है हम अपने स्टील को डेश बर में इंस्टोल करते हैं मैं इस बात का विसेश ध्यान रखता हूँ कि इंस्टोलेशन करने वाले लोगों से मेरी चर्चा होती रहे मैं उनसे पूशता हूँ हमारे ग्राक अजकल क्या सोच रहे है मैं विचारों का स्थाई प्रवा बनाई रखता हूँ और हमारे इंस्टोलेशन करने वाले लोगों और सेल्ज मेनों से जानकर इकटी करता हूँ हम अपने ग्राकों को मैं हमेशा अपने वर्तमान ग्राकों से पूशता हूँ कि वे अगली पीडी के रेफ्रिज डेटेड स्टोरेज में किन अतिरिक्त सुईदाओं को देखना चाते हैं विचार सब के मन में आते हैं सोचते सभी है मेरे दोस्त ने कहा इसलिए मैं उन्हें अपने विचार बताने के लिए परोटशाइट करता हूँ जब मैं इंस्टॉल करने वालों ट्रक ट्राइवरों उत्पादन करमचारियों या ग्राकों से उनके विचार पूशता हूँ तो मैं दो चीजें हासिल करता हूँ मैं उनका सहयोग असिल कर रहा हूँ, क्योंकि उनके पास मुझे अपने विचार बताने का आउसर है. दूसरी चीज, मैं बहुत से अच्छे विचार हासिल करता हूँ, जिन से मैं लाब उठा सकता हूँ. मुझे अपने कुछ मैनेजरों को आपका क्या विचार है तक्नीक सिखाने में बहुत समश्या आई उनमें से कुछ को तो पहले इस बात का प्रषिक्षन दिया गया था कि दूसरे लोगों के खासकर अधे नस्तों के विचार पूसना कमज़ोरी की निशानी है मेरा मानना है कि दूसरे लोगों के विचार सुनना द्रड़ता की निशानी है सर्वस्रेस्परिनाम की निती का प्रियोग करें आप जो चाहते हैं उसे हासिल करने में यह चमिकार कर देगी सेल हो बेहतर नोकरी हो या फिर सहयोग वे समर्थन हो पहला पता लगाएं कि सामने वाला क्या आदर्सलाब हसिल करना चाहता है दूसरा अपने परस्ताव को इस तरह से रखें कि उसे वह आदर्सलाब मिल सके आप जो भी करते हों उसमें सर्वस्रेस्परिनाम का प्रियोग कर सकते हैं अगर आप विद्यारती हैं और A ग्रेड हासिल करना चाहते हों तो कोर्स के शुरू में सिक्सक से यह पूछ लें कि A ग्रेड हासिल करने के लिए क्या आवशक है अगर आप वकील हैं और किसी की वसीयत तैयार करने में मदद कर रही है तो वसीयत बनाने से पहले यह ठीक ठीक जान ले कि ग्रहाक वसीयत से क्या हासिल करना चाहता है अगर आप आज से 6 मेने बाद परमोसन पाना चाहते हैं तो अपने मैनेजर से यह पूछ लें कि इसे हासिल करने के लिए आपको क्या करना होगा ओसत लोगों और उतकरश्ट लोगों में एक सुक्षम परंतु मैतोपूर्ण अंतर होता है सफलता चाने वाले लोग अपने हर काम में क्वालिटी को पहले नंबर पर रखते हैं साहे वैसा मान खरीदना हो या दोस्त बनाना जबकि ओसत लोग क्वांटिटी या मात्रा पर ध्यान देते हैं सफलता चाने वाले लोग वास्तव एक मुल्य की तलास करते हैं ओसत लोग सिर्फ यह विज़ार करते हैं इसकी कीमत कितनी है यह कितनी बड़ी है और मूल कीमत क्या थी सस्ता साइटिस से बचें मैं कई वर्सों से एक छोटा प्रियोग करवा रहा हूँ यह मुर्खता पूर्ण लग सकता है परन तो इससे सिख्षा मिलती है किसी क्लासरूम या सम्मेलेन में भाग लेने वाली महिलाओं से मैं कहता हूँ कि वे एक कागज पर अपने पास मुझूद सेंडलों की संख्या लिख दे ओसत संख्या 24 है फिर मैं एक और सवाल पूशता हूँ आपने अपने जूतों में से पिछले च्छे महिने में कितने सेंडल पहने ओसत संख्या आम तोर पर चार या पांच होती है अंत में मैं पूशता हूँ आपने इतने सारे सेंडल क्यों करीदे जब आपको उनने पहनना ही नहीं था जवाब लगबग वही मिलता है वे सेल में मिल रहे थे और मुझसे खरीदे बिना रहा नहीं गया या सेंडल स्टोर में बहुत अच्छे दिख रहे थे परन्तु मुझे जल्दी ही पता चल गया कि मैं उन्हें पसंद नहीं करती या उन पर 50% की छूट थी इस परियोग को करने से मैंने एक और सबक सीखा जो सेंडल उन्हें करीदने थे परन्तु जिने वे पैनती नहीं थी वे खराब तरीके से बनाए गई थे गटिया क्वालिटी की थे और वर्तमान फैशन तक सीमित थे मैलाओं ने जिन सेंडलों को सबसे ज़़ा पैना वे अच्छी क्वालिटी के थे तुलनात्मक रूप से महेंगे थे मैंने इसे इसलिए खरीदा क्योंकि यह सेल में मिल रहा था कि प्रेड़ना भी मौजूद रहती है समझदार गराकों के पास हर चीज दुलनात्मक रूप से कम रहती है वे जानते हैं कि सचमुच मुल्यवान वस्त में सेल में या सस्ती नहीं मिलती स्मार्ट खरीदारी स्कावत की बुद्धिमता को पैचानते हैं दुगने की में दो और आदी संक्या खरीदो आज खरीदीगी क्वालिटी ड्रेस आज से एक या दो दसक बाद भी फैशन में रहेगी अच्छी क्वालिटी की कार आज से पांच या दस साल बाद भी उतनी ही मुल्यवान रहेगी और लोग उसकी प्रसंसा करेंगे जबकि आज का सस्ता सोदा जल्द ही पिकार हो जाएगा अच्छी क्वालिटी की जुएलरी समय गुजरने के साथ अधिक मुल्यवान बन जाती है जबकि आज खरीदी गई बहुताव वाली सस्ती जुएलरी की कल कोई कीमत नहीं रहेगी आम तोर पर यह विशेश सेल में मिल रहा है का आर्थ होता है यह बहुत अच्छा नहीं है कुछ लोगों का अनुमान है कि सेल में खरीदे गए बोजन का 30% कच्रे के डिबे में जाता है कुछ डिटर्जेंट निर्माता एक बहुत ही आसान चाल चलते हैं और अपने सामान को थोड़े बड़े डिबे में पैक कर देते हैं ताकि वै काफी सस्ता दिखे चाहे आप कुछ भी खरीदें कपड़े, उपकरन, कार, बोजन यहां तक की घर भी अगर कोई चीज सेल में मिल रही हो तो उसे खरीदने के बारे में थोड़ा सावधान रहें एक पैसा बजाने की समझदारी और एक रूपया गवाने की मुर्कता बेंजामिन फ्रेंक्लिन दवाया सुझाई गई यहावधारना आज भी सही है इन दिनों एक बहुत नया उद्योग मिनी वेराउस विक्षित हुआ है इसका मुख्य उदेशे सामान रखने में उन लोगों की मदद करना है जो सोचते हैं कि काश उन्होंने यह सामान नहीं खरीदा होता परंतु उसे कुड़ीदान में फेंकने में उन्हें अपरातबोद का अनुबह होता है चोटे घर और कांडोज समश्या नहीं है समश्या तो उस परलोबन का प्रतिरोध करने की ऐस मर्था है जिसकी वज़े से हम गटिया और बेकार सामान खरीदते हैं अधिक दोस्त या असली दोस्त कुछ साल पहले मैं कॉले रोडो के रिजार्ट में एक पूरु संसत से मिला हम दोनों ने ही एक मानव संसादन समेलन को संबोदित किया हमने जीवन के महान रहशय यानि लोगों के बारे में दो गंटे तक बातें की मेरे नए परीचितने मुझे बताया मैं बारह साल तक संसत सदस्या था उस दोरान मुझे लगता था कि मेरे हजारों दोस्ते हर सबता मुझे सेंकडों चिठिया मिलती थी दरजनों लोग मुझे फोन करते थे जब मैं अपने जिले में जाता था तो सुब चिन तक मुझे गहर लेते थे चुनाओ खर्च के लिए पैसे जुटाने में कोई समश्या नहीं आती थी फिर पूरो सांसद ने कहा मैं अपने सात्वे चुनाओ अभियान में हार गया और इसके कुछ गंटे बाद ही मैंने अपने जीवन का बहुत पड़ा सबक सीखा मैंने पाया कि मेरे पास दुनिया में दस सच्चे दोस्त नहीं है मैंने टिपने की आपके अनुबह से आपने कुछ सबक सिखा होगा मेरे दोस्त ने सपष्ट किया बिल्कुल इस बारे में सोच विचार के बाद मैं इस निसकर्श पर पहुंचा कि दस सच्चे दोस्तों ना बेतर है बजाए इसके कि आपके पास दस हजार लोग हो जो तवी तक आपके साथ रहें जब तक कि आप सिखर पर हो परन्तु जब आप नीचे गिर जाएं तो उसी फल आपका साथ छोड़ दें आपको नजर अंदाज कर दें यहां तक कि आपका तिरसकार करने लगी हर चीज की तरह दोस्तों को भी उनकी क्वांटिटी या संख्या की इसाब से नहीं बलकि उनकी क्वालिटी या गुनवत्ता के इसाब से तोला जाना चाहिए इस बूडे सजन ने एक मैतोपून बात कही जब दोस्तों की संख्या पर विचार करें तो उनी को गिनें जो सचमुच आपकी परवा करते हैं आपकी मदद करना चाते हैं और बदले में कुछ नहीं चाते हैं उन लोगों को अपने दोस्तों में ने गिने जो आप से सिर्फ कोई लाब चाते हैं रियल एस्टेट हमारी नजरों में पहनते हैं प्रियोग करते हैं या जहां हम रहते हैं या काम करते हैं रियल एस्टेट उन सब का स्रोत है फिर भी जब रहवासी रियल एस्टेट को खरीदने या किराई पर लेने की बात आती है तो कई लोग कीमत को उपर रख देते हैं और वास्तिविक मुल्य को नीचे और इस वजए से वे नुकसान उठाते हैं घर को चुनना एक लंबा, मुश्किल यहां तक की दर्दनाक अनुववी हो सकता है और जब घर खरीदने का फैसला आखिरकार कर लिया जाता है तो कई खरीदार जल्दी नाकुश हो जाते हैं अक्सर इस तरह की चर्चाएं उस दमपती के बीच होती है जिन्होंने हाले में कोई घर करीदा है पतनी, यह मेरे सपनों का घर नहीं है पर मुझे लगता है कि यह वह हमारे जरूरत के इसाब से ठीक है इसके अलावा हम दोनों की तनक्वाई मिलकर भी बहुत ज्यादा नहीं है और हमारे नोकरियों की कोई गारंटी नहीं है हम वह गर भी खरीद सकते थे जिसे हम सच मुझ खरीदना चाते थे पर एजेंट ने इस बात पर जोड़ दिया कि यह मकान सस्ता है पती मैं सहमत हूँ सच कहूं तो यह जगे बहुत अच्छी नहीं है और मुझे थोड़ा संकोज भी हो रहा है पर अगर हमारी किसमत अच्छी रही तो हमारी आमदनी बढ़ जाएगी और शायद चार या पांच साल में हम किसी ऐसे गर में रहने लगें जिसे हम ज़्यादा पसंद करते हो पतनी मैं भी ऐसी यासा करती हूँ जिम अभी सिर्फ चार साल का है इसलिए मुझे लगता है कि तब तक पडोस उसके इसाफ से ठीकी रहेगा पती शायद हम उस ज़्यादा अच्छे गर को खरीच सकते थे परंतु हम इसी में संतूस्ट रहने की कोशिस करेंगे आज कल समय का कोई बरोसा नहीं है इन लोगों ने जो समझोता किया है क्या वे फाइदे का सोधा है पती पतनी घर को सच मुझ पसंद नहीं करते इसलिए वे इसकी कम देखबाल करेंगे और इसमें बहुत कम सुधार करेंगे बच्चा उस उम्र में है जब आसपास का माहोल और दूसरे बच्चों का प्रवाव बहुत ज़्यदा मैत्व पूर्ण होता है चुकि घर किसी अच्छे इलाके में नहीं है इसलिए उसे उतनी सराना नहीं मिलेगी जितनी की अच्छे इलाके में रहने पर मिलती दरसल इस गर की कीमत गट भी सकती है जहां हम रहते हैं वह जगह हमारे जीवन के हर पहलू को प्रभावित करती है हमारे नजरिये हमारे आतम विस्वास हमारे मित्तरताओं यहां तक की हमारे स्वास्ते को भी जो लोग रियल एस्टेट चुनने में फर्स्ट कलास चुनाओ करते हैं वे ज़्यादा सुखी रहते हैं समय के साथ ज़्यादा दोलत मन बनते हैं और उन लोगों से बेतर मैसूस करते हैं जो सस्ता खरीदते हैं और समझोता करो के मारे पर चलते हैं पेपर कलिप मान सिकता से बचें प्रचूर दोलत इकठी करने के लिए लोगों को सिर्फ दो मूलबूत सवालों का सही जवाब देना होता है पहला है हम किस तरह अपनी आमदनी बढ़ा सकते हैं दोलत बढ़ाने वाला दूसरा सवाल है हम किस तरह अपने खर्च को कम कर सकते हैं व्यक्तिकत या बिजनस फाइनस में लिए गए हर निर्णे में इन दो सवालों का जवाब देना होता है जब खर्च में कटोती करने की बात आती है तो कई लोग पेपर क्लिप मान सकता अपना लेते हैं दरजनों बार मैंने देखा है कि बिजनस एग्जेक्यूटिव लागत कम करने या खर्च कम करने के तरीकों पर चर्चा कर रहे थे और बिना अपवाद के हर बार चर्चा तुल्मात्मक रूप से महत्व ही नमुदों बर होने लगती थी जैसे ओफिस सप्लाई कानूनी पैड, लिफाफे, पेपर क्लिप यात्रा तता गर्मियों में तापवाद थोड़ा बढ़ा देना ताकि हर करमचारी थोड़ा अधिक घरम रहे और जाड़े में तापवाद को थोड़ा कम कर देना ताकि करमचारी थोड़े ज़्यादा ठंडे रहे चोटे खर्चों में कटोती करने के ये प्रियास अक्सर खर्च के मुकावले करने के बड़े तरिकों को अंदेखा कर देते हैं जैसे लाव इन प्रडेक्ट को बंद कर देना कुस डिबार्टमेंटों को मिला देना कम्प्यूटरों का बेहतर प्रियोग करना और नए वेंडर चुनना यह का गया है अमेरे की हर चीज़ की कीमत जानते हैं परंतु किसी चीज़ का मुल्य नहीं जानते हमें इस कावत के उधारन हर दिन देखते हैं बिजनस करने की पैनी वाइज पाउंड फुलिश निती आम है लोग अक्सर कार का भी मासिर प्रिमियम के आदार पर करवाते हैं तथा बाद में वे अहरान और गुसा होते हैं जब उन्हें पता चलता है कि कंपनी उनके दावे की किन किन चीज़ों का बुपतान नहीं करेगी एक मित्तर ने मुझे अपने सस्ते अकाउंटेंट का अनुभव बताया मैंने 6 साल तक जेजे से अकाउंटेंट का काम करवाया मैं अकाउंटेंग के बारे में कुछ नहीं जानता मैंने सुना था कि जेजे की परती गंटेंटेंट फिस बहुत कम थी फिर मैं दूसरे सेहर में चला गया और मैंने अकाउंटेंट बदलने का फैसला किया मेरे अकाउंटेंट की फिस ज़्यादा थी परन्तु मेरे पास समय कम था इसलिए मैंने उसे अपने रिटर्न्स फाईल करने के लिए दिये उसने पिछले कुछ सालों के मेरे स्टेटमेंट्स का वलोकन किया और मुझे बताया कि मुझे गलत सला दी गई थी स्टेटमेंट में भारी गलतिया नहीं थी परन्तु उसने कहा कि कई निर्ने लेने में चूकिय अवश्य थी जिनमें डिप्रिशेशन व्यापारिक खर्थ, पेंशन तथा लाविसेदारी योगदान और टेक्स रोकने के मामले शामिल थी मैंने उससे पूछा कि मैंने कितना अधिक टेक्स चुकाया था जिसे मैं बचा सकता था उसने जवाब दिया मैं बिना इसाब कि आपको ठिक ठिक तो नहीं बता सकता आपके निर्ने की चूक की वज़े से जो अधिक बुगतान किया है उसे वापस वाने के लिए अब बहुत देर हो चुकी है परन्तु मेरा अनुमान है कि कम से कम एक लाख डालर अधिक चुकाई है 6 साल के दोरान मेरे मित्र ने अकाउंटिंग की फीस के रूप में शायद 4 जार या 5 जार डालर बचाई थे परन्तु बदले में उसने अवशक्ता से एक लाख डालर अधिक टेक्स दिया था मेरे करियर के शुरुवात में मैंने एक एक पैसा बचाने वाले एक असली आदमी के लिए काम किया मेरी एक डूटी थी तलरकों की भरती करना कई बार मैंने सुझाओ दिया कि हम इस काम के लिए सबसे अच्छे लोगों को रखे इसमें ओसत करमचारियों से 10 या 20 परतिसत अधिक तनक्वा देना पड़ती है परन्तु मेरे बोस ने कम लागत करने माले को ही प्रात्मिकता दी जो हमेशा ज्यादा महेंगा साबित हुआ क्योंकि इन करमचारियों की उत्पादकता कम थी इन से गल्तियां अधिक होती थी ये कम दिन काम करते थे और बिमारी की चुट्टियां बहुत लेते थे बड़े चिन तक छोटी चीजों पर भी ध्यान देते हैं हारवे एस फायर स्टोन कहते हैं सफलता विवरन की पुत्री है कितनी सच बात है हम में से ज़्यादा तर लोगों ने देखा होगा कि फुटबाल मैच में कोई टीम सिर्क इसलिए हार गई क्योंकि एक खिलाडी के सामने वाले टीम के खिलाडी को उस तरीके से कवर नहीं किया जिस तरह से योजना बनाई गई थी हमने कामेडियनों को फिल होते देखा है क्योंकि उनकी टाइमिंग एक सेकंड या इस से भी कम अंतर से गड़ बढ़ा गई और हमने कई सेल्जमेनों को सेल कवाते देखा है क्योंकि और्डर के लिए पूचते समय उनकी आवाज की टोन गलत हो गई इस उदान पर विचार करें वोक्स वैगन सबसे ज़्यादा बिकने वाली कारों में से एक है लोग इसकी मजबूती और विश्वसनियता की वज़े से इस पर भरोसा करने लगे डिटेल्स मेतोपोन थे फिर कंपनी ने इस कार को अमेरिका में बनाना शुरू किया जल्दी ही विक्री बहुत कम हो गई और इसका कार्ण सिर्फ यह था कि छोटी छोटी बातों की और ध्यान नहीं दिया गया छोटी छोटी चीजें गड़वड होने लगी दरवाजे के हैंडल गिरने लगी कलच गड़वड थे एर कंडिशन चलते नहीं थे ब्रेक सिस्टम ठीक तरह से काम नहीं करते थे सुरक्षा की समस्चाओं की वज़ए से कई कारों को वापस लेना पड़ा वाल्स वेगन ने अपने बाजार का एक बड़ा हिस्सा गवा दिया इसलिए नहीं क्योंकि कार की मूलबूती होजना दोस्पूर्ण थी बलकि इसलिए क्योंकि कार को असेंबल करने के विस्तरत नेर्देसों का पूरी तरह से पालन नहीं किया गया था परिणाम यह हुआ कि लाखों कार खरीदारों ने वोक्सवेगन को अंदेखा करना शुरू कर दिया जब तक कि इसकी विश्वसिनिता एक बार फिर स्थापित नहीं हो गई विवरण के परती ऐसावदानी सिर्फ वोक्सवेगन की समच्चा नहीं है कुछ सालों में जितनी कारें वापिस ली गई है उन में से ज्यादातर के पिछे कारण लापरवाई थी नेकिन निर्मान दोस एक सरजन ने मुझे बताया कि उसने जो गुटने का उपरेशन किया उसमें उसे तीन गंटे के बज़ाए पांच गंटे का समय क्यों लगा मैं एक मशिनी पूरजे को गुटने के जोड में फिट करने वाला था जिस व्यक्ति को इस पूरजे का उडर देने की जिमेलारी दी गई थी उसने गलत साइज के पूरजे का उडर दे दिया सही साइज का पूरजा मंगवाने के लिए दो गंटे बरबाद हो गई वासिगिटर नेशनल से बर्फिलेट तूफान में उडान भर रहे हवाई जाज की दुरगिटना में सो से अधिक लोग मारे गए क्योंकि पाइलेट ने सोचा कि डैनो पर सैंकडो पॉंड बर्प के होने से फरक नहीं पड़ेगा परन्तु इस अतिरिक्त वजन से फरक पड़ा और कुछी सेकंडों में जहाज पोटो मैक में गिर गया जब हम कोई बड़ी योजना मना लें इसके बाद विवरन पर ध्यान देने से हमें बहुत लाव होता है मेरा एक मित्र न्यू आर्लियंस में दो सफल रेस्तराओं का मालिक है हर रेस्तरा बहुत पैसे कमाता है मैंने अपने दोस्त से पूछा कि वह अपने रेस्तरा को इतना व्यस्त कैसे रख पाता है जबकि अधिकांस रेस्तराओं का तो खर्च निकलना ही मुश्किल हो रहा है मेरा दोस्तांसा और उसने कहा अपनी सबलता को स्वस्ट करने के लिए मेरे पास तीन रहशे है वीवरन, वीवरन और वीवरन हम मीनों से शुरुवात करते हैं हर सलाद, ब्रेड, ड्रिंक और डेजर्ट के नाम बहुत सोच विचार कर चुने गई है पास डेकोरेटर से रहाई लेने के बाद मैंने सजावट की योजना चुनी मैंने चालिस वाइलिन वादनों को बजाते हुए सुना तब जाकर उन में से तीन को चुना फूलों की सजावट, फरनीचर, कुर्शियां, चांदी हर चीज सावदानी से चुनी गई है मैंने पूछा और बोजन के बारे में मेरे रेस्तरा मालेक मित्र ने कहा यह है पूरे मामले का सबसे आसान इसा है हम सिर्फ भेतरिन क्वालिटी का मीट, सबजिया और फल खरीदते हैं न्यू आर्लेंस में सो दूसरे रेस्तरा भी ऐसा ही करते हैं परन्तु फरक यह है कि मेरे करमचारी जब बोजन तयार करते हैं तो वे वीवरन के परती ज़्यादा द्यान देते हैं एक बार फिर मेरा दोस्त अंसा और उसने कहा वीवरन, वीवरन और वीवरन यह था उस रेस्तरा मालिक का उधारन जो अपने परतीयोगियों से लगवग दुगनी कीमत वसूल करता है उसका रेस्तरा हमेसा मरा रहता है और वह बहुत ज़्यादा पैसा सिर्फ इसलिए कमाता है क्योंकि उसने इस अवदारना की बुद्धिमता को पैचान लिया है बड़े चिंतकों के लिए छोटी चीजें बहुत माईने रखती है विवरन के प्रती थोड़ा ज़्यादा ध्यान हर काम में आपको लाप पहुंचाता है मैंने एक वस्तर निर्माता से पूछा कि वह है अपने सूट की कीमत अपने प्रतियोगियों की तुल्ला में पचास से सो प्रति से ज्यादा उंची रखने के बाद भी क्यों सफल है उसने जवाब दिया देखिए मैं जानता हूँ कि आप एक बड़े चिंतक है मैं भी हूँ परंतु मैं एक छोटा चिंतक भी हूँ मैंने पूचा क्या आप इसका मतलब समझाएंगे मुझे खुशी होगी फिर उसने रैक पर से एक सूट निकाला और मुझे दिखाया कि वह सूट के साथ क्या करता है जो गटिया और सस्ते दमों वाले उसके परतियोगी नहीं करते उसने मुझे सूट की सिलाई और बुनाई दिखाई सूट को बनाने का तरीका बताया लाइनिंग बताई किस तरह बटन सी ले गई थे छोटी चीज़े उसके प्रदरसन को देखने के बाद मैं समझ गया कि उसे अधिक कीमत क्यों मिलती है दुवित्य विसुयुद में शायद सबसे मैतोपून बाद जर्मन युद पोत बिस्मार्क का डूबना था अगर बिस्मार्क को डुबाया ने गया होता तो शायद ब्रेटेन हर गया होता इसलिए चर्चिल ने पूरी तरह से मन बना लिया कि बिस्मार्क को डुबाना ही होगा जहाज को डूबाने का आदेश देते समय चरचिल ने नो से ना के से नापतियों से बार बार कहा कि वे हर वीवरंट पूरी तरह से तै कर लें कुछ दिनों में विस्मार्क डूब गया वीवरंट पर ध्यान देने से फर्क पड़ा चोटी चीजों की तरफ ध्यान देने की वज़ए से बिटेन को सुरक्षित रहने में मदद मिले ट्रेड एसोसियस्नों, सेल्ज वे मैनेजमेंट से मिनारों और अन्या समूओं के सामने बोलते रहने की वज़ए से मैं सब्ता में कई बार खुद यह देखता हूँ कारिकरम के एक मैतवपून अतिति के नाम की स्पेलिंग गलत छप गई जो लोग प्रोफेशनल वक्ता होते हैं उन्हें दुरुबागया से गलत स्पेलिंग की आदत डालना पड़ती है मेरे नाम स्वार्ज की स्पेलिंग मिटिंग के कारिकरमों में अक्सर स्वार्ज, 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 श्वार्ज, स्वार्ज और यहां तक की सूल्ज भी छपी है परंतु आमंतरी तदेती आग बगूला हो गया क्योंकि उसका सरने मेर की बज़ाए मेर छप गया था उसने कुसे से एसोशेशन के एक्जिकुट्व डिरेक्टर, प्रेजिडेंट और स्टाफ से सिकायत की सुरोताओं को संबोधित करते समय भी उसने अपने नाम की गलत स्पेलिंग को लेकर काफी बातें की यह हैसाच है कि उसकी परतिक्रिया कुछ ज़्यादा ही तीखी थी उसका गुसा बहुत ही ज़्यादा था इससे एक छोटा परंतु बड़ा ही मेत्वकुन बिंदू जागर होता है लोगों के नाम की सही स्पेलिंग लिखें मेमों पर चिठ्टियों पर अमंतरन पत्रों पर और गोश्णाओं पर एक पुरानी का हवत है किसी व्यक्ति का नाम बासा का सबसे मेत्वकुन शब्द होता है दूसरी स्थिति एक पुरुषकार समारों में बारा लोगों को ऐसा धान पर दर्शन के लिए पुरुषकार दिया जाना था अंजाने में सूची में से दो लोगों के नाम छूट गए यहे गलती एक सब्दा तक पकड़ में नहीं आई जिन लोगों को छोड़ दिया गया था वे इतने संकोची थे कि यहे नहीं कह पाई अरे मेरा पुरुषकार कहां है परंतु नुकसान हो चुका था जिन दो लोगों को समान नहीं मिला उन्हें लगा कि उन्हें धर किनार कर दिया गया और मैं तो हिन समझा गया भविशे में उनका सायोग और समर्पन मिलना अब शायद संभव नहीं होगा सबक जब आप पूरुसकार दे रहे हूं तो यह पूरी तरह से सुनिश्चित कर लें कि हर उस व्यक्ति को पूरुसकार मिले जिसे पूरुसकार मिलना है तीस रिस्तिती खुशी का गंटा अधिक लंबा चलता है किसी दावत के पहले खुशी का गंटा आयोजित करना अमेरिकी बैटे की परप्रा है सराव उनमुकता से बहती है और कुछ शामिल होने वाले इस अवसर का लाव उठा कर शराब पीने के अपने पुराने रिकोर्ड तोड़ देते हैं हाले में हुए एक समारों में मिटिंग की योजना बनाने वालों ने फैसला किया कि वे दावत से पहले हर एक को फर्स्ट क्लास मूड में ले आएंगी इसलिए खुशी का गंटा साथ मिनट से बढ़ा कर 90 मिनिट का कर दिया गया दावत में लगबग 500 लोगों ने भाग लिया जब खाने का समय आया तो उन में से एक तियाई पूरी तरहना से में दुट्ट थे एक तियाई सेयमत रूप से पिये हुए थे और बचे हुए एक तियाई संजीदा थे उसी के गंटे को काफी लंबा चलने के अनुमती देने के अलावा मिटिंग की योजना बताने वालों ने एक और छोटी गलती की डीनर के दोरान भी बार खुले रखे ताकि शराबी खाने के साथ भी शराब पी सकें आखिर कारवक्ता ने जो अमेरिकी सीनेटर थे अपना भासन दिया इसके बाद जो हुआ वह बहुत ही दुरबागे पून था सीनेटर को एक घंभीर भासन देना था उनके बोलना शुरू करने से कुछ ही समय बाद सुरताओं में से एक नसे के दुट लोगों ने उनसे सवाल पूछ पूछ करों ने परेशान करना शुरू कर दिया और उनके पूरे बासन के दुरान कम से कम एक दरजन लोग टोईलेट की तरफ जाने के लिए खड़े हो रहे थे और एक दरजन लोग वहां से हलके होकर लोट रहे थे जब सेनेटर ने बोलना खतम किया तो वे गुसा नहीं थे बलकि पागल हो चुके थे एसोसियेशन के लीडर सरमीनदा थे और संजीदा स्रोता अपने सराबी साथियों की व्यवार पर पूरी तरह विचलित थे सबक खुसी के गंटे को तीस मिनट से अधिक नेट पढ़ने दे इतना प्रयाप्त है ज़्यादातर लोग हर दिन कई बार बहस करते हैं वे काम सोपने के उपर बहस करते हैं और उसे करने के तरीके पर भी वे राजनिती और कंपनी के मामलों पर बहस करते हैं और इस बात पर भी कि कहां खाया जाए वे बड़े और छोटे दोनों तरह के मुद्धोर बहस करते हैं परन्तु लोग बहस में कभी नहीं जीतते यह एक आस्टे जनक तथ्या है आप बहस में जीत नहीं सकते अपने जीवन साथी से किसी भी बात पर बहस कीजी डिनर के लिए कहां जाना है छुट्टियों की योजना कैसे बनाना है बच्चों के लिए कौन सा स्कूल सुनना है और आप हार जाएंगे जगडा शुरू हो जाएगा और पटाकों की लड़की तरह जगडा चेन रेक्शन की तरह होता है इससे पहले कि आप यह जान पाएं एक मैतवीन सिद्धिक रही पहस कई नए साब्दिक विश्पोर्ट कर देती है जैसे मैं तुमारे दोस्तों और रिष्टेदारों को बरदास्ट नहीं कर सकता तुम घर्ज के खर्च के लिए ज्यादा पैसे क्यों नहीं देते तुम हर बार अपनी अपनी क्यों चलाना चाहते हो अगर आप किसी संभावित गराक से अपने परतियोगी के प्रोडेक्ट की तुलना में अपने प्रोडेक्ट की तुलनात्म अगलाबों के बारे में बहस करेंगी तो आप हार जाएंगे किसी ट्रेफिक आवलदार से बहस करेंगे तो आपके जुर्मने में एक और अपराद जुड़ जाएगा अमपायर या रेफरी से सचमुस करमा गरम बहस करेंगे तो आपको मेच से बाहर कर दिया जाएगा आप पर जुर्मना कर दिया जाएगा या आपको सस्पेंट कर दिया जाएगा जब दो लोग बहस करते हैं तो दोनों ही अपनी बात सही साबीद करने के लिए अपने मस्तिस्की गहराईयों में सामगरीख होसते हैं दो लोग किसी मुद्दे पर जितनी ज़्यादा देर तक बहस करते हैं उन दोनों को उतना ही ज़्यादा विश्वास होता है कि वे सही हैं इस छोटी सी मैतव ही इन बहस पर विचार करें बिल सोचता है कि जोइंट्स का क्वाटर बैक लीग में सर्वस्रेष्ट है परन्तु जेक मानता है कि रेम्स का क्वाटर बैक लीग सर्वस्रेष्ट है बिल और जेक एक गंटे तक बहस करते हैं और दोनों ही अपने आपको सही साबित करने की कोसिस करते हैं सताही विसलेशन से बहस जल्दी ही इस बात की तरव मुड जाती है कि कितने प्रतेष्ट पास पूरे किये गए कितने बार क्वाटर बैक को बाहर निकाला गया फुटबाल जवटने की योग गयता है टच्डाउन पासेज को पूरा किया जाना इत्यादी अब यह है रहा बहस का आस्चिल जनक समापन बिल को अब पहले से अधिक विस्वास हो गया कि वह सही है क्योंकि बहतरेन क्वाटर बैक जाइंट्स के पास है और जैक को अब पहले से ज़्यादा विस्वास हो चुका है कि सर्वस रेस्ट क्वाटर बैक रेम्स के पास है इसलिए इस नियम को याद रखना चाहिए बहस जितनी लंबी और गहरी होती है दोनों पक्स उतना ही ज़़ा विस्वास करेंगे कि वे सही है बहस दोनों ही पक्सों को सुरक्षात्मक बना देती है और जब किसी व्यक्ति को अपने दृष्टिकोन की रक्षा करने के लिए विवस किया जाएगा तो वह और अधिक प्रमान खोजेगा ताकि वह अपने आपको सही साबित कर सके बहत से किसी की मानसिक्ता नहीं बदलती राष्ट्रपतियों के वाद विवाद आज चुनावी प्रक्रिया का अपेक्षित हिस्सा है परन्तु क्या इन वाद विवादों से निश्चित जमीनी नियमों के पमान से दिये गए इन उपचारिक तरकों से लोगों की दाढ़नाईं बदलती है कि वे किस उम्मिदवार को पसंद करते हैं सुनावी सर्वेक्षिन करने वाले कहते हैं नहीं राजनितिक अभियान में विरोधी के साथ बहस करने के लिए उम्मिदवार अगर तैयार होते हैं तो इसके पीछे एक मातर अच्छा कारणी यह होता है कि वे अपने वर्तमान समर्थन को काईम रख पाएंगे विरोधी के साथ वाद विवाद करने से इनकार करने से लगेगा उम्मिदवार डरपोक है और इस बात से उसके वोटर कम हो सकते हैं किसी भी डेविट गोलियात की स्थिति में ज्यादा तर लोग डेविट या अंडर डोग का साथ देते हैं महतोपून बिंदों को दोराते हुए पहला केक पर थोड़ी सी आइसिंग लगाई सर्वेस रेष्ट परिणाम के बारे में सोचें फिर जिस चीज की कलपनावे आदर्स रूप से करते हों वही उन्हें परदान करें तीसरा क्वालिटी के बारे में सोचें क्वांटिटी के बारे में नहीं याद रखें क्वालिटी हर जगे फाइदा पहुंचाती है जबकि क्वांटिटी हर जगे नुक्साद पहुंचाती है चाही यह सामान खरीदना हो दोस्त चुलना हो या अधिक धन कमाना हो चोथा बड़े चिंतक छोटी छोटी चीजों यानि विवरण पर ध्यान देते हैं यह ध्यान रखें कि सफलता विवरण की पुत्री है धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई च्यार की तरफ जो है सफलता के लिए आतम विश्वास कैसे लाई दोस्तों उमीद है आपने मेरे लिष्ट 13 चैनल को सबस्क्राइब कर लिया होगा और बेल बेटन को जरूर दबाईए ताकि जो भी वीडियो अपलोड किया जाए वो आपके पास तुरंत पहुंच जाए आपका दिन शुग हो सफल सोच का सफल जादू अध्याई च्यार सफलता के लिए आतम इस्वास कैसे लाई परमाणू विद्वन्स पर बनी एक फिल्म पर सारिद हुई जिसमें एक महानगर के जीवन पर इसका परभाव दिखाया गया इसके बाद मैंने सो कोलेज विद्यार्थियों से उनकी परतिक्रियाएं पूछी क्या पिछली रात को परमाणू विद्वन्स की चिंता की वजए से आपको नीन नहीं आई क्या इस फिल्म की वजए से परमाणू निसस्त्री करण के बारे में आपके विचारों में कोई बदलाव आया क्या आप परमाणू युद्व की आसंका से सच्मुश डरे हुए हैं जवाब नकारातमत थे सिर्फ तीन विद्यार्थी परमाणू वं और मानव सब्यता पर इसके परभाव को लेकर सच्मुश चिंतित या परिशान नजर आई सबसे बयाव है संभावित गटना यानि परमाणू युद्द की आशंका ज़ादातर विद्यार्थियों को चिंतित नहीं कर पाई परमाणू विद्वंस पर फिल्म दिखाने के बाद नीद की गोलियों या ट्रेंक्विलाइजर्स की बिक्री में कोई बड़ोतरी नहीं होगी नए ही आत्मत्याओं में कोई ब्रदी हुई नए ही बम सेल्टर्स डिबाबंद भोजन ताजे पानी की बोतलों की बिक्री बड़ी निसकर्स सबसे बयाव है संभावित गटना एसी गटना जो दरसल वह सब नष्ट कर सकती है जिसे इनसान ने हजारों सालों से हासिल किया है लोगों पे मन में डर नहीं जगा पाई दे न्यू इंग्लेंड जर्नल आफ मेडिकल में छपी एक ख़वर पर गोर करें अमेरिका में धुमरपान की बीमारी की वज़े से हर दिन एक अजार लोग समय से पहले ही मर जाते हैं यह एक कटू सकत्य है धुमरपान ऐसमय मृत्यू का कारण है क्योंकि यह हर दे रोग फेफडे, किडनी ब्लेडर और बहुत सी अन्य बिमारियों का कारण है जो जीवन को छोटा कर देती है परन्तु क्या धुमरपान करने वाले अपनी लट को छोड़ रहे है शायद कुछ लोग ऐसा कर रहे हूं परन्तु हर दिन ओसतन ग्यारा सो युवक युवतिया इस आदत के शिकार हो रहे है आप सोच सकते हैं कि प्रचूर उपलब्द परमान के बाद लोग धुमरपान छोड़ने के लिए हर आवशक कदम उठाएंगे परन्तु अधिकांस धुमरपान करने वालों का तर्क होता है मैं ठीक रहूंगा इससे दूसरे लोगों को बिमारियां हो सकती है परन्तु मुझे नहीं या मैं इसे बाद में छोड़ दूँगा या मैं एक ऐसे आदमी को जानता हूँ जो रोज तीन पैकेट सिगरेट पीता था फिर भी वैब बानुए साल तक जिया निशकर्स दरसल अधिकांस धुमरपान करने वाले इस बात से कते ही नहीं डरते कि यहलत उनका कितना नुकसान कर सकती है एक अकबार की खबर के अनुसार अलको हलक वह दूसरा सबसे बड़ा कारण है जिसकी बज़ए से लोग कमाईयों में ही मर जाते हैं लोग इस खत्रे से बचने के लिए क्या करते हैं क्या वे सचमस डर जाते हैं ज्यादातर मामलों में नहीं शराब पीकर गाड़ी चलाने के नियमों और शराब पीने की उमर बढ़ाने के बावजूद हर साल राजमार्गों पर 25,000 लोग शराब सबंदी दुरगटनाओं की वज़ए से मरते हैं दो लाख लोग स्थाई रूप से अपंग हो जाते हैं और 25 बिलियन डॉलर की संपति नश्ट होती है शराब सबंदी दुरगटनाओं 17 से 25 वर्स के बीच की आयू के लोगों की मोत का सबसे बड़ा कारण है पर गाड़ी चलाने और शराब पिने को लेकर कोई नहीं डरता हमारे असली डर होते हैं नौकरी के लिए आवेदन करने का डर तंखुआ बढ़ाने की मांग करने का डर सेल करने का डर कोई ऐसा काम करने का डर जिसे हमारे दोस्त नए पसंद करते हूं अपनी मंचाई चीज पाने का डर और हमारे ये डर बहुनाओं पर आधारित होते हैं जो डर हमारी पहल करने की शक्ति को पंगू बना देते हैं जो डर हमारे और सफलता या अच्छे जीवन के बीच में बादा बन कर खड़े होते हैं उनकी जड़े दो स्पूर्ण चिंतन में होती है अब यह रही अच्छी खबर हम इन डरों को जीत सकते हैं हम उन मुश्किलों पर जीत हासिल करने का आनंद ले सकते हैं जो हमें सफलता, दोलत और सुख का आनंद लेने से रोपती है आईए देखें कैसे ही करम कीजिए, जिस से डर रहे हों वह काम कर दीजिए और डर गाइब हो जाएगा मिसेज फ्रेंकलिन डी रुजवेल्ट हालांकि संपन परिवार में पैदा हुई थी परंतु कि सोरावस्ता में उनमें ऐसुरक्षा की प्रबल भावना थी अपनी सहिलियों की तुलना में उनमें आतवमिस्वास की बहुत ज़्यादा कमी थी परंतु बाद में एलिनोर डी रुजवेल्ट ने प्रबल आतवमिस्वास हासिल कर लिया वेवक्ता, लेखिका और बीस्वें सदी की सबसे प्रभावशाली वेप्रियमेला बनी कैसे ही लोगों के डर नाम की बयानक मनोवैगैनिक बिमारी को मिसेज रुजवेल्ट इसलिए जीत सकी क्योंकि उन्होंने यह समझ लिया कि इस बिमारी का इलाज किस तरह किया जा सकता है उन्होंने अपनी पुस्तक यू लर्न बाई लिविंग में लिखा है आप शक्ती, साहस और आतम विश्वास एसे हर अनुवों से हासिल करते हैं जिसमें आप डर की आंखों में देखना सचमुच बंद करतेते हैं आप इतने सक्षम बन जाते हैं कि खुद से कह सकें मैं इस देशत में जिया हूँ मैं हर उस चीज़ का सामना कर सकता हूँ जो मेरे सामने आएगी आपको हर वह काम करना चाहिए जो आप सोचते हैं कि आप नहीं कर सकते दूसरे सब्दों में एलिनोर डिजवेल्ट ने करम करके डर को पराजित किया उन्होंने डर का सामना किया और खुद को बताया जिस काम से मैं डरती हूँ मैं वह काम कर सकती हूँ और करूँगी मैं अमेरिका के कुछ मानताओं वक्ताओं के साथ मंच पर बोलता हूँ जब हम अपने अनुबव और किसे एक दूसरे को सुनाते हैं तो सभी इस बात पर सैमत होते हैं कि हजारों बार मंच पर बोलने के बाद भी वे नर्वस हो जाते हैं हर बार बासन देते समय वे थोड़े तनाव में होते हैं और फिर थोड़े डरे हुए यही नहीं सब लोग एक और बात पर भी सैमत होते हैं बाशन देने से पहले गब्रावड की वज़े से एड्रिनेलेन का बहाउत तेज हो जाता है, वे अधिक चोकस हो जाते हैं और इसकी वज़े से उन्हें प्रोथसान मिलता है, कि वे अपनी बात को ज्याद अच्छी तरह से पेश कर पाई हैं, नापसंद काम को कर दें, आपकी चिंता अपने आप कम हो जाएगी, हम में से हर एक के सामने एसे काम होते हैं, जिनके बारे में हम सोचते हैं कि यह काम हमें नए करना पड़े, तो अच्छा है, हमारी जिन्दगी में बहुत से डर होते हैं, जैसे किसी नए संभावित गराग से मिलने जाने का डर, खराब आ करने का डर, किसी गुसेल गराग से बात करने के लिए फोन उठाने का डर, यह रहा एक मैतोपोन तत्थ है, आप दुखत काम को जितने लंबे समय तक टालेंगे, यह उतना ही ज़्यादा दुखत होता जाएगा, शायद आप अपनी तनक्वा बढ़वाना चाते हों, ट्रा करना आ जाएंगे, कि आपको यह मांग क्यों नहीं करना चाहिए, देर करने से आपका डर बढ़ता है, करम करने से डर खतम होता है, एक दोस्त को उनके आँखों के डोक्टर ने तीन साल पहले बताया, कि उसे मोतियाविंद का ओपरेशन करवा लेना चाहिए, सभी अंदा हो गया, तो उसने आपरेशन करवाया और च्छै गंटे में घर लोटाया, उसने मुझे बात में बताया, कि आपरेशन के डर की वज़े से उसे तीन साल तक हर रात कम से कम दो गंटे तक नीन नहीं आई, यानि कुल मिलाकर दो हजार गंटों से भी अधिक की नीन, कर करने की ऐस फलता की वज़े से उसकी पढ़ने की क्षमता, टीवी देखने की सामर्थे और प्रकृति का आनंद लेने की क्षमता भी तीन साल तक काफी परवावित हुई, यदि आवशक है तो इसे अभी कर दें, फिलोसिपी ने मेरे दोस्त के चिंता के समय को बचा दिया ह होता, काम तालने से डर ताकतवर बनता है, करम करने से डर खतम होता है, जिस काम से आप डर रहे हों, उसे कर दें और आपका डर गयब हो जाएगा, अपने बोस के साथ किसी समश्या पर चर्चा करने से डर रहे हैं, उस पर चर्चा करें, किसी नोकरी के लिए आवेदन करने से कबरा रहे हैं, उसके लिए आवधन दे दे, किसी व्यक्ति से डेटिंग के लिए पूछने से डर रहे हैं, उसे पूछ ले, मेरे एक दोस्त के हाबी सकाई डाइविंग है, मैंने उससे पूछा कि उसने किस तरह पहली डाईविंग लगाने का साहस जुटाया उसने कहा मैंने दो काम किये पहला मैंने जमीन पर वे सारे निर्दे सासिल किये की इसे किस तरह किया जाता है और दूसरा मैं खूद गया तालने से हमारा आतों विश्वास उसी तरह कम होता है जिस तरह बाड़ भूमी का ख्षरन करती है आप किसी तालमटोल करने वाले मैनेजर के लिए काम करना पसंद नहीं करेंगे और अगर आप निरने नहीं ले पाते तो आपके करमचारे भी आपके लिए काम नहीं करना चाहेंगे जितने लंबे समय तक हम किसी एपरिय मामले को टालते हैं उतने ही लंबे समय तक वह हमें चिंतित करता है और हमें उतना यदिक दद सहन करना पड़ता है किसी समश्या को शुरुआत में ही खतम कर दीजिए अगर गहाओ का इलाज नहीं किया जाई तो वह नासूर बन जाता है और हमारी जान ले सकता है दूसरे लोग क्या सोचेंगे के डर से कैसे निप्टा जाई हर आदमी दूसरों से परसंसा चाता है यह मानुए सभाव की मूल बूताव शकता है किसी काम को करने से पहले चाहे पहनने के कपड़े चुनना हो घर सजाना हो कार खरीदना हो या किसी आफिस में नोकरी करना हो कई लोग खुझ से पूछते हैं मेरे दोस्त क्या कहेंगे क्या उन्हें अच्छा लगेगा क्या वे पीट पीछे मुझ पर हांसेंगे मेरा मजाक उड़ाएंगे ज्यादातर लोग वह काम करने से डरते हैं जिसकी वज़े से दूसरों को सदमा लगे बुरा लगे या वे वीचलित हो जाएंगे दूसरे लोग क्या सोचेंगे से निफ्टने का आसान तरीका अगर आप डरेंगे तो आप स्विक्रत समाजिक मानदंडों के अनुरूप काम करते रहेंगे परन्तु दूसरे लोगों की पसंद नापसंद और पूर्वागरों के अनुसार अपनी जिंदगी गुजारने से आपका विकास कुंठित होता है दूसरों के इसाब से जीने वाले लोग अपनी पृतिवा का गलागों देते हैं जो सफलता का आनंद लेने के लिए एक अनिवारियत तत्व है क्या दूसरे लोगों को यह अच्छा लगेगा कि डर को हराने के लिए यहां दो सुझाओ दिये जा रहे हैं पहला आप जो काम करना चाहते हैं अगर वह नैतिक और कानूनी द्रश्टी से सही है तो उसे कर दें आपका जीवन आपका है जो दोस्त आपके अच्छे काम के अलोजना करते हैं वे दरशल आपके दोस्त नहीं है संभावना इस बात की है कि जो लोग यह सोचते हैं कि आपका व्यवारवा में सा उनके मांदंडों के अनुरूप होना चाहिए वे लोग तब आपके साथ नहीं होंगे जब आपको धन, नोकरी या मदद की आवशकता होगी जो लोग यह चाहते हैं कि आप भी उन्हीं की तरह सोचें उन्हीं की तरह काम करें उन्हें यह देखने में मज़ा आएगा कि आप ऐस अभल हो गई है या किसी तरह की मुश्किल में फंस गई है यह याद रखें जो लोग आपसे यह उमीर करते हैं कि आपका द्रिश्ट्टिकोन उन्हीं जैसा हो वे स्वें बहुत ऐस रुक्षित होते हैं दूसरा अगर आपको परसंसा ही चाहिए तो उनकी परसंसा चाहिए जिनका आप सबसे अधिक सम्मान करते हो एक मार्क दर्सक चुन ले दूसरे लोग क्या सोचेंगे यह पूछने के बजाए यह पूछें जिस सबसे सफल वेक्ति को मैं जानता हूँ क्या वह मेरे मस्तिस्क में मुझूद वीचार की सराना करेगा सफल लोग जिस तरह सोचते हैं और काम करते हैं उसी तरह सोचें और काम करें तैयारी करके डर को हराइए हर चार साल बाद अमेरिका में राश्टर प्रती पत का चुनाव होता है इस पत के दो प्रमुगदावेदारों के बीज टेलिविजन पर बड़ी बहस होती है दस करोड या इस से भी अधिक लोग इस बहस को देखते है चुनावी सर्वेक्षन में पीछे चल रहा उम्मिदवार इस बहस में बहतर प्रदशन करके बराबरी करना चाता है जो उम्मिदवार आगे होता है वह अपने बढ़त बनाई रखने की कोसिस करता है लाकों वोट और शायद पूरा चुनावी इस बात पर निर्वर करता है कि कौन सा उम्मिदवार देश की चुनूतियों को बहतर तरीके से समझता है और किस के पास इन समझ्याओं का सर्वेस्रेश्ट समाधान है और इसे समझने में कोई गल्ती ने करें दोनों उम्मिदवार गबराई होते हैं दोनों ही डरे होते हैं महिनों और कई बार तो वर्सों की चुनावी तयारी दाओं पर लगी होती है हर उमिदवार अपने स्विम सेवियों की कड़ी मेहनद, चुनावी चंदे और सबसे बढ़कर देश के कल्यान के बारे में चिंतित होता है कोई उमिदवार ठीक ठीक यह नहीं जानता कि कौन से सवाल पूछे जाएंगे परंतु उसे यह मालूम होता है कि किन मुद्दों के बारे में सवाल पूछे जा सकते हैं जैसे आर्थिक मामले, विदेश मामले, विदेश वियापार, हस्ट्रिय सुरुक्षा और सामाजिक कल्यान टीवी पर बहस या वाद विवाद के कुछ दिन पहले हर उमिदवार आम तोर पर चुनाओ अवियान बंद कर देता है एकांत में चला जाता है और तैयारी करता है स्टाप का एक सदश्य विरोधी उमिदवार की भूमिका निबाता है स्टाप के बाकी लोग रिपोर्टरों की इन भूमिका निबाते हैं और एसे सवाल पूछते हैं जो पत्रकार वास्त्विक वाद विवाद में पूछ सकते हैं वाद विवाद के इस विश्टरत अभिनेका उदेश्य यह होता है कि उमिदवार का आतम विश्वास बढ़ जाई और वहे अपना प्रदस्टन सर्वस रेष्ट करने के लिए तैयार हो जाई जब उमिदवार जनता के सामने जाते हैं तो जनता ततकाल भाप लेती है कि किस में ज़्यादा आतम विश्वास है और जनता एसा राष्वपती चाती है जिसमें आतम विश्वास हो द्रडता हो निर्ने लेने की क्षमता हो और साथ में विनमर भी हो मददाता एसा राष्वपती चाते हैं जिसे मेत्वण मुद्दों का ग्यान हो इमर सन्ने लिखा है डर हमेशा अग्यान से पैदा होता है और मद्दाता ऐसे उम्मिद्वार का समर्थन नहीं करते जो अग्यान की वज़े से तयार नहीं हो डर का प्रमुक कारण है अपूर्ण या अधुराग्यान पूरी तयारी हो तो डर को हराने में मदद मिलती है बोक्सिंग मैज की प्रैक्टिस के लिए विज़ेता ऐसा पार्टनर चुंते हैं जिसकी बोक्सिंग की शैली उनके प्रतिदवन्दी से मिलती चुलती हो फुटबाल का कोस्ट बहुत अधिकते यारी करवाता है ताकि टीम का आतम विज़वास बढ़ जाए और डर दूर भाग जाए विरोधी टीमू के खेल की फिल्मों की समिक्षा की जाती है खास चालों की बार बार प्रैक्टिस की जाती है और खेलाडियों की व्यवदान पहुंचाने वाले के तीविदियों पर परतिबंद लगा दिया जाता है एसा इसलिए किया जाता है क्योंकि बराबरी की टकर में आतम विज़वास ही निरनायक तर्तो होता है और आतम विज़वास तैयारी से आता है तैयारी नोक्री के इंट्रिव में भी आत्मिस्वास बढ़ाती है नोक्री के लिए आवेदन करने वाले यादिकांस लोग साहिब एक किशोर हों, हाले में निकले काले सनातक हों या अधेड़ वेक्ती हों इंटर्यू के दोरान डरे होते हैं और उनका डर साफ जलकता है। कुछ लोग तो इतने डरे होते हैं कि वे इंटर्यू लेने वाले से नजरें नहीं मिलाते हैं। उनकी यादास्त गड़बडा जाती है। वे कुर्सी के इधर उधर सरकते रहते हैं और उन्हें बहुत पसिन आता है इस डर का प्रमुकार्ण ग्यान की कमी है रोजगार दिलाने वाले का बिजनस करने वाले एक मित्र ने मुझे बताया कि इंटर्यू के डर को हराने के लिए किस तरह की तैयारी करना चाहिए पहला जिस तरह का काम आप खोज रहे हैं उसके बारे में जाने अंदर से भी और बाहर से भी दूसरा यह जाने कि किस तरह आपकी योग्यता आपका विक्तितो और आपकी इच्छा नोकरी के अनुरूब है यह जाने कि आप किस तरह योग्य हैं और आप नोकरी क्यों चाहते हैं तीसरा जिस कमपनी में आप जाना चाहते हैं उसके बारे में जानकारी रखिए। यह क्या करती है इसका record कैसा है? इसे किन समझ्याओं का सामना करना पड़ रहा है। कंपणिए और अपने संभावित काम के बारे में आपको जितना अधिक जञान होगा, आप में उतना यदिक आतम विस्वास होगा, और आप में जितना अधिक आतम विस्वास होगा आपको नोकरी मिलने की संभावना उतनी ही अधिक होगी Selling में आतम विस्वास कैसे हासिल करें लोगों को सबसे ज़दा डर सारुजनिक रूप से बोलने में लगता है ज्यादातर लोगों को सारवजनिक संभासन के बार अगर किसी बिजनस से सबसे ज़्यादा डर लगता है तो वह है सेलिंग और मैं एक बार फिर दो रादू सेल्ज प्रेजटेशन देते बार लोगों को जो लकवा मार जाता है उसे दूर करने का उपाय है तैयारी लोग इस बात से डरते हैं कि वे मुर्क दिखेंगे संभावित ग्राग नहीं कह देगा वे शर्मिंदा होंगे वे भूल जाएंगे कि वे प्रडेक के बारे में क्या-क्या कहना चाहते थे ओर्डर के लिए पूछने का डर और सेल्ने कर पाने का डर मेरे एक अच्छे दोस्त जोन इवांस विस्वस्तरिय सेल्ज पर शिक्षक हैं जोन बताते हैं सेलिंग का मूल बूद सिदानता है तैयारी सेल्ज मैन में विनमरता होना चाहिए उसमें जोस होना चाहिए परंतु बेजने के लिए उसे आतंविश्वास का प्रदर्शन करना चाहिए मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे प्रोडेक्ट से आपकी आव्शक्ताइं पूरी होती है अब जोन आगे कहते हैं अपने प्रोडेक्ट को सफलता पूरुक बेजने के लिए जिस प्रबल आतम विश्वास की आवशक्ता होती है, उसे हासिल करने का सर्वसरेश तरीका, दरसल इकलोता तरीका है तैयारी, और तैयारी का अर्थ है ग्यान, आप जो बेच रहे हैं उसका ग्यान, आपके सामान से संभावित ग्राग को मिलने वाले लाव का ग्यान, और जि कर सकता है इतनी अच्छी तरह तैयारी कीजी कि आप किसी भी पूछे गए सवाल का जवाब दे सकें निर्मान आवशक मात्रा गारंटी का ग्यान रखिए सीमाओं का ग्यान रखिए यानि आपको यह मालूम होना चाहिए कि प्रोडेक्ट का प्रियोग कब नहीं करना चाहिए दूसरी बात यह जानकारी रखिए कि आपके प्रょडेक्ट या सेवा से आपके प्रोस्पेक्ट को किस तरह मदद मिलेगी आपका ग्रहाग आतमरूची के नियम के हिसाफ से काम करता है जब कोई सेल्जमेन प्रस्तूती देता है तो ग्रहाग दर असल यह जानना चाहता है इसका मेरी समच्चा से क्या संबंद है? इससे मुझे क्या फाइदा होगा? आतम विस्वास बढ़ाने वाला तीस राता तो है प्रोस्पेक्टरस के बारे में ग्यान. आप मशिनों को सामान नहीं बेच रहे हैं, आप लोगों को सामान बेच रहे हैं. जिस तरह परिचित लोगों के साथ रहने पर आप में आतम विस्वास रहता है और आपको डर कानुबव नहीं होता, उसी तरह प्रोस्पेक्टरस के साथ रहने पर भी आप में तब आतम विस्वास पैदा होता है, जब आप उनकी विक्तिकत रूचियों, विक्तित तव, विक प्रतिकत जिम्मेदारियों, नोकरी की जिम्मेदारियों और परिवार के बारे में परियाप जानकारी रखेंगे। इसलिए किसी सेल्स देती में विस्वास पूर्ण कारिया करने के लिए अपने आपको तैयार कीजी। तीन चीजों का ग्यान हासिल कीजी। आप जो प्रडेक्ट ढेच रहे हैं उसका ग्यान। इससे प्रडेक्ट को किस तरह लाब पहुंचेगा इसका ग्यान। और प्रोस्पेक्टस कौन है इसका ग्यान। परंतु सेलिंग में आवशक आतों विश्वास हासिल करने के लिए ग्यानी काफी नहीं होता। एक चीज इससे भी ज़रा जरूरी है और बहह है प्रेक्टिस प्रेक्टिस और प्रेक्टिस। अपने प्रेंजिटेशन की प्रेक्टिस ऐसे लोगों के साथ करें जो ग्रहक की भूमिका निवाईं। शेशे के सामने प्रेक्टिस करें या इससे भी अच्छा यह होगा कि आप किसी टीवी कैमरे से अपने फिलम बना लें। अपने हाव बाओ देखें। अपनी आवाज पर ध्यान दें। और अपने बोड़ी लेंग्वेज देखें। जब आप पूर लोगों ने कॉलेज पूरा करने के बाद कभी विशे सगिये ग्यान हासिल करने का कोई प्रियास नहीं किया। उन्होंने बिजनस, मैनेजमेंट, सेलिंग या अपने प्रोफेशन के बारे में जो सिखा वह संयोग से और हिट और मिस आधार पर सिखा। परंतो अब जवाना बदल चुका है। आज सेमिनार, क्लिनिक, संक्षिप्ट कोर्स और सम्मेलन आयोजित होते हैं जिन में आप किसी भी चीज के बारे में नविंतम जानकारियां, तक्निकें और ग्यान हासिल कर सकते हैं। विशे सगिये ग्यान के ये स्प्रोफ परिवारिक शिक्षा की तुल आपकी आवशकताँ से होता है और अनावशक जानकारी नहीं दी जाती। तीसरे, पढ़ाने वालों से आपको जितने उप्योगी जानकारी मिलती है, उतनी ही उप्योगी जानकारी आप अपने सैवागियों से हासिल कर सकते हैं। विशे सगिये परिशिक्षन बैटके, उन पर्सनल कंप्यूटर की मेमरी को प्रोग्राम कीजिए हम मेंसे हर एक के साथ जो कुछ भी हुआ है वह हमारी मेमरी यानि यादास्त में दर्ज है हमारे दिमाग की यादास्त और कंप्यूटर में स्टोर की हुई मेमरी लगबग एक सी होती है हमारे मेमरी बेंक में दरसल सेंक्डों बिलियन गटनाई है जो बाहर आने के लिए आपके चेतन मस्तिस के इसारे का इंतजार कर रही है बच्मन के अनस्वासन के विशिस्ट विवरन दूसरे बच्चों की मदद स्कूल में होने वाले गटनाई लोगों के साथ बिताई पल हर वह गटना जो आपके साथ हुई है या जिसमें आप शामिल है वह आपकी मानसिक तिजोरी में सुरक्षित है आपकी यादास्त एक अद्बुत जगए है इसमें बिलियनों चीजें भरी है आपने जो चीजें देखी है जो चर्चाएं सुनी है जिन वस्तों को स्पर्स किया है जिन गंदों को सुंगा है जिन खाद्य अपदार्थों वे द्रव्यों को चखा है वे सब आपकी यादास्त में सुरक्षित है और इसमें इससे भी ज़्यादा चीजें मौजूद है आपकी अध्यात्मे कनुगूतियां आपके विशार और आपकी बहुनाई भी आपके मस्तिस्क में है आपका चेतन मस्तिस्क यह नहीं जानता कि आपकी यादास्त की तिजोरे में कितना अद्बूत सामान भरा हुआ है परंतु आपका आउचेतन मस्तिस्क यह बात जानता है बहराल आपका चेतन चिंतन आपके आउचेतन मस्तिस्क के कारियों को नियंतरित करता है आप चेतन रूप से उन गटनाओं का बहुत थोड़ा सा हिसा ही याद रख सकते हैं जिन्होंने आपको वर्तमान सो रूप में ढाला है परंथो आपका उचेतन मस्तिस्क सब कुछ याद रखता है और आपके व्यवार को प्रभावित करता है आप वह एकलोते व्यक्ति हैं जो अपने लाब के लिए अपने मस्तिस्क स्टोरेज बेंक का इस्तेमाल कर सकते हैं जब आपके विचारों पर डरहावी होने लगे जब आपका आतों विश्वास कम होने लगे जब आपको महसूस हो कि आपकी दुनिया धराशा ही हो रही है तो आपके पास दो विकल्ब होते हैं पहला, आप अतीद के नकारातमक, निराशाजनक, हताशावरे विचार याद कर सकते हैं और उन्हें अपना मानसिक आहर बना सकते हैं या दूसरा, आप प्रशंता के विचार, जीत के फल और अपने नियामतों को याद कर सकते हैं, आप अपनी मेमरी बैंक से जो निकालते हैं, वह अत्यंत महत्वोन होता है, अगर आप नकारानवक चीजें याद करते हैं, तो आपको और अधिक कार्ण मिल जाएंगी, कि आप स यादें, आपकी वरतमान स्थिती पर दवाव डालने लगती हैं, वहमों के याद कीजी, जब आप कोशिश करने के बाद ऐसा भलूए थे, वे अवसर याद कीजी, जब किसी ने आपको बताया था, कि आपके विचार मुर्क तापूर्ण है, और आपके लक्षब बहुत ज विकल्ब भी चुन सकते हैं, आप अपने मेमरी बैंक को कह सकते हैं, कि वह आपकी यादों की तिजोरी से अच्छे पोशक विचार निकालें, आप विजे, सफलता, अच्छे अनुबव निकाल सकते हैं, जो आपको प्रेरित करेंगे, और आपका आतों विश्वास बढ़ा लबदियों और सफलताओं को याद कीजिए, इस बात का ध्यान रखें, कि आपका मेमरी बैंक इस बात की परवाद नहीं करता, कि आप इस में से किस तरह के विचारों को निकालते हैं, यह तो आपके जीवन की गटनाओं का सिर्फ एक वेराउस होता है, फैसला आप करते है मेमरी बैंक के कोई पूरु अग्रे नहीं होते हैं, आपके चिंतन यंतर का चेतन हिस्सा यह फैसला करता है, कि क्या सफलता के विचारों को बाहर निकाल कर डर को हराया जाए, या फिर ऐस सफलता के विचारों को बाहर निकाल कर डर के सामने हार मान ले जाए, मान ले, आप किसी मैत्वपूर्ण इंट्र्यूव का सामना कर रहे हैं आपको सामने वाले व्यक्ति का सायोग चाहिए परन तो आप डरे हुए है आपको यह डर लग रहा है कि आप हार जाएंगे अब अगर आप ऐसी गटनाओं को याद करेंगे जैसे याद करो स्कूल में तुम्हारे कितने खराब नमबर थे बासा की गलतियों के वज़े से तुम पर लोग हंसते थे तुम में आवशक योगेता ही नहीं है तुम्हारी पूरू पतनी सोचती थी कि तुम मुर रखो तो आपका आतम विश्वास नश्ट हो जाएगा परन्तु अगर आप अपने मांसिक कंप्यूटर से आतम विश्वास बढ़ाने वाली अच्छी यादे निकालेंगे तो आपका आतम विश्वास बढ़ जाएगा जोखिम सविकार कीजी वे सभलता की इंटे हैं किसी व्यक्ति के आतम विश्वास का सबसे बड़ा प्यमाना है जोखिम उठाने की इच्छा कोई वेक्ति किस हद तक जोखिम से बचना चाता है उसी हद तक वह डरा होता है पुरानी कहावत कोई जोखिम नहीं कोई लाब नहीं लगबग हमेशा सच होती है जोखिम यानि नुक्सान की संभावना सफलता के लिए उतनी ही आवशक है जितने जीवन के लिए हवा कल्पना कीजिए क्या होगा अगर हर व्यक्ति यह फैसला कर ले कि वह शत्परतिसत जोखिम रही जीवन जीने की कोसिस करेगा पहला कोई किसान फसल नहीं बोईगा क्योंकि ज्यादा बारिस हो सकती है या सूखा पड़ सकता है या बाजार में अनाज की कीमते बहुत कर सकती है दूसरा, कोई भी व्यक्ति नया बिजनस शुरू नहीं करेगा क्योंकि परतियोगिता के कारणों में चोपट हो सकता है तीसरा, कोई भी टेलिविजिन कारिकरम नहीं बनाएगा क्योंकि हो सकता है, इसे इतने कम दर्शक देखें कि इसे विग्यापन नहीं मिले चोथा, निवेशक नहीं मारतों, टेल के कुओं की खोज और नए काम में अपना पैसा नहीं लगाएंगे पांचवाँ, कलाकार और लेखक काम करना बंद कर देंगे क्योंकि जनता उनकी रच्छना को ऐस्विकार कर सकती है पूरी तरह सुरुक्षित होने के लिए लोग अपना पैसा बैंकों से निकाल लेंगे बोजन का संग्रे कर लेंगे कार चलाने से इंकार कर देंगे और होस्पिटल में मरीज खून लेने से इंकार कर देंगे सो प्रतिस्त सुरक्षा का लक्षे हमारी अर्थ व्याउस्ता को लगवग रातो रात नश्ट कर सकता है अगर सभी लोग जोखिम से पूरी तरह बचना चाहें तो कोई भी किसी भी नोकरी के लिए आवेदन नहीं देगा किसी साइतिक पत्री का मिकविता नहीं बेजेगा किसी दोस्त से डेटिंग पर चलने के लिए नहीं पूछेगा मिटिंग में नहीं बोलेगा या ओर्डर के लिए नहीं पूछेगा यह रहा एक मैतोपूर्ण बिंदू सफलता चारने वाले लोग जो खिम लेते हैं और कई बार जो खिम लेने की वज़ए से उन्हें नुक्सान भी होता है आज के मिलियने रो में 37% ऐसे हैं जो दोलती कठी करने के बाद दिवालिया होगे परंतु उन्होंने हार नहीं मानी और वे दोबारा जीते ही कोई भी निवेस हामेसा सही नहीं होता जो लोग शोपिंग सेंटर रहवासी कलोनियो और दफ्तरों की इमारते बनाते हैं वे कई बार अपना पैसा कमा देते हैं पोईल ट्रिलिंग बिजनस में ज्यादातर कुएं सुखे निकलते हैं किसी भी फुटबाल कोच का सीजन हर साल आदर्स नहीं होता सभी संगीतकार गलतियां करते हैं हम ऐस अबलता के बाद कैसी प्रतिकरिया करते हैं यही सबलता की कुणजी है आपने सुना होगा कि जो लोग किसी नोकरी या बिजनस में ऐस भल हो जाते हैं वे कहते हैं मैंने यह करके देख लिया है अब मैं दुबारा यह काम कभी नहीं करूँगा कई बार हम सब ऐसा महसूस करते हैं कि हार मान लेना चाहिए और अगर हम सावदान ने रहें तो हम सच्पूस हार मान लेंगे समर्पन करने के लिए साथियों का प्रबल दवाव भी हो सकता है वे आप से कहते हैं देखो तुमने कोशिश करके देख ली तुम्हारी युजना काम नहीं आई दिवार से सिर क्यों पोड रहे हैं बुरा मत मानो नए काम की कोशिश करने वाले ज्यादा तर लोग ऐस अफल होते हैं ये लोग आपके समकक्ष और दोस्त अक्सर आपको समर्पन करते देखकर खुश होते हैं यह निराशाजनक है परंतु सत्य है उनके पास अपने एदम पर कुछ करने का सास नहीं होता अगर वे आपको ऐस अफल होते देखते हैं तो उन्हें अपने बारे में बेतर महसूस होता है आप उन मेंसे एक होते हैं एक और ओसफ आदमी आमने सामने के स्थितियों में आतों विजवास कैसे जीता जा आए अक्सर आमने सामने की इस्तितियों में दो बाते होती है आप जो चाहते हैं या जो आपको वह हासिल होता है या फिर नहीं होता जब आप किसी नोकरी के लिए आविदन करते हैं तो आपके सामने एक और आदमी होता है जिसके पास हां या ना कहने का अधिकार होता है जब आप कोई वस्तू बेशते हैं तो आप आम तोर पर अपनी प्रस्तूती किसी एसे आदमी से ये सामने देते हैं जिसमें हां या ना का रैसला करने की शक्ती होती है और जब आपके प्रदर्शन का मुल्यांकन होता है, प्रमोशन का आग्रह होता है, या आप कोई खास चीज चाहते हैं, तो आप आम तोर पर किसी अकेले व्यक्ति से बात करते हैं, उस व्यक्ति से जो सक्ता और शक्ति का परती निदेतों करता है आपके डर को बढ़ाने वाली एक और बात यह है, कि जिस व्यक्ति से आप मिल रहे हैं, उसके पास गरेलू मैदान का लाब भी होता है, आप अपनी सेल्ज प्रेस्टेशन अपने ओफिस में नहीं, बलकि प्रोस्पेक्टर्स के ओफिस में जाकर देते हैं, आप अपने बोस स उसके चेम्बर में बात करते हैं, अपने चेम्बर में नहीं, तोड़ा दबाव महसूस होना सोबाविक हैं, क्योंकि जिस व्यक्ति को आप पर वावित करना चाते हैं, वहें अपने परिचित माहुल में हैं, जबकि आप नहीं हैं, आज रात हजारों गरों में एक जीवन स डिपार्टमेंट के हेड ने मुझे कल मिलने के लिए बुलाया है। मैं इसलिए चिंतित हूँ क्योंकि मैं नहीं जानती कि वह क्या चाता है। या मैं कल एक नई प्रोस्पेक्टर से मिलने जा रहा हूँ। मैंने सुनाए कि वह बहुत ही कड़क सुवाव का है। आमने सामने के मुलाकात में कुछ लोगों के साथ बहुत ज़्यादा समश्याएं आती है। हम चर्चा के पहले दैशत और आतंक का अनुभाव करते हैं। चर्चा के दोरान डरे और गवराई हुए हो सकते हैं और बाद में इस बात पर अफसोस कर सकते हैं कि हमने अपने बात ठीक से नहीं कही और कई गलतियां कर दी। जब लोग किसी अधिकारी से बात करते हैं तो अक्सर बूरी तरह ऐसफल हो जाते हैं। चोटा जिमी हर तिन तीस मिनिट देर से स्कूल पहुंचता है। इस कारणों से प्रिंसिपल ने ओफस में बुलाया। वह डर जाता है और यह नहीं बता पता कि उसे देर इसलिए हो रही थी क्योंकि मा के आफिस का समय बदले जाने के कारण उसे अपनी छोटी बेहन की देखवाल करने के लिए रुकना पड़ता था। बेटी एक नोक्री के इंट्रिव में बूरी तरह गबरा जाती है और पहले की नोक्रियों के मैतोपूर्ण अनुबहों का जिक्र करना भूल जाती है। बिल के दिमाग में कुछ जोरदार विचार है कि कमपनी को किस तरह बेतर तरीके से चलाया जा सकता है परंतो उसे बिग बोस से डर लगता है। वह इतना गबरा जाता है कि जब उसे सुझाओ मंगे जाते हैं तो वह अपने विचार भूल जाता है। यह ध्यान रखें कि कुछ मैनेजर और दूसरे सत्तादारी लोग यह सीखने के लिए कुर्स में भाग लेते हैं कि दूसरों को कैसे दबाया जाए। विश्वास कैसे प्रापत हो जिसमें हाँ या ना कहने की शक्ति हो। यहाँ दो सुझाओ दिये जा रहे हैं जो आपके काम आएंगे। पहला मीटिंग से पहले खुद को बताएं हम दो मैतों लोग आपसी मैतों की किसी विशे पर चर्चा करने के लिए बैठ रहे हैं। मुझे उस चीज की आवशकता है जो सामने वाला प्रदान कर रहा है। परंतु उसे भी उस चीज की आवशकता है जो मैं प्रदान कर रहा हूँ। यह चर्चा हम दोनों के भग्ये को परभवित कर सकती है। सांजे लक्षों पर द्यान एकागर करें। बच्पन से यमेव्यसकों, सिक्षकों और सत्ता के अन्या लोगों का सम्मान करना सिखाया जाता है। इस तरह की सीख अच्छी है किसी भी सामजिक संग्टन को बनाई रखने के लिए सत्ता का सम्मान किया जाना चाहिए। साहिए यह घर हो या बड़ा बिजनस हो या आफिस हो। बहराल इस पर क्रिया में कई लोगों को सत्तादारी लोगों का सम्मान करने के बज़ए उन से डरना सिखा दिया जाता है। सत्तादारी लोगों का सम्मान करें हाँ सत्तादारी लोगों से डरें कभी नहीं सत्ता का डर और उसकी वज़े से उत्कुन आतम विस्वास का अभाव सफलता की राह में असली बादा है इसलिए जब आप इंट्रिव की तेयरी करें तो खुद के सामने दो राएं हम दो तो कि किसी विशे पर चर्चा करने वाले हैं दूसरा, खुद को याद दिलाएं कि सामने वाला वक्ति भी इनसान है बगवान नहीं है वहबी उसी तरह से बोजन पचाता है, सांस लेता है और खांसता है जिस तरह से आप करते हैं वहे व्यक्ति संतुलित और मैत्वण हो सकता है परन्तु वहे भी एक इनसान ही है जिसके पास चिंताई, कुंठाई, बच्चों या जीवन साथी या पैसे की समश्या हो सकती है और यहे चिंतावी की दूसरे लोग कॉर्परेट मैच में उसे हरा देंगे और यहे भी ध्यान रखें की हो सकता है सत्ता में बैठा व्यक्ति भी आपसे उतना ही डर रहा हो जितना आप उससे डर रहे हो आप जो भीच रहे हैं, उसे खरिदने वाला इनसान भी गलतियां करने से डरता है और अपने सुपिरियर के सामने गलत छवी बनाने से डरता है आप जिस मैनेजर के अधीन है उसे भी अमेशा इस बात की चिंता होती है कि जिस मैनेजर के अधीन वहे काम कर रहा है वहे उसके बारे में क्या सोचेगा यह दुर्बाग्यपुर्ण परंतु सत्य है कि सभी संग्ठनात्मक स्तरों पर लोग धरे होते हैं हम एक दूसरे से जितने अलग हैं उससे कहीं ज़्यादा एक समान है मुझ में आतों विश्वास है कि छवी बनाई अपनी किसी करीबी सहिली के साथ थोड़ा शोद करें इस तरह की बात कहें आप और चाल्स इतने करीब हैं क्या मैं आप से पूछ सकती हूं कि आप दोनों एक दूसरे की तरफ कैसे आकर सित हुए आपकी सहिली शायद इस तरह की बाती कहीं ही अरे हमने पाया कि हमारी रूचें इतनी मिलती है कि यह सोबाविक ही था हम इकठे रहना चाहें या किसी पूरुष से कहें आपकी और सोनिया की जोड़ी बहुत अच्छी है कौन सी चीज़ आपको करीब लाई और संभावित पर्चिकरिया यह है मैं उससे एक पार्टी में मिला जल्दी हमने पाया कि हम दोनों को ही टेनिस पसंद है और हमारे लक्षे एक जैसे हैं इसके बाद मुझे जो पहली चीज़ बता चली वह है यह है कि हम दोनों ने शादी कर ली अब आपके दोनों दोस्तों ने अपने जीवन साती चुनने के बहुत अच्छे कारण बताए है परन्तों उन दोनों ने ही इस बात को नजर अंदाज कर दिया कि रंग रूप आपसी शारिरिक आकरसंड पहले से ही था और इसी के बाद सांजी रूजिया खोजी गई थी रंग रूप से आकरसंड ने जारित होता है रंग रूप जीवन साती चुनने में मैतोपुन बूमिका निबाता है आतम विश्वास हासिल करने और डर जीतने का एक अचूक तरीका है आतम विश्वास से पूर्ण छवी विक्सित करना जब आप जानते हैं कि आपकी चुवी आतम विश्वास से पूर्ण है तो आपका आतम विश्वास बढ़ जाता है और आपके विवहार में भी आतम विश्वास आ जाता है दूसरे लोगों को ततकाल इस बात का एसास हो जाएगा और वे आपके प्रति अधिक सम्मान दिखाएंगे प्रडेक्ट या पैकेज का रंग रूप अत्यंद मैत्वपूर्ण मार्केटिंग अवदारना है कंपनिया अपने प्रडेक्ट या पैकेट के डिजाइन पर हर साल 200 बिलियन डॉलर से अधिक खर्च करती है सिर्फ इसलिए ताकि जोवे बेच रही है उसके प्रतिगरहक आकर शिब्ट कहो कार खरीदते समय ज़्यादातर लोग इंजन को नहीं देखते उनके लिए उसकी डिजाइन भैटोपूर्ण होती है बोजन खरीदते समय ज्यादातर लोग तत्वों को नहीं देखते उनका विश्वास तो लेवल पर होता है और यह है फैसला करने में कि आपको नोकरी दी जाए या नहीं आपके साथ डेटिक पर जाया जाए या नहीं या आपका सामान खरीदा जाए या नहीं आपका रंग रूप सामने वाले के निर्ने को और चेतन रूप से प्रभावित करता है लोग पुस्तक का मुल्याकन उसके कवर के इसाब से करते हैं अगर कोई विक्ति किसी पुस्तक को खोल कर उसके कुछ बेज़ पढ़े तो वहे उसके बारे में विचार बदल सकता है परन्तो अगर पुस्तक का कवर यानि की पैकेट आकरशक ने हो तो इस बात की सम्मावना नहीं है कि वहे पुस्तक खोलने का कष्ट करेगा जब तक कि वहे लेखक को ने जानता हो स्थिति के इसाब से सही कपड़े पैनने से आप अधिक सेलेबल बनते हैं लोग आपके दिखने के इसाब से आपका मुल्यांकन करते हैं यह होता है पहला जिस सिमा तक आपकी छवी विशे सग्या जैसी होती है लोग उसी के अनुरूप आपके विचारों का मुल्यांकन करते हैं दूसरा जब आप सब्ता की छवी परस्तूत करते हैं तो आपके करमचारी या दिनस्त सकारान वक्त पतिकरिया दिते हैं तीसरा जब आप अमीर दिखते हैं तो ग्राकों के आपके साथ बिजनस करने की संभावना अधिक होती है चोथा, बैंकर्स आपको पैसे उधार दे देंगे अगर आपको देखकर उन्हें यह लगे कि आपको पैसे की जुरूरत नहीं है जिस तरह लोग बोचन, कारों या घरों को उनके दिखने के इसाब से पसंद या ना पसंद करते हैं उसी तरह वे आपके दिखने के आदार पर ही आपके बारे में अपना विचार पनाते हैं याद रखें आपका 90 परतिसद पैक रहता है आफिस में या सारोजनिक स्थान पर लोग आपके शरीर का सिर्ष 10 परतिसद इसा ही खुला देखते हैं आपका सिर, चेहरा, गला और हाथ किसी पूरुश का 90 परतिसद इसा उसके शूट, शर्ट, जूते और मोजे के नीचे डखा हो रहता है और किसी मेंला का 90 परतिसद इसा ड्रेस, बलाउज, सूट, जूते और मोजे के नीचे डखा रहता है जिस तरह लोग अपने आपको कपड़ों में पैक करते हैं उससे खुद के बारे में उनके नजरिये पर सीधा प्रभाव पड़ता है हमारी पैकिंग का प्रभाव हमारे प्रति दूसरों के नजरिये पर भी पड़ता है वह व्यक्ति इतना अच्छा दिख रहा है, इसलिए वह अच्छा ही होगा या दूसरे छोर पर वह व्यक्ति मुर्ख दिखता है, इसलिए वह मुर्ख ही होगा स्वेम की सही पैकिंग से आपको दो तरह के लाब होते हैं पहली बात आप में अधिक आतम विस्वासा आ जाता है आप लोगों के साथ अधिक सहज होते हैं आप नई स्थितियों का सामना करने में बेहतर समर्थ होते हैं सही पैकिंग आपको आंतरिक शक्ति देती है। दूसरी बात अच्छा दिखने से आपको ततकाल विजेता का लाप मिल जाता है। जब आप आकरशक और सफल दिखते हैं तो लोग आपके साथ बिजनस करना चाते हैं। सवाल मुझे यह कब पता चलेगा कि मैंने स्थित्य के इसाब से सही कपड़े पैने हैं। जब आप जब तक आप अपने पैनावे में इतने सहे जनुबाव करें कि आपको खुद से या दूसरों से यहने पूछना पड़े क्या मैं ठीक दिख रहा हूं। आप तब सही तरह से कपड़े पैने हैं। जब आप अपने काम पर पूरा ध्यान लगा सकें। और इस बारे में नए सोचें कि आप किस तरह से पैक हैं। मैंने एक सेल्ज मैनेजर को अपने सेल्स स्टाप को यह सला देते सुना था। किसी स्टिति के लिए इतने उचित कपड़े पैने कि आपको यह याद ही ने रहे कि आप क्या पैने हैं। आपका काम है ग्रहा की आवशक्ताओं उपर सत्प्रतिसत ध्यान देना और यह सोचना कि आप उन्हें किस तरह संतुष्ट कर सकते हैं। अगर आप अपने दिखने को लेकर चिंतित हैं तो आपकी कुछ मानशी कूर्जा गलत इसा में जार रही हैं। उस दस प्रतिसत के बारे में क्या जिसे आप नहीं डगते। उस हिस्से का क्या करें। जिसे आप पैक नहीं कर सकें। आपके चेरे और आपकी आँखों का आत विश्वासी देखने का अचूप तरीका है मुसकुराना, मुसकुराना और मुसकुराना। इसे आजमाईए एक सची मुसकुराट दें और किसी आदमी या चीज के बारे में डरने की कोशिस करें। आप एसा नहीं कर सकते। नए ही आप मुसकुराते समय चिंता कर सकते हैं या गुसा हो सकते हैं। मैं 25 साल तक चार्ल डवल्यू के करीब रहा हूं। वह प्रिंटिंग बिजनस में एक सफल बिजनस मैंने और वह मुसकुराने वाला इनसान है। जब असंबाव डेटलाइने आती है तब भी चार्ल मुसकुराता रहता है। किसी बड़े कॉंट्रे खास तोर पर तब जब ज़्यादातर लोगों को मुसकुराने का कोई कारण नहीं मिलता। चार्ली ने जाहिर है मुसकुराते हुए मुझे धन्यवाद दिया। और कहा। मैंने स्मय को मुसकुराना सिखाया। चाहिए परिस्तितिया कैसे भी हो। इससे मैं बेहतर अन्बो मुड में आ जाते हैं। स्विकरते जीतने के लिए अपनी आँखों का प्रियोग कैसे करें। आपकी आँखें दो तरह से आपकी मदद कर सकती हैं। पहला। दूसरे लोगों से नजरे मिलाने से यह व्यक्त होता है। मुझे में आतम विस्वास है। मैं विजेता हूँ औ आप कुछ छुपा रहे हैं। आप इमानदार नहीं हैं या आप कमजोर और डरे हुए हैं। अगर आप शर्मी ले हैं तो नजरे मिलाने की आदत डालने का सिर्फ एक ही तरीका है। लोगों से नजरे मिलाने का तब तक अभ्यास करें जब तक कि आपको इसकी आदत ने प्रति के रिया तै होती हैं। आँखे सचमुच आत्मा का दरपन होती हैं। आँखे हमेशा हकीकत बताती हैं कि आप कैसा अनवाव कर रहे हैं। और आप कैसा मैसूस कर रहे हैं। प्रेम, ग्रणा, नफरत, डर या जो भी भाव आप मैसूस कर रहे हैं। आपके आँखे ह अपने मित्र की तरफ दो या तीन मिनट तक देखें और इस दोरान गहराई तथा गंबेरता से सोचें मैं तुमसे प्रेम करता हूँ फिर अपने मित्र से पूछें मेरी आँखे क्या कह रही थी आपका मित्र कह सकता है आपकी आँखे कह रही थी कि आप मुझे पसंद करते हैं या मुझे से प्रेम करते हैं फिर बिना अपने चेहरे के भाव बदले मन में ग्रणा और करोद के विचार बरकर अपने दोस्त की तरफ देखें एक बार फिर उनसे पूछें मेरी आंके क्या कह रही थी और सामने वाले व्यक्ति कहेगा आपके आंके कह रही थी कि आप मुझे पसंद नहीं करते आपके आंके आपके द्वारा महसूस किया गया हर भाव अभी व्यक्त करती है प्रेम, नफरत, अवहेलना, खुशी, डर, चिंता इस बिन्दू को समझे और इसका अभ्यास करें अपनी आंखों से कोई भाव व्यक्त करने के लिए आपको उपने मन में वह भाव पैदा करना होगा आपको सोचना होगा, मैं आपकी परवा करता हूँ तब ही आपकी आँखे कहे पाएंगी मैं आपकी परवा करता हूँ याद रखें आपकी आँखें आपकी आत्मा की तश्वीर है कोई भी निसंदे कोई भी अपनी आँखों की तश्वीर को तब तक नहीं बदल सकता जब तक कि वह अपने सोचने के तरीकी को ने बदल ले हो सकता है विचार बदलने में एक या दो मिनिट लगें और फिर आंखें उस बदले हुए भाव को व्यक्त करने लगेंगी परन्तु यह प्रक्रिया बिलकुल निश्चिंत है सास्वत सत्य है दूसरे लोगों के साथ महत्वपून मुलाकतों में आप अविव्यक्ति की इस तक्निक का प्रियोग कर सकते हैं इस तीति की कल्प न करें आप अपने बोस को पसंद नहीं करते परन्तु आपको उनसे कोई विसेस लाब चाहिए अपना आगर्या करने से पहले उनके बारे में ऐसी बातें सोचें जिनके आप परसंसा करते हैं बोस के बारे में कोई ऐसी चीज सोचें जिसके आप सराना करते हों ऐसा करने से इस बात की समावना काफी बढ़ जाएगी कि आपका बोस आपकी बात मान ले नुक्सान से सबक ले आज अंत्रिक स्यात्रा इतनी आम हो गई है कि अभी यह ख़बर नहीं रह गई है परंतु किसी मनुष्य को पृत्वी की कख्षा में पहुंचाने से पहले लगबग सोला हजार अंत्रिक स्यानों को भेजा गया हर ऐस भलता का विशलेशन दो सवालों के जवाब जानने के लिए किया गया क्या गलत हुआ था और अगली उडान में हम इस समच्य को किस तरह सुधार सकते हैं हवाई यात्रा आज यातायात का सबसे सुरक्षित माद्यम है क्योंकि हर हवाई दुर्गटना या हर का अध्यन यह जानने के लिए किया जाता है कि दुर्गटना क्यों हुई और इसे किस तरह रोका जा सकता है दूत्य विश्व युद में अमेरिका के 33,000 हवाई जाज नस्ट हुए क्योंकि युद चल रहा था इसलिए हर दुर्गटना का विस्तार से विश्लेशन नहीं किया गया परन्तु जो कुछ हमने सीखा उसके आदार पर हमने हवाई जाजों को अधिक सुरक्षित बनाया हवाई यात्रा अब इतनी सुरक्षित है कि सो बिलियन मील की उड़ान में सिर्फ एक दुर्गटना होती है विवसाइक उड़ान कितनी सुरक्षित है कोई व्यक्ती सथ सो मील प्रती गंटे की रवतार से 24 सु गंटे एक अजार साल तक उड़ता रहे तब कहीं जाकर उस व्यक्ती के हवाई दुर्गटना में मरने की असंका होगी आज खत्रा उड़ान के दुरान नहीं है बलकि हवाई अड़े तक जाने और वहाँ से आने के दुरान है हवाई यात्रा की तुलना में सड़क से यात्रा करना 1562 गुना अधिक ऐस रुक्षित है चिकित्सा में प्रगती इसलिए होती है क्योंकि डॉक्टर ऐस फ़लदा से सबक सीखते हैं एक पीड़ी पहले तक रद्या का बाईपास आपरेशन इतना खतरनाग माना जाता था कि इसका प्रियोग अंतिम विकल्प के रूप में किया जाता था चुकि सर्जनों ने पिछली ऐस फ़लदाओं से सीखा इसलिए आज डॉक्टर एक दिन में ऐसे कई उपरेशन कर रहे हैं आग लगना एक दुर्भग्य पूर्ण गटना है पर जब आग बुजाने वाले आग लगने के कारण का पता लगाते हैं तो इमारतों के कानून लिखे जाते हैं ताकि एसी गटना दुबारा ना हो सके जिन सबसे सफल लोगों को आप चानते हूं उनके बारे में सोचें उनमेंसे हर एक जितने बार जीता है उससे ज़्यादा बार हारा होगा जांज करने पर पाएंगे कि हर सिर्शस्त व्यक्तिकिने बहुत जटके सही है जैसे हां से अधिक बार नहीं सुना है नोकरी के लिए उसे ठुकराया गया है नोकरी से निकला गया है दुरगट नहीं हुई है बुरे स्वास्ते के दो राई है मादक द्रवियों का शिकार रहा है बुरे निवेस किये हैं और अपमान सहा है सफलता का रहिशे पराजय से बचना नहीं है इसके बजाए सफलता का रहिशे है पराजय के बाद विकास करना नुक्सान हमेशा एक संभावित सबक है कोई भी बच्चा दरजनों बार लड़ खड़ाई या गिरे बिना चलना नहीं सीख सकता हर महान मनोन जनकरता ने कई बुरे परदर्शन किये हैं तब कहीं जाकर वह इस काबिल बना कि लगातार अच्छा परदर्शन कर सके और हर परसंसित मैनेजर ने दरजनों बड़ी गलतियां की है गलतियां सब करते हैं हम किस तरह अपने नुक्सानों पराजियों और घलतियों को देखने का चुनाव करते हैं अंतत्य उसी से यह निर्धारित होता है कि कौन सफल होगा और कौन ओसत जिन्दगी जीएगा सभी प्रोफेशनलों से आसा की जाती है कि वे सर्वस रेष्ट परियास करें हम जो भी करते हैं उसमें हमारा सर्वस रेष्ट परियास होना चाहिए परन्तु पूर्णता या परफेक्शन असंबव है रा में ऐसा बलताएं हमेशा मिलेंगी कोई योजना, कोई मशीन, किसी भी तरह का कोई भी वेवसाई कभी भी पूरी तरह फूल प्रूफ नहीं हो सकता नुकसान अवश्यम भावी है सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या हमने नुकसान से कुछ सीखा सफलता और आतम विश्वास जीतने की कुंजी है पोस्ट मार्टम अगर हम समार्ट हैं तो हारने के बाद हम दो सवाल पूछें पहला क्या गलत हुआ याद रखिए हर पराजय का एक सटी सपस्टी करण होता है दूसरा हम इस गलती को किस तरह सुदार सकते हैं किसी भी समश्य को सुल जाने के लिए हमेशा नई तकनिकें इस्तिमाल की जा सकती है ने बुरी तरह बढ़का हुआ चिंतन दूसरा जिस काम से आप डर रहे हो उसे कर दें और आपका डर गाइब हो जाएगा तीसरा तैयारी करके आताओं विश्वास बढ़ाई नोकरी के इंटर्व्यू, सेल्स प्रेंटेशन और लोन के आग रहे के डर को इसकी तैयारी कीजी, कारिकरम दोरा खरा दें चो था, अपने मस्तिश के बैंक से विज़े की यादे निकाले पराजे की नहीं, याद रखें के वल आप ही अपने विचारों को नियंतरित कर सकते हैं पांचवाँ, जो काम आप करना चाहते हैं अगर वह कानूनी और नैतिक है, तो उसी कर दें चठा, आमने सामने की स्थिति में पहला, खुद को बताएं, हम दो मैतों पुन लोग आपसी मैतों के किसी विशे पर चर्चा कर रहे हैं और दूसरा, खुद को यादि लाएं कि सामने वाला विक्ति भी एक इनसान है साथवाँ, आतों विश्वास की छभी विक्षित करें अपनी पैकिंग इस तरह करें कि लोग आप में रूची लें आठवाँ, अच्छे सकारात्मक विचार सोच कर अपनी आँखों को सही तरह की शक्ति दें नवाँ, नुकसान एक सबक है, सबक सीखें और बड़ी सफलता की और आगे बड़ें धन्यवाद, आईए चलते हैं अध्याई पांस की तरफ, जो है सफलता के लिए सो प्रतिसद दें आपका दिन शुब हो सफल सोच का सफल जादू, अध्याई पांस, सफलता के लिए सो प्रतिसद दें ज़्यादा कुछ दिये बिना बहुत कम मिलता है, सफलता, दोलत और सुख उदारता से मिलते हैं, नेकी स्वार्थ से आप जितना ज़्यादा देते हैं, आपको उतना ही ज़्यादा मिलता है सफल लोग उधार होते हैं लोग उनसे जितनी उमीद करते हैं वे लोगों को उससे अधिक देते हैं तेने पर ध्यान के अंदरीत करें और जल्दी ही आपको अपने आप मिलने लगीगा आईए देखें इसा किस तरह होता है सोचिए एक दरजन का असली मतलब है तेरह है जब मैं छोटा था तो मेरे पिताजी पास के कस्वे में मीठी मकई बेचते थे जब मैं गिनने लाइक हुआ तो पिताजी ने मुझे यह जिम्मेदारी सूमपी कि मैं मकई के एक दरजन बुट्टों की धेरियां बना दू इसमें मुझे बहुत गरो महसूस हुआ मैं पांच साल का था परंतु मुझे लगा जैसे मैं भी अपना योगदान दे रहा हूँ इसलिए पिताजी के आदेस का पालन करते हुए मैंने मकई की धेरियां बना दी हर धेरी में पूरे बारे बुट्टे थे जब पिताजी ने मेरी बनाई धेरियों के कुछ सेंपल देखे तो वे बासकेट के पास गई उन्होंने मकई के कुछ और बुट्टे निकाले तदा हर डेरी में एक बूटा बढ़ा दिया इससे मैं बहुत नाराज हुआ और मैंने उनसे कहा मैं जानता हूँ कि कैसे गिना जाता है एक दरजन का मतलब बारह होता है अब हर डेरी में तेरे बूटे हो गए हैं तेरे का मतलब एक दरजन नहीं होता मैंने विरोध किया पिताजी ने मुस्कुरते हुए धीरे से समझाया जब हम मकई बेशते हैं तो हर दरजन में तेरे बुट्टे होते हैं देखो हम सिर्फ अच्छी मकई बेशते हैं परन्तु अगर बुट्टे पर अब भी छिलका हो तो हमारे डेर में एक खराब बुट्टा भी निकल सकता है जिसके बारे में हमें पता नहीं होता इसलिए हम अपने दोस्तों को एक अतिरिक बुट्टा दे देते हैं हम चाते हैं कि हमारे ग्रहा कि यह नय समझे कि हमने उन्हें धोका दिया है इसके अलावा पिताजी ने आगे कहा हम चात्यां कि जो भी हमारी मक्काई खरीदे वह कस्वे में अपने पडोशियों को बताए कि हमारे बुट्टे कितने अच्छे है इस तरह से हमारी मक्का अधिक बिकेगी और हम अधिक धन कमा पाएंगे मैंने इस बात के कई उधान देखे कि लोग अपने पडेक्ट बेचने में उधारता पूरवक गिंती करते थे एक बार हमने सेंकडो मील की दूरी पर स्थित हेचरी से चूजे खरीदे हेचरी हमें हर बुक्स में सो चूजे बेजने वाली थी जब चूजे आए तो उन्हें गिनने के जिम्मेदारी मुझे सूपी गई मैं यहे देखकर हैरान हो गया कि हर बक्से में एक सो साथ या एक सो आठ चूजे निकले ने की सो जिनका हमने ओडर दिया था हेचरी ने हर बक्से में कुछ अतिरिक चूजे रख दिये थे ताकि अगर उन्हें से कुछ बिमार हो तो भी हमें पूरे चूजे मिल सकें एसा करने की वज़े से उस हेचरी के ग्राहत हमेशा उसी से चूजे खरीटते रहे नकारात्मक परचार नहीं हुआ और उसका बिजनस तरक्की करता गया यह एक अद्बुत और स्मार्ट तरीका है जाहिर है कई साल बाद मैंने यह जाना कि एक दर्जन का मतलब है तेरे कि अवदारना कुछ बेकरों द्वारा लंबे समय से प्रियूप की जा रही है बेकर्स डजन वाक्यांस इसलिए प्रचलन में आया परंतु तब तक अतरिक्त देना मेरे सुवाव का हिस्सा बन चुका था अगर आप थोड़ा अतरिक्त देंगे तो आप हीरो बन जाएंगे उमीद से कम देंगे तो आप खुद को किसी की नफरत की सुचि में सामिल कर लेंगे हर एक जितना सोधा करता है उससे अधिक पाना पसंद करता है कोई भी दोखा खाना पसंद नहीं करता आप जितने सामान की कीमत लेते हैं उससे कम पाने से आप नाराज होते हैं आपके एहें को धका लगता है और आप उस कंपनी की बुराई करना चाते हैं जिसने आप से अनुचित लाब उठाया हो स्मार्ट लोग बढ़ाते हैं, मुर्ख लोग कम करते हैं सीखने का सबसे मैट्वकून तरीका है ध्यान से देखना हमें सबलता के मूलबुच सी दान सिखाने वाले सबक लोगों के साथ हर मुलाकात में उपलब्द होते हैं इस उधारन पर विचार करें, आप किसी केंडी स्टोर में जाएं और एक पॉंड खुली केंडी मांगते हैं काउंटर के पीछे बैठा आदमी तराजू पर केंडी का एक बड़ा धेर रख देता है शायद 20 ओंस और भी और फिर आपकी केंडी एक एक करके कम करना शुरू करता है जब तक की वज़न ठीक 16 ओंस ने हो जाई आपको कैसा मैसूस होता है आपको लगता है जैसे आपके साथ धोका किया गया हो आउचेतन रूप से आपने केंडी के 20 ओंस के बड़े धेर को अपनी केंडी माल लिया था जब काउंटर के पीछे बैठा आदमी इस में से कुछ कम कर देता है तो आपको ऐसा मैसूस होता है जैसे वह आपकी केंडी को चुरा रहा हो काउंटर के पीछे बैठे समझदार लोग बढ़ाने वाले नेती का प्रियोग करते हैं वो एक तराजू पर केंडी की तुलनात्पक रूप से कम मात्रा रखते हैं शायद 10 से 12 ओंस फिर वे मात्रा बढ़ाते जाते हैं जब तक की तराजू 16 ओंस नहीं दिखती अचेतन रूप से इससे आपको अच्छा मैसूस होता है क्योंकि आपको ऐसा लगता है जैसे आपको अतरिक्त केंडी मिल रही है 16 ओंस 16 ओंस ही होते हैं परंतु एक पॉंड को किस तरह से गिना जाता है इससे बहुत बड़ा फरक पड़ता है हाल ही में सूपर मारकेट के सी फूड काउंटर पर मुझसे आगे खड़ी एक महिला ने एक पॉंड जहिंगे का ओडर दिया काउंटर पर बैठे आदमी ने लापरवाई से लगबग दो पॉंड जहिंगे उठा कर तरह जूपर रख दिये और फिर वह उसे कम करने लगा आखिरकार जब जहिंगे ठीक सो लाउंस हो गई तो महिला ने गुस्से भरी आवाज में कहा मैंने अपना इरादा बदल लिया है अब मुझे जहिंगे नहीं चाहिए और वह बहार चली गई निश्चित रूप से काउंटर पर बैठे लोगों को सामान तोलने में सावधानी रखना चाहिए उस दिन जहिंगे की किमत 14 डॉलर परति पॉंड थी यानि 87.5 सेंट परतियोंस परंतु मुद्दे की बात यह है कि ग्रहाक को ऐसा कभी नहीं लगना चाहिए कि उसके साथ धोका किया गया हो सफल बिजनस कंपनिया अपने सेल बढ़ाने के लिए एसे रचनात्मक तरीके खोशती रहती है जिन के दोरा कुछ अतिरिक्त प्रदान करने की उदार तकनिक का प्रियोग किया जा सकी इसके उदारन देखिए पत्रिका की सदस्यता के साथ एक पाकेट कैलकुलेटर मुफ्त मिलता है टेलिवजन सेट खरीदने पर रिमोट कंट्रोल फ्री आता है और दवा कंपनी एक के किमत में दो देती है जब आप लोगों को उनके धन के बदले में उनकी आसा से अधिक देते हैं तो लोग आपको पसंद करते हैं और आपसे सामान खरीबते हैं उदारता या अधिक देने वाली शेली चमतकार करती है इसके परमान बहुत प्रबल है बहराल अब भी कई बिजनस कमपनिया है जो यह मानती है कि सफलता का आर्थ होता है दोखा देना ये से उधारन आम है कि कई स्टोरे से विग्यापन करते हैं जिनमें अस्तित्वहिन उपकर्ण मुर्गता पूरन रूप से कम कीमत पर बेचने का वाइदा होता है परंतु इसके बाद वे ग्राहक से विबाद करते हैं उसे दमकाते हैं यह कोसिस करते हैं कि वह ज़्यादा कीमत वाला कोई प्रडेक्ट खरीदने पर विबस हो सके इस तरह के बदमाशों को देखें परंतु सिर्व यह सीखने के लिए कि सफल कैसे नहीं हुआ जाता है आप अतिरिक्ट के सिदानत का इस्तेमाल जीवन के हर छेतर में कर सकते हैं पहला अपने बोस की अनपेक्षित वे अतिरिक्ट सेवा करें ऐसा करने पर आप अधिक तनक्वा अधिक अतिरिक्ट लाब और प्रोमोशन के दावेदार बन जाते हैं दूसरा स्कूल से मिले अपने होम असाइनमेंट में थोड़ा अतिरिक्ट कर दें और बहतर ग्रेड हासिल करें तीसरा अपने बच्चों को थोड़ा ज्यादा समय दें और बदले में अधिक प्रेम वैसे होग पाई चोथा कार पार्किंग के अटेंडेंट को सम्मान दे आपकी कार की बेहतर देखवाल होगी जब आप लोन तरास दे तो जाड़ियों को भी तरास दे कई संग्ठनों में हमें विसे सग्य मिलते हैं एसे लोग जो काम की मात्रा और क्वालिटी का अस्तर निर्धारित करते हैं यानि यह पैवाना बनाते हैं कि किस व्यक्ति जे कितने समय में कितने काम की आशा की जा सकती है समय के साथ व्यक्ति इस बात का आदी हो जाता है कि उससे कितने काम की उम्मिद की जाती है इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वहवे कितना काम करता है या करना चाहता है इससे सो प्रतिसत अधिकतम प्रियास करो वाला समाज बनने के बज़ाई दुर्भागे से हमारा समाज नियुनतम आवशक काम करो वाला समाज बन चुका है यह दुर्भ है कि लोग अधिक धन या अन्य सुजदाओं के वाइदे से प्रोथसाईत होकर नियुनतम आवशक कारिये से अधिक करी और अगर कोई व्यक्ति अपना निर्दारित काम करने के बाद अतिरिक्त काम करने की पहल करता है चाहिए युनियन एक्जिक्टिव अपने सदस्यों को घरव से बताते हैं देखो मैंने कम काम के बतले में तुम्हें अधिक तनकुआ दिलवा दी मुझे अपना वोट दो ज़्यादा पैसे दो ऐसी मित एक्सपेंस अकाउंट दो शोफर सहित लिमोजिन कार दो और अगली बार जब हम सोदे बाजी करेंगे तो मैं तुम्हें कम काम करने के बदले में और ज़्यादा दिलवाओंगा मैं वाशिक इंटन जाओंगा और वहां लोगों से कहुँँगा कि वे तुम्हारी नोकरियां बचाएं यह देश की उतपादगता और बिजनस की बहुत बड़ी तता प्रमुक समश्या है दूसरे लोगों के करमचारियों को ज़्यादा काम करने के लिए प्रोटसाइट किया जाता है जबकि हमारे यहां करमचारियों को कम काम करने के सबी संबाव लाग दिये जाते हैं खेत पर बड़े हुए बच्चे के रूप में मुझे याद है कि काम का कोई मनक पैमाना नहीं होता हो सकता था पहला काम यह दिया गया हो लान तरासो और मूलबूत काम के साथ हमेशा एक और काम जुड़ा रहता था फिर जाडियां तरासो या मूलबूत काम हो सकता था फेंस सुधारो जिसके साथ जुड़ा दूसरा काम हो सकता था खर्पतवार भी साफ कर दो फिर भी कोई करत्रिम पैमाना नहीं होता जो बताए कि प्रियाप्त काम कितना था करने वाले काम हमेशा ज़्यादा होते थे उन्हें करने के लिए समय कम होता था परंतु चुकि काम ज़रूरी और विवीद परकार के होते थे इसलिए उन्हें करने में मजा आता था यह रहा नोकरी में आगे बढ़ने प्रमोशन पाने ज़्यादा पैसे कमाने और सबसे महत्वपून बात काम का आनंद लेने का मूलबूच सी धांत सोंपे गए काम को अधिकादी कुशलता और शिग्रता से करें तथा इसके बाद खुशी-खुशी ज़्यादा काम करने की पहल करें याद रखें जब आप लोन तरास दें तो इसके बाद ज़ाडियों को भी तरास दें मैं आपको एक बहुत सफल व्यक्तिका उधारन दे दूँ जो अतरिक्त काम की पहल करके शिखर पर पहुंचा चार सब्ता पहले मैं कैलिफोर्निया की प्रसिद सिलिकोन वैली में एक सिर्च कंप्यूटर कंपनी के मेनेजमेंट समुगा के साब ने भासन देने गया डिनर के दोरान और भासन के पहले मैंने अपने मेजबान से कहा आपने कहा था कि चीफ एग्जिकुटिव आफिसर यहां पर रहेंगे वे कहा है मित्तर ने कहा वे आपके 22 तरफ तीसरी टेबल पर बैठे है मैंने उस तरफ देखा और जब मुझे वहाँ CEO जैसा कोई व्यक्ति नहीं दिखा तो मैंने मेजबान के साथ अपनी चर्चा दुबारा शुरू कर दी कुछ मिनिट बाद मैंने दुबारा पूछा CEO कहां बैठे है मेजबान ने दुबारा उस टेबल की दरवी सारा किया और CEO का वरनन किया वह है आदमी मैंने कहा अरे उनकी उम्र तो 35 भी नहीं होगी क्या वे सचमुच CEO है मेजबान हंसा और उसने कहा वह सिर्फ 34 साल का है और वह हमारा CEO है जब टिम हमारे कंपनी में 13 साल पहले आया था तब वह सीदा कॉलेज से निकला था जहां उसके कंप्यूटर साइंस की पढ़ाई की थी वह मेरे या दिन काम करता था मैंने उसे पहला काम यह दिया कि वह हमारे बिलिंग के तरीकों की जांस करे हम अपने कंप्यूटर सिस्टम बड़े अस्पतालों को बेशते हैं मुझे किसी गड़बडी की उमीद नहीं थी मैंने सोचा कि यह काम बहुत छोटा है और मैं टिम को खास तोर पर कोई छोटा काम देना चाहता था ताकि वह अपने पैर जमा सके दो दिन बाद टिम मेरे पास आया और उसने कहा मैंने प्रोग्राम में एक समश्या खोजी है परंतु हम इसे आसानी से सुधार सकते हैं मुझे समश्या का अंदेसा भी नहीं था परंतु टिम ने एक एसी समश्या खोज ली जो हमें हर महीने 30,000 डोलर का चूना लगा रही थी मैंने सोचा था कि बिलिंग प्रोग्राम की जांच करने में टिम कम से कम एक महीने तक व्यस्त रहेगा परंतु सिर्फ दो दिन में उसने एक एसी समश्या कोज ली जिसकी हमें उमीद नहीं थी और उसने हमारा बहुत सा फैसा बचा दिया फिर टिम मेरे पास आया और उसने कहा अब अगला काम कौन सा है बोस टिम शुरू से ही ऐसा था वह दरजनों जटिल समश्याँ से जूजा उन्हें रिकार्ड तोड समय में सूजाया और ज़्यादा काम मांगता रहा टिम ने तेजी से तरक्की की चार साल में हमारी भूमिकाइम बदल चुकी थी अब मैं उसके अधिन काम कर रहा था उसे जो भी काम सोपा गया उसने हर काम में निपुनता हासिल की तथा इसके बाद वह अधिक काम ढूनता रहा जब नए CEO की निउक्ति का समय आया तो Board of Directors और प्रमुक एग्जिकुटे उसने जिने उसे मैनेज करना था सरवय सम्माति से टीम को चुना एक च्छन के लिए मेरा दिमाग उस समय में पहुँच गया जब मुझसे कहा गया था जब आप लोन तरास दें तो ज़डियां भी तरास दें यह फिलास्पिक काम करती है इस विजार पर सोचें चाहे हम कितनी भी कोशिज कर लें आप और में अर्थवे उस्ता के भग्ये को नियंद्रित नहीं कर सकते परंतु आप और में अपने आर्थिक भग्य को नियंद्रित कर सकते हैं चाहिए अर्थवियोस्ता की स्थिति कैसी भी हो हम अधिक सम्रद, सुक और मांसिक शांति का अनंद ले सकते हैं अधिक काम करने के लिए स्वेच्छा से पहल करना सफलता का एक प्रमुक हिस्सा है अपने हाथ के काम में अपना सब कुछ जोंक दें तता इसके बाद और काम मांगे मैनेजरों के लिए टिप अपने करमचारियों के प्रदर्सन के आधार पर पुरुसकार का सिस्टम बनाई एसा करने से आप पाएंगे कि लोग इतना अधिक काम कर रहे हैं जितना आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा जिम्मियों ने स्कूल छोड़ दिया और सफल हो रहा है क्योंकि वह सर्वस्रेस्ट प्रियास करता है इन दिनों माता पिता के लिए शायद सबसे बड़े अपमान की बात यह होती है कि उनका बच्चा स्कूल की पढ़ाई छोड़ दे ड्रोप आउट हम में से अधिकांस लोगों के लिए शायद सबसे बूरी स्थिती होती है अमेरिकी संस्कृती में हाइ स्कूल ड्रोप आउट का आर्थ होता है बेरोजगारी, अपराद, पागलपन, मादक द्रव्य और बरबाद जिन्दगी माता-पिता और शिक्षक मानते हैं कि सभी बच्चों को स्कूल जाना चाहिए जब तक की वे कम से कम हाइ स्कूल पासने कर लें स्कूल में गुजारा समय यूवक या यूवती के लिए हमेसा अच्छा होता है और अगर कोई यूवक या यूवती पढ़ाई य दूरी छोड़ दे तो वे आजिवका नहीं कमा सकता इस तरह के आम विचार बहुत से यूवाओं और समाज के लिए अच्छे नहीं होते बच्चों को स्कूल में रखो चाहे यह उनके साथ कुछ भी करें कि समर्थक इस बात पर गरव नहीं कर सकते कि स्कूल के हाल में गार्ड न्यूक्त हों और विद्यार्थियों से हवाई अड़ों की तरह मेटल डिटेक्टर से गुजरने के लिए कहा जाए सचाई यह है कि कुछ यूवाओं को अपनी कि सोरावस्ता में इस स्कूल छोड़ देना चाहिए समाज की यह जिम्मेदारी होना चाहिए कि वहैसे यूवाओं के लिए अवसर उपलव्द कराई जो उप्चारिक सिख्षा के प्रती सकारात्मक प्रतिकरिया नहीं करते ही अगर हम किसी यूवक को उसकी इच्छा के विरुद स्कूल में पढ़ने के लिए विवस करें तो अक्सर बोरियत, कुंठा और विद्रो की प्रवर्टी उत्कुन होती है ये वे शक्तियां है जो बच्चों को अपराद, मादक दरवे और दूसरी समश्याओं की तरफ दकेलने में मदद करती है मैं आपको जिमी ओ के बारे में बता दूँ उसने स्कूल छोड़ दिया परंतु वह बहुत अच्छी तरह काम कर रहा है वह अपने उन सातियों से काफी बेतर स्थिती में है जो उसी की तरह स्कूल में नहीं रहना चाते परंतु उन पर ऐसा करने के लिए दवाब डाला गया मैं जिमी ओ से चार साल पहले मिला थंडे दिसंबर की एक सूबह गंटी बजी और मैंने बाहर निकल कर देखा कि यह बच्चा खड़ा था उसकी उमर शायद 14 होगी उसकी उन्चाई लगवग 5 फुट 5 इंच होगी और वह किसी चड़ी की तरह दूला था उसने बहुत भी नमरता से कहा गुड मॉर्निंग मैं काम की तलास कर रहा हूँ मैंने देखा कि आपके पीछे के दालान में बहुत से लठे पड़े हैं जो इतने बड़े हैं कि आपकी अंगिठे में नहीं समा सकते मैं उन्हें सही आकार में काड़ देता हूँ ताकि अगर सचमुस ठंड पड़ने लगे तो आपके पास अंगिठे में जलाने के लिए बहुत सी लकड़ी रहे मैंने उसकी सोर से कहा बात तो सही है और मेरे पास कुलाडी या कोई ओजार नहीं है कोई दिक्कत नहीं उसने कहा मेरे पास सब सामान है फिर मैंने उसकी साइकिल को देखा वहाँ पर सचमुच एक कुलाडी और ओजार फ्रेम में बंदे हुए थे तुम कितना लोगे? मैंने पूछा पांस डोलर परती घंटा उसने जवाब दिया पर यह तो न्यूंतम मजदूरी से अधिक है मैंने परती के रिया गी मैं जानता हूँ उसने कहा और मैं सचमुच मेनत से काम करता हूँ मैं अपना सर्वस रेष्ट परियास करूँगा कि सोहर ने काम शवज पर इतना ज़्यादा जोर दिया कि मैंने उसे लट्थे चिरने का काम देने का फैसला कर लिया मन ही मन मैं सोच रहा था कि यह बच्चा इतने पैसे लाइक काम नहीं कर पाएगा पर उन्तु मैं उसे पसंद करने लगा था और मैंने यह अनुमान लगा जो जो अतिरिक्त धन मैं उसे दे रहा था वह एक तरह से प्रोपकार था उसने लट्थे चिरना शुरू किया और मैं अपने अफिस चला गया मैं सोच रहा था कि लट्थे चिरने में उसे कम से कम चार गंटे लगेंगे परन्तु दो गंटे से भी कम समय में वह मेरे अफिस की गंटी बजा रहा था जिम्मी ने कहा डॉक्टर स्वार्स मैंने लकडी चीर दी है और गठर बना दिये है अपने बोट हारवर की सभाई के लिए आपका क्या इरादा है मैं हैरान था कि उसने इतनी जल्दी लकडी चीर दी इसलिए मैंने कहा कर दो अगले पांस साल तक जिम्मी ने मेरे लिए घर्ब के पाहर और बीतर बहुत से काम किये इसके साथ ही वैपडोस में अपने स्थाई ग्रहक बना रहा था और एसे काम कर रहा था जो आजकल बहुत कम लोग करना चाते है गटर साप करना दिवार दोना कचरा उठा कर ले जाना और लान तराशना एक दिन मैंने जिमें से पूछा कि वैं स्कूल में आगे क्यों नहीं पड़ा बड़े खुले पंसे उसने कहा उभे मुझे जो सिखाने की कोशिस कर रहे थे मैं उससे बहुत बोर हो चुका था क्योंकि उससे मुझे कोई फाइदा नहीं हो रहा था इसलिए मैं अपने हाथों से काम करना पसंद करता हूँ मैं विविद्दा चाहता हूँ और अपना खुद का बोस्मना चाहता हूँ इसके अलावा मैं और मेरे दादी अकेले हैं दादी की तबियत खराब रहती है इसलिए पैसे कमाना मेरे लिए विसे सुरूप से मैं तफूर्ण है मैं अपनी आदी कमाई उने दे देता हूँ और बचे हुए पैसों का आदी कांसी साथ जमा कर लेता हूँ जिम्यो अब 19 साल का है और वह अब भी मेरे लिए काम कर रहा है अब उसके दोसे योगी हैं जिनकी उमर 16 साल है उसके पास एक ट्रक है लोन मोर है और अपने लगातार बढ़ रहे अगराकों की सेवा के लिए अन्य आवशक यंतर भी है जब मैं जिम्य के बिजनस को फलते फूलते देखता हूँ तो अक्सर सोचता हूँ कि यह सब के लिए अच्छा रहा कि वह सकूल अदूरा चोड़ कर आ गया ताकि वह अपना मन पसंद काम कर सके वह काम जिसे करने की जुरूरत थी जिम्य को इस कुरूर संसार में सफलता पाने के चिंता करने की कोई जुरूरत नहीं है जिम्य सफल हो रहा है अगर उसे सकूल में रहने के लिए मजबूर किया जाता गनित सिखाया जाता यह बताया जाता कि रोमन समराज्य का विटन क्यों हुआ राज्यों के बीच युद के कार्ण बताये जाते और यह सिखाया जाता कि परमाणू की सरंचना कैसी होती है तो वह नकारात्मक पलाइन करने के लिए प्रोच्षाइट हुआ होता मादक त्रव्य, संभावित अवराद या इस से भी बुरा परन्तु जिम्मी में इतनी हिम्मत थी कि वह दुनिया में अपने लिए जगे तलास ले और वह खुश है कि उसने ऐसा किया जिम्मी और मैं अक्सर बातें करते हैं मुझे उसके पहने सवाल सुनकर आस्चरिय होता है वह अक्सर ऐसी बातें पूचता है जैसे कर प्रनाली के साथ सचमस्दिक्कत क्या है क्या इंपोर्ट कोटा एक अच्छा विचार है और मैं अपने धन का सबसे अच्छा निवेश किस तरह कर सकता हूँ जीमी के लक्षे बड़े है बरसों से वह मुझे बताता आ रहा है कि किसी दिन वह एक ऐसी जगे का मालिक बनना चाहता है जहां मोटर साइकल साला का अपनी कुसलताओं को जान सके और बाइक चलाने का आनंद लेसके पिछले सब्ता है उसने मुझे बताया कि उसने शेहर से 50 मिल दूर 100 एकड जमीन नकत खरी दी है जिस पर वह मोटर साइकल हैवन बनाने जा रहा है और जमी अभी सिर्फ 19 साल का है 30 साल का होने से पहले वह मिलेनियर बन जाएगा जमी के पास देने के लिए सच मुझ कुछ है और जमी दे रहा है यह सही है कि नए जमाने में हमें उच्छ सिक्षित इंजिनियरों, आर्किटेक्ट्स, डॉक्टरों, कम्प्यूटर विसे सग्यों और वेग्यानिकों की जरूरत होगी परंतु हर आदमी इन गतिवीडियों के लिए नहीं बना है जो काम लोगों को चुनोती पूर्ण नहीं लगते वेग काम करने के लिए उन्हें विवस करना मुर्क तापूर्ण ही नहीं बलकि क्रूर, एदूरदर्शी तापूर्ण और विपरित परिनाम देने वाला है चार उपहार जिनके ससक्ट परिनाम मिलते हैं अच्छा उपहार दिल से आता है यह कहता है, मैं आपके बारे में सोचता हूँ और मुझे आपकी परवा है मैं आपका दोस्त हूँ जब तक उपहार किसी दूसरे इंसान को उपर ने उठाई और उसे आस्वास्त ने करे तब तक कोई सच्चा दूरगामी परवाव नहीं पड़ता इससे भी बुरी बात यह है कि इसकी सराना नहीं होती उपहार विचार के मुल्या से महान बनता है ने की धन के मुल्या से जिस तरह प्रेम को पैसे से नहीं खरीदा जा सकता उसी तरह प्रेम को पैसे से दिया भी नहीं जा सकता उत्सा बढ़ाने वाली फोन कोल कीजी आमने सामने की चर्चा के बाद संप्रेशन का सबसे व्यक्तिकत माद्यम फोन है अगर इसे आशा परदान करने, किसी अच्छे काम की परसंसा करने और अच्छे काम करते रहने के लिए लोगों को प्रेड़ना देने के उपहार के रूप में सोचा जाए तो फोन करना मित्रता को प्रगाड करने का एक सशक्त उपाई हो सकता है निर्मित मकानों की एक कंपनी के प्रेजडेंट ने मुझे बताया वह है अपने तेन सो डिलरों को उच्छाई बनाई रखने के लिए किस तरह टेली फोन के उपहर का प्रियोग करता है मैं पचास से साथ डिलरों को फोन करने के लिए बुदवार का दिन अलग रख लेता हूँ मैं मार्किटिंग रन निती या उनके परदर्सन के बारे में चर्चा करने के लिए उन्हें फोन नहीं करता हमारे पास आठ सेल्ज मेनेजर हैं जो यह काम करते हैं मेरी फोन काल्स तो विशुद सद्वावना की कॉल्स होती है मैं हर डिलर को बताता हूँ कि मुझे उस पर गरव है फिर मैं उनके परिवार उसकी सेहत और इसी तरह की चीज़ों के बारे में पूसता हूँ मैं अधिकांस डिलरों से साल में साथ या आठ वार फोन पर बात करता हूँ हमारे विजनस में थोड़ा उत्सा वरने के लिए यह बहुत बढ़िया तरीका है फोन काल करने का अभ्यास कीजी किसी उपलवदी पर लोगों को बदाई देने के लिए फोन एक आरामदाइक तरीका है और फोन करना लोगों को यह बताने का बहुत अच्छा तरीका है कि आप उन्हें मेतवण मानते हैं क्योंकि यह पूरी तरह अनपेक्षित होता है इसलिए अगर आपके किसी परीचित को प्रमोशन मिलता है अच्छी नोकरी मिलती है उसके गर बच्चे का जनम होता है या उसे कोई पूरुसकार मिलता है तो उसे फोन करे वह व्यक्ति आपको लंबे समय तक याद रखेगा अपने समय का उपहार दे जिन बच्चों के माता-पिताओं के पास उन्हें देने के लिए समय नहीं होता वे उस चोटी उमर में भी हैरान होते है डैडी या ममी हमेशा काम करने या पार्टी या मीटिंग में जाने का समय कैसे निकाल लेते हैं जब कि उनके पास मेरे लिए कभी समय नहीं होता या दूसरे बच्चों के माता-पिता लिटल लीग गिम मैच देखते हैं परन्तु मेरे डैडी मुझे वहाँ सिर्फ छोड़ने जाते हैं और मैच कत्म होने के बाद लेने आते हैं या जब मेरे डैडी मुझे से बात करते हैं तो ऐसा लगता है जैसे वे किसी और चीज़ के बारे में सोच रहे हैं बच्चों को आपके समय और आपके पूरे ध्यान के उपहार की जरूरत है आपके जीवन साती को भी और आपके माता-पिता को भी जो हो सकता है और अदास्रम में रह रहे हो आप समय कैसे निकालेंगे पहले तो यह है फैसला करें कि क्या मैत्वपूर्ण है उन लोगों को समय देना जिने आपकी जरूरत है या अपने आनंद में समय बिताना, खेलना, बाहर खाना, उस मनोरंजन में भाग लेना जिसमें सिर्फ आपको आनंद आता है दूसरे, अपने काम और अन्य अगतिविदियों की योजना बहुत साउधानी से बनाई ताकि आपके पास उन लोगों के लिए समय रहे, जिने आपके विशेश ध्यान की जरूरत है खुद से कहें, मेरे प्रियजन, मेरी पहली प्रात्मिकता है व्यक्तिगत चिठ्थी लिखें, यह एक सशक्त उपहार है हाली में, मैं अपने एक मित्र के ओफिस में था, जो एक कमपनी का प्रमुक मालिक है इस कमपनी का ग्रास्टर रोर, साल वर में एक बिलियन डॉलर है यह बेहद अमीर विक्तिगती अपने ओफिस की दिवारों को महंगी कलाकर्टियों से सजा सकता था इसके बजाए उसने अपने ओफिस में हाथ से लिखी चिठियां मनवा कर टंगा रखी है ये चिठियां एक सिरसस्त गोलफर, एक सीनेटर और उसके पादरी ने लिखी है दिवारों पर इन चिठियों के अलावा उसके पोतों की दो ड्राइंग लगी है जो मेरे मित्र की नजरों में इतनी मेत्वकून थी कि उसे इस्थाई रूप से याद किया जाए लोग हाथ से लेखी चिठियां पसंद करते हैं यह बताती है, मैं आपके बारे में सोच रहा हूँ और मैंने आपको यह बताने के लिए समय निकाला व्यक्तिकत चिठियां लोगों को यह बताने का अदबू तरीका है कि उनके प्रमोशन पर प्रोफेशनल एसोसियेशन में अफसर बनने पर कोई सम्मान मिलने पर बच्चों के जनम पर या कालेज से ग्रेजवेट होने पर आपको कितना गर्व है ग्रिटिंग कार्ड ठीक है परन्तु सिर्फ तभी जब आप इसके साथ व्यक्तिकत संदेश बेजें कुछ लोग नाम प्रिंट करके ग्रिटिंग कार्ड भेजते हैं हम मेंसे ज़्यादातर लोग इस तरह की अभी व्यक्तिकत होता है कुछ ज़्यादा ही कुछल कुछ ज़्यादा ही मशीनी यह दरसल कहता है हमारे कम्पिटरों में आपका नाम है और आपको यह कार्ड भेजने के लिए इसे प्रोग्राम किया गया है अगर मुझे मिलने वाले आमंतरन पत्र पर हाथ से लिखे एक या दो वाक्या नहीं होते तो मेरी पहले इच्छा यह होती है कि उसे रद्दी की टोकरी में फैंक दूँ यह बहना मत बनाए मेरे पास व्यक्तिकत चिठ्थियां लिए समय नहीं है जीवन के किसी भी खेतर में सच्मुच मैं तो कुण लोग यह कहने का समय निकाल लेते हैं आपकी मदद के लिए धन्यवाद या हम आपसे दुबारा मिलने के लिए उच्छुख है हाल के सभी अमेरिकी राश्रपती हर सब्ता बहुत सी व्यक्तिकत चिठ्थियां लिखते थे क्यों क्योंकि व्यक्तिकत चिठ्थियां समर्थन हासिल करने का एक प्रभावी तरीका है सुनने की कलासिकें यह एक सशक्त उपहार है सब लोग यहां तक की सबसे सकारात्मक लोग भी कई बार हताश, निराश और आहत होते हैं हो सकता है आफिस में चीजें ठीक ने हो किसोर पुत्र या पुत्री संकट में हो विवा या रोमांस खत्रे में पढ़ गया हो जब आपका कोई परिचित निराशा के दलदल में हो तो उस व्यक्तिकी समश्या को सुने सुने और सिर्फ सुनकर आप सानो बुती और समर्थन के उपार दे सकते हैं सुनने का आश्या यह नहीं है कि आप सलादे या उस व्यक्तिकी समश्या को सुल्जा दे उस व्यक्तिको यह बताने के परलोवन से बचें अगर मैं तुमारी जगह होता तो ऐसा करता वैसा करता या यह रहा वह काम जो तुम्हे करना चाहिए सुनने का अर्थ सिर्फ यह है कि आप दूसरे व्यक्ति तक चिकित सा पदती का वहलाब पहुंचने दे जो समश्या के बारे में बोलते रहने से मिलता है किसी को भी जो सबसे बुरा दंड दिया जा सकता है वह है उसे चर्चा के आनंद से वंचित कर देना सुनने की कला या विश्वास पातर बनने की कला आज जितनी मेत्वपूर्ण है उतनी शायद पहले कभी नहीं रही हमारा समाज धीरे धीरे एकाकी बनता जा रहा है पांच में से एक गर में सिर्फ एक ही व्यक्ति रहता है और हमारे आदे गरों में सिर्फ एक या दो व्यक्ति रहते हैं याद रखें सुनने से प्रेम परदर्शित होता है यह सामने वाले व्यक्ति को बताता है मैं आपका मित्र हूँ मैं आपका ख्याल रखता हूँ बच्चे अपने माता पिता या दादा दादी को जो उपार देते हैं वे किसी स्टोर से नहीं खरी दे जाते वे तो बच्चों द्वारा बनाई गई तस्वीरे होती है बर्ड फीडर्स होते हैं जिने बच्चे ने बनाया है कोई भी ऐसी चीज होती है जिसे बनाने में बच्चे ने अपना समय लगया और प्रतिवा का प्रियोग किया इमर सन्नी माना था सबसे अच्छा उपार अपना खुद का इस्सा होता है जब आप खुद को देते हैं तो आप प्रेम अविवेक्त करते हैं सामने बाले के सामने यह साबित करते हैं कि आप उसका ख्याल रखते हैं और आप गंबीर हैं जब आपको यह ऐसी चीज देते हैं जिसे आप मुल्यवान और प्रियमानते हैं शायद कोई फुस्तक डिश या पेंटिंग तो आप अपना एक इसाद दे रहे हैं और यह तैह है कि इस उपार की निश्चित रूप से सराना होगी परिवार को समर्थन दे यह अच्छी दवा है हाल ही में मैं अपने पुराने मित्र जोन आर से मिला जो एक पबलिक स्कूल सिस्टम में मनोवेगानिक है हम दोनों ने दिन बर एक सेमिनार में भाग लिया जिसका सिर्शक था किस तरह बॉर्डर लाइन रिटाइडेट यूगों की मदद की जाई शाम को डिनर के वक्त मैंने जोन से पूछा कि मंद बुद्धी यूवाओं को किस चीज की सबसे ज़्यादा जरूर्थ होती है जोन ने एक पल के लिए सोचा और फिर जवाब दिया कुछ दवाइं हैं जो मदद कर सकती है मैं सक्ती पर जोर देश रहा हूँ क्योंकि एक्सर जो दवाइं दी जाती है वे फाइदे के बज़ाए नुकसान पहुँचाती है जो उपचार सबसे ज़्यादा पहुँचाता है वह है संबल देने वाले परिवार की मदद कम से कम एक व्यक्ति ऐसा होना चाहिए जो समश्या ग्रस्त व्यक्ति की सचमुच मदद करना चाहता हो परंतु आप एक मनोवगयनिक है मैंने कहा मुझे हैरानी है कि आपने यहे नहीं कहा कि काउंसलिंग सबसे ज़्यादा मदद कर सकती है बिलकुल नहीं जो नहीं कहा काउंसलिंग मदद कर सकती है लेकिन सिर्फ तभी जब मरीज को घर पर परोच्छान सकारात्मक परोच्छान और सम्मान मिले मैं किसी मरीज की मदद तभी कर सकता हूँ जब घर पर सकारात्मक प्रेड़ना और सम्मान मिलता हूँ परंतु तब नहीं जब उसे नीचा दिखाने वाला व्यवार जहलना पड़ता हो जो अधिकांस जरूर्ट बंदों को छेलना पड़ता है देखिए जो ने आगे कहा मैं अपने अधिकांस मरीजों को सब्ता में एक गंटे प्रामर्स देता हूँ अगर उस व्यक्ति का परिवार सकारात्मक है तो मुझे अच्छे परिणाम मिलते है खुद को बेहतर तरीके से समझने लक्षे बनाने और दूसरे लोगों के साथ अधिक प्रवावी तरीके से व्यभार करने में मैं उस व्यक्ति की मदद कर सकता हूँ परंतु अगर उसका परिवार उसका साथ ने दे तो मेरे प्रियास अर्थ ही नहे मैं मरीज के लिए दो मेने में जो काम करता हूँ नकारात्मक परिवार दो मिनिट में उस काम को मटिया मेट कर सकता है या उससे हो रहे फाइदे को कम कर सकता है क्या आप इसे अधिक स्पष्ट करेंगे मैंने जोन से पूछा क्या आप यह समझाने के लिए विसिष्ट उधान दे सकते हैं कि सकारात्मक परिवार का होना मैत्वपूर्ण है ठीक है जो उनने जवाब दिया मैं कोसिस करता हूँ मैं आपको दो यूउकों के बारे में बताता हूँ जे टी सत्रे साल का है और बी डवल्यू सोले का मैं इन दोनों के साथ काम कर रहा हूँ दोनों ही बॉर्डर लाइन रिटाइडी है सेरिब्रल पेल सी से पीडित है और वेल चेर पर है दोनों की सामाजिक आर्थिक प्रस्ट वूम्यावी बहुत समान है परन्तों इन युवाओं की पीडा के बारे में उनके परिवार के नजरियों में जमीन आस्मान का फर्क है जेटी के मामले में मेरे दोस्त ने आगे कहा माता पिता और उसके बाही बहन उसे यह ऐसास दिलाते है कि वह ऐवांचित है बोज है और उसके जीवन पर बदनुमा दाग है उसे अपरादी अनुभव कराया जाता है क्योंकि अतिरिक्त देख बाल की आवशकता होने के कारण वह उन्हें आगे बढ़ने से रोक रहा है उसके घर जाने के बाद यह सपष्ट हो जाता है कि जेटी का परिवार उसे पसंद नहीं करता जेटी भी यह बात समझता है हलांकि यह से व्यक्ति की बुद्धी कम हो सकती है परन्तों इन्सान में दूसरे लोगों के नजरियों को भापने की गहरी बुद्धी और अच्छी समझ होती है कुद्धे भी लिवी समझ लेते हैं कि उन्हें चाहा जा रहा है या नहीं मुझे एसा लगता है कि जेटी को आपकी सेवाओं की जितनी आवशकता है उससे अधिक आवशकता उसके माताविता को है मैंने टिपनी की जोन मुस्कुराया और बोला आप सही हो सकते हैं परंतु मैं आपको डवल्यू और उसके परिवार के सकारात्मक नजरिये के बारे में बता दूँ मैंने जिन बच्चों के साथ काम किया है बी डवल्यू उन में से सबसे सुही बच्चों में से एक है जब मैं BW के घर गया तो उसके ममी डैडी और दो अन्य खुश बच्चे सकारात्मक और प्रगती सिल दिखे वे हंस रहे थे और भावपूर्ण चर्चा का आनंद ले रहे थे और BW काम में हाथ बटाता था उसे अपने काम करने पड़ते थे वे है इसे काम करता था जिने वे जमीनी काम कहते थे कुर्सियां साफ करना डीनर की टेबल साफ करना आदी क्योंकि जैसा उसकी मा मजाक में कहती थी वे है इसके सबसे करीब है स्कूल में भी जोन ने आगे कहा दोनों के वेवार में बहुत अंतर है जेटी उदास रहता है और कभी नहीं मुस्कूराता स्कूल के आवारा बच्चे और दादा उस बच्चे की हांसी उड़ाते हैं जो अलग हो और जब वे जेटी के साथ हैसा करते हैं तो उसे चोट पहुँचती है परंतु BW की कहानी अलग है बात रूप में वीलचेर नहीं जा सकती इसलिए जब उसे टोईलेट जाना होता है तो वे रेंग कर जाता है वे बहुत अंस्ता है कुछ सालों में जोन ने आगे कहा BW को किसी तरह की नोकरी मिल जाएगी वे कभी सामान्य नहीं हो पाएगा परंतु वे खुश रहेगा परंतु जेटी के साथ इसा नहीं होगा उसके मामले में तो मैं यही कहूंगा कि वे शायद ही कभी कोई उपियोगी नोकरी करने का बिल हो पाएगा मैंने टिपनी की अब मंद बुद्धी यूकों की मदद करने के लिए सकारात्मत परिवारिक माहूल की बहुत पैरवी कर रहे हैं परंतु क्या यह दवा अन्यमनो वेग्यानिक समश्याओं को भी ठीक कर सकती है मैंने पूछा अरे हां क्यों नहीं जोनने जवाब दिया शराब खुरी की लट ले सो में से एक भी सराबी यह बूरी आदत नहीं छोड़ सकता जब तक कि कम से कम एक व्यक्ति लगातार उसे मदबूत सहरा नहीं दे अलकोहालिक एनानिमस के पीछे की यहीद आउधारना है अगर शराबी सचमुच इस लट को छोड़ना चाता है और अगर शराबी के साथ समझने वाले या सहरा देने वाले लोग हैं तो सफलता हासिल की जा सकती है किसी भी तरह की बादा को पार करने के लिए इनसान को किसी ऐसे वेक्ति के सहरे की जरूरत होती है जो सचमुच परवा करे यह मनोव ग्यान का नियम है जब हम इस व्यवसाई में इस बात का एहसास कर लेंगे तब हम आगे की तरफ एक बड़ा कदम उठा लेंगे पिछले कुछ सब्ताओं में मैंने जोन के विचारों के बारे में काफी सोचा हम मेंसे हर एक को सहरा देने वाले परिवार या कम से कम एक व्यक्ति के सहरे की आवशक्ता होती है इस मैं तबून बिंदू पर ध्यान दे जब आप सहरा देते हैं तो आप खुद को अधिक पसंद करते हैं और अधिक प्रेम करते हैं और जब आपको मदद की जरूरत हो, तो सहरा देने वाले व्यक्तिकी खोज करें, ऐसे व्यक्तिकी नहीं जो आपका मुल्यांकन करें, बलकि ऐसे व्यक्तिकी जो आपकी मदद करना चाहें, खुद को आत्म सम्मान का उपहार दें, यह सफल जीवन का नियम है, इस बारे में हर खुझ क सम्मान करते हैं अगर आप खुद को first class मानते हैं तो दूसरे आपके परती first class सम्मान दिखाएंगे परंटो आपकी खुद में अपनी मेराए है मैं second class निकम्मा हूँ तो आपको बहुत कम सम्मान मिलेगा हम धीरे धीरे निकम्मों का देश बनते जा रहे हैं किसी स्टोर में आतम सम्मान नाम का कोई प्रडेक्ट नहीं मिलता इसलिए हम इसे खरीद नहीं सकते नए ही यह विरासत में मिलता है यह जिन्स के साथ भी नहीं आता और हम किसी ऐसे वेक्ति से आतम सम्मान उदार भी नहीं ले सकते जिसके पास यह प्रचूर मात्रा में हो आतम सम्मान का सिर्फ एक ही स्थोत है स्वेम आप हम उन लोगों का सम्मान नहीं करते जो बच्चों को नसीले पदार देशते हैं या लोगों को वेश्यावर्तियों के लिए लुबाते हैं परंतु हम मेंसे हर एक के मन में सराभियों और सामाजिक बन्चितों के परती सहनू बुतिवे अध्यात्मिक प्रेम होता है जब हम उनके दुख को देखते हैं तो हम अपने आप से कहते हैं इश्वर की करपा है वरना उसकी जगे मैं भी हो सकता था परंतु हम इन दुर्बागेपुर्ण लोगों का सम्मान नहीं करते क्योंकि वे अपना खुद का सम्मान नहीं करते युनानी विद्वान मेनियस ने 2400 साल पहले कहा था कोई श्रेष्ट वेक्ति संकेन मान सकता या आतम सम्मान की कमी नहीं दर्साएगा हम आफिस में उस वेक्ति का सम्मान नहीं करते जो दूसरों को नीचा दिखाता है अपने अधिनस्तों पर बहुत सक्ती करता है बं की तरह दिखता है और लगातार गालियां बगता रहता है इस तरह के लोगों का व्यवार हमें बताता है कि उन में आतम सम्मान की कमी है फिर हम उनका सम्मान क्यों करेंगी कई लोगों को आतम सम्मान की कमी नकारात्मंग माहुल की वज़े से हो जाती है जिन पत्नियों पर सारे रिक और मानसी का त्याचार होता है वे आत्म सम्मान खो देती है जिन पत्तियों को उनकी पत्निया नीचा दिखाती है या दूसरे पुरोसों के तुल्ला में उन्हें हमेशा हीन साबित करती है वे लगबग हमेशा अपना आत्म सम्मान गवा देते है और जिन बचों से कहा जाता है क्या तुम अच्छे नंबर नहीं ला सकते अगर मैंने तुमें नशा करते पकड़ा तो मैं तुम्हारी चमड़ी उदेर दूँगा और तुम जिस तरह से व्यवार करते हो उस पर मुझे शर्म आती है निश्चित रूप से उनका आतम सम्मान खतम हो जाता है और व्यवार के ऐसे तरीकों के शिकार हो जाते हैं जिनकी वज़े से वे मुझे में पड़ जाते हैं इसलिए आतम सम्मान की कमी सिर्फ हमारे मेशन, जेल और सुधार ग्राओं के लोगों तक ही सीमित नहीं है गहरे आतम सम्मान का परदर्शन करना और दूसरों की परसंसा वे सम्मान हासिल करना सब लोगों के लिए एक चुनोती है जेटी नाम के एक युवा मेनेजर ने एक गटना बताई जब लगातार नीचा दिखाये जाने के कारण उसका आतम सम्मान खत्रे में पड़ गया तब उसने यह बताया कि किस तरह उसने स्थिति को काबू किया जिस वज़े से अब उसका काफी सम्मान किया जाता है जेटी ने कहा मुझे एक होल सेल डिस्ट्रिब्यूटिंग कमपनी में सहायक नियंतरक की नोकरी मिले मैं जानता हूँ कि मुझे में आतों विश्वास की कमी थी मैं युवा था तुलनातमक रूप से अनुबव हीन था और शायद सबसे मैतोपून बात यह है थी कि मुझे में बासा की अशुदियां थी मुझे लगता है कि मैं अपने आपको हीन महसूस करता था और दूसरों को भी हीन दिखता था जल्द ही मैंने पाया कि हमारी कमपनी का तानाशा प्रेजिडेंट हमारी सब्ताइक मैनेजमेंट मिटिंग में मुझे नीचा दिखा रहा था हर सौमवार की सुबह मैं एक या दो तानों का शिकार होता था हमेशा मुझी से चीफ की एश ट्रे या पानी का गिलास लाने या इसी तरह के चपराशियों के काम करने के लिए कहा जाता था चीफ जानता था कि मैं इस सेकंड क्लास व्यवार को पसंद नहीं करता यह जानने के बाद वह मुझे नीचा दिखाने के लिए अधिक प्रेरित हुआ उसका व्यवार आखिरी मुझे चुपने लगा मुझे अपने काम का ग्यान था और मैं अच्छा काम कर रहा था मैंने अपना मन मना लिया कि मैं चीफ के एतानों मुझे निशाना बनाकर किये जा रहे मजाक तब दह चपराशियों वाले व्यवार को अब और सहन नहीं करूंगा अगले मिटिंग में चीफ ने मेरे बोलने की समश्या के बारे में एक मज़ा किया और मुझे नीचा दिखाया कुछ मिनट बाद उजने एक छोटी सी गलती के बारे में अपमान जनक शब्द कहे जो मैंने अपने रिपोर्ट में की थी मिटिंग के ततकाल बाद मैं प्रेजिडेंट से अकेले में मिला और बोला सर पिछले छे मैंने से मैं आपका अपमान सहन कर रहा हूँ मैं यह तो नहीं जानता कि आप ऐसा क्यों करते हैं मुझे लगता है कि मैं परियप्त योग्या हूँ वरना आपने मुझे नोकरी पर नहीं रखा होता मुझे यह भी लगता है कि मैं अच्छा काम कर रहा हूँ वरना आपने मुझे नोकरी से निकाल दिया होता मैं श्वें का इतना ज़्यादा सम्मान करता हूँ कि मैं इस तरह के वेवार को अब और सहन नहीं कर सकता इसलिए मैं नोकरी छोड़कर जा रहा हूँ फिर क्या हुआ? मैंने पूछा जेटी ने आगे कहा मैं कमरे से बाहर निकला अपने केविन में गया और सामान समेटना शुरू कर दिया पांस मिनिट के बीतर चीफ मेरे पास आई उन्होंने मुझे माफी मांगी और आग्रे किया कि मैं नोकरी छोड़कर नैजाओ मैंने नोकरी नहीं छोड़ी और अगली मीटिंग में चीफ ने खुद को भी नमर बनाया अपने व्यवार के लिए दूसरे मैनेजरों से भी गंभीरता से बाफी मांगी तब से वे मेरे साथ बहुत सम्मान जनक व्यवार करते हैं इस गटना को नो मेने हो चुके हैं और मुझे इस दोराने एक बड़ा पर्मोशन मिल चुका है सबक जब आपके साथ गलत व्यवार हो रहा हो तो भी नमरता परंतु द्रड़ता से बोलिए नीचा दिखाने वाले को बता दीजिए कि आप उसके व्यवार की किन बातों को पसंद नहीं करते याद रखें जब आप अपना सम्मान करेंगे तो दूसरे भी आपका सम्मान करेंगे खड़े रहें और महत्व पाएं आखवार के बिजनस में काम कर रहे मेरे एक दोस्त ने मुझसे कहा कि हमारे समाज में आत्म सम्मान की कमी बहुत बड़े पैवाने पर फैली होई है हम गरों से अपने देश को सुतंतर लोगों की भूमी और बहादरों का घर कहते है परंतु अधिकांस लोग सुतंतर अनुवव नहीं करते और वे बहादरों जैसे काम भी नहीं करते इस बात से आपका क्या मतलब है कि लोग सुतंतर अनुवव नहीं करते और बहादरों जैसे काम नहीं करते मैंने पूछा हर दिन हमें संपादक के नाम आए धेर सारे पत्तर मिलते हैं मेरे दोस्त ने कहा आम तोर पर उन में से 90% लोग राजनेता हूं विचारों, प्रडेक्ट, कमपनियों स्कूलों और अदालतों को दोस्त देते हैं आप जिस भी चीज़ का नाम ले लोग उसकी आलोसना करते हैं मुझे कश्ट इस वात से होता है मेरे अख़बारी दोस्त ने कहा कि शिकायत करने वाले दस लोगों में से सिर्फ एक ही अपने नाम के इस्ताक्सर करता है क्या इससे ऐसा लगता है कि लोग बाधूर है इस बिजनस में तीन दसक तक रहने के बाद मैं इस निसकर्स पर पहुंचा हूँ कि अधिकांस लोग डर्पोक होते हैं अगर कोई अपने विचारों का इतना भी सम्मान नहीं करता कि उसके नीचे अपने हस्ताक्सर कर दे तो हम उने कुड़ेदान में डाल देते हैं आतम सम्मान की कमी सपष्ट करती है कि कई लोग उस भीड में क्यों शामिलोना चाहते हैं जिसे एनानिमस या गुमनाम कहा जाता है जो लोग सारोजनिक मंच पर बोलते हैं वे साबित करते हैं कि उनमें आतम सम्मान है भले ही आप उनकी कही बातों से इस हैमत नहीं हो परंतु आप और अन्य लोग उनका सम्मान करेंगे क्योंकि उनमें बोलने की हिम्मत है क्या करें जब मैं कोई नहीं हूँ कि भावना आपको जकड ले जब हमारी नोकड़ी या पारिवारी की जीवन में चीजें गड़बड होती है तो हमारा मन लल्चा जाता है कि हम अपना सम्मान करना छोड़ दे और संगर्स करने के बजाए समरपन कर दे जब आतम सम्मान में कमी की भावना आने लगी तो इन बिंदों को याद कीजिए आप दुरलब है किसी और के पास आपके फिंगर प्रिंट आपकी आवाज, आपका कद या जैसा खोजी कुट्टे बताते हैं आपके शरीर की गंद नहीं है इससे भी अधिक मेतोपून बात यह है कि किसी और के पास आपके जैसा दिमाग नहीं है आप इस दर्टी के पांस बिलियन लोगों से हर माबले में अलग है आप से पहले आने वाले सेंक्रों बिलियन लोगों में पहले कभी कोई आपके जैसा नहीं रहा है और आपके बाद आने वाले कई ट्रिलियन लोगों में से भी कोई बिल्कुल आपकी तरह नहीं होगा आपकी जरूरत है आप मेंसे किसी को यहाँ इसलिए नहीं बेजा गया कि आप खुद काई ध्यान रखे दूसरे लोगों जीवन साथी बच्चों, करमचारियों, प्रोशियों, ग्रहाकों, माता-पिता, भाई-बहन वो आपकी जरूरत है आपकी दोस्ती, आपका प्रेम और समर्थन आपका मार्ग दर्शन और आपकी योगताई आपको बांटने के लिए दी गई है आप एक उधारन बने जितना आपको लगता है आप मेंसे हर एक की उससे ज़्यादा नकल की जाती है आपकी आदते और आपके नजरिये महतवपूर्ण है आपकी आदते कर सकते हैं और दूसरों को सिखाने में गरव कर सकते हैं। इन बातों को ध्यान में रखें। पहला आप जितना ज़्यादा देंगी। आपको उतना ज़्यादा मिलेगा। देने से आपको अदबूत ऐसास होता है। और यह एक biggest से जो फल देता है। दूसरा, सोचिए, दरसल एक दरजन का मतलब होता है, तेरह, जितने का सोधा हुआ है, हमेशा लोगों को उससे अधिक दे तीसरा, स्मार्ट लोग बढ़ाते हैं, वे कभी गढ़ाते नहीं हैं, जब आप कोई चीज बेचें, तो कुछ अतिरिक्त दे चोथा, आगे बढ़ने के लिए जितना काम आउशक है, उससे अधिक काम करें, याद रखें, जब आप लोग तराशें, तो ज़ाड़ियां भी तराश दें पांचवाँ, एक अच्छा उपार बताता है, मैं आपका ख्याल रखता हूँ, उच्छा बढ़ाने वाली फोन करें, अपने समय का उपहार दें, व्यक्तिगत चिठी लिगें, सुनें, यह एक सशक्च उपहार है चटा, परिवार को सहरा दें, यह एक अच्छी दवा है सात्वाँ, खुद को आतम सम्मान का उपार दें, खड़े हूँ और मैं तव पाई यह बात हमेशा याद रखें, कि हम खुद का जीतना सम्मान करते हैं, लोग उसी अनुपात में हमारा सम्मान करते हैं धन्यवाद, आईए चलते हैं अध्याई 6 की तरफ, जो है अपना मन्चाहा काम करवाने के लिए लोगों को प्रिरित करने की सफल तकने के अपका दिन शुभ हो सफल सोच का सफल जादू अध्यायच्छ है अपना मन पसंद काम करवाने के लिए लोगों को प्रेरित करने की सफल तकनी के हम दूसरे लोगों को जितनी अच्छी तरह से प्रेरित करते हैं उसी अनुपात में हम सफल होते हैं हमें जो धन, परभाव और अधिकार आसिल होता है, वह इस बात पर निरवर करता है, कि हम दूसरों से कितना काम करวाते हैं। सेलिंग में सफल होने के लिए, सेल्जमेंट को दूसरे लोगों को खरीदने के लिए राजी करना पड़ता है। मेनेजमेंट में सफल होने के लिए आपको दूसरों के सहयोग पर निर्वर होना पड़ता है क्योंकि काम करने में वे आपकी मदद करते हैं। सुनाओ जीतने के लिए राजनेताओं को नागरिकों को प्रेरित करना होता है कि वे उन्हें वोट दें। लाग कमाने के लिए व्यापारीक राकों पर निर्बर है कि वे उनका सामान खरीदें। इस तरह आपकी सफलता इस बात पर निर्बर करती है कि आप दूसरे लोगों से कितना काम, खरिदारी, निवेस या त्याग करवाते हैं। चाहे हम कोई भी काम करें, हमें उसमें दूसरों के सायोग की जरूरत होती है। दूसरों के माद्यम से खुद को उचस तरवर पहुंचाने के लिए उनका सायोग हासिल करने की आफशक्ता होती है। और दूसरों की मदद स्वेचिक होना चाहिए। आप लोगों का सायोग बल पूर्वक हासिल नहीं कर सकते। नए ही आप आग्रह करके या भीक मांगकर ज्यादा कुछ हासिल कर सकते हैं। एक पल के लिए सोचें कि आपकी सफलता किस हद तक आपकी प्रेड़ना देने की खिशमता पर निर्वर करती है। अपने बच्चों से होमवर्क करवाने के लिए, किसी सकत व्यक्ति से अपॉंटमेंट लेने के लिए, अपने करमचारियों से सर्वस रेष्ट परियास करवाने के लिए, और किसी को अपना प्रडेक्ट, प्रस्ताव, योजना या विचार खरिदने हैं तु प्रेरित करने के लिए यह आवशक है कि आपको यह ग्यान हो कि किस तरह प्रेरित वे प्रोथसाइट किया जाता है। सही तरीके से प्रेरित करके अधिकार वे प्रभाव कैसे हासिल किया जाता है। यह सीखा जा सकता है। आईए देखें एसा किस तरह संभव है। लोगों को दिखाएं कि समरद कैसे हुआ जाए अधिक समरदी का आनंद कैसे लिया जाए इस बारे में बहुत सला दी जाती है इस में से जादातर सला शुरू होती है आपको यह करना चाहिए से इसके बाद आपको बताया जाता है कि आपको बहतर काम करना चाहिए आपको अधिक सामान बेचना चाहिए आपको बेतर जीवन जीना चाहिए आपको अच्छे नमबर लाना चाहिए इत्यादी समश्चा यह है कि जो लोग आपको बताते हैं कि आपको यह करना चाहिए वे यहें नहीं समझाते कि आप उनके नुस्खे को किस तरह अपने काम में ला सकते हैं एक कहानी बताती है कि किस तरह किया जाई कितना मैतपूर्ण होता है एक विशेसग्य से पूछा गया कि मिलियनियर्स कैसे बना जाई विशे सग्या ने कहा यह आसान है आपको सिर्फ इतना करना है कि आप 10 सब्ता तक हर सब्ता बैंक में 1 लाख डोलर जमा करें इस तरह से आप मिलेनियर बन जाएंगी मिलेनियर बनने के इच्चुग वेक्ति ने पूछा परंतु मैं हर सब्ता एक लाख डोलर कहां से लगँगा विशे सग्या का जवाब था यह है आपकी समश्या है मैंने आपको सामान्य निती बता दी है अब बाकी विवरण आप खुद सोच लें लोगों से सर्वसरेश्ट परिणाम हासिल करने में विवरण मैतपून भूमिका निवाते हैं सिर्फ बड़ी निती परियाप्त नहीं है लोगों को अच्छे परदर्शन करवाने के लिए आपको उन्हें दिखाना जाईए कि वह काम कैसे किया जाई जो आप उनसे करवाना चाते हैं मेरा एक मित्र मल्टी लेवल मार्केटिंग बिजनस में अद्बुत रूप से सफल है जिसे उसने और उसकी पत्नी ने सुन्य अशे शुरू किया था अब इस शांदार दमपत्ति के पास एक करोड़ डालर की पूंजी और साथ अजार लोगों की उत्साही टीम है यह बिजनस इस दमपत्ति को हर साल प्रति व्यक्ति प्रति माह 24 डालर की धर से कमा कर देता है यानि कुल मिलाकर लगबग 20 लाख डालर प्रति वर्स मैंने उससे यह पूछा कि वह है और उसकी पतने इतने सफल क्यों है जबकि कई लोग कोशिस करने के बाद भी इसमें सफल नहीं हो पाते मेरे मित्तर ने जवाब दिया देखिए हमारी प्रडेक्ट लाइन सर्वस रेस्ट है परंतु सफलता का रहश्य है अपने लोगों को बिजनस में लाना और फिर उन्हें यह दिखाना कि सफल कैसे हुआ जाए प्रडेक्ट को बेच कर और अपने दोस्तों को डिस्ट्यूबिटर के रूप में बिजनस में शामिल करके जब हम इस बिजनस में आए तो किसी ने हमारी मदद नहीं की हमने अपने दम पर संगर्स किया हमने अपने गलतियों से सीखा कि लोगों को शामिल कैसे किया जाए और उन्हें सफल होना कैसे सिखाया जाए हमने बहुत सी कोशिसें की जिन में से कई तो काम ही नहीं आई परंतु हम प्रियोग करते रहे हमारा बिजनस धीरे धीरे परंतु निश्चित रूप से बढ़ता रहा हम अपने बिजनस में शामिल होने वाले लोगों को दो योजनाई बताते रहे पहली योजना है लोगों को शामिल कैसे करें और दूसरी है प्रडेक्ट किस तरह बेचें परंतु ये तो सफल मल्टी लेवल मार्केटिंग की मूलग उतवाते हैं मैंने पूछा बिल्कुल है मेरे दोस्त ने सैमत ओते हुए कहा परंतु हम अपने सायोगियों को सिर्फ यह नहीं बताते कि क्या करना है हम उन्हें यह दिखाते हैं किसे कैसे करना है लोगों को यह बताना आसान है कि वे हमारे बिजनस में अमीर बन सकते हैं लोगों को शुरुवात में उत्साहित करना मुश्किल नहीं होता क्योंकि हर आदमी ज़्यादा पैसा कमाना चाहता है परन्तु अगर हम लोगों को यह नहीं दिखाते कि ज़्यादा पैसे कैसे कमाई जाई तो उनका उत्साह जल्दी ही ठंडा हो जाता है क्या आप अपनी बात को अधिक स्पस्ट करेंगे मैंने पूछा ठीक है मैं उधारन देता हूँ मेरे मित्र ने आगे कहा हम लोगों को सिर्फ यही नहीं बताते कि कोई प्रडेक्ट अच्छा है हम उन्हें दिखाते हैं किसी प्रडेक्ट का 30 सेकंड का डेमोंस्टेशन 3000 सब्दों के मोखिक बर्णन से अधिक मुल्यवान होता है हम अपने लोगों को सिर्फ यह नहीं बताते कि वे अपने परीचितों को बिजनस में शामिल करने का आमंतरन दे हम उने दिखाते हैं कि यह सा किस तरह करें आमंतरित कैसे किया जाए उन से क्या कहा जाए कब कहा जाए और शामिल होने के लिए उन से किस तरह वाइदा करवाया जाएगी वीवरण निश्चित बातें यह बातें अत्यंत महतुपुरून है मेरे दोस्त की सफलतागा रहशे यही है वह दिखाता है काम कैसे किया जाएगी और जब आप किसे दूसरे से कोई काम करवाना चाहते हैं तो दूसरों को अमीर बनने में मदद करने कि यह तकनिक हर बार सफल होती है अगर कोई पादरी लोगों से कहता है कि वे परलोबन के सामने हार नहीं माने तो उसे बहतर परिणाम उस स्थिति में मिलेंगे जब वह उन्हें कदम दर कदम दिखाए कि नसिले पदार्थों के परियोग या परीक्षा में नकल करने की इच्छा का परतिरोद किस तरह किया जाए माता पिता के लिए बच्चों को यह बताना आसान है कि उनमें बहतर नमबर लाने की योग्यता है परंतु निश्चित रूप से यह स्पस्ट करने से ज़्यादा फाइदा होगा कि पढ़ाई कैसे की जाए और बेतर नमबर कैसे लाए जाए जो कोच अपने खिलाडियों को यह करके दिखाता है कि बॉल को कैसे कैच किया जाए वह उस कोच से अधिक सफल होगा जो किलाडियों से सिर्फ यह कहता है कि वह कैच करने के लिए ज़्यादा मेहनत करें ग्रहाग की कमाई बढ़ाने में मदद करो कि निती से ब्रोकर ने किस तरह एक नए आकाउंट जीता एक निवेसक ने मुझे बताया कि उसने अपना स्टोक ब्रोकर क्यों मदद ला दो साल पहले मैंने एक ब्रोकरेज हास को अपना स्टोक ब्रोकर बनाया मैं कोई समझदात निवेसक होने का दावा नहीं करता इसलिए मुझे अपने ब्रोकर पर बहुत विष्वास था आखिर वह इस उद्योग की सबसे बड़ी फर्मों में से एक का परते निदी था इसी वज़े से मैंने यह मान लिया कि वह पूरी तरह योग्य है बहराल मेरे निवेस ठीक ठाक काम करते दिख रहे थे बहुत बढ़िया नहीं पर ठीक ठाक फिर दूसरी फर्म का एक ब्रोकर मुझसे मेरे पोर्टफॉलियो के संबने में बात करने आया मैंने सपस्ट किया कि मैं ब्रोकरेज हाउस के साथ अपने निवेस को लेकर काफी संतुष्ट था परन्तु अब वह मुझे अपने विचार बताना चाहे तो उसका स्वागत है उस दिनों में दूसरा ब्रोकर दुवारा मेरे पास आया और उसने मुझसे सवाल पूछे जैसे आपने यह बोंड क्यों खरीदे इन म्यूचल फंडों को खरीदने के लिए आप कैसे प्रेरित हुए मैं सिर्फ इतना ही कह पाया कि मैंने अपने ब्रोकर की सलावर ऐसा किया है जितनी नर्मी से वैब बता सकता था उतनी नर्मी से दूसरे ब्रोकर ने मुझे बताया कि मेरे पॉर्टफोलियो के दस में से साथ निवेस हाउस स्पेशल थे यानि कि ब्रोकर को मेरे लिए वे सिक्यूरिटीज खरीदने पर बोनस कमिशन मिला था फिर उस ब्रोकर ने मुझे एक और मैतोपुन बात बताई उसने कहा आपका ब्रोकर आपके लिए पैसा कमाने की बजाई आपसे पैसा कमाने में ज़्यादा दिल्चस्वी ले रहा है दूसरे सब्दों में मेरा ब्रोकर स्वार्थ पूर्ण डंग से काम करके मुझे ऐसे सिक्यूरिटीज बेच रहा था जिन से उसे सबसे ज़्यादा लाब हो बजाए ऐसे सिक्यूरिटीज के जिन से मुझे सबसे ज़्यादा लाब हो यह कहने के जुरूर्ट नहीं कि मैंने अपना ब्रोकर बढ़लकर दूसरे ब्रोकर को अपना ब्रोकर बना लिया यह कहना जल्दवाजी होगी कि मैं नए ब्रोकर के साथ ज्यादा पैसे कमाऊँगा परंतु यह तैय है कि मैं बेतर अनुवर कर रहा हूं मुझे मैसूस होता है जैसे पहले ब्रोकर ने मुझे मुर्ख मनाया और यह बात मुझे कतई पसंद नहीं आई इस तरफ गोर कीजिए कि पहला ब्रोकर यह सोच रहा था कि वह प्रीमियम कमिशन वाले सिक्यूरिटीज बेच कर ज्यादा पैसे कमा रहा है परन्तु लंबे समय में उसने पैसा गवाया क्योंकि उसने एक लाबदाए ग्राहक खो दिया सफलता का नियम यह पूछना है मैं क्या कर सकता हूँ ताकि मेरे ग्राहक ज़्यादे से ज़्यादा पैसे कमाई चाहे आप बैंकिंग में हो रियल इस्टेट बीमा सिक्यूरिटीज में हो या आपका खुद का बिजनस हो अगर आप अपने इंग्राहक के लाब को अपने ततकालिक लाबों के उपर रखेंगे तो आप ज़्यादा पैसे कमाईगे रिपीट बिजनस से आपकी असली कमाई होती है इस कावत में बुद्धिमानी है अगर आप किसी आदमी को मचली देंगे तो वह एक दिन जिन्दा रहे सकता है परन्तु अगर आप उसे यह सिखा देंगे कि मचली कैसे पकड़ी जाती है तो वह हजीवन जिन्दा रहे सकता है पीस कार्प्स का जो स्विम्चे वक कभीले वालों को दिखाता है कि किस तरह ज़्यादा अनाज उगाया जाई वह है उनका इतना ज़्यादा भला कर रहा है जो एक लाग पर्चे बांटने से भी नहीं होगा अगर आप लोगों को दिखाते हैं कि नोकरी कैसे हासिल की जाए तो उन्हें नोकरी मिल जाएगी परंतो इसके बजाए अगर आप उन्हें यह बताते हैं कि आपको काम पर जाना चाहिए या अमुक अमुक से मिलना चाहिए उनके पास कोई अफसर होगा तो इससे लोग यह नहीं सीख पाते कि नोकरी कैसे हासिल की जाए इससे सिर्फ रोजगार एजन्से के करमचारी के गले का प्यायाम होता है सबक लोगों को सिर्फ यही नहीं बताएं कि क्या करना है बलकि यह भी दिखाएं कि कैसे करना है ताकि उन्हें सची मदद मिल सके दिखाना हमेशा बताने से अच्छी तरह काम करता है इस उदारन को आजमाई अपने जैकेट उतारें और किसी दोस्त से यह बताने को कहें कि इसे ठीक ठीक कैसे पहना जाता है बिल्कुल वही करें जो आपके दोस्त ने कहा है और पांच मिनट बाद शायद आप अब भी जैकेट नहीं पहन पाएंगे आपका दोस्त पूरी तरह कुंठी तो होगा या किसी बच्चे को बताएं कि जूते का फीता कैसे बांदा जाता है अगर बताने के साथ साथ आप उसे यह करके नहीं दिखाएं तो बच्चा फीते बांदना कभी नहीं सीख पाएगा किसी भी काम, सेलिंग, बासन देने, कंप्यूटर चलाने, कार चलाने, पैसे कमाने में लोगों को सबसे अच्छे परिणाम तब मिलते हैं जब आप दहर्य और सपस्टा से यह दिखाते हैं, कि इसे कैसे किया जाता है जब आप किसी अजनवी को सिर्फ मोखिक निर्देश देते हैं, कि उन्हें कहां पता खोजना है तो उसे एसा करने में बहुत परिशानी होगी परंतु अगर आप उसे नक्षा बना कर दिखा देते हैं, कि जगए कौन सी है, तो उसे यह आसानी से मिल जाएगी दिखाना सिक्षा का सबसे शुद्ध और स्रेश्ट रूप है लोगों को परवावित करने के लिए परसंसा की शक्ति में निपुन बनिये सब लोग तारिफ चाते हैं, उनके एहम के लिए यह अच्छा पोशक आहार होता है लोगों की सच्ची तारिफ करना यह दरसाना की वे मेत्व पुर्ण है और आप उन्हें व्यक्ति के रूप में सम्मान दे रहे हैं एक सशक्त परिणादाई हो जा रहे हैं जो आपके प्रभावक्षेत्रों को फैलाता है लोगों की तारिफ करने से आपको वह पाने में मदद मिलती है जो आप चाते हैं देखिए किस तरह हैं लोगों को बताएं कि वे अच्छे दिखते हैं हर वेक्ती यह सुनना चाता है आप अच्छे दिख रहे हैं लोग कपड़े करीदते हैं बाल सेट करवाते हैं वजन कम करते हैं वजन उठाते हैं और व्यायाम करते हैं क्योंकि वे अपने बारे में बेतर मैसूस करना चाते हैं परन्तु वे यह भी चाहते हैं कि उनमें हुए सुधार को दूसरे भी देखें, बेतर दिखने में किये गए निवेस के बदले में लोग यह लाब चाहते हैं कि आप उनके रंग रूप की प्रसंसा करें, लोग खुद को ज्यादा आकर सक बनाने के लिए जो परियास कर रहे ह उनकी तरफ ध्यान दीजी, मैं एकसर सेंडविच की एक छोटी दुकान में कौफी पीता हूँ, विदेशी मूल की एक सत्तर वर्षिय मेलाई से चलाती है, एक दिन मैंने देखा कि उसकी हेर स्टाइल बदली होई थी, मैंने उससे कहा कि उसकी नई हेर स्टाइल बहुत यह है बताने की आदट डालें, कि लोग कितने अच्छे दिख रहे हैं, इसमें कुछ खर्च नहीं होता, परंतु जिस व्यक्तिकिया प्रसंसा कर रहे हैं, उसे बहुत अच्छा लगता है, और आपको भी बहुत अच्छा लगता है, अगर आप हिसा करेंगे, तो लोग अपने हुलिये पर अधिक घर्व महसूस करेंगे, व्यक्तिगत ऐस अवेदंशीलता को पैचानने के लिए, मैंने समुवक इस्तितियों में मनोव एग्यानिक परिक्षन का एक आसान प्रियोग सेंकड़ो बार किया है, एक से चार के पैमाने पर यह ऐस वभाविक है कि गर्मी डालिए, याद रखें, आप बैतर दिख रहे हैं, सुनने के लिए लोग दोड़ते हैं, व्यायाम करते हैं, हेर स्टाइलिस के पास जाते हैं, कपड़े खरीदते हैं, और डाइटिंग करते हैं, इस बात का भी ध्यान रखें, आगर आप किसी व्यक्ति को बताते है कि वह कितना अच्छा दिख रहा है तो वह आपको तथा आपकी बातों को कई दिनों तक शायद कई सब्ता तक याद रखेगा लोग फर कोट क्यों खरीदते हैं? मेरा दोस्त डाउन टाउन में फर विकरेता है उसने मुझे एक बहुत अच्छी बात कही सिर्फ अमीर ओरते ही फर का कोट नहीं खरीदती दरसल नैंसी रीगन प्रथम मेला के रूप में शायद ही कभी फर का कोट पहनती हो पचास परतिसत से भी ज्यादा फर कोट जो मैंने पांच अजार डॉलर से अधिक में बेचे है किस्तों में या किसी अन्य तरीके से उधरी में खरीदे गई है अब हाउस्टन की आम मेला उसने आगे कहा फर के उस कोट को एक साल में लगबग दस बार पहनेंगी अगर वह फर के कोट को पांच साल तक रखती है तो हर बार कोट पहनने के कीमत 200 डालर आती है एक बार कोट पहनने के लिए 100 डालर बहुत ज़्यादा होते है मैंने कहा लोग ऐसी चीज़ें करीदने के लिए क्यों परेरित होते हैं जिसकी उन्हें जरूरत नहीं है दो करणों से हर विकरेता ने स्वस्ट किया पहला दूसरी औरतों को थोड़ा एर्शलू बनाने के लिए और दूसरा पुरुसों की परसंसा पाने के लिए लोग यह तारिप सुनना चाहते हैं कि वे अच्छे दिख रहे हैं दो से लेकर बानमे साल की उमर के लोग अमीर, गरीब, पुरुष, महिला, कार पार्क करने वाले करमचारी से लेकर एक्जिक्यूटिव्ज तक सब इस बात के बुके हैं कि लोग उनकी तारिप करें और सभी यह महसूस करना चाहते हैं कि लोग उनकी कदर करते हैं किशी व्यक्ति के परिवार के बारे में कोई अच्छी बात कहीं हैं हम में से अधिकांस के लिए हमारा परिवार हमारी सबसे गहरी चिंता है परिवार व्यक्ति की मुख्य रूची और गरव का सबसे बड़ास्तरोत होता है सामान्य टिपनिया जैसे जिमी स्कूल में अच्छा परदर्शन कर रहा है मैं शर्त लगा सकता हूँ कि आपको गरव होगा कि सारा बैले में दिल्चस्पी ले रही है जिम ने मुझे बताया कि हैरियट अपनी नोकरी में बहुत तरक्की कर रही है फ्रेड को बता देना कि मुझे उसके प्रमोशन मिलने पर गरव है अरे मैंने सुना है कि पीट ने स्टेट उन्वेस्टि में अपना नाम लिखवा लिया है यह बहुत बढ़िया हुआ लोगों को यह पता चलने दें कि उनके जीवन में जो महत्वपूर्ण है आप उसका ध्यान रखते हैं सावदानी का एक शब्द दूसरे वेक्ति के परिवार की सिर्फ इसलिए तारिफ ने करें ताकि आप अपने परिवार के बारे में डिंगे हांक सकें इससे सामने वाले को वह खुशी और संतुष्टी नहीं मिलेगी जो आप उसे अनुवव कराना चाते हैं लोग यह नहीं सुनना चाते कि आप महान क्यों है वे यह सुनना चाते हैं कि वे महान क्यों है दूसरों की उकलबदियों को पैचाने किसी चीज को हासिल करने के लिए एक प्रमुक प्रेणा होती है दूसरे लोगों की परसंसा हासिल करना सबी चाते हैं कि उनके कामों की परसंसा की जाई जिस सेल्जमेन ने नया ग्राग बनाने के लिए कड़ी मेनत की है उसकी उपलब्दी के लिए उसे परसंसा मिलनी चाहिए और उसे इसकी जरूरत है जो खिलाडी किसी मुश्किल मैच को सफलता पूर्वक खेलता है वह बदाई के सब्द सुनना चाहता है जो कम्प्यूटर प्रोग्रामर किसी कटिन सिस्टम को आसान कर देता है वह अपने काम की परसंसा सुनना चाहता है उपलब्दियां हर आकार में आती है जोनी के एक ग्रेड पाने से लेकर जेनी के पहला कदम चलने और दादाजी के बोर्ड आफ डारेक्टर्स में चुने जाने तक परन्तु चाहे यह मिलियन डॉलर की उपलब दी हो या बोर्डोजर आपरेटर के समय से तीन गंटे पहले काम खत्म कर देने की इसके लिए उसकी पीट ठोकी जाना चाहिए और पीट थबतबाना एक उतकरष्ट प्रेणा धायक दवा है यह सामने वाले को बताती है आप मैत्वपूर्ण है अच्छा काम करते रहिए इसलिए यह देखते रहिए कि लोग कब अच्छा काम करते हैं और इसके लिए उनकी तारिफ कीजिए उन्हें हामने सामने की मुलाकात में बताइए फोन कीजिए या चिठ्ठी लिखिए उन्ह सामान दो कार्णों से खरिदए हैं उन्हें सामान की जरूरत होती है और वे दूसरों की प्रसंसा था शाहिद इरशा भी चाते हैं असलिए हर अवसर पर दूसरे वक्ति के सामान पर द्यान दें और प्रसंसा करें कहिए मुझे आपकी नई कार सचमुच पसंद है यह आपके व्यक्तित्तों के अनुरूप है या आपका अगर बहुत अच्छी तरह से सजा हुआ है या आपकी नई गड़ी सचमुच अच्छी दिख रही है सामने वाले व्यक्ति के सामान की तरीफ करने में आपका कुछ खर्च नहीं होता परंतु इससे यह साबित होता है कि आप उस व्यक्ति की परसंसा करते हैं बदले में धन्यवाद के अलावा आपको बेहतर सहयोग जादा मेनत से किया गया काम और अधिक त्याग मिलेगा लोग में यह सोचने की आदर डाल दी गई है मेरी बुद्धी ज्यादा अच्छी नहीं है लोग सोचते हैं कि मैं मुर्क और नादान हूँ इससे यह समझ में आता है कि लोग अक्सर अपनी राई देने में जिसकते क्यों हैं बोलते क्यों नहीं हैं और प्रमोशन के लिए सकते हैं दूसरों की मान सीख सकती को जागरत करने का सबसे अच्छा तरीका है हर आउसर पर उनकी तारीफ करना इन तरह के टिपनियों जैसे जोआन मैं आपकी निरनेक शमता की प्रसंसा करता हूं आपकी राई क्या है बिल मैं जानता हूं आपको इस तरह की समझ्याओं का काफी अनुबव है आपके विचार से हमें क्या करना चाहिए या जार्ज आपने ऐसी स्थिती में बहुत अच्छा काम किया था आप हमें क्या करने की सला देते हैं अगर आप दूसरों के बुद्धिक इंजिन को चालू करने के लिए एहम बढ़ाने वाले परशनों का प्र मेरे पास दिमाग है मेरे पास विचार है मेरे पास योग्यता है सब लोगों में बुद्धिमान मैसूस करने की जो भूख है उसे संतुष्ट कीजिए और वे आप से प्रभावित होंगे यह सबसे अच्छी प्रेड़ना है और इसमें आपका कुछ खर्च नहीं होता कोशि इतिक पद के लिए लड़ने वाले उमीदवार हार जाते हैं नोकरी के लिए आवेदन करने वाले अधिकांस लोग ना सुनते हैं और किसी प्रतियोगिता में शामिल होने वाले अधिकांस लोग प्रतियोगिता में नहीं जीत पाते हैं चाहे प्रियास ऐसफल हो परंतु सि विशय में A-grade नहीं ला सकता, जो बच्चा कुछ विशयों में C-grade का रिपोर्ट कार्ड लेकर घर आता है, उसे समझाईश, प्रोच्छाहन और मदद की जरूरत है, नेकी उपहास, दंकी या डांट डपटकी, जब किसी सेल्जमेन का बुरा समय चल रहा हो, तो यहे आवशक हो जाता है, कि सच्चा परियास करने के लिए उसकी परसंसा की जाई, अगर पुत्री संद्रिय परतियोगिता नहीं जीत पाती, तो यह जरूरी हो जाता है, कि परतियोगिता में सामिल होने के लिए उसकी परसंसा की जाई, अगर कोई राजनेता चुनाव हार जाता है, तो ही वह व्यक्ति जो यह बताता है कि द्रड व्यक्ति किस तरह लट खड़ाया या काम करने वाला कहां बहतर काम कर सकता था तारीफ उस व्यक्ति को मिलना चाहिए जो दरसल मैदान में संघर्स करता है जिसका चेरा दूल पसीने और खून से लत्पत होता है जो बहादुरी से प्रियास करता है जो गलतियां करता है और बार बार ऐस फ़ल होता है तारिफ उस व्यक्ति को मिलना चाहिए जो प्रबल उच्छा वे प्रबल निश्टा को जानता है जो खुद को किसी मेहत्वपून काम में लगाता है जो जानता है कि अंत में उच्छ उप प्रियास के बाद ऐसा फ़ल होगा इसलिए उसका अस्तान उन ठंडे और कायर लोगों के साथ कभी नहीं होगा जो ने तो वीजे को जानते हैं नहीं पराजे को थियोडोर रुजवेल्ड याद रखें लोगों के नीचे गिरने पर हम उनसे जिस तरह गास वेवार करते हैं उ उससे उनके उपर उठने की क्षमता पर सीधा परवाव पड़ता है जब कोई वेक्ति कोसिस करने के बाद ऐस वाल हो गया हो तब उसे बदाई देना अच्छी आदत है यह स्मार्ट तरिका भी है कोसिस करते रहिए कि आपकी टिपनिया लोग याद रखेंगे इसके लिए क पर तक होंगे और किसी ने किसी तरीके से आपको पुरुषकार मिलेगा जब लोग हारते हैं तब उनकी तारिफ करना बैंक में पैसा जमा करने की तरह है किसी तीसरे की तारिफ कीजी और मित्तर जीती है सामने वाले व्यक्ति को प्रवावित करने का एक अचोग तरीका यह है कि उसे किसी तीसरे व्यक्ति द्वारा कही गई कोई बात सुनाई जाए मैं जिम से हाली में मिला था उसने मुझे बताया कि आप अपने नई नोकरी में बहुत अच्छा परदर्शन कर रहे हैं जिल ने कहा था कि मैं जब भी आप से अगली वार मिलू उनकी तरफ से आपको हेलो कहूं मैबल ने मुझे बताया था कि आपका नए अगर बहुत शानदार है तीसरे वक्ते की परसंसा सशक्त होती है यह सामने वाले को बताती है आप लोग प्रिय हैं आप सम्मान निये हैं सब आपकी परसंसा करते हैं और जब वह अपने बारे में बेतर मैसूस करता है तो उसके साथ बिजनस करना काफी आसान हो जाता है तीसरे व्यक्ति की तारिप सुनने के बाद व्यस्त एक्जिगुटिव आपकी बातों को सुनने का समय निकाल लेते हैं जिस मैनेजर के पास देने के लिए नोकरी नहीं है वहे भी आपकी योग्यताओं का विवरण सुनेगा पार्टि में लोकरी व्यक्ति वी बाद में आपको याद रखेगा और तीसरे व्यक्ति की परसंसा अनपेक्षित होती है इस वज़े से अमुक अमुक ने आपके बारे में यह अच्छी बात कही खास तोर पर सशक टिपनी बन जाती है सभी दूसरों की सहमती और परसंसा चाते है जब आप उन्हें यह पर मान देते हैं कि लोग उनके कामों को पसंद करते हैं तो आप हीरो बन जाते हैं याद रखें लोग अच्छी कबर सुनना पसंद करते हैं खास कर तब जब इसे किसी तीसरी व्यक्ति ने कहा यह नियम बना ले कि आप जिससे भी मिले उसे तीसरी व्यक्ति की कही कोई अच्छी बात सुनाई अगर परसंसा इतनी शक्तिशा लिए तो लोग इतनी कम परसंसा क्यों करते हैं इस बात की काफी संभावना है कि आपकी जितनी परसंसा होगी उससे कहीं अधिक आपकी आलोचना होती है फिर यह सोचना सोभाविक है कि आलोचना ही परिनाम हासिल करने का तरीका है लोगों की तारिफ मत करो के मित को का संग्रै हमारे सोचने के तरीके को परभावित करता है इनकी तरफ निगा डाले और देखें कि ये कितने मुर्ख तपूर्ण है परन्तो जिम मेरी तारिफ नहीं करता फिर मैं उसकी तारिफ क्यों करूँ जवाब इसलिए क्योंकि आप सफलता के विद्यारती हैं और जाहीर है कि जिम नहीं है याद रखें आपको जिम का सहयोग चाहिए इसलिए यह बात गांट बान ले आपको जितनी परसंसा मिले उससे पांच गुनी परसंसा करने की योजना बना ले निश्चित रूप से आप भी परसंसा सुनना चाहते हैं परन्तु उसकी उम्मीद ने करें परन्तु शैली में ऐसा कुछ नहीं है जिसकी परसंसा की जा सके जवाब हर व्यक्ति में कुछने कुछ परसंस नहीं होता है हर एक में कई अच्छे गुन होते हैं उन्हें खोजें और पैचाने कोई भी पूर्ण या आदर्स नहीं होता और कोई भी पूरी तरह अपूर्ण नहीं होता परंतु आप लोगों की जरूरत से ज़्यादा तारिफ कर सकते हैं जबाब मैंने हजारों लोगों से पूछा है कि क्या उन्हें कभी जरूरत से ज़्यादा तारिफ की वजए से मनोवग्या निकापच हुई है मुझे ऐसा एक भी परकरण नहीं मिला हम में से हर एक का एहम इतना भूखा है ति तारिफ का ज़्यादा से ज़्यादा बोजन जाता है परन्तु अगर मैं किसी की तारिफ करूँगा तो वह बाद में कम परियास करेगा जवाब गलत अगर आप अच्छे रिपोर्ट कार्ड के लिए बच्चे की तारिफ करेंगे तो बच्चा अगली बार और ज़्यादा मैंनत करने की कोशिस करेगा अगर आप किसी खिलाडी के अच्छे परदर्शन की तारिफ करेंगे तो वह अगली पर्तियोगिता में ज़्यादा कड़ी मैंनत का प्रियास करेगा जो अच्छा है उसके बारे में बात करें और गपशप से बचें किसी व्यक्ति की सबलता की संभावना को नापने का एक तरीका यह है कि क्या उसे गपशप की लत है गपशप नकारात्मक चर्चा है गपशप अफवा पर आधारित होती है यह सचाई नहीं है गपशप हमेसा विक्रत होती है और इसका लक्षय होता है दूसरों को चिंतित, नर्वस और कुंठित करना गपशप और लेडर्शिप एक साथ नहीं रह सकती हम देखते हैं कि सभी संग्टनों में गपशप करने वाले लोग होते हैं वे लोग उन कामों की आलोचना करते हैं जिन पर सकारात्मक चिन तक मेनत से जुटे रहते हैं इस हुदारण पर विचार करें आप कंपनी के काफी हाउस में बैठकर काफी की चुस्किया ले रहे हैं और अपनी नोकरी की किसी समश्या के बारे में विचार कर रहे हैं डिपार्टमेंट का गप्षप करने वाला हैरी वहां आ जाता है और कहता है क्या मैं आपके साथ पैठ सकता हूँ आप विनम्र है इसलिए कहते हैं क्यों नहीं ट्रेसे अपनी काफी उठाते हुए हैरी कहता है अभी अभी एक मैत्पूर्ण खबर सुनी है एसी चर्चा चल रही है कि कमपनी के यदिकारी प्रोजेक्ट 3 को कैंसल करने जा रही है जब ऐसा होगा तो उस प्रोजेक्ट पर काम करने वाले आप जैसे बहुत से लोग भारी मुसिबत में पढ़ जाएंगे अगले 10 मिनट तक आप हैरी के परमान सुनते हैं और यहे भी सुनते हैं कि इस वज़े से नोकरी के पुनर गठन चंटनी और सेवा मुक्ती पर किस तरह पर भाव पड़ेगा अब आप अपनी डेस्क पर लोटते हैं चिंतित, दुविदा गरस्त तथा विचलित हैं आप खुद से पूछते हैं क्या मेरा ट्रांसपर कर दिया जाएगा या शायद निकाल दिया जाएगा अगर मेरा ट्रांसपर किया जाता है या मुझे नोकरी से निकाला जाता है तो इसका मेरे गरेलू जी उन पर क्या परभाव पड़ेगा मैं बिलों का बुपतान किस तरह कर पाऊंगा अगर मेरा ट्रांसपर हो जाता है तो क्या मेरी पत्नी अपनी नोकरी छोड़ने के लिए तैयार हो जाएगी आपका बाकी दिन कुंठा में गुजरता है आप अपनी चिंताओं को घर ले जाते हैं और उन्हें अपने पत्नी की तरफ बढ़ा देते हैं अब दो लोग चिंतित हो गई आपकी चिंताओं अगले तीन दिन तक चलती रहती हैं आपकी कार्येक्षमता गढ़ जाती है शारेरिक रूप से आप बयानक दिखने लगते हैं फिर तीन दिन बाद एक आधिकारी कोशना होती है कि प्रोजेक्ट थ्री पर काम की गति को बढ़ाना है उसे खतम नहीं करना है जैसी बविश्यवानी गप सब करने वाले ने की थी आपने चिंता की आपने अपने काम को बूरी तरह परवाईत होने दिया और अपना डर अपनी पतनी तक भी पहुँचा दिया सिर्फ इसलिए क्योंकि आप डिपार्टमेंट के सबसे बड़े गपोड़ों की मन गणत जूटी जानकारी से डर गए कुछ लोग गपोड़ों पर विश्वास करते हैं जब आप बड़ी सफलता के लिए खुद को तयार करते हैं तो यहे तथ्य कभी ने बूले ज्यादातर लोग अंदर से ऐसुरुक्षित होते हैं वे नोकरी, घर और सामाजिक स्थित्यों में डरे हुए होते हैं चुकि लोग डरे होते हैं इसलिए वे बुरी खबर पर बरोसा करते हैं और अच्छी खबर पर बरोसा नहीं करते हैं मैं आपको एक उधारन देदू ब्रेंडा जेट एक पस्चमी यूनिवेस्टी में पीएजडी की चात्रा थी ब्रेंडा बहुत अच्छी चात्रा नहीं थी और उसका पास होना मुश्किल लग रहा था परंतु वह आकरशक थी शायद बहेखाने वाली भी उसने मैसूस किया कि डिगरी हासिल करने के लिए उसे कमेटी के तीन सदस्यों के परबल पावनात्मक समर्थन की जरूरत है ब्रेंडा को डिपार्टमेंट के चेर्मेन की वह टिपनी याद आ गई जब उन्होंने एक बार मजाक में उसने कहा था तुम इतनी आकरशक हो कि जब मैं तुमारे आसपास होता हूँ तो मेरा ध्यान भटक जाता है इस टिपनी का कोई गलत मतलब नहीं था इसे उत्सा बढ़ाने वाले वाक्यों के रूप में कहा गया था परंतु सभी गपोड़ों की तरह ब्रेंडा भी शाजिस करने में उस्ताद थी उसने चेर्मेन की टिपनी में संभावना खोज ली इसलिए बेहतरिन टाइमिंग करके वह कमेटी के सबसे युवा सदसे के पास गई और साफ़दानी से बहाई गई आंसों के साथ उसे बताया चेर्मेन ने उसके सामने प्रेंपरस्ताव रखा जिस वज़ए से उसे पढ़ाई छोड़ना पड़ेगी उसने कहा मैं सिर्फ डिगरी हासिल करने के लिए उसके बिस्तर पर नहीं सो सकती युवा प्रफेसर को एक पल के लिए भी यह संदे नहीं हुआ कि चेर्मेन को फसाया जा रहा था उसे समझ में नहीं आया कि वह क्या करे दुर्भग्य से उसने यह कबर उस परमुग पोड़े को सुना दी जो चेर्मेन से चिर्टा था परमुग पोड़े ने कमान संभाल ले सुनिश्ची तरीके से उसने पूरे डिपार्टमेंट में यह कबर फैला दी क्या आपने सुना है चेर्मेन किस तरह ब्रेडा को फसाने की कोशिज कर रहे है मुझे लगता है ये आनंद लेने के लिए चेर्मेन अपने पद का नजाइस फाइदा उठा रहे है जल्दी ही डीन और दूसरे वरिष्ट परसासकों को भी यह काहनी पता चल गई इस समय तक इस काहनी में बहुत अतिस्योक्ती आ गई थी क्योंकि इसमें कई कालपनिक विवरन जुड़ चुके थे सो बाग्य से डीन ने इस परकरण की जाँच की बाद में यह पता चला कि यह तो पूरी तरह से गप थी तब कहीं जाकर चेर्मेन की जान चुटी होती है यहां तीन सुजाव दिये जा रहे हैं पहला गप शप्ट ने सुने याद रखें गप शप्ट से आपको कोई फाइदा नहीं होता जब हर व्यक्ति का मित्र यानि गपोड़ा आपके पास कोई चटपटी खबर सुनाने आई जैसे क्या तुमने सुना है आज कल जवान की समश्या क्या है या मुझे लगता है आज सुबह मैंने सच्मुच लोगों को उलजा कर रख दिया या एक विश्वसन या सुत्र से मुझे पता चला है कि बिल अपने एक एक्सपेंस अकाउंट में गड़बडी कर रहा है तो बस इतना ही कहें जिम मेरे पास गप सब के लिए समय नहीं है इस समय मुझे पर काम का सचमुच बहुत दबाव है लंच से पहले दस्वी मंजिल पर एक रिपोर्ट ले जाना है या इसी तरह की कोई बात कहकर विश्या चर्चा में गुमा दें इसमें समय लग सकता है परंतु जब जिम नाम के गपोड़े को यह पता चल जाएगा कि नकारात्मक चर्चा में आपकी दिल्चस्पी नहीं है तो फिर वह आपको परिशान करना बंद कर देगा बुरी खबर पहलाने में मजे लेने वाले लोगों क के साथ लंच करने कोफी पीने या समाजिक संपरक से बचने के लिए खुद को व्यस्त रखें सकारात्मक लोगों को खोजें एसे लोग जिन के पास रचनात्मक योजनाई हो अगर आप ऐसा करेंगे तो आप अपने जीवन का अधिक आनन्द ले पाएंगे दूसरा याद रखें आपका समय और योगताई कचा माल है जिन से आपकी तकदीर बनती है यह रही वह एक और गलती चो कमपनी कर रही है या बोस ने उस मुर्ग को नोकरी पर क्यों रखा एसी बातें सुनने में आप जो समय बरबाद करते हैं उसकी वज़े से आपके बैं और मल्य समय भी नश्ट हो जाता है जिसका इस्तेमाल आप अपने लाप के लिए कर सकते हैं इससे आपकी योगताई नकारातमक दिसा में भी एकागर हो रही है साथ ही अगर आपकी अंतरातमा सही स्थितिती में है तो आप यकिनन जानते हैं कि गपशप करना गलत है एसा कर पर आप अपरादी अनुव करते हैं और खुद से नाराज रहते हैं एक बुद्धिमान प्रोफेसर ने एक बार हमारी कलास में कहा था आप किसी चर्चा का जो हिस्सा दो रहेंगी वह है या तो आपकी मदद करेगा या आपको नुपसान पहुंचाईगा आप जिस व्यक् में कोई अच्छी चीज मिल जाएगी गपशप गपोड़े को नुकसान पहुंचाती है क्योंकि वह साबित करता है कि वह एक छोटा गटिया और नकारात्मक चिन तक है जिसके बारे में गपशप हो रही है उसे भी नुकसान होता है क्योंकि कई लोग अफवा पर विस्वा भावी देते हैं सुनने वालों को भी नुकसान होता है क्योंकि इस से उनका ध्यान नकारात्मक सुजाओं की तरफ जाता है याद रखें अगर आप गपशप के जाल में फंसते हैं तो इस बात की परबल संभावना है कि आप गपोड़े से जो भी कहेंगे उसे वैट तोड़ मरोड़ कर दूसरों के सामने दोराएगा बीस में से शायद एक ही व्यक्ति गोपनिया जानकारी को गोपनिया रख पाएगा इसलिए जब आप किसी व्यक्ति से अपने बिजनस अपने बिजनस प्लान समश्याओं लक्षों या विचारों के बारे में कुछ कहीं तो इस बात पर हैरान ने हो कि जल्दी ही दूसरे ल रही हैं वह सचा विश्वास पतर है तब तक आपको यह मानना चाहिए कि आप उस व्यक्ति से जो भी कहेंगे उसे तोड़ मरोड कर दोराया जाएगा और नकारात्मक बातों का नमक मिर्च लगाकर उसे पेस किया जाएगा मान लेजिए आप ए को बताते हैं कि टाम का वज चल ही नहीं पाता अगर आप जेन को बताते हैं कि बारवरा संतोस जनक नहीं है तो इस बात की संभावना है कि जेन संडरा को यह बताएगी कि बारवरा हर चीज बिगाड़ कर रख देती है देखिए बुरी खबर तेजी से फेलती है और हर बार दोराय जाने के साथ और भी बुरी बनती जाती है जब आप कोई बात कहने से पहले सामने वाले से बोलते हैं यह बहुत गोपनिया है या इसे किसी को भी मत बताना तो आप उसकी ख़बर फैलाने की इच्छा को बढ़ा देते हैं जानकरी गोपनिया रखने के लिए आप दूसरों को जितना हूंगे एक बल के लिए स्वार्टपून डंग से सूचें समरदी मानशिक शांती प्रसिदी और परसंसा के अपने लक्षों को हासिल करने के लिए आपको दूसरों के सयोग की जुरूरत है आपकी सबलता इस बात से तै होती है कि आप दूसरों से अपने लिए कितना काम करवा सकते हैं आपको उनका सयोग चाहिए परंतु इस से भी ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको उनका सयोग हर हाल में चाहिए लोगों के बारे मे बाते करें हाँ लोगों के बारे में बूरी बाते करें कभी नहीं आगे बढ़ने का संकल्प करें बदला लेने का नहीं निश्पक्स खेल हम सबी यह जानते हैं हम में से ज्यादा दर लोग दूसरों के साथ उसी तरह का व्यावार करने की कोशिश करते हैं जिस तरह के का व्य हो जाते हैं हम बदला लेना चाहते हैं बच्चा चलना सीखने से पहले ही अपने उस भाई से बदला लेना चाहता है जो उसके साथ अन्याय पूर्ण व्यवार कर रहा है हो सकता है बच्चे के बिस्तर गिला करने का कारण यह हो कि उसे लग रहा हो कि माता या पिता अन्याय प सबक सिखाना चाहता है और कुछ कठोर परंदु अनुचित नियम थोप देता है तो क्या होता है शरारती बच्चों के साथ अच्छे बच्चे भी उसके विरोधी बन जाते हैं जल्दी ही लोकर तोड़ दिये जाते हैं स्कूल की संपत्ति को नुक्सान पहुंचता है महुल और स्कूल आने वाले बच्चों की संख्या घट जाती है जब आदिकारी की कुर्ची पर बैठे लोग परतिशोद लेना चाते हैं तो हर एक को नुक्सान होता है हर बड़े शहर में हर रोज बदला लेने के लिए हत्याई होती है तलाक के बाद पती अपनी पत्नी के साथ जिसमें कोई भी कभी भी नहीं जीच सकता मैं बदला लेने जा रहा हूँ चाहिए या मेरे द्वारा किया गया आखरी काम हो का संकल्प अक्सर इसी तरह का होता है गातक कार दुरगटनाओं का कारण क्या होता है लापरवाई से गाड़ी चलाना या नियंतरन खो देना पर मैं निर्दोस ड्राइबर हमलावर को सबक सिखाने के लिए गाड़ी की गती बढ़ा देता है और नतीजा यह होता है कि दुरगटना हो जाती है कौन जीता कोई नहीं दो साल पहले एक बेसबाल सितारे को पीचर की फेंकी हुई गियन से चोट लगी उसने सोचा कि पीचर इसा जान भूज कर किया था वह ततकाल दोड़ कर गया और बल्ला उठा कर पीचर को दे मारा कुछ सेकंड में ही दोनों टीमें आपस में बिढ़ गई कुछ लोग कह सकते हैं कि बेसबाल के सितारे का काम सही था और बेसबाल के समर तक कभी कबार जगड़ा देखना पसंद करते हैं परंतु बेसबाल के उस सितारे को यह एसास नहीं था कि उसकी बदला लेने की कोशिस की वज़े से उसे पांस लाग डोलर के विग्यापन कॉंट्रेक्ट से हाथ दोना पड़ेगा प्रायोजकों ने फैसला कि इस गटना से खिलाड़े की छवी को नुक्सान पहु कर यह सिलसिला चलता रहे तो तरक की द्रिश्टी से एक दिन सब लोग मर जाएंगे परतिशोद साइटिस यानि बदला लेने की बिमारी हम में से हर एक में जनमजात होती है आंक के बदले आंक दांत के बदले धांत सतई तोर पर उन लोगों के साथ निपटने का बड़े लक्षे से दूर बढ़क जाता है सफलता और परतिशोद साइटिस आपस में मिल ही नहीं सकते हैं अगर हमारे मन में बदला लेने की इच्छा है तो हम इसका सामना सकारात्मक ढंग से भी कर सकते हैं परंतु इसके लिए मेनद करना पड़ती है याद रखें नमबर एक हर आदमी अमीर बनना चाहता है अगर आप लोगों को यह दिखाएंगे कि वे किस तरह जदा कमा सकते हैं तो आपको उनका अधिक से योग मिलेगा खुद से पूछें मैं किस तरह अधिक आनंद लेने में लोगों की मदद कर सकता हूँ फिर उन्हें करके दिखा करें लोगों को बताएं कि वे अच्छे दिखते हैं उनके परिवार के बारे में अच्छी बातें करें लोगों की उपलवदियों को पैचाने उनके सामान की तारिफ करें उनके विचारों के लिए उनकी सरा ना करें कोशिस करने के लिए लोगों की परसंसा करें बले ही वे एसफल हो रहे हूँ तीसरा यह सुनिश्चित कर ले कि तीसरे व्यक्ति की परसंसा उन तक पहुंच जाए चोथा गपशप और लीडर्शिप एक साथ नहीं चलती गपशप नहीं सुने यह जान ले कि आप लोगों को जो बताते हैं उसे तोड़ मरोड कर दूसरों को सुनाया जाएगा पांचवां बदला लेने के बज़ाए आगे बढ़ने का फैसला करें सही काम करके परतिसोद साइटिस्ट को जीते हैं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याए साथ की तरफ जो है उत्सा जमा करम मराबर सफलता आपका दिन शुब हो सफल सोच का सफल जादू अध्याए साथ उत्सा जमा करम मराबर सफलता किसी बिलकुल नई बेतरीन कार के बारे में सोचे हैं यह मेंगी है पचास अजार डॉलर की आदर्स डिजाइन अला दर्जे की विशुस्तरिये इंजिनिरिंग सुन्दर सीट शानदार रंग रूप दमदार उनजन सिर्फ एक समश्या है यह कार स्टार्ट नहीं होती क्यों कि किसी ने इसमें इगनिशन सिस्टम नहीं लगाया किसी आदमी को जल्दी से ऐस्पिताल पूंचाने जैसे अपातकालिन श्तिती में 50,000 डलर की यह कार किसी काम नहीं आ सकती एस स्थिति में इस कार और कूडे के धेर में कोई अंतर नहीं होता अब अपने किसी ऐसे परिचित के बारे में सोचें जो हर तरह से लाबदा एक स्थिति में दिखता हो जवाने तक वह किमती हो चुका है उसके बोजन, कपड़ों, सिक्षा और मनोरंजन पर कम से कम धाई लाख डोलर खर्च होए है ताकि वह करियर के लिए तेयार हो सके उस वेक्ति की डिजाइन बहुत पढ़िया है उसमें प्रतिबा है, आकरसक चेहरा मोरा है अच्छी सेहत है, इंजिनिरिंग भी फर्स्ट कलास है वह सबसे अच्छे स्कूल कालेजों में पढ़ा है उसने सबसे अच्छे और शानदार कपड़े पहन रखे है परंतु कार की तरह उसके साथ भी एक समश्या है जोनी काम को शुरू नहीं कर पाता वह स्टार्ट नहीं हो पाता क्योंकि उसका मनोव एग्यानिक इगनिसिन सिस्टम नदारद है इस परतियोगी युग में सफलता की तैयारी में जोनी पर जो डाई लाख डॉलर खर्चुबे हैं वे प्रबाद हो गई मशिनों और इंसनों में एक समानता होती है दोनों को ही काम करने के लिए चालू करना पड़ता है हर इंसान एक मनोव एग्यानिक इगनिसिन सिस्टम के साथ पैदा होता है उसे उस्था का आजाता है उस्था पूर्णते अमूर्थ और एद्रशे होता हे परंतु आप हर दिन इस के परिणाम देखते हैं जब आप किसी खिलाडी को रिकार्ड तोड़ते देखते हैं तो आप उत्सा का बोतिक रूप देखते हैं ये सब लोग उत्सा से बरे हैं वहे परिवार जो ज्यादा पैसे नए होने के बास भी अपने बच्चों को अच्छे सिक्षा दिलवाता है वह सेल्जमेन जो सरोसरेश्ट परदर्शन करता है वह आवेदक जिसे नोकरी मिलती है वह साधारन आदमी जो बिलेनियर बनता है वह व्यक्ति जो लोगों के सोचने के तरीके को बदल देता है वे दमपती जो अपने परिवार को अद्वूत बनाते हैं उच्छा मनोगा गैनिक एड्रिनलीन है जो आपके मस्तिस, शरीर और इच्छा से काम करता है ताकि आप मुश्किलों, परतियोगिता, सीमित धन और दूसरी कमियों के बावजुद जीत सकें हर आदमी उच्छा के साथ पहला होता है नवजाद सेशू पहला काम यह करता है कि वह बहुत उच्छा के साथ रोता है अगर वजन के अनुपाद से कोई वेसक व्यक्ति नवजाद सेशू जितनी तेजी से रोए तो उसकी आवाज एक मिल दूर तक सुनाई देगी परन्तु जल्द ही इस सच्ची और दिल से काम करने की आदत पर बंदन लग जाते हैं लोग बच्चे के मनोवगयनिक एगनिशन सिस्टम के साथ छेड़ चाड़ करने लगते है बच्चे से कहा जाता है यह मत करो वह करना बंद कर दो तुम्हें यह नहीं करना चाहिए तुम में समझ होना चाहिए तुम तो बुद्धू हो क्या तुम कभी कोई काम सही तरीके से नहीं कर सकते और अन्य निर्देश जो बच्चे को यह सिखाते हैं कि वह अपना उत्सा कम करे तारीफ, प्रसंसा और सराहना के शब्द दुरलब होते हैं कुछ समय बाद बच्चा अपने वास्त्विक व्यक्तित तवका परदर्सन नहे करने में सुरक्षा खोज लेता है आंत्रीक उत्सा की जगे अब वह सामाजिक बंदनों को उत्सुक्ता गवा देते हैं यह समझने और समझाने की बहुत कोशिश की गई है कि जीनियस का कारण क्या है विग्यान, बिजनेस, कला और टेकनोलजी में कुछ लोग ऐसा आदारन रूप से सफल क्यों होते हैं बरसों तक यह ऐसे जानत लोग प्रिय था कि ऐसा आदारन लोगों का मस्तिस्क समान्य लोगों की तुलना में बड़ा होता है परन्तु महान लोगों के मस्तिस्कों पर जब प्रियोग किये गई और उनका वजन तोला गया तो उनमें और समान्य लोगों के मस्तिस्क के वजन में कोई अंतर नहीं पाया गया अक्सर कहा जाता है शिख्षा भी इस अंतर का कारण है परंतु यह भी सच नहीं है बहुतिक शास्तर में क्रांति लाने वाले आइंस्टिन और अंतरिक्ष अन्वेंशन के परवर्तक वान ब्रान के पास पीएजडी की डिगरी नहीं थी हमारे सबसे सफल कलाकारों बिजनस एक्जिक्यूटिव्स बिजनसमैन किसानों और दासनिकों में से कईयों की स्कूली शिक्षा बहुत कम थी दरसल स्कूली या उप्चारिक शिक्षा के साथ एक बहुत बड़ी समश्या है यह लोगों को इस बुलावे में रखती है कि चूंकि उनके पास एक कागजगा टुकड़ा है इसलिए दुनिया में उनकी सफलता तै है हाल ही में रसाइन सास्तर के एक नोबल पूरुशकार विजयता ने कहा मुझे कैमेश्ट्री की दुन है यह मेरा जीवन है मैं जिन्दा ही इसलिए हूँ ताकि पदार्थ की प्रकर काई मात्रा का प्रियोग करने के लिए सुतंत रहें अगर हम कम शक्ति का प्रियोग करेंगे तो हमें चोटे परियोग मिलेंगे परंतु अगर हम शक्ति को काफी बढ़ा देंगे तो हमें बड़ी सफलता मिल जाएगी इन्सान के मन में काम के लिए जितना उत्सा होगा वह एपने लक्षे को पाने में उसी अनुपात में सफल होगा। महान सफलता हमेशा महान उत्सा की बदोलत ही आती है। दूसरी तरफ ऐस सफलता हमेशा उत्सा की कमी की वज़े से मिलती है। यह अध्याय आपको ऐसी तक्नीकें बताता है, जिन से आप अपना मनोवग्यानिक इगनिशिन सिस्टम बेहतर बना सके। मुस्कुराने से उत्सा पैदा होता है। मुस्कुराहट एक अद्बुत प्रेड़ना दाएक तक्नीक है। मुस्कुराना सकारात्मक है, त्योरी चड़ाना नकारात्मक है। एक छोटा सा परियोग करें, किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में सोचें, जिसे आप खास तोर पर नापसंद करते हों, अब उस व्यक्ति के बारे में सोचते वे मुस्कुराईं, आपकी नापसंद की ततकाल काफूर हो जाती है, जब तक आप मुस्कुरा रहे हैं, तब तक आप स जिस तरह तोलिया पानी को मुस्कुराना सफलता के दुश्मनों जैसे निराशा, क्रोध, कुंठा, ग्रणा और डर को हराने का अद्बुत उपाई है दूसरों के साथ सभी तरह के संबन्दों में मुस्कुराहट का प्रियोग करें जब आप किसी से पहली बार या सोवी बार मिले तो उस व्यक्ति का स्वागत मुस्कुराट से करें जब आप किसी सामान, व्यक्ति या विचार के बारे में कोई बात कह रहे हों तो मुस्कुराएं अगर कोई आपको फटकार रहा है और एसे में आप मुस्कुराएंगे तो सामने वाले का गुस्सा जल्दी शानत हो जाएगा और जब आप हार मानने जा रहे हो तब भी आप खुद को मुस्कुराने पर विवस करें हश्य सकती है इसका परियोग करें अगर आप हाश्य अपरियोग करते हैं या मुश्किल परिस्तितियों में भी कोई रोचक पहलू देख लेते हैं, दूसरे लोग आपकी सराना करते हैं, प्रसंसा करते हैं और आपके करीब आ जाते हैं। हश्य लोगों को अपनी और आकर्षित करने वाले चुम्बक की तरह है, लोग हमेशा ऐसे आदमे के आसपास रहना पसंद करते हैं, जो मुस्कुराने, हंसने और जीवन का आनंद लेने में उनकी मदद करता है, दूसरी तरफ, लोग हमेशा गलतियां निकालने वाले आदमे स बचना चाते हैं, जो कभी नहीं मुस्कुराता और हर स्थिती का सिर्फ नकारात्मत पहलोई देखता है, हंसी से चमतकार होते हैं, हंसने से दूसरों को अच्छा मैसूस होता है, हंसने से ब्लड प्रेशर कम होता है, मान शिक्ष्यानती मिलती है, पाचन ठीक रहता है, और चिंताएं भूलने में मदद मिलती है, पीडियों से रीडर्स डाइजेस्ट कह रही है, कि हंसी सर्वस्रेश्ट दवा है, यह सच है, इस बारे में कोई संदे नहीं है, जिन लोगों को आप प्रभावित करना चाते हैं, वे हाश्या को पूंजी की तरह देखते हैं, मैं एक यूवक को अच्छी तरह से जानता हूँ, जो मेडिकल कालेज की पड़ाही पूरी करने वाला है, वह है एक परतिवावसाली यूवर डॉक्टर है, उसने अपने रेजिडेंसी के लिए 20 नामी अस्पतालों में आवेदन किया, उसे 19 की स्विकरती मिली, 95% स्विकरती की दर इस वेक्ती के बारे में अच्छी राई वेक्त करती है, अब यह है रहा मैतपून बिंदू, जिन मेडिकल दिनों ने उसकी रेजिडेंसी के परस्ताओं को स्विकरत किया था, उनमें से साथ ने यह कहा, कि यूवर डॉक्टर के हाश्य बोद ने उन्हें काफी परवावित किया था, उसका हाश्य बोद एक प्रमुक्तत्तो था, जिसकी वज़य से उन्होंने उसे स्विकार करने का निर्ने लिया, यह है रहा उस पत्तर का हिस्सा जो एक अस्पिताल के चेर्मेन ने उसे लिखा था, प्रिये डॉक्टर ओल्ट, आपने यह है क्षमता है कि किसी मु एक बेहद सफल सेल्जमेन ने मेरे सामने यह टिपनी की, हर प्रस्तुती के पहले कुछ सेकेंडों में मैं हमेसा यह कोशिस करता हूँ कि मेरा प्रोस्पेक्ट मुश्कुराई या इससे भी बेहतर है कि वह है हंसे, मैं एसा दो कारणों से करता हूँ, पहला हंसी रिलेक्स क बताने वाला हूँ, उसके परतियुसे अधिक सकारात्मक बनाती है। दूसरा कारण यह है कि हंसी से यह चवी बनती है कि मैं मिलनसार और दोस्ता ना हूँ, इससे यह लाब होता है कि जब मैं पहली बार उसे फोन करूँगा, तो वह है मेरे साथ बात करना चाहेगा। उसे मुहों लटका कर नहीं उजरा जाना चाहिए। अच्छे हश्य का कच्छा माल क्या है। सरवस्रेश्ट हश्य सामगरी आपश्य है। राष्टपती रीगन में यह योग गयता थी कि वे किसी भी आवसर के अनुरूप अपने बारे में कोई मजा की अबात खोज लेते और उन्हें इसका लाब भी मिलता था। राष्टपती अपने उमर के बारे में दरजनों मजाग करते थे। और चूंकि वे इतियास में अब तक सबसे ज़्यादा उमर के राष्टपती थे। इसलिए जब रीगन अपने बुड़ावे पर खुद अंसते थे। तो वे जोंकि जानते हैं हमें उत्ना मालूम होता है कि हम कुछ नहीं जानते। चिकित्सा, इंजिनिरिंग या बहुतिकी के ख्षेतर में कोई नई खूज जितने जवाब देती है। उससे ज़्यादा सवाल खड़ी कर देती है। और ग्यान से उत्सा भी बढ़ता है। हम अंत्र का हमारा उच्छा उतना ही ज्यादा पड़ता है मेरी एक दोस्त एक ऐसी संस्ता की परमुक है जो बच्छों के साथ होने वाले दूर वेवार को रोकने का काम करती है उसने मुझे बताया कि जब तक लोग यह नहीं जानते कि बच्छों के साथ कितने व्यापक पैमाने पर जमस्योक मिलना और समश्या को मीडिया में परचारित करने के लिए विश्वास दिलाना कठिन होता है। बहराल जब लोग जान जाते हैं तो वे उसके काम में सयोग करने के लिए उत्सुक हो जाते हैं। एक बार फिर उत्सा अज्यान के साथ आता है। अधिकांस लोगों को डाग टिकट एकठे करने के विचार से बुरियत होगी। जब तक की वे इस तरह के सवालों के जवाब नहीं जान जाएं। यहें निर्ने कौन करता है कि डाग टिकट पर कौन सी तस्विर चपेगी और क्यों चपेगी। हर साल कितने टिकट जारी किये जाते हैं, कि इस वजए से कुछ टिकट बहुमल्य बन जाते हैं, डाक टिकट का विचार किसने किया और सब टिकट एक याकार के क्यों होते हैं। ग्यान से ज्यादा सीखने की प्रेणा और उत्सा मिलता है जब हम किसी व्यक्ति वबस्तू या विचार के बारे में ज्यादा जान जाते हैं तो हम उत्सा बढ़ाने की दिशा में एक मेहत्पून कदम उठाते हैं अग्यान से उत्सा सिमटता है, ग्यान से उत्सा फैलता है, उत्सा हित होने में दूसरों की मदद करेंगे, तो आप और भी यदिक उत्सा ही होंगे, आप जितना आदिक देंगे, आपको उतना ही यदिक मिलेगा, यह कहावत उत्सा पर भी लागू होती है, आप दूसरे इस अवदारना को अच्छी तरह से जान ले, चाहे आप कुछ भी करते हो, लक्ष प्राप्ति है तू, आपकी लीडर्शिप के लिए यह बेहद महत्पूर्ण है, कि आप में दूसरों से सर्वसरेश्ट परदर्शन करवाने के लिए प्रेरित करने की योगता हो, सफलता का ए अनुबहो को टटोले, इस बात की संभावना है कि आपको कोई ऐसा टीचर याद आया हो, जिसने आपको सचमुझ परेरित किया हो, आपने ज़्यादा कड़ी मेहनत की, उसकी एक भी कलास नहीं छोड़ी, उसके साथ सहयोग किया, और सबसे बड़ी बात, उससे कुछ काम की बातें सीखी, अनुबहो को टटोलते समय शायद आपको वह दूसरा टीचर भी याद आया होगा, जिसने आपके इंजन को बंद कर दिया हो, आपने सिर्फ उस विशे में पास होने लाइक पढ़ाई की, यथा संभव उसकी कलास के बंक मारा, और सिर्फ इतना सीखा ताकि क्या परिक्षा में पास हो जाएं, फर्क किस चीज से पढ़ा, क्या प्रेरक टीचर के पास किसी बहतर यूनिवेस्टी की डिगरी थी, क्या यह अधिक बुद्धिमान था, अधिक अनुबवी, शायद नहीं, फर्क विद्यार्थियों को उत्साइद करने की योग्यता में था, आप अलग अलग अधिकारियों, आफिस मैनेजर्स, एक्जुक्यूटिव्स और सुपरवाइजरों के लिए किये गए काम की क्वालिटी और क्वांटिटी में बहुत अंतर देखते हैं, जो लोग दूसरों को प्रेरित करते हैं, वे लीडर्शिप की पहली आवशक्त करता है कि मैं दूसरों को किस तरह प्रेरित कर सकता हूँ, सवाल का जवाब देना आपके लिए महत्वकूर्ण है, इस जवाब से आपको धन, स्टेटस और लीडर्शिप के दूसरे पुरुसकार प्राप्त करने में मदद मिलेगी, जब आप किसी योजना में मदद करते है और लोगों का उत्सा बढ़ाकर उन्हें प्रेरित करते हैं, तो वे बेतर प्रदर्शन करते हैं। आपके करमचारी अपने काम को जितने बेतर तरीके से करेंगे, आपका प्रदर्शन उतना ही बेतर होगा। एक लीडर्शिप शुक्ति कहती है, आपका मुल्यांकन इस बा उसार काम करेंगे, तो आपको भी अधिक संतुस्टी का आनन्द मिलेगा। लोगों को परिणाम के साथ जोड़ें, इसे पहचानने में गलती ने करें। कोई व्यक्ति अपने काम के अंतिम परिणाम से जितनी नजदीकियों से जुड़ा रहेगा, वह है उतना ही जड़ा उतसाई और सफल होगा। मेरा एक दोस्त, नौर्थ कैरोलीना में एक बड़ी फरनिचर फेक्ट्री का मालिक है, उसे अपने करमचारियों पर बहुत गर्व है। और उने वी उस पर बहुत गर्व है। वह अपने करमचारियों की इस तरह मदद करने में निपून है, ताकि वे कंपनी के कारियों से भावनात्मक रूप से चुड़ जाएं। यह उत्सा बढ़ाने वाली एक सशक्त तक्नीक है। वह बताता है मेरे ट्रक ड्राइवरों को ही देख लें। वे बहुत मेहनत करते हैं। कभी शिकायत नहीं करते और अपने हिस्से के जोखिमों से ज्याद मिलदूर तो वे सवी दस्तावेजों पर यह लिखकर अस्ताक्षर करते हैं गरव के साथ ने पहुंचाया। अपने नाम के अस्ताक्षर करते समय वे सोचते हैं यह मैंने किया है। मैंने यह सामान अपनी कुशलता, साउधनी और कड़ी मेनत से पहुंचाया है। जब वे आफिस फोन करके हमें बताते हैं कि उन्होंनों यह काम कर दिया है तो भे हमेशा इस तरह से शुरू करते हैं मैं बोल रहा हूँ मिशन सफल हुआ परंतु करमचारियों का जुडाओ यहीं पर खत्म नहीं होता मेरे दोस्त ने आगे कहा तीन से पांश करमचारियों की टीम फर्निचर के हर नमुने को अंतिम रूप देती है और उसकी जांच करती है हम उन करमचारियों के नाम फर्निचर पर एक साफ सुत्रे लेबल में लिख देते हैं इससे उन्हें गरोग का एसास होता है और इससे फरनिचर बेजने में भी मदद मिलती है क्योंकि इससे ग्रहा किया है जान जाते है कि इस फरनिचर को मशीनों ने नहीं बलकि इन्शानों ने बनाया है मेरे मित्र के कारखाने में सेक्रेटरी भी पत्रों, रिपोर्ट्स, कीमत के कोटेशन सिर्फ हास्ताकसर से नहीं बलकि पूरा नाम लिख कर भेज़ती है किये गए काम के साथ जुडाओ बड़े पहलू पर यानि मेत्वपुन पहलू पर ध्यान के अंदरीत करता है और इससे सक्रिय उत्सा पैदा होता है एक एसी टीम बनाएं जो उत्सा को पहले नंबर पर रखे इससे कोई फरक नहीं बढ़ता कि आप क्या करते हैं हर क्षेतर में आपको अपने लक्षे पाने के लिए दूसरों के सक्षम और उत्सा पुरन सहयों की अफशिक्ता होती है अपना खुद का बिजनस चलाने के लिए कौर्पोरेट जीवन में आगे बढ़ने के लिए खिलाडीयों की टीम बनाने के लिए या राजनिते में जीतने के लिए आपको लोगों की मदद की जरूरत होती है इन लोगों को चुनने में दो गुन मैतोपूर्ण है योगेता और नजरिया योगेता मैतोपूर्ण है महान संगठन बनाने में योग्या लोगों की आवशकता होती है एक अच्छी बेसपाल टीम का मतलब यह है है कि परतीवाशालिक खिलाडियों को लिया जाए महान इमारतें डिजाइन करने के लिए योग्या आर्किटेक्ट के सायोग की जरूरत होती है किसी भी महान परिणाम को हासिल करने के लिए परशिक्षित, दक्ष और योग्या वेक्तियों की जरूरत होती है हम एक ऐसे समय में रहे रहे हैं जब काम लगातार विशे सग्यता पूर्ण और जटिल होता जा रहा है नोकरी में विशे सग्यता की मांग पिछले पंदरा सालों में दूगनी हो गई है और अगले पंदरा सालों में तूगनी हो जाएगी और हमारे देश में कालेज डिगरी धारकों का परतिसत अब सारे रिकोर्ड तोड़ रहा है फिर भी उत्पातगता की इस्तिती निरसाजनक है कारण यह है कि योगेता सिर्फ यह नापती है कि लोग क्या कर सकते है योगेता हमें यह नहीं बताती कि लोग क्या करेंगे ऐसा कोई मल्टिपल च्वाइस टेस्ट नहीं है जो इच्छा या प्रेड़ना को नाप सके नजरिया योगेता से ज़्यादा मेतपूर्ण है अगर कोई व्यक्ति एक से दस के पैमाने पर योगेता में दस अंक पर हो परन्तु नजरिया के पैमाने पर उसका स्कोर सिर्फ पांच या च्छे हो वह उस व्यक्ति से पीछे रह जाएगा जिसका स्कोर योगेता के पैमाने पर सिर्फ पांच या च्छे है परन्तु नजरिये के पेमाने पर दस है अगर नजरिये का स्कोर दस है तो व्यक्ति सीख कर अनुबहु से और कोशिस करके अपनी योग्यता को बहुत अधिक बढ़ा सकता है इसका विपरित सच नहीं है हर बिजनस या प्रोफेशन में सभी तरह की नुकरियों में ऐसे योग्यय लोग होते हैं जो खराप परदर्शन करते हैं बटक जाते हैं नुकरी के दोरान ही रिटायर हो जाते हैं सायोग नहीं करते और अपनी या बिजनस की तरक्की के लिए कुछ नहीं करते कालेज कोच परतिवाशाली हाई स्कूल खिलाडियों को टीम में सामिल करते समय बहुत ध्यान रखते हैं स्काउट्स उन्हें बताते हैं कि किन खिलाडियों पर उन्हें अधिक ध्यान देना है स्काउट्स चाते हैं कि खेल के मैदान में सर्वस रेस्ट खिलाडी ही उतरे परंतु हर साल उलट फेर होते हैं जिन हाई स्कूल खिलाडियों को स्काउट्स ने सोट लिस्ट नहीं किया था जिन खिलाडियों की अनुसंसा हाई स्कूल टीम के किसी भी कोच ने नहीं की थी इसे खिलाडी कुलेज की टीम में आने के लिए व्युवस करते हैं और उन में चुन लिये जाते हैं इसका कारण यह है कि उनके मन में टीम में शामिल होने की प्रवल इच्छा वे उच्छा होता है और उनका नजरिया सकारात्मक होता है। हमेशा यही देखा जाता है कि जो लोग शिखर पर पहुंचते हैं वे नजरिये के पैवाने पर भी सचमुत शिखर पर होते हैं। योग्यता मैतवपूर्ण है परन्तु यह उतनी अनिवारिये नहीं होती जितना की सकारात्मक वे परतिवद नजरिया होता है। योग्यता सिर्फ संभावित शक्ती है। जब तक इसे सक्रिये ने किया जाए तब तक इसका कोई मुल्य नहीं है। सकारात्मक लोग सुधार करना जारी रखेंगे। नकारात्मक लोग ज्यादा से ज्यादा यथा स्थिति काईम रखना चाहेंगे। अपने करमचारियों को प्रेरित करने के लिए उनमें व्यक्तिकत रूची जगएं। मैं बहुत से पुरुषकार समारों में भासने दे चुका हूँ। कुछ कंपनियां हर साल पुरुषकार समारों आयोजित करती हैं। यह बहुत अच्छी बात है। ऐसा अधारन परदर्शन का सम्मान किया जाना चाहिए। क्योंकि इससे हर एक को बहतर काम करने का पूंचान मिलता है। हर व्यक्ति चाहता है की उसकी पीट थप तपाई जाए। हर व्यक्ति को इसकी जुरूरत है। जब कंपनी किसी करमचारी से कहती है आपने बहुत बढ़िया काम किया है धन्यवाद हम आपके सायोग की सराना करते हैं और इसी तरह शांदार काम करते रहें तो उसे यह सुनकर बहुत अच्छा लगता है वार्सिक पुरुसकार समारवायोजित करने के साथ साथ यह भी होना चाहिए कि हर दिन हर सब्ता उत्सा बढ़ाने की कोशिस की जाए जब तक किसी व्यक्ति को समय समय पर प्रेणा की खुराक नहीं मिले तब तक वह सामान बेचने, स्कूल में जाने, फुटबाल खेलने या किसी और काम को करने में बहुत ज़्यादा उत्साही नहीं रहेगा एक सोफ्टेयर कंपनी के सेल्ज मेनेजर ने मुझे अपने प्रेणा दाईक कारिकरम के बारे में बताया मेरे पास मीसी पीसी के पूरू क्षेतरों में तेरे परते निदी है मेरे करमचारी सिर्फ अस्पतालों और मेडिकल सुईदा देने वाली संस्ताओं में सामान बेचते हैं सेल्ज मेन ज़्यादातर समय अपने दम पर काम करते हैं और उन्हें काफी यात्राई करनी पड़ती है परंतु मैं उन में से हर एक के साथ सब्ता में कम से कम दो बार चर्चा करता हूँ मैं उनसे सेलिंग की तक्निकी पहलू के बारे में ज़्यादा बाते नहीं करता हमारे सेल्ज मेन जानते हैं कि कैसे बेचा जाता है क्योंकि हमारा प्रशिक्षन कारेकरम बहुत अच्छा है मेरी चर्चाओं का सिर्फ एक ही उदेश्य होता है उन्हें उत्साइद करना जिसे मैं गिरावट रोकने का नाम देता हूँ सुक्षम तक्निकों से मैं उन्हें बताता हूँ कि उन्हें कितनी संभावनाई है मैं उन्हें से हर एक को बताता हूँ कि हम उनके काम वैसा योकी सराना करते हैं मेरा विश्वास कीजी मेरे मित्र ने आगे कहा जब आप अपनी पतनी, बच्चों और घर के आराम दे जीवन से हर सब्ता तीन या चार दिनों तक दूर रहे तो अपने उच्छा को बढ़ाने के लिए आपको बहुत सारी प्रेड़ना की जरूरत होती है क्या आपकी चर्चाओं से लाब होता है? मैंने पूछा, बिल्कुल होता है देखिए, मुझे लगता है नजरिया और सिर्फ नजरिया ही वह तरीका है जिससे बिकरी को बढ़ाया जा सकता है और मंदी को रोका जा सकता है मैं परतियोगिता को नियंद्रित नहीं कर सकता मैं उन मेडिकल सेंटर्स के बजट को नियंद्रित नहीं कर सकता जिनें हम सामान बेशते हैं परन्तु मैं अपने करमचारियों के उच्छा पर बहुत अधिक प्रभाव डाल सकता हूँ और मैं उनके उच्छा को बढ़ाने के लिए बहुत मेहनत करता हूँ हर व्यक्ति सकारात्मक ध्यान चाता है अगर लोगों से मशीनों या बेजान वस्तूं की तरह वेवार किया जाए तो वे चिड़ जाते हैं लोगों के पास पतनिया, पती, बच्चे, शोंक, पालतु जानवर और समश्याई होती है किसी व्यक्ति के निजी मामले के बारे में उसे कुछ मिनिट का समय देना, एक तरह से उसकी तारिफ करना है मैं एक बहुत सफल सुपरवाईजर को जानता हूँ जो हर दिन अपने पंदरा करमचारियों में से हर एक के साथ दो या तीन मिनिट तक बात करते हैं उन्होंने मुझे बताया इसमें हर दिन 30 से 35 मिनिट का समय लगता है परंतु इससे सचमुच फाइदा होता है चुकि मैं उनमें रूची लेता हूँ इसलिए वे मेरा सम्मान करते हैं मेरे दोस्त ने आगे कहा अपने करमचारियों की व्यक्तिगत रूचियों और चिंताओं को जानना मेरे काम का सबसे मेतफून हिस्सा है मैंने कहा अधिकांस मैनेजर तो यही कहेंगे कि अपने करमचारियों की व्यक्तिगत चिंताओं से आपका कोई लेना देना नहीं होना चाहिए सुपर्वाइजर ने आगे कहा मैं जानता हूँ परंतु मैं आपको इस बात का प्रमान दे दूँ कि मेरा तरीका सच मुझ काम करता है मुझे जब सुपर्वाइजर बनाया गया उसके एक साल पहले बिमारी के कारण अनुपस्तिती की ओसत संख्या प्रती करमचारी 13 दिन थी मेरे पहले वर्स में अनुपस्तिती गटकर प्रती करमचारी सिर्फ 2 दिन रहे गई मुत्पादन बढ़ गया कमपनी छोड़कर दूसरी कमपनी में जाने वालों के संख्या कम हो गई और मेरे डिपार्टमेंट में दुर्गट नगांगडा आदर से है अपने करमचारीयों के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ना मेरे लिए बहुत फाइदे मन रहा है आखिर उनकी समश्याई मेरी समश्याई है क्योंकि उनकी परेशानी से मैं भी तो प्रवावित होता हूँ उच्साथ समतकार करता है उच्साई वैसकती है जो सेलिंग, स्पोर्ट्स और बिजनस में फर्क पैदा करती है उच्साई लोगों को विजेता की तरह मैसूस कराता है और उससे विजेता की तरह काम करवाता है जिस वज़े से वे विजेता बन जाते हैं उच्साग घर बेचता है रियल एस्टेट बेचने में 80% धन, 20% या उससे कम एजेंट कमाते हैं क्यों? क्या पांच में से एक एजेंट जो बाकी चार की समिलित कमाई से भी ज़्यादा धन कमाते हैं उन से ज़्यादा कुशल है ज़्यादा कड़ी मेहनत करता है बिजनस में अधिक सालों से है अधिक भग्य साली है नहीं रियल एस्टेट के सितारों में एक जोसिल अस्तात्व होता है उत्सा, वे जमीन के एक बेजान टुकडे में जीवन, सपने, आनंद और आउसर भर देते हैं, सफल रियल एस्टेट सेल्जमें शिर्फ जाइदाद नहीं दिखाते, वे उसमें उत्सा फूंग देते हैं, मेरियन ओ नामग महिला एक्जुटिव ने मुझे बताया कि उसने एक गर दूसरी बार दिखाई जाने पर क्यों खरीदा, जब दूसरी एजेंट ने उसे वही गर दुबारा दिखाया, मैं एक घर की तलास कर रही थी, क्योंकि मेरे पती और मैं यहां ट्रांसफर होकर आई थ मरियन ने बताया, एजेंट हर प्रोपर्टे के बारे में सारे तथ्या जानता था, वर्गफूट, मार्गरेज, कायबिवरन, टेक्स, यूटिलिटी खर्च और इसी तरह की दूसरी चीज़ें, उसके पास मेरे हर सवाल का तथ्यात्मक जवाव था, परंतो 18 मकान देखने क के बाद मुझे अपने लिए आदर्सगर नहीं मिला, इसलिए मैंने दूसरी रियल एस्टेट फर्म से मदद लेने का फैसला किया, दूसरी फर्म की एजेंट ने मुझसे दरजनों सवाल पूछने के बाद अपना काम शुरू किया, उसने मुझसे पूछा, इस से पहले कि म मैंने इस एजेंट को थोड़े विस्तार से बताया कि मुझे कैसा घर चाहिए, उसने अपनी फाइल नेटर टोली, अपने कम्प्यूटर में जानकरी खोजी और मुझसे कहा, हमारे पास एक घर है, जो आपकी जरूरतों के हिसाब से सचमुचादर्स है, आईए हम चल कर उस चुकी हूँ, और मुझे यह पसंद नहीं आया था, नई एजेंट ने जवाब दिया, इसके मालिक ने एक सब्ता पहले ही दूसरी फर्म के साथ अपना एगरिमेंट कैंसल किया है, मुझे विश्वास है कि इस प्रोपर्टी के बारे में कुछ खास बातें शायर आपको बत उसने अपनी बात अलग अंदाज में कही, घर, भगीचे और पडोस की हर विसेस्ता के बारे में उत्सा ही थी, क्या आप विस्तार से बताएंगी, मैंने पूछा, जैसे दोनों एजेंटों ने मुझे पताया कि घर में उर्जा की बचत की संभावना है, परन्तु दूसरी एजेंट ने मुझे बताया कि हम घर को गरम या ठंडा रखने में हर मैने 100 डालर की बचत कर सकते हैं, और फिर उसने कहा, 100 डालर परती माह इन दिनों बड़ी रकम नहीं लगती, परन्तों गर हर मैने 100 डालर को 20 साल की यहुदी के लिए 15% ब्याज पर निवेश कर दिया जा दूसरी एजेंट ने बगीचे के बारे मेरी कलपना शक्ति को भी जागरत किया। उसके पास योजना थी कि पेड़ कहां लगाए जाएं। और उसने मुझे वह जगे दिखाई जो पुराने फैशन के बगीचे के लिए बिलकुल सही हो सकती थी। मकान के दो कमरों में काफी म परमत की जुरूरत थी। परंतु एजेंट ने बताया कि यह भी एक कारण था जिसकी वज़े से वह प्रोपर्टी मुल्यवान थी। क्योंकि मैं इन कमरों को अपने मंचाई तरीके से दुवारा सजा सकती थी। जब मैंने पडोशियों के बारे में पूछा तो उसने दूसरी एजेंट ने हाई स्कूल का वरणन किया तो उसने यह नहीं कहा यह शेहर के सबसे अच्छे स्कूलों में से एक है। सभी रियल एस्टेट एजेंट आपसे यही बात कहते हैं। उसने मुझे स्कूल के कुछ विद्यार्थियों के बारे में बताया जो अब बहुत स खाने का उसर देने के लिए धन्यवाद। मैं इस गर की संभावना से सचमुश प्रेम खरती हूँ। फिर क्या हुआ? मैंने पूछा। मरियन ने जवाब दिया। 24 गंटे बाद हम उस गर के मलक बन गई। सबक। सिर्फ तथ्यों के सारे आप कोई चीज नहीं बेच जब तथ्यों को उसा पूर्ण कल्पना शक्ति के मादम से प्रस्तूत किया जाता है तबीक रहक हां कहते हैं। उसा मैच जिताता है। खेल की टिम में योग्यता, दक्ष्टा, आकार और अनुबों में कभी एक दूसरे से बहुत अलग हुआ करती थी। परन्तु अब ऐसा नहीं है। बेजबाल टीमों की ओसत उन्चाई में अब आम तोर पर एक दूसरे से एक इंच से भी कम का फरक होता है। ओसत वजन में सिर्फ तीन या च्यार पौंड का और अनुबों में सिर्फ एक या दो माँ का यही फुटबाल, बासकेटपाल, हाकी या किसी अन्या खे के बारे में सत्य है। आज परतियोगी टीमों के बीच अंतर्शाडिरिक नहीं बलकि भावनात्मक होता है। वही टीम सिखर पर पहुंचती है। जिसमें जीतने की सबसे प्रवलिच्छा और सबसे ज्यादा उच्छा होता है। एक फुटबाल कोज ने मुझे अपनी हाफ किसी को धमकी नहीं दी। मैंने सिर्फ उनसे इतना कहा कि अगर सामने वाली टीम अपने हाफ में हमसे 28 पॉइंट ज्यादा बना सकती है। तो हम दूसरे हाफ में 28 से भी ज्यादा पॉइंट बना सकते हैं। मैंने अपनी टीम को बताया कि वे सचमुष बहुत अच्छे खि खिल खिलना चाहिए। अंत में हम 33-28 से मैच जीत गई और यह दूसरी टीम के घरेलू मैदान पर हुआ। मैंने बीच में कहा हाँ पर इससे मेरे लिए विजय अधिक सुकद नहीं होती। कोच ने जवाब दिया। मैंने अपने खिलाडियों को यह सिखाया है कि वे भावन कि इनसान के बीतर से आता है। एक रिटेलर इतना ज़्यादा सफल क्यों है। वासिगटन डीसी में एक अगड़नी रिटेलर चेन के चेर्मेन ने मुझे अपनी सफलता का राज बताया। पारंपरिक द्रिष्टी से देखा जाए तो हम अपने परतियोगियों की तुलना म ज़्यादा फाइदेमन स्थिति में नहीं है। अगर हमारे पास अच्छी लोकेशन है तो उनके पास भी अच्छी लोकेशन है। हमारे और उनके ब्रांड भी काफी मिलते चुलते हैं। उनके स्टोर में 300 डालर खर्च करने पर ग्राग को लगबग उतनी ही मात्रा और हमारे पास सबसे लाप पहुंचाने वाले चीज है हमारे करमचारी। पर इस वरदा में हमारे जीत का का खरण ग्राग के साथ की यह जाने व विवार है कि हम अपने स्टोर में एसे खर्मचारी रखते हैं जो सेवा को पहले स्थान पर रखें। जो खुशी-खुशी और उ कर रहे हो हमारी निती है ग्रहाक की पूर्ण संतोस्टी को सबसे उपर रखो और इस निती का पालन हर विभाग में किया जाता है सेल्फ सर्विस तथा व्यक्तिकत सर्विस क्षेत्रों में डाइनिंग रूम में और पूरे स्टोर के लीज किये हुए डिपार्टमेंट में मैं यहां स्रेष्ट सेवा के लिए लगातार पूरुषकार देने की प्रमपरा है हमारे यहां प्रेणा दाइक बैठके होती है बहुत से करक्रम है जिनका लक्षे करमचारियों के मनोबल को उंचा रखना है परंतो हमारा प्रेणा दाइक करक्रम दरसल हमारे करमचारियों को च शवी जुटी रहती है मुझे यह बात इतनी दिल्चस्प लगी कि मैंने अपने मित्र से इसे थोड़े विस्तार से बताने को कहा देखिए उसने आगे कहा हमारे करमचारियों को अच्छे स्वास्ते संतोष जनग रोजगार इतियास आपरादिक रिकार्ड नय होना और अच् चाहता है या वह हमारे यहां नोकरी चाहता है हम कार्पृड वैलफेर में विस्वास नहीं करते ही इससे आपका क्या मतलब है मैंने पूचा मेरे मितर ने कहा वेलफेर दो तरह का होता है ज़ादा तर लोग सिर्फ पबलिक या गवर्णेंट वेलफेर के बारे में ही सोसते हैं परन्तु एक और तरhopल वेलफेर होता है जिसे प्राइवेट या कॉर्परेट वेलफेर कहा जाता है अगर सारे आंकड़े कठे किये जाएं तो कॉर्परेट वेलफेर लोगों को कुछ नए करने या बहुत कम काम करने के लिए तनकवा देना हमारी अर्थ व्यवस्ता के पबलिक वेलफेर पर भारी पड़ेगा और निश्चित रूप से इससे कमपनी को बहुत गाटा होता है कॉर्परेट वेलफेर का मतलब है लोगों को सिर्फ काम करने की परकिरिया से गुजरने के लिए तनकवा देना चाहे उन्होंने सचमुच काम किया हो या ने किया हो हम बहुत कोशिज करते हैं कि यह से लोगों को अपने यहां काम पर ने रखें जो शत्परतिसद से कम प्रियास करें हम अपने आवित कों का मुल्यांगन कई बिंदों पर करते हैं जैसे हमारे साथ काम करने की इच्छा, टीम का खिलाड़ी होने की योग्यता उच्छा ही तथा जिन्दा दिल लोगों की तरह बात करना, मुस्कुराना, व्यवार करना और चलना हमारे यहां करमचारी चायनवी बाग एक परिक्षा लेता है जिसे मैं उच्छा परिक्षन कहता हूँ चर्चा में वे इस तरह के सवालों के जवाब खोचते हैं क्या आवे दक टीम का खिलाडी बन पाएगा मेरे मित्र ने आगे कहा ग्राहक मुर्दा लोगों के साथ बिजनस करना पसंद नहीं करते मैं मानता हूँ कि शोपिंग करना अमेरिका का सबसे बड़ा मनोरंजन है अगर लोगों को हमारे यहां शोपिंग करने में मज़ा नहीं आएगा तो वे कोई दूसरा स्टोर खोज लेंगे जहां पैसे दे कर सामान खरीदने में उन्हें ज़्यादा मज़ा आई अटलांटा में अधिकाश शेरों तक हावाई यात्रा के लिए बहुत सी एरलाइन जोंके विकल्प हैं इसके बावजूत मेरा ट्रेवल एजेंट हमेशा एक ही एरलाइन से मेरा टिकेट खरीदता है चाहे इसकी वज़े से मुझे एक या दो गंटे की देर हो जाई क्यों? दूसरी एरलाइन भी उसी तरह के उपकरणों के सारे उड़ती है मेरी प्रिये एरलाइन के बराबर शैरों तक ही यात्रा करवाती है और उनी सुरक्षामानकों को पूरा करती है फिर मैं एक एरलाइन से यात्रा करने पर ही जोर क्यों देता हूँ और दूसरी की उपेक्षा क्यों करता हूँ तीन सब्दों में इसका कारण है करमचारियों का उत्सा मेरी प्रिय एरलाइन के करमचारी दूसरी एरलाइन के करमचारियों की तुलना में ज्यादा उत्सा ही है चेक-इन काउंटर से लेकर दरवाजे और हवाई जाज के भीतर तक मुस्कुराहट और गरम जोशी से किया गया अभी वादन बहुत अच्छी सेवात अथा पाई लेटों दोबरा की गई दोस्ता ना गुडबाई जैसे छोटी-छोटी दिखने वाली चीजें फर्क पैदा कर देती है उच्छा पूर्ण प्रोफेसनलिजम की वज़े से डेल्टा लाकों लोगों की सबसे प्रिया एरलाइन बनी हुई है और उच्छा के लिए डेल्टा को कितना खर्च करना पड़ता है एक भी पैसा नहीं बलकि इससे कंपनी के पास पैसा आता है कोई भी कंपनी पैसे खर्च किये भीना बहुत बड़ा परतियोगी लाब हासिल कर सकती है लोग सिर्फ सामान नहीं खरीदते वे सामान के साथ उस्षा भी चाते हैं अपने काम में विश्वास करें उस्षा अपने आप आ जाएगा जब हमारे मन में पूरा विश्वास होता है कि हम जो कर रहे हैं वह सही है तो उस्षा या भावनात्मक जुड़ाव अपने आप आ जाता है स्रेष्ट पादरी, राजनिता, डॉक्टर और बिजनसमेनों को यह विश्वास होता है कि उनका काम बेहद मैतवपूर्ण है और उन्हें किया ही जाना चाहिए यही कारण है कि वे हमेशा उत्साही नजराते हैं परन्तु अगर हम जानते हो कि हम जो कर रहे हैं वह गलत है तो हम उसे लेकर उत्साही नहीं हो सकते हम में से ज़्यादातर लोग मादक द्रव्य बेचने के बारे में कभी उत्साही नहीं बन सकते क्योंकि हमारी अंतरात्मा हमें चेताती है कि दूसरों के शरीर को नुकसान पहुंचाना और उनके मस्तिस को दूसित करना गलत है हमारी अंतरात्मा हमारे शरीर से कभी जूट नहीं बोलती हम किसी व्यक्ति, वस्तू या विचार के बारे में सच्मुच कैसा महसूस करते हैं यह हमारी आंखों, हाथ मिलाने, आवाज और हाव बाव से प्रकट हो जाता है एक सफला विनेता ने मुझे बताया कि इसे इतनी सारी फिल्मों में रोल के आफर मिलते हैं जिन में से ज्यादातर उसे ठुकराना पड़ते हैं उसने मुझे यह भी बताया कि उसके आमदनी बहुत ज़्यादा क्यों है जबकि अधिकांस अविनेतां को काम के लाले पड़े हैं उसने इसका कारण बताते हुए कहा अधिकांस अविनेता सिर्फ अविने करते हैं आम अविनेता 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 का अविनेत करता है नाटक करता है, नकल करता है वहे अपनी अविनेता में पूरी तरह डूपता नहीं है मैं जिस अविनेता को निवाता हूं उस पर इतनी गहराई से ध्याने का करता हूँ कि मैं वही व्यक्ति बन जाता हूँ सबसे अच्छा आविने किसी इंसान जैसा होने का आविने करना नहीं है बलकि वह इंसान बनना है जब मेरी भूमिका के विक्तित्यों को मैं अपना विक्तित्यों बना लेता हूँ तो मेरे हाव भाव, मेरा सोभाव, आवाज, टाइमिंग, मेरा पूरा अस्तित्यों उस भूमिका में होता है अब उसने आगे कहा किसी भूमिका का विशलेशन करते समय अगर मुझे लगता है मैं उस भूमिका के विक्तितों के बीतर प्रवेश नहीं कर सकता तो मैं उसे ऐस विकार कर देता हूँ लोग समझ जाते हैं कि आप कब दोका दे रहे हैं दोके बाज हमेशा दोके बाज की तरहे दिखता है महान अविनेता बनने के लिए आप में विश्वस्नियता होना चाहिए आप को यह विश्वास होना चाहिए कि आप ही वह वेक्ति हैं जिसकी भूमिका आप निभा रहे हैं एक सेल्जमेन ने मुझे बताया, मैं उस प्रडेक्ट को बेचने से साफ इंकार कर देता हूँ, जिसके बारे में मुझे यह विश्वास नहीं होता, कि वह ग्राकों के लिए सही है। अगर मैं यह नहीं सोचता, कि वह उनके लिए अच्छा है, तो उन्हें इस बात का एसास हो जाएगा, कि मैं क्या सोचता हूँ, और इस से मेरी विश्वास नहीं तक खतम हो जाएगी, मैं सिर्फ वही प्रडेक्ट बेचता हूँ, जिसके बारे में मैं उससा ही हो सकता हूँ, एक वकील ने कहा, जब मेरा विश्वास होता है, कि मेरा मुवकील निर्दोस है, तो मैं अदालत में ज्यादा अच्छी तरह से मुक्दमा लड़ता हूँ, इसा तब नहीं होता, जब मुझे लगे कि मेरा मुवकील दोसी हो सकता है, जूरी हमेसा जान जाती है, कि मैं अपन विश्वास का बाई प्रडेक्ट या परिणाम होता है सफल लोग जानते हैं कि अंतरात्मा से मार्क डर्शन लेने में ही समझदारी है अपनी बातों में उच्छा वरे जब आप बोलते हैं तो आपके कहे गए शब्द मैत्वपूर्ण होते हैं परंतो आपके शब्दों से भी अधिक मैत्वपूर्ण है आपका लहजा आप कह सकते हैं गुड मॉनिंग आप आज बहुत अच्छे दिख रहे हैं परंतो सामने वाला इन शब्दों का इन में से कोई भी मतलब निकाल सकता है यह वैक्टिप सचमुच मेरी परवा करता है और सोँचता है कि मैं शांदार दिख रहा हूं से लेकर यह मतलब तक यह आदमी जो कह रहा है दरसल उसका मतलब यह नहीं है वह दरसल सोँचता है कि मैं बेयानक दिख रहा हूं कुछ वाक्यांसों के साथ परियोग करके देखिए कि आप कितने अलग-अलग भाव पर सूथ कर सकते हैं आप कैसे हैं मुझे आपसे मिलकल खुशी हुई और मैं आपके नई कार को पसंद करता हूँ जैसे वाक्य मित्तरता, कटूता, इर्शा या आनंद व्यक्त करने के लिए कहे जा सकते हैं समस्त मानुविय भाव द्वनी के माद्यम से व्यक्त होते हैं संगीत का अध्यन करने वाले जानते हैं कि द्वनिया प्रेम, रोमांच, कोमलता, दुख और कई अन्य भावनों को व्यक्त कर सकती है तता संगीतकार इनके मद्यम से ऐसा ही करते हैं अगर आपके पास कोई कुटा या बिली है तो आप उसकी आवाज सुनकर जान सकते हैं कि उसे कैसा अनुवव हो रहा है और अपना पहला शब्द बोलने से महीनों पहले ही बच्चा स्वस्च रूप से बता देता है कि वह आपके बारे में बोजन के बारे में और अपने आसपास की चीजों के बारे में कैसा महसूस करता है अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलें जो आपकी बासाने बोल पाता हो तो आप इसके बावचुद उन बावनाओं को समझ जाएने जो वहवे अक्तियाब तक पहुंचाना चाहता है शब्द नहीं बलकि द्वहनी मूलग उत्षंदेश होता है संप्रेशन के दोरान द्वहनी को अक्सर नजर अंदाज कर दिया जाता है बच्चों को यह तो चिखाया जाता है कि शब्दों को सही बोलना चाहिए परंतु उन्हें यह नहीं सिखाया जाता कि शब्दों को उत्षा पूरवक बोलना चाहिए जब आप बोलें तो इन दो उत्षा वर्दक सादनों का इस्तेमाल करें याद रखें, दोस्त बनाने के लिए दोस्त बने, खुद को याद दिलाएं, मैं इस आदमी को पसंद करता हूँ एसा करने पर आपकी आवाज का स्वार अपने आप उस गरम जोशी को परदर्शित करेगा, जो आप उस तक पहुंचाना चाते हैं उसा के साथ बोलें, दरड और उसाई द्वहनी निकालें, कोई भी मुर्दा लोगों के साथ बातें करना पसंद नहीं करता, अपनी आवाज को जिन्दा दिल बनाई, टेलिफोन पर उसा किस तरह पर दर्शित करें, आमने सामने की चर्चा के बाद, टेलिफोन लोगों से चर रहे गया है, एक दोस्त ने मजाक में मुझे बताया, कि हम जितनी बूरी तरह से टेलिफोन का उप्योग करते हैं, उतने ही बूरी तरह से, अगर हम कार चलाने लगें, तो कोई भी जिन्दा नहीं बचेगा, पिक्चर फोन टेकनोलोजी 25 सालों से है, परंतो टेलिफोन के म जो हमें फोन कर रहा है, वह हमें भावनात्मक रूप से उतनी ही सपश्टा से देख सकता है, मनोवै टेबल पर हमारे सामने ही पैठे हो, पहला, जब आप फोन का जवाब दें, तो इन आसान वे प्रोफेशनल चार कदम की फार्मूले का अनुसरन करें, एक, सामने वाले व इलसन कमपनी, तीन, अपना परिचे दें, टेट ब्राउन बोल रहा हूँ, चार, सहयोग परदान करें, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ, इसमें अधिक से अधिक पांच सेकंड या एक मिनट का आठ परतिसद समय लगता है, दूसरा, बोलते समय मुस्कुराइं, मुस्क आप सच्ची मुस्कुराट लाते हैं, अपने चेहरे पर यह सच्ची अभी व्यक्ति लाते हैं, कि मुझे आप से बातें करने में खुशी है, तो आपके मन में गुसा या डर नहीं हो सकता, और आप कोई नकारात्मक बहुएक्द नहीं कर सकते, और जिस से आप बात कर रहे वहे आपकी बातों को मन लगा कर सुनेगा जब आप सकारात्मक और आतम विश्वासी अंदाज में बोलते हैं तो सामने वाले को लगता है कि वहे किसी अच्छे व्यक्ति से बात कर रहा है तीसरा, फोन पर धीमे बोले उतनी ही धीमी गती से बोले जैसे सामने वाले वक्ति आपके सामने बैठा हो सामन्य चर्चा की गती से बहुत अच्छा आसर पड़ता है जिस तरह भीड भरे राजमार्क पर तेज गाड़ी चलाने वाले ऐसे एकसिडेंट कर बैठते हैं जिन में बंपर टकराने की वज़े से गती धिमी हो जाती है उसी तरह फोन पर तेज गती से बात करने से समय वरवाद होता है क्योंकि आपको अपनी बात कई बार दोराना पड़ती है ज्यादा तेज गती से बोलने का परेणाम यह भी हो सकता है कि रिशेपनिस्ट आपकी बात गलत व्यक्ती या डिपार्टमेंट से करवा दे मैं कई फोन काल्स का जवाब देता हूँ और मेरा अनुमान है कि मेरी यादी काल्स में रिशेपनिस्ट इतनी बूरी तरह जवाब देती है कि मैं उसकी कंपनी का नाम ठीक से नहीं सुन पाता वह अपनी कंपनी का नाम इतनी तेजी से बोलती है जैसे किसी ओडियो टेप को समान्य से तीन गुनार अफ्तार में चलाया जा रहा हूँ इस बात का ध्यान रखें फोन पर तेज गती से बात करने से आतम विश्वास की कमी और ऐसुरक्षा का संकेत मिलता है धीरे बोलना समान्य चर्चा की गती यह बताती है मुझ में आतम विश्वास है मैं नियंतर्ण में हूँ परंतु मैं किस तरह उन घटिया लोगों से निप्टूं जो मुझे फोन करते हैं शिकायत करने वाले लोग फोन पर अक्सर कहते हैं आपने जो बिल भेजा है उसमें जरूर कोई गलती है आपने मुझे ऐसी चीज भेज दी है जिसका मैंने ओरर नहीं दिया था जिमी स्कूल में बुरी तरह विचले तोकर घर लोटा और यह अमुक अमुक की गलती है और आपने मेरे घर के सामने का कचरा नहीं उठाया दो बातें पहली बात दरसल कोई आदमी गटिया नहीं होता जो व्यक्ति आपको शिकायत करने के लिए फोन कर रहा है आप सिर्फ बली का बकरा है खुद को मनवय गयनिक की तरह आदमाने जो किसी के गुसे का निसाना बनकर उसकी मदद कर रहा है शिकायतों को दिल पर ने ले एग्जिकुटिव के लिए ध्यान रखने वाली बात अपनी कंबनी में आने वाली कॉल्स की निगरानी करें मैं एक एरलाइन को जानता हूँ जो रिजर्वेशन के लिए आने वाली सभी कॉल्स के एक प्रतिश्यत की निगरानी करती है जिसका लक्ष जासुसी करना नहीं बलकि अपने परशिक्षन कारिक्रम में सुधार के कदम उठाना है होटलों, कार रेंटल कंपनियों, डिपार्टमेंटल स्टोरों, सरकारी एजिंसियों और टेली फोन के बड़े प्रियोक करताओं के मैनेजर इस बात से बहुत अधिक लाब उठा सकते हैं बसरते वे कुछ फोन काल्स का सेंपल टेप करवा ले, ताकि वे यह सुनिस्चित कर सकें कि लोगों को सिष्ट वे कुसल सेवा ही मिले धन कमाने की इच्छा रखने वाली कोई भी कमपनी अपने बाहरी सेल्ज परते निदियों को मूर्खों की तरह कपड़े नहीं पहनने देगी उन मेंसे कच्रे की तरह बद्बू नहीं आने देगी और ग्राकों को अपनानित नहीं करने देगी परन्तु कई कंपनियों में एसे लोग फोन का जवाव देते हैं जो मूर्खों की तरह बोलते हैं उनकी आवाज कचरे की तरह लगती है और उन्हें अपमानित वै आतंकित करने का पुरुसकर मिलना चाहिए टेलिफोन का उप्योग करने वाले लोग सेल्स टीम का हिस्सा होते हैं फोन का प्रियोग करने वाला हर आदमी चाहिए वैचो की दार हो या कंपनी का प्रेजडिन्ट कंपनी की चवी बनाता है हर बिजनस कुछने कुछ बेचने के लिए स्थाविद किया जाता है और कुछ बेचना तब ज़्यादा असान होता है जब फोन पर इस तरह की छवी बनती है हम आपको पसंद करते हैं हमें खुशी है कि आपने फोन किया हम आपकी मदद करना चाहते हैं उच्छा के चम्तकार देखने के लिए यह है याद रखें। पहला, उच्छा आपका मनोवेगेनिक इगनिशन सिस्टम है। लोग अपने उच्छा को बढ़ाने की योगेता के अनुपात में ही सफल होते हैं। दूसरा, उच्छा सेलिंग, बिजनस, खेलों और परिवार को पालने में चम्तकार करता है। सफलता और उच्छा साथ साथ चलते हैं। तीसरा, अपने काम में विश्वास करें और उच्छा अपने आप आ जाएगा। अगर आपको यह विश्वास नहीं है, कि कोई काम सही है, तो वह काम ने करें। चोथा, अपनी बातों में उच्छा बरें। आप जो शब्द कहते हैं, उससे ज़्यादा में तो कून है आपकी आवाज, आपकी आवाज में जोस बरें। अपनी आवाज को कहने दें, मुझे आपसे बात करके खुशी हुई। पांचवाँ, मुस्कुरा कर उच्छा पैदा करें। याद रखें, जब आप मुस्कुराते हैं, तो आप नाराज, निराश या चिंतित नहीं रह सकते। और जब आप मुस्कुराते हैं, तो दूसरे लोग आपको पसंद भी करते हैं। छठा, ग्यान से उच्छा पैदा होता है। आप किसी चीज के बारे में जितना ज्यादा जानेंगे, आप उतने ही ज्यादा उच्छा ही होंगे। साथवा, दूसरे लोगों को उच्छाई अनुबव कराएं। इससे आप और ज़्यादा उच्छाईत होते हैं। धन्यवाद। आईए चलते हैं अध्याए आठ की तरब, जो है लक्षे पाने के लिए दूसरों की आतम रूची जगाईं। सफल सोच का सफल जादू अध्याए आठ लक्षे पाने के लिए दूसरों की आतम रूची जगाईं। हाली में दो सप्ता तक एक टेलिविजन चैनल ने आंतों के कैंसर पर जनित में विज्यापन दिया। इस टीवी चैनल ने स्थानिय दवा कंपनी और हस्पताल के सायोग से डाक दवारा मूफ्त परीक्षन की विवस्था की। ताकि यह पता लगाया जा सके क्या किसी व्यक्ति में आंतों के कैंसर के लक्षन है। आस्चर जनक तथ्य यह है। एक लाग से ज्यादा लोग दवाई की दुकानों तक गई, टेस्ट किट खरीदी और अपने मल के नमुने डाक द्वारा सायोगी अस्पताल में भिजवाई। इसी दोरान टीवी पर इतनी बार विज्यापन किये गई कि लोग रेड क्रोस में चंदा दें। कितने लोगों ने चंदा दिया या इसका बादा किया सिर्फ 97 ने आतम रूची का आग्रह समुदाइक रूची के आग्रह से 1000 गुना ज्यादा शक्ति साली साबित हुआ। लोग दूसरों की जरूरतों के बारे में सोचते हैं परन्तु अपनी खुद की जरूरतों के कारणवे कारिया करने के लिए प्रेरित होते हैं। मानिवे सवबाव का एक नियम ऐसा है जिसे नजर अंदाज नहीं किया जा सकता। यह सीधा सा नियम है। लोग मूल रूप से स्वेय में, अपने परिवार के सदश्य में, अपनी नोकरी में, अपनी दौलत में और अपनी बलाई में दिल्चस भी लेते हैं। दूसरों की बलाई में रूची स्वेय की बलाई में रूची के बाद दूसरे स्थान पर आती है। समझदार विग्यापन करता आतम रूची के नियम की तरफ पूरा ध्यान देते हैं। देखें कि किस तरह उनके संदेश आप से या आपके परिजनों से यह वाइदा करते हैं कि आपको अधिक आराम, अधिक सुरक्षा, अधिक प्रतिष्टा, अधिक सेहत, अधिक आनंद, अ अधिक आकरशक शरीर या इसी तरह के अन्यलाब प्रापत होंगे। ये विग्यापन्दाता आपको यह नहीं बताते हमारे प्रडेक्ट खरीदो ताकि हम ज़्यादा पैसे कमा सकें। सफलता की कुंजी यह है कि दूसरों की रूचियों को पहले स्थान पर रखा जाए और अपनी रूचियों को दूसरे स्थान पर अपने लक्षय पर नजर गड़ाई रहें आप दूसरे लोगों को प्रभावित करना चाहते हैं ताकि वे आपसे खरीदें आपको अपना सायोग दें आपके नजरिये का समर्थन करें आपके लिए जाना कड़ी मेनत करें आपसे प्रेम करें आपको पैसे उधार दें या किसी और तरीके से आपकी मदद करें अब अपने लक्षय को दिमाग में रखते हुए यह भी याद रखें कि लोग आत्मरूची की वज़ए से प्रेरित होते हैं उधारन के तोर पर लोग आपसे सामान इसलिए नहीं खरीदते ता इसमें मेरे लिए क्या है? मैं इस प्रोडेक्ट को दुवारा बेच कर कितना कमा सकता हूँ? मुझे ठीक ठीक कितना फाइदा होगा? मुझे ज़्यादा कड़ी मेहनत क्यों करना चाहिए? मेरे अतिरिक्ट प्रियास की बज़े से मुझे क्या पुरुसकार मिलेगा? मान लि कि दूसरे व्यक्ति की मदद से आपको कितना लाब होगा? आपको जिस लाब की आशा है वह मैत्वपूर्ण नहीं है. अपनी सारी शक्ति को उन लाबों पर केंद्रित करें जो सामने वाले व्यक्ति को मिलेंगे. दूसरों की सेवा को पहले स्थान पर रखें. धन, प्रमो पूसकार मिलेंगे. जो व्यापारी सफल होते हैं, वे लगातार पूछते हैं, मैं किस तरह अपने ग्राकों की इच्छा हूं, जरूरतों और आकांक्षाओं को सबसे अच्छी तरह पूरा कर सकता हूं? जो व्यापारी ऐस सफल होते हैं, वे हमेसा पूछते हैं, मैं किस त पर द्याने कागर करते हैं, मेरा प्रोडेक्ट किस तरह मेरे ग्राहक की मदद करेगा, उन्हें कितना कमिशन मिलेगा, यह हमेसा दूसरे स्थान पर रहेगा, प्रभावी मैनेजर कंपनी की नीतियों को करमचारियों के लिए लावदाइक बताते हैं, खुद के लिए नहीं, जो डोक्टर मरीजों की सेवा को पहले स्थान पर रखते हैं, चाहे इसके कारण उन्हें कितना ही त्याक करना पड़े, उनका काम इतना फैल जाता है कि हम दंग रहे जाते हैं, आतम रूची के नियम का सहरा लेकर लाव कमाने के तीन आसान तरीके हैं, लोगों को उनके ना रीगन वारतालाप के लिहाद से सबसे महान राश्ट्रपती थे और इसके कारण सपस्ट हैं, वे सदीयोई आवाज में धीमे धीमे बोलते थे, जिससे बात करते थे, उसकी तरफ सीधे देखते थे, दवाओ में भी शान्त रहते थे और आसानी से समझ में आने वाले आसान सब्दों का इस्तेमाल करते थे, रीगन जनता के साथ व्यवार करते समय कई सुक्षम परंतु परवावी तकनिकों का परियोग करते थे, प्रेस वारता किसी भी राश्ट्रपती के लिए बहुत कटिन चुनोती होती है, परंतु मैतपूर्ण बात यह हैं कि सवालों को स्व अच्छे संबंद बनाने में सहायक होता है, क्यों? क्योंकि लोग तब अधिक सहयोग करते हैं जब उन्हें उनके नाम से बुलाया जाए, नाम से बुलाया जाना गंबीरता और गहराई से की गई परसंसा है, यह सामने वाले को बताता है, आप मेरे लिए मेतपूर्ण है, ह क्योंकि यह उनकी सबसे बड़ी संपत्ती है, इसलिए उन्हें व्यक्तिकत्ता का एहसास हासिल होता है, अनुठे होने की भावना, क्या आप जानते हैं मैं कौन हूँ? आतमरूची का नियम, अपनी पैचान की जबरदस्त लालसा, कई तरीकों से अभी व्यक्त होती है, हाल कितना ज़्यादा मैतवपून था, कालेज परसासकों के समू के समख्ष, बासन देने के बाद, जब मैं सूप चिंतकों से पीदा ले रहा था, तो लगबग सतर साल की एक मैला वहीं पर रुकी रही, यह सपष्ट था, कि वे मुझसे सबसे अंत में बात करना चाती थी, अं मैं समरती विशे सगे नहीं हूँ, परंतो इस मामले में मुझे याद था, जाहीर है, मैंने कहा, आप डाक्टर एस पेग हैं, ततकाल उसके चेरे पर चमका गई, वे खुश थी, क्योंकि मुझे उसका नाम दस साल बात भी याद रहा, वे एक मनोवैग्यनिक थी, यानि तो मैंने उन्हें दुबरा अस्वस्त कर दिया, मेरे नाम लेने का प्रभाव यह हुआ, आप इतनी मैत्वकून हैं कि दस साल पहले पांच मिनट की चर्चा के बाद भी आप मुझे याद हैं, आपने मुझे प्रभावित किया था, जब हमने विदा ली, तो उन्होंने मु शक्ता को प्रकट किया, उन्होंने मुझे से पूछा, क्या आपने मुझे पैचाना, वे भी यह विश्वास करना चाहती थी, कि वे इतनी मैत्वकून थी, कि उन्होंने मेरे मस्तिस्क पर अमिट चाप छोड़ी है, इस मामले में मुझे अपने दिमाग में आई, पहले किया था, क्योंकि मुझे उनका नाम याद नहीं था, एक और भाजन के दोरान, लगवख 50 साल का एक आदमी मंच पर आया, और उसने यह कहते हुए शुरुआत की, मैं शर्त लगा सकता हूं, कि आपको मेरा नाम याद नहीं होगा, कम से कम इस आदमी ने मुझे यह कहने का चाते हैं, उनका नाम उनकी पदवी है, याद रखें, याद रखे जाने की आवशकता हैं की सबसे बड़ी आवशकता है, इसलिए किसी का नाम याद रखने के लिए विशेस परियास करें, आपको क्या लगता है, आप किस की ज़्यादा मदद करेंगी, उस व्यक्ति की जो कहता है महिला क्या आप मेरी मदद करेंगे महान विश्वासोत्पादक लेंड्स जंसन ने नाम याद रखने का अभ्यास किया और लेंडस जांसन्स आधुनिक कि युक के सरवादिक विश्वासोत पादक राष्टपती थे किसी अधिनियम को संसद में पारित करवाने के लिए विरोधी पक्षों को एक जुट करने में वे बहुत जादा सफल थे राष्टपती जानसन मानुए सबंदों के इतने कुशल इंजिनियर क्यों थे इसलिए क्योंकि उन्होंने इस पर मेहनत की थी पैनेडी के बाद राष्टपती बनने के काफी पहले ही उन्होंने अपने दस सिदांत विक्सित कर लिये थे और उन पर काम करना शुरू कर दिया था ताकि वे लोगों के साथ व्यवार करने में जादा सफल हो सकें राष्टपती जंशन का लोगों को पर्रबावित करने का तरीका निक आगे बता रहा हूं ध्यान दे कि उन्होंने अपना पहला सिदांत यह बनाया था लोगों का नाम याद रखना सिखें पहला लोगों का नाम याद रखना सिखें इस बारे में ऐयोग्यता यह दर्सा सकती है कि दूसरों में आपकी प्रयाप्त रूची नहीं है दूसरा, आराम देव व्यक्ति बने ताकि आपके साथ रहने में किसी व्यक्ति को तनाव का अनुबव ने हो, पुराने जूते या पुराने हैट की तरह के इनसान बने तीसरा, शांत और निश्चिन्त बनने का गुण विक्सित करें, ताकि गटनाई आपको परेशान ने कर सके चोथा, एहंकारी ने बने, इस तरह की छवी ने बनाई, जैसे आपको सब पता हो पांचवा, रोचक बनने का गुण विक्सित करें, ताकि लोगों को आपके साथ रहने में अच्छा लगे छठा, अपने व्यक्तित्तों के खुर्दरे तत्वों को बाहर निकालने के बारे में अध्यन करें साथवा, किसी पुरानी या अभी की गल्थ फेमी को दूर करने का सच्चा परियास करें, अपनी शिकाइतों को नाली में बहा दें आठवा, लोगों को पसंद करने का अभ्यास करें, जब तक कि आप सच्मुच ऐसा करना ने सिख जाएं नुवा, किसी की उपलब्दी पर बदाई देने का कोई अफसर ने छोड़ें, ने ही दुख या निराशा में सानुबुती व्यक्त करने का अफसर चाने दें दस्वा, अगर आप लोगों को बहावनात्मक शक्ती देंगे, तो वे आपको सच्चा सनय करेंगे लोगों का सहयोग असिल करने के लिए उनके नाम से उने बुलाने के पांच मार्क दर्सक सिधान्त ये है पहला, सामने वाले के नाम का सही उचारन करें किसी वेक्ति को सबसे ज़्यादा बुरा इस बात से लगता है कि उसके नाम का उचारन सही ने हो वैसे यह हमेशा आसान नहीं होता कि किसी वेक्ति के नाम का उचारन उसी तरह से हो जिस तरह वैव से सुनना चाता हो हम ऐसी संसकर्ति में रह रहे हैं जहां कई राष्टियताओं के लोग रहते हैं इसलिए जब आप किसी ऐसे वेक्ति से मिलें जिसके नाम के उचारण के बारे में आपको दूइदा हो तो आप इस तरह की बात कहीं आपका नाम औरों से हटकर है क्या मैं इसका सही उचारण कर रहा हूँ आम तोर पर सामने वाला ततकाल अपना नाम दोरा देगा ताकि आप सुन सकें कि वहे अपने नाम का उचारण किस तरह चाता है फिर उस व्यक्ति के नाम को अपने दिमाग में उतारने के लिए अगले कुछ मिनिटों की चर्चा में इसका कई बार उचारण करें दूसरा चर्चा में सामने वाले के नाम का अक्सर प्रियोग करें यह करके आप उस नाम को अपनी यादास्त में स्थाई बना लेते हैं और सामने वाले व्यक्ति का ध्यान भी आकर सित करेंगे लिखित संदेसों में भी किसी व्यक्ति के नाम का प्रियोग बार बार करें आधुनी कम्प्यूटर के सोजनने से किसी व्यक्ति का नाम आसानी से पत्र में डाला जा सकता है यह रहा एक आज चले जनक तथे जो कमपनिया डारेक्ट मेल के सामान बेचती है उन्होंने यह सीख लिया है जब लोगों को पत्र मिलता है तो हलांकि वे जानते हैं कि उनका नाम मशिनी तरीके से डाला गया है परंदो इसके बावजूद डियर सर या डियर मैडम के प्रियोग की तुलना में बहतर परतिक्रिया मिलती है तीसरा, संक्षिप्त नाम का प्रियोग तभी करें जब आप यह जानते हो कि सामने वाला उसे पसंद करता है मैंने यह सबक कई साल पहले मुश्किल तरीके से सीखा मैंने जेम्स क्रे नाम के एक वेक्ती के सामने सेल्स कोल की मैंने ततकाल उसे जिम नाम से बुलाना शुरू किया जब इंट्रिव्यू आगे बढ़ा तो मैं समझ गया कि मुझसे कहीं कोई गड़बड हो गई थी मैं जिस सेवा को बेच रहा था जिम को उसकी अफशकता थी कीमत वे बाकी चीजें भी सही थी परन्तु मैं समान नहीं बेच पाया बाद में मुझे पता चला कि मैं ऐस अफ़ल क्यों हुआ था जिम इस बात से चिड़ता था कि उसे जिम कहा जाए उसे इस बात पर ऐसा दानगरो था कि उसका नाम बाईवल के सेंट जेम्स पर रखा गया था जेम्स ने एक बार मेरे एक दोस्त से कहा था कि कोई भी सेंट जेम्स को सेंट जिम कहकर नहीं पुकारता यह रहा एक सुजाओ विलियम को विलियम कहें एलिजाबेत को एलिजाबेत, पीटर को पीटर और रेवेका को रेवेका अगर वे लोग चाते होंगे कि उन्हें बिल, लीज, पीट या बेकी कहकर बुलाया जाए तो वे आपको बता देंगे करपिया मुझे बिल कहें या जो भी संक्षित नाम उन्हें पसंद हो कभी भी किसी व्यक्ति को संक्षित नाम से ने मुलाएं जब तक कि वह आप से ऐसा करने के लिए सपश्ट रूप से ने कहँ दे चोथा, जब तक परिचेस थापित ने हो जाए तब तक किसी व्यक्ति के अंतिम नाम का ही प्रियोग करें इसमें कोई शक नहीं कि आप उन अजनवियों की टेलिफोन काल से चिड़ जाते होंगे जो आपको तदकाल आपके पहले नाम से बुलाने लगते हैं जब तक सामने वाला आपको उसके नाम के पहले हिस्से से सम्मोधित करने को ने कही तब तक उसके सरनेम का ही प्रियोग करें इससे यह पता चलता है कि आप सौमेदनशील है क्योंकि पहला व्यक्ति इस से चिड़ सकता है दूसरा उसे लग सकता है कि आप उस पर चड़ाई कर रहे हैं और तीसरा अजनबियों के साथ नाम के पहले हिसे का प्रियोग नए तो प्रोफेशनल है नए ही बिजनस के लिए अच्छा है याद रखें जबरन अपनापन जताने से लोग चिड़ जाते हैं पांचवाँ सामने वाले के नाम की सही स्पेलिंग लिखें जिस तरह किसी व्यक्ति के एक खान अपने नाम के गलत उचारन को एच्छविकार कर देते हैं उसी तरह किसी व्यक्ति की आँख ततकाल अपने नाम की गलत स्पेलिंग को पकड़ लेती है आज हमें जो अधिकांश डाक मिलती है वह व्यक्तिकत लगती है परन्तु होती नहीं है स्मार्ट कंपनिया यह सुनिश्चित कर लेती हैं कि जो लोग कंप्यूटर में नाम डालते हैं वे सही स्पेलिंग लिखें आपको कैसा मैसूस होगा अगर आपको एसी चिठी मिले जिसमें आपके नाम की स्पेलिंग गलत लिखी हो आप खुद से शायद यह कहेंगे अगर कंपनिय इतनी लापरवा है कि यह मेरे नाम की गलत स्पेलिंग लिखती है तो इस बात की संभावना है कि यह अपने सामान की गुणवत्ता इसकी कीमतों या डिलिवरी के बारे में भी इतनी ही लापरवा होगी ओफिस के अंदर होने वाले पत्राचार में तो यह और भी अधिक विद्वनसक होता है इससे यह लगता है जैसे जान बूज कर लापरवाई की गई है सामने वाले इंसान को मैं तुमसे बेतर हूँ कि खेल में जीत जाने दें मैं तुमसे बेतर हूँ यह खेल एसा है जिसमें दो लोग एक दूसरे से परतिष्टा धन उपलब्दियों या जीवन के किसी अन्नेक शेतर में आगे निकलने की कोशिस करते हैं यह रहा एक उधारण दादी नमबर एक दादी नमबर दो को अपने पोते की कुछ तस्वीरें दिखाती है और कहती है मेरा पोता सितंबर में स्टेट यूनिवेस्टी में नाम लिखाने वाला है दादी नमबर दो जवाब में ततकाल अपने पोते की कुछ तस्वीरें निकालती है और मैं तुम से बेतर हूं के अंदाज में कहती हैं यह रहा मेरा पोता उसे हारवर्ड में एडमिशन मिल कया है दादी नमबर दो सोचती है कि उसने मैं तुम से बेतर हूं का खेल जीत लिया क्योंकि सब जानते हैं कि हारवर्ड किसी स्टेट यूनिवर्स्टी से बेतर है अगर आप लोगों में परतियोगिता चल रही है क्योंकि अक्सर बातें इस बारे में होती है कि किसने वीकेंड में सबसे ज्यादा आनंद लिया किसने सबसे बड़ी मचली पकड़ी किसने सबसे शांदर पार्टी में भाग लिया और किसे फुटबाल मैच में सबसे अच्छी सीट मिल मैं तुमसे बहतर हूँ का खेल, आफिसों, समारों हो, हवाई जाजों, लंच इत्यादी में खेला जाने वाला प्रिये खेल है जहां भी लोग एक दूसरे से मिलते हैं, वहां यहे खेल खेला जाता है मैं तुमसे बहतर हूँ, का खेल बुरे परिणाम दे सकता है, मेरे एक पूरु सायोगी को उतकरष्ट सिख्षक का पुरुसकार मिला कालेज में बहुत से अधिकारी उस समारों में उपस्तित थे, जिन में कालेज का डीन भी शामिल था समारों के कुछ मिनिट बाद डीन ने मेरे मित्र को बदाई दी और कहा, जब मैं तुम्हारी उमर का था, तो मुझे अमुक अमुक पुरुसकार मिल चुका था डीन की टिपनी सुनकर मेरा दोस्त चिड़ गया, डीन ने मैं तुमसे बैतरूं का मैच तो जीत लिया, परन्तु जिस प्रोफेसर को उसने हराया, वह जल्दी ही दूसरी यूनिवेस्टि में चला गया मैं तुमसे बैतर हूँ, कि खेल में जब आप लोगों को हरा देते हैं, तो वे आपको पसंद नहीं करते, और अगर वे आपको पसंद नहीं करते, तो इस बात की संभावना बहुत कम हो जाती है, कि वे आपके साथ सायोग करेंगे, आप से सामान खरी देंगे, आपके बैक्षे को पैचाने, और इसे अपने दिमाग में रखें, क्या आप किसी व्यक्ति से इसलिए बात कर रहे हैं, क्योंकि आपको उसे कुछ सामान बेचना है, या इसलिए बात कर रहे हैं, क्योंकि आपको यह साबित करना है, कि आप उस से ज़्यादा अच्छे गुलफर है क्या आप नोकरी हासिल करना चाहते हैं या आप इंटर्यू लेने वाली मैला को यह बताना चाहते हैं कि आप उससे बेथर स्कूल में पढ़े हैं किसी बच्चे के साथ नंबरों की चर्चा करते समय क्या आप यह चाते हैं कि बच्चा अगली बार ज्यादा अच्छे नमर लाई या आप बच्चे को यह बता कर नीचा दिखाना चाते हैं कि जब आप स्कूल में थे तो आपके उस से अच्छे नमर आई थे अपने जीवन साती के दिन की गटनाओं के बारे में बात करते समय क्या आप यह चाते हैं कि वह अपने दिन की कुंठा से मुक्ति पाई या आप अपनी ही समश्याओं का डोल पिटना चाते हैं दूसरा जब आप मैं तुम से बेतर हूं का खेल खेलने से बचते हैं तो आप आतम विश्वास दरसाते हैं, जो लोग यह साबित करना चाहते हैं, कि वे आप से बेतर हैं, वे दरसल ऐस रुक्षित होते हैं, और उनमें आतम विश्वास की कमी होती है, याद रखें, जिन के पास डिंगे हांगने के लिए सचमुच कुछ होता है, उसे डिंगे हांगने की जरूरत नहीं होती, विजेता बने, मैं तुमसे बेतर हूँ, खेल में जीतने का एक ही तरीका है, यह है कि आप इस खेल को ने खेलें, सामने वाले को हमेशा जीत जाने दे मैं तुमसे बेतर हूँ, बच्चों का खेल है, सामने वाले को बोलने दे, यहां एक सचाई बताई जा रही है, लोग आपकी रूचियों के बारे में सुनने से ज़्यादा, अपनी रूचियों के बारे में बाते करना ज़्यादा पसंद करते हैं, इसे ज़्यादा सीधे त तो लोग अपने अपनी रूचियों, अपने परिवारों, अपनी नोकरियों, अपनी समश्याओं, अपने शोकों और अपने पालतु जानवरों के बारे में बातें करना ज्यादा पसंद करते हैं, बजाए इसके कि वे आपकी रूचियों के बारे में आपकी बातें सुनें। जब आप किसी की बात सुनते हैं, तो आप उस व्यक्ति की बहुत बड़ी प्रसंसा करते हैं और उसे बात करने तदा खुद में विश्वास करने के लिए प्रोचाइथ करते हैं, जब आप दूसरों को उनके बारे में बात करने के लिए प्रोचाइथ करते हैं, तो आपको इ ज़्यादा से ज़्यादा जानकरी हासिल करें। सामने वाले को ज़्यादा बोलने देना आसान नहीं होता। यह पूरी 300 वाविक है कि आप अपने रूचियों के बारे में बातें करना चाहें। परंतु एक बार फिर अपने लक्षे को दिमाग में रखें। क्या मैं इस व्यक्ति के साथ चर्चा यह बताने के लिए कर रहा हूं कि मेरा आहें कितना बड़ा है या मैं इस से कितना स्रेष्ट हूं। फिर या मैं बोब या बैटी के साथ इसलिए चर्चा कर रहा हूँ ताकि अपने लक्षों को हासिल करने में उनका समर्थना हासिल कर सकूँ लोगों को गरव का अनुवाव कराओ और वे आपको 110 प्रतिसत देंगे उत्री जारजिया में मेरा एक दोस्त डवल्यू गस एक कमपनी का मालिक है यह कमपनी बच्चों के कपड़े बनाती है और इसमें 300 लोग काम करते हैं यह कमपनी 100 साल से भी ज़्यादा समय से चल रही है और आज तक यहां एक भी हड़ताल नहीं हुई एक दिन भी काम नहीं रुका और हालांकि विदेशी परतिस परदा की वज़े से अमेरिकी वस्तर उद्यों को बयानक चटका लगा है परन्तु गस लगातार लाब कमा रहा है हालांकि काम रूटीन है और तन्खुआएं कम है परन्तु मनोबल और उत्पादकता बहुत उंचे है गस ऐसा किस तरह करता है काफी हद तक इसका कारण यह है, कि वहे गरो बढ़ाने वाले चोटे उपाईों का प्रियोग और गस सवता में कम से कम दो वार कार खाने का बर्वन करता है और हर करमचारी के अहाल चाल पूछता है वहें उनके बच्चों और पोतों के बारे में सवाल पूसता है जिनके परिवार में बिमारिया या मोत हुई है वहें उनके प्रति सानूबुती व्यक्त करता है और यह पूसता है कि वहें किस तरह उनकी मदद कर सकता है चिंता और दयालुता की छोटी छोटी अभी वेक्तियां पिछले क्रिस्मस पर गस ने एक रचनात्मक और बेहत शशक्त परेहनादाई तक्निक का प्रियोग किया उसने हर क्रमचारी से क्रिस्मस पार्टी में एक व्यंजन लाने को कहा फिर उसने सबसे कहा कि वे अपने व्यंजन की विदी लिख कर दें इसके बाद गस ने सारी विदियों को एक आकरशक कुक बुक में छपवाया जो उसने हर वर्तमान और संभावित खेरची क्राक को दी कुक बुक से करमचारियों का गरव बढ़ा और गराकों को भी यह बहुत पसंद आई कुक बुक की वज़े से बहुत से धन्यवाद के पत्र आए जिनने बुलेटन बोर्ड पर परमुकता से परदर्शित किया गया क्या यह गरव बढ़ाने का अद्बुत तरीका नहीं है और क्या यह गराकों के लिए सुखद नहीं है कि उन्हें उस कंपनी की तरफ से अच्छा उपार मिले जिसके प्रडेक्ट वेप बेशते हैं कैलिफोर्निया में एक कंस्ट्रक्शन मेनेजर ने मुझे बताया हमारे पास जो सबसे मेतवपूर्ण ओजार है वह है गरव बिना गरव के हर चीज ओसत या ओसत से कमतर होती है मैंने उससे कहा कि इस बात को वह विस्तार से समझाए क्योंकि कंस्ट्रक्शन कंपनिया बहुत महंगे उजारों का प्रियोब करती है उसने कहा करमजारियों का मनोबल बढ़ाने के लिए हमारे पास इस तरह के बहुत सारे बिन्दूक नहीं है कि कौन से काम नहीं किये जाई yayा कौन से काम किये जाई हम हर समय सिर्फ इतना याद रखते हैं कि हमारी सफलता के लिए गरव अनिवारिय है और फिर हम अपने गरव बढ़ाने वाले विचारों पर कारिय करते हैं जैसे मैंने पूछा चोटी चोटी बातें किसी बड़े प्रोजेक्ट को शुरू करने से पहले हम सारे करमचारियों को डीनर के लिए आमंतरित करते हैं इतने लंबे बासन नहीं होते हम सिर्फ यह याद दिलाते हैं कि हमारी कमपनी बड़ी है परंदू प्रोजेक्ट की सफलता के लिए हर करमचारी महतवपूर्ण है गर्मियों में दो या तीन बार हम बेसबाल मैचों में अपने लोगो वाली टी शर्ट और कैप पहन कर जाते हैं जब हम कोई इमार्त पूरी कर लेते हैं तो एक पार्टी देते हैं इसके बाद सेव एतनिक छुटी दी जाती है जब सहर में परेड होती है तो आम तोर पर हमारे पास एक शोबायान होता है ऐसा लगता है जैसे आपके करमचारी बहुत मज़े करते हैं मैंने बीच में कहा हम बहुत मज़े करते हैं और इसे लाब भी होता है देखिए मुझे इस बारे में चिंता नहीं करना पड़ती कि लोग ओफिस में सहराप पीकर या मादक दरव्यका सेवन करके आएंगे बिमारी का बहाना बनाएंगे या नोकरी छोड़कर परतियोगी कमपनियों में चले जाएंगे और हमारे करमचारी एक दूसरे के ओजार भी नहीं चुराते हैं देखिए लोगों को तनखावे दिगर सुविदाओं से अधिक चाहिए वे यह डिंग हांकना चाते हैं कि वे एक बेतर कमपनी के लिए काम कर रहे हैं आप अक्सर सुनते हैं कि कई लोग अपनी कमपनी में गरव का अनुबव इसलिए नहीं करते क्योंकि संगठन बहुत बड़ा हो गया है यह बक्वास है वेक्तिकत गरव सिर्फ इसलिए कम नहीं होता क्योंकि संगठन बड़ा हो गया है और इसमें हजारों करमजारी काम करते हैं आईबियम, डेल्टा, डिजनी लेंड और अन्य सिर्शत कमपनियों की तरफ देखिए बड़े होने से घरव नश्ट नहीं होता सिर्फ स्वार्थी, विचार हिन मेनेजमेंट की वज़े से ऐसा होता है अमेरिका, अमेरिकियों का सबसे बड़ा संगठन है और हमेसा वे मोजूद अंदरुनी आलोचना के बावजूद गरोग, गहरा और मनोबल उंचा है क्यों? क्योंकि हमारी परंपराएं याद की जाती है और नई पीडियां तथा नई आने वालों को हस्तान दृत की जाती है रहवासियों द्वारा किये गए इत्याग, युद्ध से हुई मोत, विनाश और दर्द, ऐसा मन्य खोजें आविश्कार और अभियान सब को यह याद दिलाते हैं कि वे एक बड़े संगठन के हिस्से हैं और सफल जीवन का सर्वशक्ति मानोजार यानि गरव इसका परिणाम है सबक, अगर आप लोगों को गरव का अनुबह कराएंगे, तो वे आपको 110 परतिसत देंगे पैसे के कारण नहीं, बलकि गरव के कारण बच्चे लिटिल लीग में अपना सब कुछ दाउं पर लगा देते हैं पिछले साल मैंने 11-12 साल के बच्चों की दो टीमों के बीच में चेंपियनसिव लीग फुटबाल मैच देखा मैंने विश्व कप मैच देखे हैं, मैंने सूपर बोल्स, बड़े गोल्फ टूर्नामेंट और अन्य विशेश मैच भी देखे हैं परन्तु छोटे-छोटे बच्चों द्वारा खेला गया यह है फुटबाल मैच, उन सभी प्रोफेशनल खेलों पर भारी पड़ा क्योंकि इसमें पूरे दिल से प्रियास किया गया था, मैदान में खेल रहे हर बच्चे ने अपनी पूरी जान लगा दी दोनों ही टीमोंने पूरे मोसम में चैंपियनशिप मैच में खेलने की जम कर तयारी की थी उन्होंने मैच के लिए प्रेक्टिस की थी आतमानुसासन का भ्यास किया था और जीतने के लिए प्रार्थना भी की थी बहराल ग्रेन टीम ने ब्लू टीम को चार तीन से हरा दिया अब सवाल यह है कि ग्रेन टीम को जीतने का क्या मिला तगड़ाब नगत बोनस बिल्कुल नहीं प्रोफेशनल फुटबाल कॉंट्रेक्ट नहीं स्कोलर्शिप नहीं गिफ्ट सर्टिफिकेट नहीं ग्रेन टीम को एक सस्ती सी ट्रोफी मिली और मैकनोनाल्स में एक हेंबर्ग एक कोक और चिप्स मिले ब्लू टीम को ट्राफी तो नहीं मिली परंतु उसे भी हेंबर्ग स्टोर में विसेस पार्टी मिली मैंने किसी भी उमर के इंसानों को किसी भी गतिविदी में इतने दिल से मेनत करते नहीं देखा और इसका पैसे से कोई संबन नहीं था दोनों टीमों के कोज शनिवार की सुबह और शाम को गोल्फ केलने या जोगिंग करने जा सकते थे परन्तु उन्होंने बच्चों को परशिक्षन देने में कई शनिवार लगाई माताओं ने भी अपने समय और उर्जा का त्याग किया ताकि वे यह सुनिश्चित कर सकें कि साइड लाइन पर परियाप्त रिफ्रेस्मेंट रहे मैच के बाद रेफरी और मैं जीतने वाले टीम को खुशियां मनाते देख रहे थे तता पराजित टीम के सदस्य सचे भदर पुरुसों की तरह विजेताओं को बढ़ाई दे रहे थे रेफरी एक सफल बिल्डर था और उसने मुझसे कहा आप जानते हैं मैंने अपने जीवन में काफी पैसा कमाया है परन्तु मेरे जीवन में इससे अधिक संतूष्टी दायक शनिवार की सुवब कभी नहीं गुजरी अगली बार जब आप किसी को इस तरह की कोई बात कहते सुने जैसे इस समश्या को सुल जाने का तरीका है तंखवा बढ़ाना या धन ही सबसे प्रमुक प्रेरना है तो ज़रा सोचें लोगों को प्रेरित करने का सबसे प्रमुक तरीका चेक बुक या बैंक अकाउट द्वारा नहीं बलकि दिल की भावना द्वारा है क्या होता है जब मैनेजर एह को तुष्ट नहीं करते जब किसी संगठन में लोगों की कभी तारिफ नहीं होती उन्हें कभी प्रोच्छन नहीं दिया जाता और उनकी हर दिना लोचना होती है तो हमेशा इसके नकारात्मक परेणाम मिलते हैं इन तत्यों को सुने पहला रिटेल स्टोर में गराकों की तुलना में करमचारी ज़्यादा सामान चुराते हैं क्यों? इसका परमुक कारण यह है कि करमचारी मैनेजर से नाराज होने के कारण उसके साथ बदला लेना चाहते हैं और वे चोरी करके बदला लेते हैं दूसरा उपेक्षित करमचारी परसंसित करमचारीों की तुलना में ज़्यादा बिमार पड़ते हैं तीसरा जिन करमचारीों को सिर्फ तनखा मिलती है और कोई भावनात्मक प्रेणा नहीं मिलती वे कमपनी छोड़कर दूसरी कमपनीों में नोकरी करने जादा जाते हैं बजाए उन करमचारीों के जिनकी कमपनी में भावनात्मक प्रेणा पर जोर दिया जाता है याद रखें तोड़फोड और मनोव अगयनिक आंतकवाद सिर्फ रिटेल स्टोर, आफिसों और फेक्टरिनों तक ही सीमित नहीं है हस्पतालों, कम्प्यूटर कमपनीों, एरलाइनों और विस्विद्यलों में भी प्रोफेशनल तब बदला लेने की सोचते हैं जब उन्हें लगता है कि उनकी सराना नहीं हो रही है उनका शोशन किया जा रहा है और मनोव एकैनिक रूप से उन्हें सताया जा रहा है मैं एक विस्विद्यले को जानता हूँ जिसकी हेड आफ डिपार्टमेंट ने दस लोगों के डिपार्टमेंट में से पांच सबसे अच्छे परोफेसरों को बाहर जाने पर मजबूर किया क्योंकि उसने उनके काम की जबरन निंदा की उनकी गतिविदियों पर जरूरत से ज़्यादा निकरानी की और तारिफ की बजाई दर का इस्तेमाल किया सबसे बुरी अड़ताले जो अकसर लंबी चलती है और कई बार हिंसक हो जाती है उन उद्योगों में होती है जहां मैनेजर करमचारियों को इनसान मानने से इंकार कर देते हैं जिन में एहें की प्रबल और गहरी आवशक काई होती है इन उद्योगों के मैनेजर आम तोर पर अपने करमचारियों को उसी निगा से देखते हैं जिस निगा से वे स्टील, सिमेंट या किसी अन्य निर्जीव पदार्थ को देखते हैं और रोचक बात यह है कि ज्यादातर हरताले उँची तनखवा वाले उद्योगों में होती है जिस से यह पता चलता है कि हरतालों का प्रमुक कारण पैसा नहीं बलकि करमचारियों के एहम की मनोव एग्यानिक अवेल ना है छोटे मैतव ही इन लोग हर तिन बिजनस को चोपट करते हैं प्रबल मंदी के दोरान मैं दक्षणी फ्लोरिडा में एक राष्टी एसमेलन में भासन देने गया जैसे ही मैं उस रिजोट होटल में पहुंचा जहां मैं पहले ही कई बार ठहर चुका था मुझे महसूस हुआ कि माहुल कुछ बदला हुआ था उस होटल का माहुल निश्चित रूप से बदल गया था रिशप्शन काउंटर के करमचारी ऐसा मान्य रूप से धीमे काम कर रहे थे कमरा लापरवाई से सजाया गया था रूम सर्वीस गटिया थी होटल में रहना उतना मज़ेदार नहीं था और वह उतना बढ़िया नहीं था जितना पहले हुआ करता था अगली सुबह अपना काम खतम करने के बाद मैंने होटल की कार ली और हवाई अड़े चल दिया मैं अकेला यातरी था इसलिए मैं युवा ड्राइवर से बाते करने लगा मैंने उसे बताया कि मैं उस होटल से नेरास हुआ मैंने उससे कहा यह वह होटल नहीं लग रहा था जहां मैं पिछली बार रुका था ड्राइवर ने खुल कर मुझे बताया कि सिर्फ दो मैने पहले ये होटल का मैनेजमेंट बदला है फिर उसने मुझे कुछ दुखत अनुबव सुनाई रिशेप्शन काउंटर पर बैठने वाले दो करमचारियों को बूरी तरह लताड़ा गया क्योंकि उन्होंने एक राद दिनर के लिए मैनेजर द्वारा निर्दारित रकम से दो डालर ज्यादा खर्च कर दिये थे बारा साल से वहां काम कर रहे सीनियर शेफ को बाहर निकाल दिया गया था क्योंकि मैनेजर के विचार से वह बोजन बरबाद कर रहा था 25 पर 30 मैला करमचारियों को निकाल दिया गया और बची हुई मैला करमचारियों का काम उसी अनुपात में बढ़ गया रूम सर्वीस जो पहले 24 गंटे चालू रहती थी अब सिर्फ आदी रात तक ही उपलब थी ड्राइवर ने आगे कहा सबसे बुरी बात यह है कि मैनेजर हर दिन सुबह और शाम की सिफ्ट को इकठा करता है और उन्हें फटकारता है कि वे कितना गटिया काम कर रहे हैं अब कहीं कोई गरव नहीं है लोग अब सिर्फ यही चाहते हैं कि इस काम से मुक्ति मिले मैंने कहा ऐसा लगता है जैसे होटल में काम करना अब दर्दनाक अनुवव बन चुका है परन्तु कम से कम आप तो खुश नजरा रहे हैं ड्राइवर थोड़ा हंसा और उसने कहा सर्थ कोई बात सच में इतनी दूर नहीं हो सकती यहे इस होटल में मेरा आखरी सब्ता है मैं सड़क पर दो बलाक आगे एक दूसरी होटल के स्टाप में जा रहा हूँ क्यों मैंने पूछा अतित्यों के साथ सीधे संपर्ग में आने माले अधिकांस होटल करमचारी की तरह मैं भी अपनी अधिकांसामदनी के लिए टिप पर निरवर हूँ होता यह है कि मैं जिन लोगों को हवाई अड़े तक छोड़ने जाता हूँ उन में से ज़्यादातर आप की तरह निरास होते हैं जब वे जाते हैं तो वे उस होटल में हमेशा के लिए नाता तोड़ लेते हैं और इस वज़ए से मुझे कम टिप देते हैं इसके बज़ाए बिजनस अब इतनी तेजी से कम हो रहा है कि यहाँ पर बहुत कम इसे यातरी आती हैं जिने फ्लाइट पकड़ना होती है उस दिन घर की तरफ उड़ान बरते समय मैं इस गटना को अपने दिमाग से नहीं निकाल पाया मैं तो ही नोगों को अफ़ानित करके उनकी निंदा करके उने शोशित करके होटल के नए मैनेजमेंट ने एक अच्छे कासे बेहतरीन होटल को बरबाद कर दिया था फिर मैं यह सोचने लगा कि मैं तो ही इन करमचारियों को बूरी तरह मैनेज करने के कारण कितने अन्य बिजनस चोपड हो रहे हैं आटो मोबाइल करमचारियों को हालांकि कई पीडियों से बहुत अच्छी तंखवा मिलती है परन्तु उनके साथ भी मशीनों की तरही बरताव किया उन्होंने अपने मैनेजरों के साथ हिसाब ब्राबर करने का फैसला किया नतीजा यह हुआ कि उन्होंने ज्यादा गलतियां की गटिया काम किये और समझोते के तहट जितनी छुटियां ली जा सकती थी उतनी छुटियां ली इस परकिरिया में उन्होंने अमेरिकी जनता को विदैसी कारें खरीदने पर विवस कर दिया मैंने उन मैतव हिन कच्रा इकठा करने वालों के बारे में भी सोचा जिन्होंने समय समय वर निव्यार्क शहर को कुडे दान की तरह बदबुदार बना दिया मैंने उन मैतव हिन स्कूल सिक्षकों के बारे में सोचा जिन्होंने हर्ताल की अगर आप इस बारे में सोचें तो आप पाएंगे कि हमारे समाज में मैतव हिन लोग कैशियर, रिशपनिस्ट, टेलिफोन ऑपरेटर, स्टोर कलर्क, ट्रेफिक पुलिस के सिपाई यानि आगे की कतार के लोगों कि शायद ही कभी प्रसंसा होती है उनका अक्सर अपमान होता है और आम दोर पर उन्हें निरर्थकता का एहसास कराया जाता है परंदो एक तरह से देखा जाए तो वे समाज में सबसे मैतवून पदों पर बैठे हैं ये चोटे लोग जंता से मिलते हैं और जंता उन्हें के व्यवार के इसाब से कमपनी की छवी बनाते हैं जनता शायद ही कभी मैनेजरों से मिल पाती है करमचारियों का अपमान एक प्रमुख प्रबंदन अपराद है और इसका प्रेणाम हमेशा यह होता है कि करमचारी खराब परदर्शन करते हैं कम मनोबल का कारण है छोटे करमचारियों के गरव को चोट पहुंचाना जो लोग यह अनुवव करते हैं कि उनके गरव को चोट पहुंचाई गई है या उन्हें नश्ट किया गया है वे हमेशा जवाब देने का तरीका खोज लेते हैं अतीत में जहाज पर पलट कर लड़ने को विद्रो माना जाता था आज उद्योगिक कारखानों में इसे धीमे काम करना, कमपनी बदल लेना या हड़ताल करना कहा जाता है जेलों में पलट कर लड़ने को विशिष्ट पर करनों में विद्रो कहा कर जाता था ओफीस, हस्पतालों, विश्वी देलों और अन्य प्रोफेशनल जगों पर पलट कर लड़ने का मतलब है दूसरी कमपनी में चले जाना, गपशक करना, बिमार पड़ जाना और शिर्फ समय काटना संदेश, लोगों को नीचे गिरने के बजाए उन्हें उपर उठाएं, याद रखें आपके संगठन में हर व्यक्ति के पास एक मैतवपूर्ण काम है अगर काम मैतवपूर्ण नहीं है, तो उस पद को खत्म कर दें अगर आप लोगों को तंग करेंगे, उन्हें सजा देंगे, उन्हें अपमानित करेंगे तो उनका प्रदर्शन नीचे गिरेगा, उपर नहीं उठेगा किसी टीम को तब गरव होता है, जब उसे हवाई अड़े पर परसंसक मिलते हैं आटो मोबाइल करमचारियों को गरव होता है, जब उन मेंसे कोई पहले नए माडल को चला कर बाहर नितलाता है अभी नेताओं को अच्छा लगता है, जब उनके उद्द्योग में कुछ व्यक्तियों को विशेश पुरुषकार देकर सम्मानित किया जाता है नोबल पुरुषकार और पुलिजर पुरुषकार वेग्यानिकों और रचनात्मक लोगों को पुरुथसान देते हैं विद्यार्थियों को ऐसे हीरो और हीरोईन चाहिए जिन कावे सम्मान कर सकें हर वेक्ति किसी मैतव को बड़ी अच्छी और उपयोगी चीज का हिस्सा बनना चाता है संक्षेप में पहला आपको जो पाना है उसे हासिल करने के लिए आप उसे अधिक मैतव दें जिसे दूसरे लोग पसंद करते हैं जब आप लोगों को यह दिखाएंगे कि इस से उन्हें किस तरह फाइदा होगा किस तरह से अधिक आप धन कमा सकेंगे और जीवन का अनंद ले सकेंगे तो आपको अपने पुरूशकार आसानी से मिल जाएंगे दूसरा किशी व्यक्ति का नाम उसकी सबसे मैतवपुन पहचान है सामने वाले के नाम का सही उचारण करें सामने वाले के नाम का बार बार प्रियोग करें संक्षिप्त नामों का तब तक प्रियोग ने करें जब तक कि लोग उन्हें पसंद ने करते हो तब तक आत्मियता विक्सित नहे हो जाए तब तक लोगों को उनके सरनेम से ही संबोधित करें लोगों के नाम की सही स्पेलिंग लिखें तीसरा, मैं तुम से बेतर हूँ कि खेल में सामने वाले को हमेसा जीच जाने दे लोगों को अपने रूचियों के बारे में डिंगे हांगरें दे आपका लक्षे सामने वाले को परभावित करना है यह साबित करना नहीं कि आप उससे बेतर है चोथा, अगर आप लोगों को गरव का अनुबव कराएंगे तो वे आपके मंचाई काम में आपका सयोग करेंगे दूसरों को उनके और उनके काम के बारे में अच्छा अनुबव कराएं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई 9 की तरफ जो है लेडर्शिफ दवारा सफलता पाने के पांच विश्वशनिय कदम आपका दिन शुब हो सफल सोच का सफल जातू अध्याई 9 लेडर्शिफ दवारा सफलता पाने के पांच विश्वशनिय कदम यह रहा एक आज से रहे जनक तथे आज के 83% मिलेनियर निमन या मद्यम आई वाले परिवारों में पैदा हुए थे कल्पना कीजिए अधिकांस सफल कॉर्परेट एक्जिकुटिव उद्दमी वकील डॉक्टर अभीनेता संसद या विधानसवा सदश्य अधिकांस सिर्शत लोगोंने महानता अरजित की लीडर्शिप बाजार में नहीं बिक्ति इसे विरासत में किस्मत से या विवाद वारा हासिल नहीं किया जा सकता और अगर सिक्षा का लीडर्शिप से कोई सम्भन होता भी है तो बहुत कम होता है परन्तु लगातार जुटे रहकर लीडर्शिप विक्षित की जा सकती है यह अध्याई पांच आसान और प्रेक्टिकल कदम बताएगा जिनका आप ततकाल इस्तेमाल कर सकते हैं उतकरष्ट सोच रखें, विजयी उधारन प्रस्तूत करें, बोलें, दूसरे लोगों को अपनी मदद करने दें और जो खिमले और प्रसंसा हासिल करें कदम एक, अपने हर काम में पोसत सोच के बज़ाई उतकरष्ट सोच रखें मैं आपको एक बहुती मेत्वपूर्ण सबग बताने जा रहा हूँ, एक एसा सिदान्त जो सफलता, दोलत और सुख हासिल करने में आपकी मदद करेगा इस मेत्वपूर्ण आउधारना को समझने के लिए आप अपने मन में यहे खेल खेले कलपना कीजिए कि आप अभी अभी एक कमर्शियल हवाई जाज पर चड़े हैं आप बैठते हैं, अपनी सीट का बेल्ट बानते हैं और आराम से बैठ जाते हैं तब ही उड़ान बरने से पहले आप सुनते हैं कि कप्तान अपने सयोगियों से कह रहा है देखो, इस उड़ान को लेकर मैं आशंकित हूँ मुझे नहीं लगता कि मैं इस हवाई जाज को बहुत अच्छी तरह से उड़ा सकता हूँ मैं सिर्फ एक ओसत पाइलेट हूँ आप क्या करेंगे? संभावना इस बात की है कि आप जितनी जल्दी हो सके ततकाल हवाई जाज से उतर जाएंगे आप जानबूज कर अपने जीवन को किसी ओसत पाइलेट के बरोसे नहीं छोड़ेंगे अब इस खेल को एक कदम आगे ले जाएं मान लीजिए आप किसी अस्पताल में है जहां आपके ओपरेशन की तैयारी चल रही है जब एनेस्थिस्या का असर हो रहा हो तब आप सुनते हैं कि मुख्य सर्जन अपने सयोगियों से कह रहा है मुझे विश्वास नहीं है कि मैं यह ओपरेशन कर सकूँगा कई बार मैं अच्छे ओपरेशन करता हूँ परन्तु कई बार मैं बहुत ही गटिया ओपरेशन करता हूँ देखिए मैं सिर्फ एक ओसत सर्जन हूँ अगर संबव होगा तो आप ततकाल ओपरेशन टेबल से नीचे उतर जाएंगे सबक यह है कि जीवन और मोत के मामलों में आप अपने जीवन को ओसत लोगों के हाथ में नहीं छोड़ना चाहेंगे और चाहे आपका जीवन दाव पर नए भी हो तो भी आप यह नहीं चाहेंगे कि जीवन में ओसत लोगों से आपका कोई संबंध हो इन सवालों का जवाब दे क्या आपकी पतनी या पती ओसत जीवन साती चाहती या चाहते हैं? जाहिर है नहीं आपका जीवन साती आपसे प्रेम करना चाहता है आपके बारे में डिंगे हांकना चाहता है आपके बारे में क्षबा याचना नहीं करना चाहता क्या आपके बच्चे एक ओसत पिता चाते हैं एक बार फिर नहीं आप अपने बच्चों के जीवन में सबसे महतपूर्ण व्यक्ति हैं अगर बच्चा यह है सोचता है कि मेरे मम्मी डैडी साधारन और ओसत है तो यह एक तरह से बच्चे को सजा देना है क्या आपके करमचारी किसी ओसत मैनेजर के लिए काम करने में खुश होते हैं नहीं ओफिस में आपके करमचारी आप पर गरव करना चाहते हैं और यहे विश्वास करना चाहते हैं कि उनका बोस महान है अगर पिछले साल मेरी आमधनी ओसत थी तो क्या मुझे संतूस्ट होना चाहिए सच कहा जाए तो नहीं ओसत आमधनी आपको याद दिलाती है कि आप अभी बीच में हैं काम करने वाले आदे लोग आपसे ज़्यादा कमाते हैं क्या मैं अपने आर्थिक मामलों के बारे में सला लेने के लिए किसी ओसत सीपी, वकील या आर्थिक सलाकार को पसंद करूँगा इस सवाल का जवाब है जोरदार ना हम नहीं चाहते कि जो लोग हमारे पैसे को मैनेज करने में हमारी मदद करते हैं वे सिर्फ ओसत हो मैंने ओसत की यह सर्वसरेष्ट परिवारसा सुनी है जो आपको बताती है कि ओसत होना कितना बुरा होता है ओसत सर्वसरेष्ट में निकरष्ट तम और निकरष्ट में सर्वसरेष्ट होता है पोसत की अवदारना में सर्वस्रेष्ट या महानता सुजाने वाली कोई चीज नहीं होती पोसत का आर्थ है सिर्फ ठीक ठाक ओके साधारन, काम चलाओ या मुश्किल से स्विकारने योग्य हम उतकरष्टता की परिवासा इस तरह देते हैं वह है गुण जो सफलता पाने वाले लोग अपने हर काम में चाते हैं लगबग आदर्स, ऐसा मन्य अच्छा और सर्वस्रेष्ट संबव ओसत सोच लोगों को पीछे रोक कर रखता है क्योंकि इसमें उन्हें सुरक्षा और आराम का अनुबव होता है विद्यार्थी सुरक्षित अनुबव करते हैं जब वे यह कह सकें मेरे नमबर ओसत आये है इसलिए मैं ठीक ठाक हूँ कार खाने के मैनेजर आराम दे महसूस करते हैं जब वे यह रिपोर्ट देते हैं हमारी उत्पादक्ता उध्योग की ओसत उत्पादक्ता के बराबर है और कई सेल्ज मैनेजर सोचते हैं कि अगर उन्होंने अपने सेल्ज के लक्षे को पूरा कर लिया है तो उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है उत्करष्टा लक्षों के आगे जाना है आवशक्ता से बेहतर सेवा देना है जब चाहे हम चाहे जो कर रहे हो उसमें अपने सर्वस्रेश्ट प्रियास करना है चाहे हम नोकरी कर रहे हो बच्चे पाल रहे हो खेल रहे हो या दूसरों को मैनेज कर रहे हो हर क्षेतर में professional लोग उत्करष्टा के लिए प्रयास करते हैं और अगर परिनाम कम उत्करष्ट होते हैं तो वे रचनात्मक रूप से स्वे से दुखी होते हैं जो कोच उतने ही मैच हारता है जितने वह जीतता है अपने प्रदर्शन से दुखी होता है इसी तरह से मनोरंजन करने वाला हर वहे व्यक्ति भी दुखी होता है, जिसे सिर्फ थोड़ी सी तालिया मिलती है, और वहे मैनेजर भी दुख से ऐसंतुष्ट होता है, जो पिछले साल से बेहतर परिणाम नहीं दे पाता। देखिए, प्रोफेशनल व्यक्ति उत्करश्टा को लेकर प्रतिवद होता है। जीवन में विजेता इस पुरानी कावत की बुद्धिमानी पर अमल करते हैं। अगर कोई काम करने काबिल है, तो वहे अच्छी तरह से करने काबिल है। बहुत से तथा कतित कारण दिये गए हैं, जिन से यह समझाया गया है कि पिछले 20 सालों में मुक्ट संसार के अन्य देसों की तुलना में अमेरिका में उत्पातकता क्यों कम होई। इन कारणों में शामिल हैं कारिय नैतिकता में कमी, उर्जा की अधिक लागत, कल्यान का तंत्र, उंची ब्याजदरें, विदेशी परतियोगिता इत्यादी। परन्तु यह बहाने दरसल यह नहीं समझा पाते कि लाखों कमपनिया क्यों दिवालिया हुई, करोणों लोग क्यों बेरोजगार हैं और समाज का एक बड़ा हिस्सा हताशा तथा मोवंग के दोर से क्यों गुजर रहा है। आर्थिक उतल पुतल और इसकी वज़े से उत्पन होने वाली समाजिक समझ्याओं के पीछे असली कारण है। उत्करष्ट सोच के बज़ाई ओसत सोच के प्रती हमारा राष्ट्रिय प्रेम, ओसत सोच के परमान हर जगे हैं, इन उदारनों को देखें। उत्पादन करम्सारी, union के समझोते में 6 यूनिट प्रती गंटे लिखा है। जब में उत्ना ही काम करता हूं, जितना कानून के हिसाब से जरूरी है, तो union का बहुस्स मुझे पसंद करता है। अब सर, मैं अपने काम में सुरक्षित हूँ, मुझ से जितने नियुन्तम की उमीद की जाती है, मैं उससे ज़्यादा क्यों करूँ Executive, मेरा साल अच्छा रहा, हमने उद्ध्यों के ओसत लाब की बराबरी कर ली विद्यार्थी, मुझे पिछले ती माई में सी यानि एवरेज ग्रेड मिला, यह बुरा नहीं है, क्योंकि इसका मतलब है कि मैं पास हो गया बहुत कम लोग अपने काम में अतिरिक्त प्रयास करते हैं, इससे यह समझने में मदद मिलती है कि बहुत कम लोग अच्छे जीवन का असल यानन्द क्यों नहीं लेपाते साहस दिखाओ, उत्करष्ट सोचो आप उन लोगों को जानते होंगे, जो ओसत स्तिती में इसलिए शर्ण लेते हैं, क्योंकि उन्हें परतियोगिता करने में डर लगता है वे लोग तरक देते हैं, मेरी वर्तमान नोकरी में में हर एक के लगबग बराबर हो अगर मैं इस सुरक्षित जगए को छोड़ूँगा, तो हो सकता है, मेरी उपलब दिया इससे भी कम हो और ओसत होने के बजाए, मैं ओसत से भी कम काम कर पाऊं, या बिल्कुल ही ऐसा भल हो जाओं मैं यह समझाद हूँ कि ज़्यादा बड़े या चुनोती पूर्ण काम का डर किस तरह काम करता है मैं आर लेस्ली को बहुत कुशागर विद्यार्थी के रूप में जानता हूँ वह एक स्टेट यूनिवस्टी में गया, जहां उसने टीवी और रेडियो कम्यूनिकेशन में विश्यसक गिता हासिल की ग्रेजुएशन के बाद लेस्ली के पास बहुत से टीवी स्टेशनों से नोकरी के परस्ताव आई उसने अपने ग्रेहनगर के परस्ताव को स्विकार किया, जिसकी आबादी 55,000 थी मैं लेस्ली से 25 साल बाद मिला, जब मैं उसके शहर में चेंबर ओफ कॉमर्स में बासन देने गया मैंने उससे एक गंटे तक बातें की, उसने मुझे बताया कि सुरक्षित परंतु ओसत करियर में जाने की बज़े से वह कितना ऐसंतुष्ट था लेस्ली ने कहा, आप जानते हैं, जब मैंने अपने ग्रेहनगर के स्टेशन में नोकरी शुरू की तो उसके कुछ साल बाद तक मेरे पास कई टी स्टेशनों से नोकरी के प्रस्ताव आये, जहां तनख्वा बेहतर थी और नोकरी अधिक प्रतिश्टित थी, परंतु मैंने हमेशा उन्हें ठुकरा दिया मैंने पुछा क्यों? मेरे पास बहुत से कारण थे, लेसली ने जवाब दिया मुझे लगता था कि किसी बड़ी नोकरी करने से पहले मुझे अधिक अनुभव की जुरूरत थी, या मैं कई तरह के काम करना पसंद करता था समाचार पढ़ना, खेल का कवरेज करना, मौसम के हाल सुनाना, परंतु पीछे मुड़ कर देखने पर मैं यह स्विकार करना चाता हूँ, कि ये सब बहाने थे अब जब की मेरी उमर अधिक हो गई है, और मेरा अधिकांस टीवी करियर बीच चुका है, तो मैं यह बताना चाहूँगा, कि जिस कारण से मैंने उन अच्छे परस्ताओं को स्विकार नहीं किया, वह है असली कारण था मेरा डर मैं जानता था कि यहां पर अपने काम में मैं खासा अच्छा था, परन्तु मैं बूरी तरह डरा हुआ था कि शायद मैं अधिक रफ्तार और अधिक काम वाले माहुल में सफल नहीं हो पहूँगा, सर्वेस रेस्ट स्टेशनों में नोकरी बनाए रखने के लिए आपको सच सचमुच स्रेश्ट होना चाहिए, परन्तु मैं उन लोगों में से हूँ जो यह सोचते हैं कि वे सिर्व ओसत है, इसलिए मैंने सुरक्षिक तरीके से खेला और यहीं बना रहा, मुझे अपने आतों विश्वास की कमी पर बहुत अफसोस होता है, लेसली ने आगे कहा, मेर का यकीन करें, सबसे इस दुखत शब्द सचमुची यही है, यह हो सकता था, मैं लेसली जैसे एक सरजन को जानता हूँ, जो परतिवा साली था, परन्तु वहे देश के कई अच्छे अस्पितालों में प्रेक्टिस करने से बचता रहा, क्योंकि वहे, मैं सिर्व ओसत हूँ कि गातक बिमारी के कारण मनोवेग्यानिक रूप से पंगू हो गया था, देश बर में यात्रा करने के दोरान, मुझे ऐसे कोच मिले जो महान हो सकते थे, ऐसे संगीतकार मिले जिने शोरत और दोलत मिल सकती थी, ऐसे लोग मिले जो अपने खुद के बिजनस में सफल हो सकत थे, ऐसे मैनेजर मिले जो CEO बन सकते थे, और ऐसे उतकरष्ट प्रोफेसर मिले, जिनोंने अपनी रोष्णी को जाडिव के पीछे चुपा कर रखा हुआ था, और यह सब सिर्फ इसलिए हुआ, क्योंकि वे सब इस सोच के जाल में फसे हुए थे, मैं सिर्फ ओसत हूँ, स्वें से प्रतियोगिता करें, उतकरष्ट सोचें, दोस दर्सी लोग हमें बताते हैं कि ईस्वर को आम या ओसत लोगों से प्रेम होगा, क्योंकि उसने ज्यादातर लोगों को एसा ही बनाया है, परंतु सफलता चाने वाले और सकारात्मक मान सिकता वाले लोग कहते हैं, क इसलिए हर व्यक्ति किसी ने किसी क्षेतर में विश्व चैंपियन बनने के लिए गड़ा गया है, उतकरष्ट सोच वालों को पुरुसकार दें, ओसत सोच वालों को हटा दें, पिछली मंदी के सबसे निचले बिंदू के दोरान मैंने शिकागो की हवाई यात्रा से पहले लास एंजलीस हवाई एड़े पर लंच किया, रेस्टरा में सर्विस बहुत बुरी थी, वेटर एसिस्ट, फूहड और अपमान जनक वेवार कर रही थी, वहे मेरे लिए ऐसी चीज ले आई, जिसका मैंने ओर्डर नहीं दिया था, उसने मुझे गुसे से गुरा और मुझ मुझे 20% टिप की उमीद है, जब मैं बाहर निकला और अपना बिल चुकाया, तो मैंने मैनेजर से कहा, आपने उस वेटर को काम पर क्यो रखाय हुआ है, लास एंजलेस में एक लाख लोग बेरोजगार है, क्या आपको उससे अच्छी वेटर नहीं मिल सकती, गुसे में मै बिना जवाब सुने बाहर निकलाया, और अपने हवाईजाज की तरफ चल दिया, हवाईजाज में मेरे चड़ने के कुछ समय बाद ही मेरा पडोसी यात्री भी आ गया, कुछ मिनिट बाद वह मुझ से बोला, मैंने देखा कि रेस्तराज में क्या हुआ था, और मैंने मैने जलीस में एक लाख लोग बेरोजगार है, इसके बाद भी इस बेटर के पास नोकरी क्यों है, शायद वह सीनियर हो, या शायद उसे अपने दो बच्चे पालने हो, और उसका पती ने हो, या उसका पती बेरोजगार हो, मैं जवाब देने से खुद को रोक नहीं पाया, और मैंने अपने सहयातरी से कह दिया, कि मैं सचमुच विश्वास करता हूँ, कि सभी चीजें अच्छे के लिए होती है, मंदी का भी एक अच्छा पहलू होता है, मेरे सहयातरी ने कहा, मुझे यह समझ में नहीं आया, कि मंदी में क्या अच्छाई हो सकती है, मैं शिकागो में कैटलोग हाउस चलाता हूँ और मंदी से जुड़ी हर चीज से मेरे बिजनस को नुकसान पहुंचा है। ऐसे समय में कोई अच्छी चीज हो ही नहीं सकती। अगर आपको उसमें कोई लाव दिखे जिसे हम शिकागो में मंदी कहते हैं तो मुझे बता दें। मैंने कहना शुर पहलू यह है कि बिजली के तार्ट तूट जाते हैं। सडकों पर बर्फ जमा हो जाती है। कुछ परिवारों को दो एक दिन बिना बिजली के रहना पड़ता है। और भी इसी तरह के कई काश्ट होते हैं। परंतु सकारात्मक पहलू से देखा जाए। तो बर्फ रक्षो को चांटने का काम करती है, मरे हुए या बिमार पेड़ गिर जाते हैं और बाकी पेड़ों के कमजोर रंग तूट जाते हैं। कुल परिणाम यह होता है कि जब बर्फ पिगल जाती है तो वरक्ष उगाने वाले किसानों के पास अधिक स्वस्त जंगल होते हैं। मैं यह ब संदी भी संगठन को चांटने का अवसर देती है, उन लोगों को हटाना जो अपने हिस्से का वजन नहीं उठा रहे हैं। मेरे मित्र ने बीच में कहा, मेरी कमपने में 300 करमचारी है और मैं उन में से 50 को हर महिने के अंत में निकाल रहा हूं। परंतु मैं सेनियर्टी या वरिष्टा को इस बात का पैमाना बना रहा हूं कि उन में से कौन रुके और कौन बाहर जाए। मैं बोला, अगर आपकी कमपनी है और आप जो कदम उठाना चाहते हैं, उठा सकते हैं। परंतु अगर आप चाहते हैं कि मंदी के बाद आपके पास अधिक द्रड, अधिक स और अधिक सफल संगठन हो तो आपको वर्तवान परिष्टितियों का प्रियोग इस तरह करना चाहिए कि आपके कमजोर करमचारी छट जाएं। लोगों को नोकरी से निकालने में किसी को खुशी नहीं होती। परंतु जब आपके पास भी खल्प नह हो तो यह स्मार्ट त जाए काम के आदार पर करमचारियों को हटाया जाए। उसने कहा कि यह एक मुश्किल निरने था परंतु यह निरने सही भी था। आपको याद होगा कि मुझे पचास लोगों को हटाना था। उसने स्पष्ट किया। परंतु आज से जनक बात यह है कि अब हम 250 करमचारियो के साथ भी उतना ही काम कर रहे हैं जितना हम पहले 300 करमचारियों के साथ करते थे। मैंने एक बड़ा सबक सिखा। मेरे दोस्त ने कहा हम अपने समाज में रोजगार देने के प्रती तो जागरुक होते हैं परंतु काम करवाने के प्रती जागरुक नहीं होते। कल जब कितने अधिक प्रभावी और कम महिंगे हो जाएंगे। सबक उन्लोगों पर दाओ लगाए, जो उत्करष्ट दा चाहते हैं उन लोगों पर नहीं जो दोयम ढर्जे का काम करते हैं। याद रखें, ओसत निक्रष्ट में सर्वस्रेष्ट है और सर्वस्रेष्ट में निक्रष्ट तम है। जब आप बेहतर, अधिक सम्रद और अधिक संतोस जनक जीवन बनाने का प्रियास करें, तो इन तीन बातों का ध्यान रखें। पहली, अपने हर काम में उत्करष्टा का प्रियास करें। पुरानी कहावत की बुद्धि मता को ध्यान में रखें। अगर कोई काम करने काबिल है, तो वह अच्छी तरह से करने काबिल है। हर काम में तुपूर्ण होता है और उसे सर्वस्रेष्ट तरिके से किया जाना चाह याद रखें, जब आप उत्करष्ट करमचारी होते हैं, तो आप ज्यादा पैसे कमाते हैं, और आपको अधिक संतुष्टी भी मिलती है, जो उस सची दोलत का स्रोथ है, जिसे आप चाहते हैं। दूसरी बात, ओसत सोच से नफरत करें। ओसत सोच कभी आपके सपने साकार करने में आपकी मदद नहीं करेगी, कोई भी बच्चा यह कहना पसंद नहीं करता, मेरे डैडी एक ओसत डैडी है, कोई बोस अपने सीनियर से यह नहीं कहना चाता, जिम शिर्प एक ओसत सेल्जमेन है, और अगर आप ओसत व्यक्ति की तरह दिखेंगे, सोचेंगे, बात कर नोती का सामना नहीं करते, तब तक आप यह कभी नहीं जान पाएंगे, कि आप में कितना दम है, ओसत लोग दूसरों का साथ चाते हैं, उन्हें यह देखने में बड़ा मज़ा आता है, कि दूसरे लोग भी गिर कर उनके स्तर पर आ गए हैं, उन्हें इस दूस्ट आनन से वन्सित रखें, अपने ओसत सहयोगियों को इस बात की इजाज़त नहीं दें, कि वे आपको नीचे खींज कर अपने प्रदर्शन के स्तर तक ले आएं, विजेताओं से सला लें, अपने व्यवार को सर्वस्रेश्ट व्यक्तियों के व्यवार के अनुरूप डालें, उत्क उसका जवाब शायद यह होगा, अपने माता पिता से, परंतु माता पिता तो सिर्फ स्तरोत हैं, वह मद्यम नहीं है, जिसके दोरा हम बोलना सीखते हैं, सिधे से कहा जाई, तो हम दूसरों की नकल करके बोलना सीखते हैं, इस बात की काफी संभावना है, कि आपके जो दो पिनास लोगों के राजनेतिक विश्वास भी अपने माता पिता की तरह ही होते हैं, ज्यादातर लोग धरम, राजनिती, अर्थ सास्तर, विवाह, अनुसासन, नोकरी और सेक्स के बारे में, अपना नजरिया अपने माता पिता, सिक्षकों, सुपीरियर और साथियों के पियोर आदतें बन जाती हैं, किसी विक्ति का कम से कम 90% विवार उन उदार्णों द्वारा निर्दारित होता है, जिनकी नकल करके उसने दूसरों से सीखा है, इसलिए सही उदार्ण पेस करना सफल लेडर बनने का एक अनिवारिया हिस्सा है, अपना रोल मडल सावधानी स चुने, एक एड़टाइजिंग एग्जिक्यूटिव ने मुझे एक अनुबव बताया, जिसने उसे लोगों के साथ सही विवार करना सिखाया, मैं उस वक्त 22 साल का था और कालेज से निकला ही था, उसी समय मैंने एक मैत्वपून सबक सिखा, मुझे एक एड़टाइजिं वहें उन्हें फटकारता था, अक्सर उनके विचारों की खिली उडाता था और उन्हें नीचा दिखाता था, यह मेरी पहली नोकरी थी, लोगों के साथ उसके विवार के तरीके को मैं पसंद नहीं करता था, परन्तु मैंने सोचा कि शायद यही सही तरीका होगा, आखिर एकाउंट एक्जिक्यूटू था और उसका तरीका सही होना चाहिए एक सुक्रवार को मैं एजेंसी के काम से आफिस से बाहर गया आफिस लोटने पर मुझे यह संदेश मिला कि मैं सीनियर वाइस प्रेजिडेंट मिस्टर कैमपेल से जाकर मिलूं मिस्टर कैमपेल सिधे प्रेजिडे की बात पर आगए। वे विनमबर और सैसनु थे हमने एक के बाद एक सफल अवियान चलाए और काफी सफलताई हासिल की मैं एकसर सोचता हूँ मेरे दोस्त ने सोचते हुए कहा कि अगर मैं एक दो साल तक बिल किया दिन काम करता तो मेरा नेजानिक क्या होता मैं युवा और अनुब वहीं था और कोरे कागज की तरह था अगर मैंने बिल की आदतें सीख लिए होती तो शायद मैं ऐसा फल हो गया होता परन्तु ऐसा लगता है जैसे कोई देवी शक्ती मेरा ध्यान रख रही थी इसलिए मुझे जैक के साथ काम करने का अवसर मिला वह है मेरा रोल मोडल बन गया और इ मेरे मित्र कानुवव हमें दो बड़े सबक सिखाता है पहला जब आप सीड़ी पर उपर चड़ें तो खुद से पूस्ते रहें क्या मैं अपने अधिनस्तों के लिए अच्छा या सकारात्मक उदारन पेस का राम याद रखें कंपनी की संपत्ति और धन को उसी तरह से इसा ही करेंगे जब आप अपनी कंपनी के बारे में अच्छा बोलेंगे तो आपके करमचारे भी इसा ही करेंगे दूसरा अपने व्यवार के लिए सही रोल मडल चुनें किसी नोकरी को करने से पहले खुद से पूछें अगर मैं अपने बोस की आदतें सीख लूँ उनके नजरिये को अपना लूँ तो क्या मैं सफल और संतुष्ट बनूगा यह सुनिश्चित कर लें कि आपके बच्चे सही उधारन सीखें पिछले साल देश के कई हिस्सों में सिक्षकों ने हरताल की उन में से कुछ नकारात्मक और कटू थे सिक्षक तक्तियां उठाई थे जिन पर इस तरह के संदेश लिखे थे स्कूल बोर्ड को फांसी पर लटका दो हम आपके बच्चों की देखबाल करते हैं हमें जादा पैसे दो और सिक्षकों का सोशन बंद करो सिक्षकों के इस अंदोलन से मैं चिंता में पड़ गया शिक्षा को बच्चों को जो परमुक सी दान्ट सिखाना चाहिए उन में से एक है सत्ता का सम्मान करना हरताल करने वाले सिक्षकों ने स्कूल बोर्ड की सत्ता के जिस तरह पूर्ण अवेलना की उसने विद्यार्थियों के मन पर एक अमिट छाप छोड़ी होगी अब विद्यार्थी सत्ता का सम्मान क्यों करेंगी जब वे लोग जिनके परती उनका सम्मान होना चाहिए यानि कि सिक्षक इस पर उंगलियां उठाते हैं एक जिले में हर्ताल एक महिने से ज्यादा समय से चल रही थी वहां रहने वाली एक माने अपनी समश्चा के बारे में मुझसे बात की मेरे पती और मैं सचमुच परेशान है हमारे दो बच्चे सिक्षा से वंचित है यह ठीक नहीं है मैंने जवाब दिया मैं आपके इस बात से तो सहमत हूँ कि यह ठीक नहीं है परन्तु आप इस बारे में कुछ करती क्यों नहीं आप उन्हें प्राइवेट स्कूल में क्यों नहीं बेशती हम एसा कैसे कर सकते हैं जिम और मैंने इस बारे में विचार किया था परन्तु हम प्राइवेट स्कूल का खर्च नहीं उठा सकते इसके अलावा हम स्कूल टेक्स भी तो दे रहे हैं मेरा जवाब सीधा और ततकाल था मैं जानता हूँ कि इससे आप परार्थिक दवाव पड़ेगा और यह उचित नहीं है कि आप प्राइवेट तथा सरकारी दोनों स्कूलों को पैसे दें परन्तु अपने बच्चों को सरवस्रेश्ट सिख्षा दिलवाना आपका कर्तव्य है अपनी एक कार बेच दें अपने गर को दुबारा फाइनेंस करवा लें सस्ता बोजन कर लें चाहे आपको कुछ भी करना पड़े परन्तु अपने बच्चों को किसी एसे स्कूल में वश्य विजवाईए जहां के सिख्षक अच्छा उधारन पेस करें मैंने यह संकेत भी दिया कि उनके बच्चों के लिए हरतालिस सिख्षकों से संपर्क में आना कितना बुरा था एसे सिख्षक जिनकी मानसिक्ता इतनी गटिया थी कि वे पड़ाने से सिर्फ इसलिए इंकार करते थे क्योंकि उनकी तनख्वाईं थोड़ी कम थी मैंने अपनी मित्र को याद दिलाया कि अगर सिख्षक तनख्वा के मुद्दे पर इतनी नकारात्मक भावनाई रख सकते हैं तो वे आपके बच्चों के सामने कितने अन्य दुखद उधारन पेस कर रहे होंगे सिख्षकों को ज़्यादा तनख्वा देने से हमारी पबलिक स्कूल सिस्टम की समश्याई कभी नहीं सुलजेंगी समादान यह है कि उन्हीं को सिख्षक बनाया जाए जो बच्चों को सिखाने के प्रति समर्पित हो पादरी की तरह ही सिख्षक बनने का आकर्शन आर्थिक पुरुसकार ने तो कभी रहा है ने ही कभी होना चाहिए टीचिंग के व्यवसाई की तरफ उन्हीं लोगों को आकर्शित होना चाहिए जो यूवा मस्तिस्कों का विकास करना चाहते हो और बच्चों में परिवार समाज तथा देश के परती मुल्यों को विक्सित करना चाहते हो बात मेरे मित्र के दिमाग में बैठ गई तीन दिन बाद उसके बच्चे एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ने लगे काम शब्दों से अधिक तेज बोलते है यह पुरानी कावत अभी आपरसांगिक नहीं होई है चाहे हम जो करें चाहे हम जिस तरह से व्यवार करें परतिकिरिया करें और परिष्टितियों का सामना करें बच्चे हमारे कहे सब्दों के बज़ाए हमारे किये गए कामों से ज़्यादा सीखते हैं इन तथ्यों की तरफ ध्यान दे आंकडों का प्रमान पूरी तरह साबित कर देता है कि जिन बच्चों के माता-पिता या दोनों में से एक शराबी होता है उनके साथ सराब शमंदी समश्या होने की समावना जाता है बजाए उन बच्चों के जिनके माता-पिता शराब नहीं पीते या बहुत कम पीते हैं बच्चे जो देखते हैं वही करते हैं जो माता पिताब ने बच्चों को पीटते हैं, उने उनके बच्पन में पीटा गया था, अगर बच्चों को पीटा जाता है, तो बड़े होने पर वे यह तर्क देते हैं, कि अब पीटने की उनकी बारी है। गरीबी में रहने वाले अधिकांस व्यसकों ने बच्पन में गरीबी भोगी हैं, गरीबी में जीवन गुजारने वाले लाखों व्यसक अमेरिकी इसे समान्य मानते हैं, गरीबी का उधारण अक्सर करीबी सिखा देता है, चर्च जाने वाले अधिकांस व्यसक अमेरिकी बच्पन में चर्च नहीं जाते थे, अपने बच्चों को छोड़ने वाले पिता आम तोर पर वे होते हैं, जिनके पिता ने अपने बच्चों को छोड़ दिया था, जिन बच्चों के मातापिता लेवर यूनियन में विश्वास करते हैं और उसका समर्थन करते हैं वे बच्चे आम तोर पर यूनियन का समर्थन करेंगे बजाए उन बच्चों के जिनके मातापिता कमपनी को अपना सचाई तैसी मानते हैं किसी भी तरह से देख लें, चेतन या अचेतन रूप से माता-पिता की आदतें, नजरिये और पूर्वाग्रे बच्चों के व्यवार के माडल बन जाते हैं संदेश आपके बच्चे का अधिकांस परशिक्षन उधारन द्वारा ओता है, शब्दों द्वारा नहीं, इसलिए अपने उधारनों को सकारात्मक और रचनात्मक बनाईए, इसे इस तरह से देखें, आप बच्चे को अपने उधारन द्वारा चलना सिखाते हैं, आप अपने बच् मत चुरी या कांटा पकरना सिखाते हैं बासन देकर नहीं बलकि उधारन देकर चार साल के बच्चे को सीट पेल्ड बांधना सिखाने के लिए आप उसे सुरक्षा पर बासन नहीं देते बलकि अपना सीट पेल्ड बांध कर दिखाते हैं जब तक बच्चा तीन साल का होता है तब तक उसके अधिकांस जीवन की प्रोग्रामिंग हो चुकी होती है और इस प्रोग्रामिंग का शायद ही कोई हिस्सा उसके दिमाग में शब्दों द्वारा भरा जाता है इस तरह दूसरे लोगों के उधारन हमारे जीवन को आकार देती है हाले में मैंने देश की एक अगरनी डिपार्टमेंटल स्टोर चेन के लिए भासन दिया यह मेरे लिए एक विशेश गटना थी क्योंकि मैं अपने मेजबान को जानता था आज वह एक कंपनी का चेर्मेन था परंतु 25 साल पहले वह एक स्टोक कलरक था जो अपने रिटेलिंग करियर के शुरुवात कर रहा था मैंने अपने दोस्त से कहा आप काफी दूर आ चुके हैं और आपको गरव होना चाहिए कि आपने कितना कुछ किया है मैं जानता हूँ कि आप में इतनी क्षमता थी परन्तु आपने कुछ खास किया होगा कुछ बहुत ही खास जिसकी वज़े से आप आज चेर्मेन के पद तक पहुँच गए मेरा मित्र हंसा और उसने कहा मैंने मैनेजमेंट के उन सिदानतों को अपनाया था जो मैंने आपसे सीखा था इसने मुझे बाकी किसी भी चीज से अधिक लाब पहुँचाया मेरी उत्सुकता ततकाल जागई और मैंने पूछा वह कौन सा सिदान था आपने हम सभी परशिक्षन लेने वालों को एक छोटी सी कवीता याद्व करवाई थी हमारी दुनिया किस तरह की होती है अगर इसमें सब लोग मेरी इतरह व्यावार करते तब से मैं इसी पंक्ती के सारे जिया हूँ अब मैं पूछता हूँ हमारा स्टोर किस तरह का स्टोर होता अगर हर मैनेजर मेरी तरह होता इस पंक्ति ने मेरे करियर में चमतकार कर दिया और उन सैंकडोंक मैनेजरों के करियर में भी जो मेरे प्रती जवाब दे हैं हमारी कमपनी के हर मैनेजर को सिखाया जाता है कि वह अच्छे उधारण पेस करके अपने करमचारीयों को परशिक्षित करे क्या यह उधारण किसी खास तरह के होते हैं, मैंने पूछा, मैं तीन क्षेतरों पर जोर देता हूँ उसने जवाब दिया पहला है ग्राहक की प्रवा करने का उधारण हमारे सभी मैनेजर हर दिन कुछ समय तक ग्राहकों की सिवा करते हैं इससे करमचारियों को मदद मिलती है आखिर इन लोगों को बेशने की कलमें पर शिक्षित करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि उन्हें यह सिखाया जाए कि किस तरह बेचा जाता है इसके अलावा अगर करमचारियों के मनोबल के लिए भी बहुत अच्छा रहता है जब वे देखते हैं कि मैनेजर और मेरा मतलब है कि सभी मैनेजर जिन में मैं भी शामिल हूँ सामान दिखा रहे हैं क्रेडिट की समश्या सुलजा रहे हैं पैकेट बांध रहे हैं या कोई और काम कर रहे हैं यह हमारे मैनेजरों के लिए भी अच्छा है क्योंकि वे बिजनस से हर दिन सीधे जुड़े रहते हैं अब दूसरा उधारण है मेरे CEO मित्र ने आगे कहा अपने सामान के प्रतिस सम्मान दिखाने का उधारण इसका मतलब है हमारे सामान, धन, जुड़ी हुई वस्तूओं और यंत्रों के प्रतिस सम्मान दिखाना जब कोई मैनेजर सामान को सावजानी से संबालता है और उसे सही तरीके से रखता है तो करमचारी भी ऐसा ही करेंगे सामान को किस तरह से आकरशक दिखाया जाई इस बात का एक व्यवारिक प्रतेक्स उदारन चार पेज के निर्देश से अधिक मुल्यवान साबित होता है तीसरा उदारन क्या है मैंने पूछा मैं इसे प्रोफेशनल लुक का उदारन कहता हूँ मेरे मित्र ने जवाब दिया यह मैं तो पूर्ण है कि हमारे करमचारी समझदार और प्रोफेशनल दिखें हमारे मैनेजर एक ड्रेस कोड निवदारित करते हैं ताकि प्रोफेशनल चवी बन सके साफ सुत्री और समान जनक छवी आप सामान बेचने वाली टीम बनाने में एसे उदारन पेस करने में बहुत विश्वास करते हैं जिनका पालन करवाना चाते हैं मैंने कहा एक्जिक्यूटिव ने जवाब दिया बिलकुल मेरे विचार से यह सही नजरिये और योगताईं सिखाने का एक मातर तरीका है एसा कोई तरीका नहीं है जिसके द्वारा मैं आपको यह सिखा सकूँ कि किस तरह जूते बांदे जाएं सिवाए इसके कि मैं आप को जूते बांद कर यह दिखाऊं और किसी को यह सिखाने का कोई तरीका नहीं है कि ग्रहाग की सिवा कैसे की जाए सिवाए इसके कि ग्रहाग की सिवा करके दिखाई जाए कदम तीन बोलो नेतरतों का सम्मद बोलने से है लीडर्स बोलते हैं बहुत बड़े लीडर्स के बारे में सोचे हैं चर्चिल बोलने में प्रवेण थे रुजवेल्ट भेतरिन वक्ता थे मार्टिन लूथर किंग जूनियर लाखों लोगों को मंत्र मूद कर सकते थे एडॉल्फ हिटलर हालांकि बहुत बुरे किस्म के शैतान थे परंतु वे भी लीडर थे अपनी पुस्तक मीन काफ में वे लीडर्सिप से सम्मंद बोलने की कलाके मैतव को समझाते हैं वे कहते हैं मैं जानता हूं कि लिखे वे शब्द की तुलना में बोले वे शब्द से लोगों को जीतना ज़्यादा आसान होता है और इस दुनिया की हर महान मुहिम, महान वक्ताओं के कारण खड़ी हुई है ने की महान लेखकों के कारण बिजनस सम्मेलनों और बैटकों में स्वेचा से बोलने वाले लोगों को ज़्यादा जिम्मेदारियों से बरे पद दिये जाते हैं परन्तु बहुत कम लोगों में अपने विचार व्यक्त करने का आतम विश्वास होता है मैंने हाली में एक दोस्त के साथ लंच किया जो तिवर प्रगति कर रही एक कमपनी का चेर्मेन है उसने मुझे बताया मेरे साथ एक समश्या है मेरे बोड में पंद्रे डारेक्टर हैं हम साल में चार बार मिलते हैं परन्तु सिर्फ तीन या चार डारेक्टर ही बोलते हैं बाकी लोगों का मुए खुलवाने के लिए मुझे उनसे व्यक्तिकत रूप से सीधे सवाल पूछना पड़ते हैं जैसे जोन आप इस बारे में क्या सोचते हैं मैंने अपने मित्र को विश्वास दिलाया कि सयोग का अभाव आम तोर पर सभी बैटकों में होता है मैंने बताया कि अगर आप के पास दस से बीस लोग होते हैं तो सिर्फ 25 परतिसत के लगबगी अपनी तरप से कुछ कहेंगे बाकी पिछे 30 परतिसत लोग वहाँ पर सिर्फ बैठे रहेंगे मैंने अपने मित्र से एक और बात कही किसी मेटिंग में चुप बैठने वाले लोग बाद में दो या तीन के समूँ में अपनी बात कहते हैं जो लोग उपचारिक बैठेंग में कुछ नहीं बोलते उनके पास हमेशा आफिस की बैठकों के बाद लंच में या नोकरी के गंटों के बाद कहने को बहुत कुछ होता है उस पिसली मिटिंग को याद कीजिए जिसमें आपने भाग लिया हो शायद मैनेजरों या सेल्ज मैनेजरों या सेल्ज मैनों या कलब के सदश्यों की मिटिंग शायद सिर्फ थोड़े लोगों ने अपने विचार व्यक्त किये होंगे और इसकी संभावना बहुत है कि बैठक में चुपचाप रहने वाले लोग बाद में दो या तीन के समू में खड़े होकर इस तरह की बातें कर रहे होंगे काश किसी ने यह सुजाओ दिया होता या किसी ने बोस कोई उस समश्या के बारे में क्यों नहीं बताया जो हमें नई सुरक्षा सिस्टम के साथ आ रही है या काश किसी ने इस बारे में कुछ कहा होता जिस वज़े से ज्यादातर लोग बोलने के लिए खड़े नहीं होते उसे एक शब्द में बताया जा सकता है डर हसी उड़ने का डर, मुर्ख दिखने का डर, कोई विवादासवत बात कहने का डर अपनी कालपनिक कमियों के डर के कारण लोग खामोश रहते हैं सब के सामने कुछ कहने के लिए साहस और आतम विश्वास की जरूरत होती है कुछ लोग पुरानी कावत में विश्वास करते हैं यह बेतर है कि आप चुप रहें और लोग आपको मुर्ख समझें बजाए इसके कि आप अपना मुँ खोलें और आपकी मुर्खता साबित कर दें परन्तु यह कावत हमें ब्रहमित करती है अगर आप चुप रहेंगे तो आप प्रभाव बढ़ाने के अपने आवसरों को बहुत कम कर देंगे सफलता के लिए कोई और योग्यता उतनी महत्वकून नहीं है जितनी की दूसरे लोगों के सामने बोलने की उनका ध्यान खीजने की और उन्हें अपने दरश्टी कौन का विश्वास दिलाने की हमारा शिक्षा तंतर आम तोर पर सफलता की इस आवशक्ता की तरफ ध्यान नहीं देता यह संभाव है कि कोई व्यक्ति दरजनों विशों में पी एजडी की डिग्री ले ले जिसमें बिजनस एड्मिनिस्टेशन भी शामिल है और उसे कभी बोलने के समद में मारक दर्शन नहीं मिले बहराल यह बात तैह है कि जब तक आप अपनी बात को सकारातमक तरीके से व्यक्त नहीं करते हैं तब तक आप अपने क्षेतर के सिखर पर नहीं पहुंच सकते हैं यहां आगे छे मारक दर्शक सिधान बता रहा हूं जो बोलने की आदत डालने में आपकी मदद करेगी पहला बोलिए जिस भी मिटिंग में आप भाग ले रहे हैं उसमें सवाल करें विचार व्यक्त करें कोई व्यक्तिकत अनुभव बताएं या किसी तरह से कुछ ने कुछ कहें बोलने से आपकी अलग पैचान बनेगी आप खुद को उन पिछे 30% लोगों से अलग कर लेंगे जो मिटिंग में कुछ नहीं बोलते जब उन से कोई सीधा सवाल पूछा जाता है वे सिर्फ हाँ नहीं मैं नहीं जानता मुझे सब ठीक लगता है जैसा कोई जवाब बुदुदा देते हैं मिटिंग का चेर्मेन विचारों सुझावों और मदद करने वाले टिपणियों की तलास में है जब आप अपनी तरफ से अपने विचार रखते हैं तो आप लेडर्शिप के गुण का प्रदर्शन करते हैं जिसका आपको पुरुसकार मिलेगा खुद से कहें मैं जिस मिटिंग में भाग लूँगा उसमें कुछ ने कुछ जरूर कहूँगा यह आसान नहीं होगा परन्तु याद रखें बोलने के डर को जीतने का एकलोता तरीका यह है कि आप बोलें दूसरा अपनी टिपनियों को सकारादमक तरीके से व्यक्त करें अपनी बात के पहले इस तरह की कोई टिपनी करके उसे कमजोर ने करें मेरे पास एक विचार है यह शायद काम नहीं करेगा परन्तु अपना सुजाओ देने से पहले उसे मैतव हिन ने बनाएं क्या आप उस सेल्जमेन से कार खरी देंगे जो कहता है आपको शायद यह कार पसंद नहीं आएगी परन्तु फिर भी चलिए और इसे देख लीजिए तीसरा इमानदारी से बोलें जब चर्चिल ने दूतिय विशूद के दोरान ब्रिटेन के लोगों को संभोधिक किया था तो उन्होंने सचाई बताई थी उन्होंने यह वाइदा किया था कि जीतने के लिए खून पसीने मेहनत और आंसों की जरूरत होगी महान कार्पोरेट लीडर्स जब मुश्किल के समय में कमपनियों का नितरतौ करते हैं तो वे भी यह वायदा करते हैं दुबारा पट्री पर आने की रा मुश्किल होगी कुछ बावी लेडर सफलता के लिए आसान रा का वाइदा करते हैं परंतु लोगों को सचाई जानना सबसे अच्छा लगता है जो फुटपाल कोच अपनी टीम को बताता है इस मैच को जीतना केक खाने की तरह आसान होगा वह निश्चित रूप से मुश्किल में पढ़ने वाला है एक बार आप अपनी विश्वसने तक खो दें एक बार अगर लोगों को यह मैसूस हो जाए कि आप सच नहीं बोल रहे हैं तो वे आपकी हर बात में विश्वास खो देते हैं चाहे आप अगली बार सच ही क्योंने बोल रहे हूं प्रत्थम विश्व युद में जर्मन सैनिकों से कहा गया था कि ब्रिटिस सैनिक तो मैलाओं की तरह है और फ्रांसिसी सेना के दिमाग में तो सिर्फ और शराब के विचार ही बरे रहते हैं जब युद में जर्मन सैनिकों का सामना फ्रांसिसी और ब्रिटिस सैनिकों से हुआ तो उन्हें जल्दी ही यह मालूम चल गया कि उन्हें जो बताया गया था वह सच नहीं था जल्दी ही यह स्थिती आ गई कि वे हर बात पर एविश्वास करने लगे पिछले मंदी के दोरान कई कमपनियों ने अपने करमचारियों से कहा कि वे कमपनी को बचाने में मदद करें और अपनी तनखवा में कटोती करें जिन कमपनियों ने समझोते कि मेज़ पर पूरे तथे रखे उन्हें कम दिखकतों का सामना करना पड़ा सच बोलने वाले कमपनियों के करमचारियों ने तंखावें कटोती या काम करने के कई गंटों को स्विकार कर लिया परंतु जिन कमपनियों ने आर्थिक आंकडों का गलत विशलेशन करके अपने करमचारियों को मुर्ख बनाने की कोशिस की उन्हें बहुत सी समश्याओं का सामना करना पड़ा सबक की यह है अगर आप लोगों को सच बता देते हैं तो वे आपका समर्थन करेंगे अगर आप उनसे जूट बोलते हैं तो लोग आपका साथ छोड़ देंगे टीचर्स अगर अगले हफ़ते होने वाले परीक्षा में कठिन सवाल पूछे जा रहे हैं तो विद्यार्थियों को पहले से ही कठिनाई के स्थर के बारे में बता दें ताकि वे बेहतर तैयारी कर सकें सूपरवाइजर्स अगर ओर टाइम की जरूरत हो तो करमचारियों को बता दें कि यह अतिरिक्त काम क्यों आफशक है तथ्या जानने के बाद वे आपका सयोग करेंगे एग्जिक्यूटिव्स अगर कमपनी आर्थिक परेशानी में है तो सेर ओल्डरों और डिरेक्टरों को सचा ही बता दें हकीकत जानने पर वे आपकी आर्थिक सुधार संबंदी योजनाओं का समर्थन करेंगे अगर आप उनसे जूट बोलेंगे तो आपके परति उनका द्वेस बढ़ेगा और यहे भी हो सकता है कि वे आपसे कमपनी छोड़ने को कहें माता पिता जब आप अपने बच्चों को बताते हैं कि किसी मेतवपूर काम में लगन, मेनत और त्याक की जरूरत है तो आप लीडर्शिप के सिधानत का प्रियोग करते हैं चोथा आलोचना का सामना सकारात्मक तरीके से करें आलोचना होना या खिली उड़ना किसी को भी पसंद नहीं आता जनता के बीज गलतियां करना अपमान जनक होता है मूरख दिखने के बड़े डर में बहुत से छोटे छोटे डर शामिल है उचारन और व्याकरन की गलतियां करने का डर क्या बोलना है यह भूल जाने का डर किसी को चोट पूंचाने का डर और बाद में लोगों द्वारा हमारी गलतियां बताई जाने का डर हर व्यक्ति आलोचना को ना पसंद करता है आलोचना से निवड़ने का तरीका है आलोचना की उमीद खरना इसे तारिफ की तरह स्वीकार करें याद रखें अमेरिका में जिस आदमी की सबसे ज़्यादा आलोचना होती है वह कोई आंतकबादी या चंद सत्रू नहीं है जिस व्यक्ति की सबसे ज़्यादा आलोचना होती है वह राष्टपती होता है ने सिर्फ कुछ पत्रकार राष्टपती की कही हर बात की बुराई करते हैं बलकि अग्यानी और निकम में लोग भी उनकी जमकर आलोचना करते हैं क्योंकि वह उन्हें कुछ नहीं के बतले में कुछ क्यों नहीं देते बिजनेस में कोई भी गेट कीपर क्यालोचना नहीं करता परन्तु बहुत से लोग बोर्ड के चेर्मेन की बातों और कामों की खामिया निकालते हैं इसलिए खुश हों कि आप क्यालोचना हो रही है यह इस बात का प्रमान है कि आप विश्वास कर रहे हैं फाइरिंग लाइन में वही रहते हैं जो मजबूत होते हैं इसलिए घरव कानुवाओ करें सकारात्मक परेणाम प्राप्ट करने वाले भासन में जानकारी और प्रेणा का अच्छा समावेस होता है अच्छा बासन कभी किसी दूसरों के विचारों पर आकर्वन नहीं होता चाहे किसी और वक्ता ने आपके विचारों के विवरित कुछ कहा हो पर अच्छा बासन कभी भी आकर्वन नहीं करें या उसे गलत साबित करने की कोशिस नहीं करें रचनात्मक होने में लाब होता है एक एड़र्टाइजिंग एग्जिक्यूटिव ने मुझे बताया कि किस तरह उसकी एजेंसी ने कई लाख डोलर का वीवरेज अकाउंट हासिल किया तीन अन्य एजेंसियों को उनकी योजना प्रस्तूत करने के लिए आमंत्रित किया गया था ग्राक ने मुझे अपनी योजना इंबताई उसने मुझसे कहा अगर आपको लगता हो कि ऐसा करने से आपकी योजनाओं को बल मिलेगा तो आप अपने प्रतिद्वंदियों की रणनेतियों की अवेलना करने के लिए सुतंत रहें क्या आपने ऐसा किया मैंने पूछा बिलकुल नहीं मेरे दोस्त ने जवाब दिया मैंने अपनी प्रस्तूती की शुरुवात में सिर्फ इतना कहा आप जिन दूसरी एजेंशियों के बारे में विचार कर रहे हैं उन में भी अच्छे और रचनात्मक करमचारी हैं परन्तो हमारी रणनेति अनूठी है इसलिए मैं उन से अपनी तुलना नहीं करूँगा फिर मैं अपनी योजना बताने लगा मेरे प्रस्तूती सबसे अलग हट कर थी अगर मैंने यह साबित करने की कोशिस की होती कि हमारी एजेंशिस सरुसरेश्ट थी तो मैंने बहस का दर्वाजा खोल लिया होता अपने परतिद्यूदियों पर आकर्मन करने से इनकार करके मैंने विबाद को टाला और अकाउंट हासिल कर लिया याद रखें छोटी मानसिक्ता वाले लोग अपने मुकों और डंडों से लड़ते हैं गटिया मानसिक्ता वाले लोग उन से थोड़ा सिर्फ उपर होते हैं और अपने मुह से लड़ते हैं सच्मुच बड़ी मानशिक्ता वाले लोग कभी नहीं लड़ते हैं। जब आप कहते हैं कि आपकी योजना किसी दूसरे से बेतर है या जब आप आकर्मन करते हैं तो निर्ने लेने वालों में से उच लोग आपके पर्तिवधन्दी के समर्थन में एक जुट हो जाएंगे। अपने पर्तिवधन्दियों को नीचा दिखाए बिना अपनी योजना को सकारात्मक तरीके और इमानदारी से समझाई। कभी भी हाँ कभी भी मंच का पर्योग किसी दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ने करें। इससे सिर्फ युद्ध शुरू होता है जिसमें आप हार भी सकते हैं। एकागर कर ली और उन्हें रिकोर्ड संख्या में वोट मिले। चाहे विचार हो या प्रडेक्ट किसी भी चीज़ को बेजने में आपका शत्त परतिसत प्रियास इस पर एगागर करें कि आप जो दे रही हैं उसमें क्या अच्छा है। कभी भी अपने प्रतियोगी के विचारों का या प्रडेक्ट की अलोचना ने करें। जो टीवी विग्यापन बताते हैं कि किस तरह प्रडेक्ट ए प्रडेक्ट बी और प्रडेक्ट सी से बेतर हैं। दरसल वे बी या सी प्रडेक्ट का मुफ्त विग्यापन कर रहे हैं। नमबर छे, आसान सब्द बोलें, कन्फिूशियन ने कहा है, महान व्यक्ति कभी बच्पन की सादगी नहीं खोता, राल्फ वाल्डो इमर्सन ने कहा था, महानता से अधिक सादगी पूर्ण कुछ नहीं है, दरसल सादगी पूर्ण होना ही महान होना है, जिस तरह किसी मसीन मे एक भी अनावशक पूर्जा नहीं होता, उसी तरह आप जो कह रहे हैं, उसमें एक भी अनावशक शब्द नहीं होना चाहिए, बड़े शब्द, जटिल विचार, लंबे लंबे वाक्यों से आपकी पुरातन पंथी और आडंबर प्रियाचवी बनती है, इसके बजाए पर चलें, अपने हर काम को आसान बना दें, उलमपिक गोता फूर चेंपियन किसी जटिल गोते का परदर्शन करते समय अनावशक मास पेशियों का इस्तेमाल नहीं करते, जादूगर अपने जादूई कारनमों को इतना आसानी से करते हैं, कि हर बच्चे को लगता है कि वह भी इसे कर सकता है, पूरुसकार जीतने वाले अबिनेता इतनी ज़्यादा कड़ी मेनत करते हैं कि लगता ही नहीं है कि जैसे वे अबिने कर रहे हैं, कदम चार, दूसरों को अपनी मदद करने दे, कैलिफोर्निया में एक इलेक्टोनिक्स कंपनी के प्रमुक ने बताया कि उन्होंने अपने करियर में प्रगती करने के लिए सैयोगी प्रबंदमन का किस तरह प्रयोग किया, उनका अनुबव दूसरों का नेतरतव करने का अच्छा उदारन है, नो सैनिक अकादमी से सनातक होने के बाग, मैंने एरक्राफ्ट करियर में जूनियर इलेक्ट्रोनिक् ततकाली मुझे पता चल गया कि मैं तक्निकी पहलू के बारे में बहुत कम जानता था, परंतु मैंने यह भी जान लिया कि मेरे अदिन कई छोटे अपसर थे जो अनुबवी थे, इसलिए मैं हर दिन उनके साथ बैठता था, दिन बर की गतिवीदियों की योजना बनाता था और फिर उन से उनके विचार पूचता था कि किस तरह आगे बढ़ा जाए, उनकी पतिक्रिया जबरदस्त थी, बाद में मुझे पता चला कि मुझे से पहले जो आदमी जूनियर आफिसर था, वह कभी उनके विचार पूचता ही नहीं था, सायोग की मेरे सैली उने बहुत पसंद आई, नो सेना से मुक्त होने के बाद मैं एक इलेक्टोनिक्स कंपनी में नोकरी करने लगा, एक बार फिर मैंने जल्दी ही यह महसूस कर लिया कि मुझे अपने अधिनस्तों के विचारों और योग्यताओं की बहुत आउशकता है, एक बार फिर मैंने यह जान लिय कि योजना बनाने में उनकी मदद लेकर मैं यह सुनिस्चित कर सकता हूँ कि काम पूरा हो और अच्छी तरह से पूरा हो, मुझे बहुत जल्दी परमोशन मिले, दो साल पहले मुझे कंपनी का प्रेजिडेंट बनाया गया, तब मैं 37 साल का था, मैं अपनी सफलता का स्रे लीडर्शिप के एक गुण को देना चाता हूँ, चिंतन और योजना बनाने में लोगों को सायोग देने के लिए प्रेरित करना, यह रहे कुछ मारगदर सक्सिदान जिनके माद्यम से आप दूसरों की मदद हासिल कर सकते हैं, पहला परसंसा को धन की तरह माने, इसका हमेशा अपने समर्थकों में करता है, स्मार्ट फुटबाल कोच जीत का सरे कभी खुद नहीं लेता, वह इसका सरे टीम को देता है, इससे टीम अगले सपता और ज़्यादा मेनत से खेलने की कोसिस करेगी, इसलिए जब आपको बदाई या पुरुसकार मिले, तो हमेशा उ अगर आप प्रडेक्शन मैनेजर हैं और आप अपने लक्षे से अधिक उप्तबादन करते हैं, तो काम करने वालों की प्रसंसा करें, अपने को मिलने वाली प्रसंसा से अधिक लाव हासिल करें, लीडर्स कभी प्रसंसा के बूखें नहीं होते, जिस तरह समझदारी से किय गए धन के निवेश से अधिक धन मिलता है। उसी तरह सयोगियों में प्रसंसा का निवेश करने से वे अगली बार बेहतर प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित होते हैं। नमबर दो अगर गड़वड हो जाए तो सो प्रतिसत जिम्मेदारी लें। लीडर्स पस्ट रूप से समझता है कि आप काम करने की सत्ता या शक्ती तो किसी दूसरे को सौप सकते हैं। परंतु परिणाम की जिम्मेदारी दूसरों पर नहीं डाल सकते। 1984 में बेरुत में एक आंतकवादी ने 3129 सैनिकों को मार डाला। कमांडर इनचीफ होने के नाते राष्टपती रीगन ने समझदारी का प्रदर्शन करते हुए इस दुरास्टी की पूरी जिम्मेदारी ले। अगर उन्होंने मैरीन काप्स के कमांडर को दोस्ट दिया होता तो उनका व्यवार लेडरों जैसा व्यवार नहीं होता। और राष्टपती पर घंबीर दोसा रोपन भी किया जाता। वे आप पिग्स एक दुरगटना थी। राष्टपती कैनेडी के कुछ सहयोगियों ने उन्हें सुजाओ दिया कि वे ऐस अफलता के लिए आईजन हावर परशासन को दोस्ट दे। क्योंकि ज्यादातर योजना कैनेडी की राष्टपती बनने से पहले बनी थी। परंतु कैनेडी ने लीडर्शिप का परदर्शन किया और अमेरेकी जनता से कहा मैं पूरी जिम्मेदारी लेता हूँ। इसके बाद ऐसा फलता की अलोशना बहुत कम हो गई। राष्टपती निक्सन ने वाटर गेट परकरण के दोरान जिम्मेदारी के नियम की अवेलना की। इसलिए उनके सामने दो ही विकल्प थे। या तो इस्तिपादें या फिर महावियों का सामना करें। कई लोगों का विश्वास है कि अगर निक्सन ने पूरी जिम्मेदारी ली होती अगर उन्होंने अमेरिकी जन्ता से कहा होता मैं गुस्पैट और गटिया चालों की जिम्मेदारी स्विकार करता हूँ तो वे अपने कुर्सी बचा सकते थे। परंतु हड़ दर मेता का पर वर्तकों को दोस्त ने दें इससे आप छोटे और कमजोर नजर आते हैं इसके बजाए बड़पन का परदर्शन करें यह स्विकार करें कि आपके अधिनस्तों ने नहीं बलकि आपने लापरवाई की है बड़पन का परदर्शन करके आप यह सिद करेंगे कि आप लीडर है नमबर तीन, दूसरे लोगों के मस्तिस्कों को संगठित करें महान लेडर्स लोगों का अध्यन करते हैं और लोगों का ग्यान वह सबसे मैतोपून जानकरी है जिसकी जरूरत आपको सफलता, धोलत और सुख हासिल करने के लिए होती है काम का ग्यान इतना मैतोपून नहीं है आप कंप्यूटर को प्रोग्राम कर सकते हैं इसका यह मतलब नहीं है कि आप डिपार्टमेंट भी चला सकते हैं हो सकता है आप जानते हों कि कैसे बेचा जाता है परन्तु हो सकता है इसके बावजूद आप सेल्ज मैनेजर बनने के लिए एयोग्य हो हो सकता है कि किसी को स्कूल में चार ग्रेड पॉइंट मिले हो परन्तु फिर भी वेह लीडर ने हो देखिए ग्यान अपने आप में शक्ति नहीं है यह शक्ति का कच्चा माल है और इसे सही रास्ते पर ले जाने की आवशक्ता होती है इस बात की संभावना है कि आप बहुत ग्यानी लोगों को जानते होंगे जो किसी बॉय काउट प्रुप का नितरतब ने कर सके या किसी नागरिक कलब के प्रभावी प्रेजडेंट साबित नहीं हो सके लेडर्शिप दूसरों के ज्यान का दोहन, सहियोजन और सम्मिलन है एक बार फिर लेडर्शिप का संभन लोगों के मनोव ज्यान से है काम या नोकरी के ज्यान से नहीं है इस उधारन पर विचार करें मान लिजी आप किसी बड़ी युनिवेस्टी में प्रेजडेंट बनना चाहते हैं खुद को तयार करने के लिए आप हर उस विशे को पढ़ाने का फैसला करें जो युनिवेस्टी पढ़ाती है अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी तैयारी पूरी होने से पहले आप कम से कम ढ़ाई अजार साल बुड़े हो जाएंगे या मान लेजिए आपका लक्षे जनर्नल मोटर का सी यू बनना हो सबसे उंचे पद की तैयारी करने के लिए आप फैसला करते हैं कि आप इस कंपनी में होने वाले हर काम में पारंगत हो जाएंगे एक बार फिर आपकी तैयारी पूरी होने तक आप कम से कम ढ़ाई अजार साल बुड़े हो जाएंगे लीडर में यह योग्यता होना चाहिए कि वह एसे लोगों को मैनेज कर सके जिन में उससे अधिक विशे सगिया ज्यान होता है प्रभावी लीडर बनने के लिए लोगों के अध्यन पर अपना ध्यान एकागर करें किस तरह उन्हें सयोग देने सर्वस्रेश्ट परियास करने और व्यक्तिकत त्याग करने के लिए प्रेरित किया जाए कदम पांच जो खिमले और परसंसा हासिल करें कुछ साल पहले क्लीवलेंड से कोलंबस की छोटी सी उडान में मेरे पास वाले सीट पर ऐसाधारन इसाई दार्षनिक डॉक्टर रावर्ट शुलर बैठे थे उन्होंने एक विचारोते जग बात कही जिसमें एक महान लीडर्शिप सबक छुपा है उन्होंने कहा एसा क्यों होता है कि जब अधिकांस लोग एक दूसरे से विदा लेते हैं तो वे कहते हैं अपना ध्यान रखना हमारा देश उन लोगोंने बनाया है जिनोंने जोखिम लिया है उन लोगोंने नहीं बनाया जिनोंने अपना ध्यान रखा है संभावनाओं को सचाईयों में बदलने के लिए हमेशा जोखिम उठाना पड़ता है यह लीडर्शिप का बेहत मैतोपून सी दान्त है हर बिजनस कोई ऐसा आदमी शुरू करता है जो जोखिम लेता है और किसी नए बिजनस को सफल बनाने के लिए और भी ज्यादा जोखिम लेने की जरूरत होती है क्या लोग हमारे परडेक्ट को पसंद करेंगे क्या करमचारी ठीक तरह से काम करेंगे क्या हमारा निवेश सफल होगा यह जोखिम से जुड़े कुछ सवाल है जिनका सामना हर बिजनस शुरू करने वाले को करना पड़ता है सभी महान उपलब्दिया जोखिम लेने वालों ने हासिल की है डोक्टर क्रिश्चेन बर्नार्ड ने जब परत्म मानवी हरद्या का परत्यार उपन किया तो उन्होंने सरजन के रूप में अपनी परतिस्टा का जोखिम लिया ली आया कोका ने क्राइसलर कोर्पोरेशन को पुनर जीवित करने के अपने सफल प्रियास में अत्यदिक जोखिम लिया और डाक्टर नार्मन विन सेट पील ने जब दुनिया को बदलने वाली पूस्तक देप पावर आप पॉजेटिव ठिंकिंग लिखी तो उन्होंने चर्च से बर्खास्त होने का जोखिम उठाया था दुर्भग्य से सिक्षा का पूरा जोर इस बात पर रहता है कि जोखिम से किस तरह बचा जाए इस बात पर नहीं कि जोखिम लेकर किस तरह लाब उठाया जाए हमारे बिजनस स्कूलों से जितने जोखिम लेने वाले बिजनसमें बाहर निकलते हैं उनसे पांच गुना आधिक लोग करमचारी बनकर निकलते हैं और मैंने खुद यह देखा है कि प्रोफेसर जोखिम लेकर सफलता पाने के बजाए जोखिम से बचने की पांच गुना आधिक कोशिश करते हैं एक फुटबाल कोच ने सपस्ट किया कि उसने एक रननिती का प्रियोग करने का फैसला किया जिसके परिणाम सुखरूप हमारी टीम मैच हार गई और कांफरेश चैंपियंशिप नहीं जीत पाई हमने मैच शुरू होने के 30 सेकिंड में ही स्कोर कर लिया था इससे हम दूसरी टीम से सिर्फ एक पॉइंट पीछे थे अब मुझे उस साल का सबसे बड़ा निर्ने लेना था क्या हम लगबग निश्चित एक पॉइंट हासिल करें जिससे हम मैच ड्रा कर लेते और कांफरेश चैंपियंशिप भी ड्रा कर लेते या फिर हम अधिक जोखिंबरे दो पॉइंट की रन निती की कोशिस करें यह तै था अगर दो पॉइंट वाली रन निती सफल नहीं हुई तो हम मैच हा जाएंगे और कांफरेश चैंपियंशिप भी जहां तक मुझे याद है आपने उस मैच में दो पॉइंट वाली रन निती अपनाई मैंने बीच में कहा हाँ और यह एसफल हुई इसलिए हम हार गए कोश ने आगे कहा परन्तु मुझे इस बात का कोई अफसोस नहीं है रन निती के एसफल होने से ठीक पहले हमने टाइम आउट लिया और क्वार्टर बैक ने मुझे से कहा मैदान में उत्रा हर खिलाडी चाता है कि हम दो पॉइंट जीतने की कोशिस करें हम यहाँ जीतने के लिए आई है मेरे उस निरने की काफी अलोचना हुई जिसकी वज़े से हमारे हाथ से मैच और चेंपियन सिप चली गई हजारों पर संसक दुखी थी परंतु हर खिलाडी खुश था कि हमने कोशिस की और कोश होने के नाते मैं हमेशा खिलाडियों को पहले स्थान पर रखता हूँ मैं उनका जीवन बनाने की कोशिस कर रहा हूँ हमने वह मैच 13 साल पहले खेला था और उन सालों में कई बार उस मैच में खेलने वाले खिलाडियों ने मुझे बताया कि उस दिन उन्होंने अपने जीवन का सबसे बड़ा सबक सीखा था इससे उन्हें साहस का अर्थ समझने में मदद मिली जरा सोचिए आपने कितनी बार लोगों को यह कहते सुना है काश मैंने अमुक कंपनी में निवेश किया होता या काश मैंने फलां कमपनी में नोकरी कर ली होती या काश मैंने अमुक काम कर लिया होता सच तो यह है कि लोग जो कहते हैं काश मैंने वह किया होता जो मैंने नहीं किया वे सब दुखी होते हैं परन्तु जो आदमी सफलता दोलत और सुक चाता है वहे अपने उस साती से ज्यादा जोखिम लेता है जो ओसत जिंदगी जीने का चुनाव करता है जोखिम लेने से आपको यह जानने में मदद मिलती है कि आप में कितना दम है याद रखें बिना कोशिस के सबलता नहीं मिलती एक शोकिया लेखक ने मुझे बताया अरे मैंने किसी परकाशक के यहां कभी कोई पांडूली भी नहीं बेजी शायद वहे इसे चापने से मना कर देता एक यूवक ने बताया कि वहे सेलिंग लाइन में क्यों नहीं गया मुझे नहीं लगता कि मुझ में इस क्षेतर में सफल होने की योग्यता है उसने कोशिस करने का जोखिम नहीं उठाया कई लोग बताते हैं कि उन्होंने अपनी नोकरिया क्यों नहीं बदली नोकरी बदलने का अर्थ होता है जोखिम और एनिस्चित्ता जोखिम लेने का अर्थ जुवा खेलना नहीं है जब आप जोखिम लेते हैं तो परिणाम पर आपका थोड़ा बहुत नियंद्रिन होता है जब आप जुआ खिलते हैं तो परिणाम पर आपका कोई नियंद्रिन नहीं होता हाल ही में मैं डेटराइड में जैक डबलू से मिला जैक जनरल मोटर में 17 साल तक इंजिनियर के रूप में काम कर चुका है मेरी नोकरी ठीक ठाक है परन्तु मैं इसमें अपना सत परतिसत नहीं दे पाया मैं कई सालों से अपना खुद का बिजनस शुरू करने के बारे में सोच रहा हूँ परन्तु मुझे हमेशा एक नए एक अच्छा कारण मिल जाता था कि मुझे ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए परियाप्त धन का आभाव, ऐसा फल होने का डर परिवार को आमदनी के सुनिश्चित साधन की आवशकता इसी तरह के बहाने आखिरकार मेरी पतनी ने मुझे छलांग लगाने को कहा आप सुखी नहीं है, उसने मुझे विश्वास दिलाया कि मैं यह कर सकता हूँ, इसलिए मैंने नोकरी छोड़ दी और अपनी खुद की इंजिनिरिंग कमपनी शुरू की दो साल तक स्टाफ के नाम पर शिर्फ मैं ही अकेला विक्ती था और मैंने अपनी सेवाईं उन कमपनियों को बेची जो सामान्य रूप से सू सजित वेन और मनोरंजक वाहन चाहती थी आज मैं बहुत अच्छी स्थिति में हूँ मैंने उसे बदाई दी कि उसमें निश्चिता को छोड़कर ए निश्चिता को चुनने का साहस था परंतु मैं आपको कुछ और ही बताना चाहता हूँ जैक ने आगे कहा मुझे अपने काम पर नया गरो नया विश्वास है मैंने सचमुच अपने बारे में बहतर महसूस किया एक और लाव यह हुआ कि मुझे अपनी पत्नी, बच्चों और मित्रों से अधिक सम्मान मिला लोग जोखिम लेने और खुद के दम पर काम करने के लिए मेरी प्रसंसा करते है जो लोग सफल होते हैं वे अपनी प्राथमिक्ताई जानते हैं वे जोखिम को पहले स्थान पर रखते हैं और सुरक्षा को दूसरे स्थान पर वे जानते हैं कि अगर रचनात्मक तरीके, समझदारी और लगन से जोखिम लिया जाए तो समय के साथ-साथ आदमी को अपनी मंचाई सुरक्षा मिल जाती है नित्रतव करने के लिए इन सिदानतों का प्रियोग करें पहला, उत्करष्ट सोचें जब आप हर काम में अपना सर्वस्रेश्ट परियास करते हैं तो बहुत संतूष्टी मिलती है उसत परदर्शन कभी परियापत अच्छा नहीं होता दूसरा दूसरे आपके हर काम की नकल करते हैं इसलिए ऐसे उदारन पेस करें जिनका आप अनुकरन करवाना चाहते हैं नमबर तीन लेडर्शिप के लिए बोलना अनिवारिया है हर आउसर पर अपनी बात कहीं बोलने के डर को बोल कर जितें नमबर चार आपको अपने लक्षों को हासिल करने के लिए दूसरों की मदद की जरूरत होती है इसलिए उनका सहयोग हासिल करें पांचवा आपको जितने भी तारिफ मिले उसका निवेस करें छटा, जब चीजें गड़बर हो तो सत परतिसत जिम्मेदारी लें साथवा, दूसरों के ग्यान को संगठित करें आठवा, जोखिम लेने का साहस रखें जोखिम लेना सफलता के लिए उतना ही यनिवारिया है जितना की जीवन के लिए सांस लेना धन्यवाद, आईए चलते हैं अध्याई 10 की तरफ जो है सफलता और दोलत की पांच कभी ने बूलने वाली कुझियां आपका दिन शुब हो सफल सोच का सफल जादू, अध्याई 10 सफलता और दोलत की पांस कभी ने भूलने वाली कुंजियां अगले 24 गंटों में 219 अमेरिका वासी मिलेनियर बन जाएंगे सिर्फ 30 दिन में 6570 लोग आर्थिक रूप से मुक्त लोगों की स्रेणी में शामिल हो जाएंगे अगले 12 मेंनों में मिलेनियर्स की संख्या में 80,000 लोगों की बड़ोतरी हो जाएगी और अगले दसक में 8 लाख लोगों की आज से 10 साल बाद हर 64 परिवारों में से एक मिलेनियर होगा यह अनुमान डाक्टर थोमस स्टेनले के 12 साल के गहन शोध पर आदारित है जो अमीरों और उनके अमीर बनने के तरीकों पर अगरनी विसे सग्या है नए मिलेनियर्स समाज के सबसे निचले तबके से लेकर सबसे उन्चे तबकों से आते हैं इन मेंसे कई निरक्षर होते हैं तो कई उच्च सिक्षित होते हैं कई शारेरिक रूप से कमजोर होते हैं तो कई मजबूत और स्वस्त होते हैं बहराल सभी नए मिलेनियर्स में एक गुन साजा होता है सफलता, दोलत और सुख का सपना जिसे सच करने के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की सफल लोग स्वपंदर्शी होते हैं जो अपने सपनों को साकार करने के लिए काम करते हैं मिलेनियर्स साधारन लोग होते हैं जो ऐसाधारन परिणाम प्राप्ट करने के अभियान में चुट जाते हैं मिलेनियर्स कई क्षित्रों से आते हैं, जैसे रेटेलिंग, कम्प्यूटर्स, चिकित्सा, खेती, मनोरंजन, रियल एस्टेट, उत्पादन और फाइनांस. कुछ लोग अब भी मानते हैं, कि किसी की आर्थिक तकदिर किस्मत से तै होती है, मैं तो यही चाओंगा, कि आप किस्मत सबसे नफरत करना सीख लें, दोलतमन बनने की आपकी खुश किस्मती के अवसर इतने कम है, कि उन्हें गिना भी नहीं जा सकता, इसके बावजूद करो अबी ने मुझसे कहा, मुझे नहीं पता था कि हमारे यहां इतनी लोटरियां चलती है, बाकी लोग यह सोचते हैं, कि दोलतमन बनने का इकलोता रास्ता, प्रदर्शनकारी संगटनों, व्यावसाइक खेलों, अभी ने और रचनात्मक शेत्रों से होकर गुजरता है, गलत 99% अभी नेताओं, कलाकारों और लेखकों को अपनी आजिविका कमाने के लिए दूसरे क्षेत्रों में काम करना पड़ता है, हाई स्कूल में फुटबाल खेलने वाले 12,000 यूवकों में से सिर्व एक को प्रोफेशनल टीम का कोंट्रेक्ट मिल पाता है, अक्सर लोग पू साल पहले थी, दोलत और स्थाई समर्दी की पांच कुंजियां ये है, पहली, दोलत के संग्रय का द्रड संकल्प करें, दूसरी, अपनी आर्थिक स्वतंतर्ता का कर चुकाईं, तीसरी, अपनी अर्थ्वेवस्ता की बागडोर थामें, चोथी, स्मार्ट कर्ज का प्रियो कुंजी नमबर एक, दोलत के संग्रय का द्रड संकल्प करें, अक्सर कहा जाता है कि तीन चीजें रियल इस्टेट का मुल्ले रतै करती है, स्थान, स्थान, और स्थान, दोलत के संग्रय की आपकी योजना को सफलता कौन दिलाएगा, एक बार फिर, तीन चीजें, संकल्प संकल्प और संकल्प दोलत के संग्रेहेतु धन निवेस करने के लिए आपके पास कई तरीके हैं रियल इस्टेट में पैसे कमाने के बेहतरिन आउसर हैं जमीन जाइदाद, किराये के घर हाउसिंग प्रजेक्ट आदि में निवेस शेयर, म्यूचुल फंड आपका अपना बिजनस प्रिफर्ड स्टोक, बॉंड तेल के कुएं के अभियान दोलत हासिल करने में पुन्जी लगाने के कुछ अन्य संभावित उतकरष्ट तरीके हैं एक अवधारना है जिसे आपको आर्थिक रूप से सुतंतर बनने के लिए समझ लेना चाहिए आपकी दोलत की योजना का संकल्ब निवेस की रन्निती से अधिक मैतोपूर्ण है अपने धन का निवेस कहां करें इसका तरीका खोजना आसान है परंतु उस रन्निती को सफल बनाने के लिए आवशक आतमा नुसासन रखना उतना आसान नहीं है ज्यादातर लोगों के अमीर ने बन पाने का कारण निवेस की दोस्पून रन्निती नहीं होती बलकि यह होता है कि उनमें योजना के प्रति संकल्ब का अभाव होता है इसका अंतिम परिणाम यही निकलता है हमारा नजरिया यानि संकल्ब का आपका स्तर दोलत के संग्रे की कुझी है दुनिया की सर्वस्रेश्ट निवेस रन्निती भी काम नहीं करेगी जब तक आप इसे कारगर नए बनाना चाहें और लगन से इस दिसा में प्रियास करने के लिए संकल्ब वान ने हो संकल्ब आता है आतम अनुसासन से अनुसाशन के लिए लक्षों को हासिल करने की स्वेचालित और सूनियोजित इच्छा की जरूर्थ होती है दुर्भाग्य से बहुत कम लोग खुद को अनुसासित रख पाते हैं क्योंकि उन्हें घर, स्कूल या नोकरी में इसका परशिक्षन नहीं मिला कोई ने कोई वरिष्ट व्यक्ति उनके उपर अनुसासन बनाई रखने के लिए हमेशा मौजूद था आतम अनुसासन की परिवासा से यह स्पष्ट है कि इसमें खुद पर नियंतर न किया जाता है जीवन की शुरुवात में ही हमारे मातापिता हमें बता देते हैं कि हमें क्या करना है और उसे कैसे करना है जब हमारा व्यवार हमारे माता-पिता की अपेक्षाओं से मिल नहीं खाता तो वे इसे सुधारते हैं फिर हम स्कूल जाते हैं और वहां हर सिक्षक हमारे व्यवार को डालने के लिए हमसे कुछ चीजें करवाते हैं और दूसरी चीजों से बचने की सला देते हैं अगर हम पढ़ाई नहीं करना चाते तो सिक्षक हमें बता देते हैं कि हमें पढ़ना चाहिए वरना परीक्षा में हमारे नमबर कम आएंगे या सजा मिलेगी अगर दोड़ते समय हम मैदान का एक और चक्कर नहीं लगाना चाहते तो कोच हमें बता देता है कि अगर हम टीम में जगे बनाना चाहते हैं तो हमें ऐसा करना ही पड़ेगा जब तक ज़्यादातर लोग स्कूल पूरा करते हैं तब तक उन्हें दूसरों दवारा अनुसासित होने की आदत हो जाती है इसलिए वे खुद को अनुसासित नहीं कर पाते कि समय पर ओफिस पहुंच जाएं इसलिए उनका अधिकारी उन्हें अनुसासित करने के लिए उन करमचारियों की ताक में रहते थे जो देर से आते थे या जिन में सही कपड़े पहनने का आतमा अनुसासित नहीं होता था चुँकि आतमा अनुसासित पर एक घर या स्कूल में नहीं सिखाया जाता इसलिए कई लोग जीवन बर यह उमीद करते हैं कि दूसरे लोग उन्हें अनुसासित करते रहें मुझे बता दें कि क्या करना है कैसे करना है और कब करना है यह बहुशंख्यक लोगों का तरीका है जिसके दवारा वे जीने का विकल्प चुनते हैं इसलिए लोग एक ऐसे जीवन से संतूष्ट हो जाते हैं जिसमें मैतपून निन्ने किसी दूसरे के दवारा लिये जाते हैं जन्ता ने अपने बुड़ापे के इंतजाम के लिए उस अनुसासन पर विश्वास किया जो सरकार ने सामा जिक को रोकने के अनुपति नहीं दूँगा कोई भी व्यक्तिकत संकट या प्रलोवन इतना द्रड नहीं होगा कि वह मुझे दोलत के संग्रह की योजना को छोड़ने के लिए विवस करें 65 साल की उमर तक पहुँचने वाले 70 पर 30 लोग अपने अस्तितों के लिए सामाजिक सुरक्षा पर निरवर है इन लोगों ने सबसे पहले उत्पादक वर्ष फिस्व इतियास के सबसे समरद कालखन में बिताई इसके बावजुद वे खुद को इतना अनुसासित नहीं कर पाई कि वे अपने बुड़ापे के लिए दोलत इकठीक कर सके मैं तब निवेश करना शुरू करूंगा जब मेरी तन्खवा बढ़ जाएगी यह वाइदा शायद ही कभी काम करता है तन्खवा के आने से पहले ही ज्यादातर लोगों को किसी चीज का चवरदस्त परलोबन दिख जाता है बड़ा मकान नई कार ज़्यादा कपड़े सपनों की छुटिया जिन लोगों का खर्च मुश्किल से चलता है अगर उनकी तन्खवा दस परतिसत बढ़ जाई तो भी छै माँ बाद उनका खर्च मुश्किल से ही चलेगा ज्यादातर लोग अपने खर्च के इतना उपर कर देते हैं कि वे अपनी बड़ी उई तन्खवा की पाई पाई खर्च कर देते हैं चुकि उन में आतमा नुसासन का अभाव होता है इसलिए ज्यादातर लोग हमेशा मुश्किल से खर्च चला पाते हैं इस समश्या का हल यह है कि आप स्मय को जितना अनुसास कर सकते हों कर लें जब तन्खवा बड़े तो आय का और अधिक प्रतिसत निवेश करें उस बड़ी संतुस्ती का आनंद ले जो आपको अपना नेट वर्थ स्टेटमेंट देखने पर मिलेगी अपने कर्ज का नवेनी करन करके मुश्किल से खर्च चलाने से आप सुखी न नहीं है जितना यह है कि आप निवेश की आदत डाल रहे हैं जिस तरह वरक्ष उगाने वाला किसान जानता है कि छोटे पोदे समय के साथ साथ विशाल वरक्ष बन जाएंगे उसी तरह समझदार निवेशक जानता है कि लगातार निवेश की जाने वाली छोटी रासियां स एक बार किया गया निवेश 20 साल में 32,000 डोलर हो जाएगा, 30 साल में 10,24,000 डोलर और 60 साल में 3,27,68,000 डोलर और एक बार किया गया 10,000 डोलर का निवेश 18,32 की सालाना दर से 20 साल में 3,20,000 डोलर हो जाएगा. इन उदार्णों में टेक्स का कोई प्रावदान नहीं किया गया है परंतु अच्छे CPA, सला से आप टेक्स में कटोती कर सकते हैं मैं धन नहीं चाता क्योंकि यह लोगों के लिए बुरा है विश्वास नहीं होता परंतु दोलत के संग्रे से बचने के लिए इस बहाने का प्रियोग अब भी किया जाता है कई लोग अब भी तर्क देते हैं कि दोलत लोगों को बिगारती है उनके जीवन मुल्यों को नश्ट करती है पारिवारिक समश्याय उत्पन करती है मादक द्रिवयों की ओर ले जाती है अपराद का माहोल बनाती है और लोगों को धोकाद़ी सिखाती है नैतिकता एक जटिल समश्या है परंतु दोलत को दोस्ने दे बहुत अधिक पैसा बुराई की जड़ नहीं है बहुत कम पैसा बुराई की जड़ है अधिकां समाजिक समश्याओं के लिए गरीबी को दोस्ने इन तथ्यों पर विचार करें पहला किसी इलाके में आमदनी जितनी कम होती है अपराद की दर उतनी ही जड़ा होती है देश बर में पूलिस अपना 83% समय सबसे गरीब 7% इलाकों में लगाती है दूसरा लोग जितने गरीब होंगे शराब खोरी और मादक द्रवियों का सिवन उतना ही जड़ा होगा सबसे गरीब 20% लोग सबसे अमीर 20% लोगों की तुलना में तीन गुना ज़्यादा सराब पीती है तीसरा ज्यादातर विश्याएं गरीब होती है वे धन कमाने के लिए पेशा करती है चोथा अधिकांस मारपीट साहेव बच्चे के साथ हो जीवनसात्थी के साथ हो या बुड़े मातापिता के साथ धन की समश्याओं से संबंदित होती है पांचवा अधिकांस पारिवारी कठिनाया और तलाग किसी अन्य कारण के बजाए आर्थिक समस्याओं से ज्यादा संबंदित होती है इन बातों में कुछ तो दम है इस समय जितने लोग धन के बारे में जगड़ रहे हैं उतने बाकी सब समस्याओं को मिला कर भी नहीं जगड़ रहे हैं उन्जी दो अपनी आर्थिक सोतंतरता का कर चुकाई यह अमीरी का बीज है जो लोग दोलत हासिल करते हैं उन में अपनी कमाई का एक इसा निवेश करने की आदत होती है दोलतमन लोग इसलिए अमीर बनते हैं क्योंकि वे अपने कुछ धन को काम पर लगा देते हैं ताकि वेह अधिक धन कमा सके यहां एक योजना है जो काम करेगी और दोलत संग्रह करने में आपकी मदद करेगी यह उतनी ही विश्वस्निय है जितना की सूरिय का उगना स्वेय के फाइनेंसियल फ्रीडम टेक्स का हिसाब लगाएं चाहे आपकी आमदनी जो भी हो खुद पर कुछ परतिसत टेक्स लगाएं मैं पंदरा परतिसत का सुझाओ देता हूँ परन्तु यह कम से कम दस परतिसत होना चाहिए इस टेक्स को अपनी सकल आमदनी पर लगाएं ने की कटोतियों के बाद वाली उस तंखवा पर जो आप घर लाते हैं इसमें सरकार के उधारन का अनुसरन करें अगर आपकी सकल आमदनी 2,000 डालर पर तिमा है तो स्वेय पर 200 डालर का टेक्स लगाएं अगर आमदनी 8,000 डालर पर तिमा है तो अपने दोलत की योजना के लिए 800 डालर अलग रख लें फिर अपने FFT धन को अपने भावी लाब के लिए निवेश कर दें इसे अपने दोलत बढ़ाने के लिए सीड मनी की तरह समझे कुण्जी वह धन है जिसका प्रियोग अधिक धन कमाने के लिए किया जाता है आपकी FFT योजना का अर्थी है कि आप खुद को बुक्तान करते हैं कोई भी टेक्स देना पसंद नहीं करता परंतु सब को एसा करना पड़ता है क्योंकि कानून के इसाब से एसा करना अनिवारिय है जिस तरह का अनुसासन सरकार आप पर रखती हैं उसी तरह का अनुसासन अगर आप खुद पर रखते हैं तो आप उस टेक्स का बुगदान करने के लिए धन निकाल लेंगे जो आपको 100% लाब पहुंचाता है। पिछले साल आपने कितना इंकम टेक्स दिया। इस बात की काफी संभावना है कि लोग इसका जवाब देंगे। मुझे सच मुझ नहीं पता। मुझे लगता है कि मैं इस रेंज में हूँ परंतु मैं आपको निश्चित रसी का आंकडा नहीं दे सकता। फिर यह पूछें कि उन्होंने FICA में कितना धन दिया। आपने राज्या के इंकम टेक्स में कितना बुगदान किया। शहर के इंकम टेक्स में, सेल्स टेक्स में, प्रोपर्टी टेक्स में, गैसोलिन टेक्स में, हवाई जाज के टिकट के टेक्स में। करदाता इंट्रिवू में इस तरह की बात करेगा। देखिए, मैं नहीं जानता कि मैं कितना टेक्स देता हूँ। मैं तो सिर्फ इतना जानता हूँ कि मैं बहुत ज्यादा टेक्स देता हूँ और महिने के आखिर में दिवालिया हो जाता हूँ खुद पर टेक्स लगाने के इन लाबों की तरफ देखिए स्विय को शत्परतिसत लाब FFT ही वहे इकलोता टेक्स है जिसे चुकाने में आपको खुशी होगी इसका शत्परतिसत लाब आपको और आपके परिवार को मिलता है आपके FFT का जरासा भी हिस्सा उन लोगों को लाब नहीं पहुंचाता जो काम नहीं करते या जिनोंने कल्यानकारी योजनाओं को अपना करियर बना लिया है और एक पाई भी उन टेक्स कलेक्टर्स के बुगतान में नहीं जाती जो आप से धन इकठा करने के अपने अधिकारों का इस तरह परियोग करते हैं जिसके लिए आप उनके प्रतिक करतग नहीं होते ही इसके अलावा अपने निवेश किये वे FFT डालर्स का उपयोग आप स्वेय कर पाई इसके पहले ही अगर आपको कुछ हो जाए तो यह निवेश आपकी संपधा में जुड़ जाएगा अगर आप एविवाइद हैं और आपके मृत्यू हो जाती है तो सामाजिक सुरक्षा में आपने जितना भी बुगतान किया है वह सब चला जाता है परंतु आपका पूरा FFT आपके और आपके प्रियेजनों के लिए बेहतर जीवन बनाने में लगता है समय के पूरे नियंतरण में आप ही यह निरिने लेते हैं कि आपके FFT का प्रियोग किस तरह किया जाई आप अपने धन को म्यूचल फंडों, घर, जमीन, बॉंड या शेर में निवेस कर सकते हैं आपके लिए अन्य निवेस साधन भी मौजूद है शुरू करने का एक अद्बू तरीका बचत खाता है जिस दोरान आप अपने टेक्स के डालरों से कमाने के उन तरीकों के बारे में अधिक सीख सकते हैं जिनमें लाब और जोखिम दोनों ही ज़्यादा है याद रखें आप अपने F50 डॉलर्स सरकार को नहीं दे रहे हैं जो इसे उस तरह से खर्च करेगी जिस तरह से सांसद इसे खर्च करना चाते हैं सांसद एक तरह से खुद को दोबारा चुनवाने के लिए यह धन खर्च करेंगे यानि कि वोट पाने के लिए कल्यानकारी योजनाओं में वोट पाने के लिए शिक्षा में सहायता देने में या वोट पाने के लिए अनावशक रूप से करमचारियों की बड़ी फोज खड़ी करने में संसद और सीनेट के अधिकां सदेश्यों के दिमाग में शिर्फ एक ही लक्षय होता है दुबारा चुनाओ जीतना इसलिए वे अधिक सरकारी करमचारियों को नोकरी देने में अपना धन खर्च करते हैं और एसी सरकारी सेवाएं उपलवद कराते हैं जिनें आप पसंद नही कि नहीं है इसे वसूलने में कुछ भी stanbul खर्च नहीं होता जर्हा एक मिनेट के लिए सोचे कि आप जितने सरकारी टेक्स चुकाते हैं संगिए शरकार टेक्स राज्य आयकर, विक्रेकर, संपत्तिकर, Capital Gain Tax उन्हें आपसे वसूल करने के लिए सरकार को काफी खर्च करना पड़ता है FFT में आप अपना टेक्स खुद वसूल करते हैं इसलिए यहाँ पर फिजूल खर्ची का कोई सवाल ही नहीं है सरकार अक्सर इस बात पर गरव का अनुबव करती है कि आपके धन को आपसे छिनने के लिए उसे कितनी कम लागत पड़ती है परंतु सरकार जनता को हकीकत नहीं बताती आपके नियोकता को एसे लोगों को पेरोल डिपार्टमेंट में नियोकत करना होता है जिनका मुख्य काम टेक्स वसूल करना है और अगर आपका स्वें का व्यवसाई है तो आप सरकार के टेक्स कलेक्टर है आप अपना या अपने करमचारियों का समय स्वें से धनी कठा करने में लगाते हैं ताकि सरकार इसे अपने मंझाई तरीके से खर्च कर सके बेहद संतोस का स्तरोत आपका FFT आपको आर्थिक सोतंतरता प्रदान करता है नियमित रूप से इकठा किये जाने और सावधानी से निवेश किये जाने पर आर्थिक सोतंतरता का आपका लक्षय प्रापत किया जा सकता है आप अपने मन्चाई लक्षों, चुटियों, दूसरी विदेश यात्राओं, मन्चाई बोजन और घर का आनन ले सकते हैं इसके साथ ही आप अपने मन्चाई तरीके से लोगों की मदद भी कर सकते हैं परोपकार सरकार द्वारा नहीं किया जाना चाहिए आपका FFT पैसा कमाएगा आपका FFT आपके पैसे से अधिक धन कमाएगा इंकम टेक्स विष्वाग आपके लिए अधिक धन नहीं कमाता सरकार तो इतना भी इकठा नहीं कर पाती कि आय और व्या का बजट बरावर हो इसे अपने वाइदों का बुगतान करने के लिए धन उधार लेना पड़ता है आप सरकार को जो टेक्स चुकाते हैं वे एक खिडकी पर इकटे किये जाते हैं और दूसरी खिडकी से खर्च कर दिये जाते हैं परंतु आपके FFT का पैसा आपके लिए काम करता है और बढ़ता रहता है सामाजिक सुरक्षया परनाली के समश्या ग्रस्त बने रहने का कारण यह है कि आप इसमें जो धन देते हैं उसे अधिक धन कमाने में निवेस नहीं किया जाता आप जिस महीने इसका बुगतान करते हैं उसी महीने में इसे खर्च कर दिया जाता है जबकि आपका FFT आपके निवेसों में लगता है और चक्रवरती ब्याज के मान से आपके लिए धन कमाता है जब आप अपने FFT फंड को नगद में बदलने का निरने लेते हैं तो जितना आपने खुद से लिया है उस से अधिक धन आपको वापस मिलेगा अपने FFT का बुगतान करने के लिए आप पैसे जुटा सकते हैं कई लोग सोचते हैं मुझे FFT का विचार पसंद है परंतु मैने के आखिर में कुछ बचता ही नहीं है मैं खुद को FFT का बुगतान कर ही नहीं सकता चाहे इसे सिर्फ मुझे ही लाब क्योंने हो रहा हो परंतु आप ऐसा कर सकते हैं मान लीजिए सरकार आपके इंकम टेक्स को 15% और बढ़ा दे जैसा सरकारी योजना बनाने वाले कई लोग चाते हैं क्या आप इसका बुगतान करेंगे निश्चित रूप से आप नहीं चाहेंगे कि इंकम टेक्स विभाग आपकी जायदात बेच दे या मान ले सामाजिक सुरक्षा पर सासन निर्ने लेता है कि यह लोगों को खुश करने के लिए और अधिक धन खर्च करेगा इसलिए यह आपकी आमदनी पर सामाजिक सुरक्षा कर की रासी को साड़े साथ से बढ़ा कर साड़े आठ परतिसत कर देता है आप सोचते हैं अरे यह तो मेरे कमाए गए हर डोलर पर एक पैनी ही है मैं इतना बाहर उठा सकता हूँ परंतु साड़े साथ से साड़े आठ परतिसत की वरदी दरसल बारा परतिसत वरदी है 35,000 डोलर की आमदनी पर यह रकम 3,500 डोलर है एक बार निवेस किये जाने पर यह साड़े 300 डोलर 18 परतिसत चकरवरती ब्याज़ पर 20 साल में 11,200 डोलर बन जाएंगे और 40 साल में 3,58,400 डोलर या मान लेजिए आप रेस्तराओं में कैशियर से कहते हैं देखिए मैं सेल्स टेक्स को पसंद नहीं करता करपियाई से बिल में मत जोड़िए वह आपकी तरफ ऐसे देखेगा मानो कहरा हो इस मुर्ख का दिमाग चल गया है और टेक्स जोड़ देगा या अपने नियुकता से कहें मेरे सामने अभी बहुत सी समझाएं है कुछ बिल अचानकी आ गए है बच्चा बिमार हो गया था किराया बढ़ गया था कार्क खराब हो गई है करपिया इस महीने मेरे वेतन से इनकम टेक्स ने काटे आपका नियुकता शिर्फ इतना ही कहेंगा माफ कीजिए यह कानून है मुझे आपका इनकम टेक्स काटना ही होगा इसके अलावा टेक्स काटने के लिए कम्प्यूटर में पहले से ही प्रोग्रामिंग की हुई है सचमुत जिद पकड़ ले और अपने घर पर प्रोपर्टी टेक्स देने से इनकार कर दे कुछ समय बाद ही टेक्स वाले आएंगे और आपका घर बेचकर अपना टेक्स वसूल कर लेंगे अपनी कड़ी मेनत का लाब पाने और आर्थी गुलामी से खुद को बाहर निकालने के लिए आपको FFT उसी तरह चुकाना चाहिए जिस तरह आप दूसरे टेक्स चुकाते हैं याद रखें FFT ही आपके द्वारा दिया जाने वाला वहे इकलोता टेक्स है जो आपके और आपके प्रियजनों के काम आता है बाकी सभी टेक्स उन लोगों को चुकाए जाते हैं जिन के बारे में आप नहीं जानते कि वे आपके धन को आपके द्वारा अनुमोदित लक्षों के लिए खर्च करेंगे या नहीं जो लोग आपसे IRF, FICA, City Tax, State Tax या County Tax वसूल करते हैं वे आपकी समश्याओं के बारे में सुन सकते हैं परन्तु इसके बावजुद वे आपसे टेक्स वसूल करेंगे इसलिए इससे पहले कि आप तनक्वा को घर ले जाएं सबसे पहले खुद के नाम एक चेक कटें सची आर्थिक सफलता के सभी कदमों की ही तरह Financial Freedom Tax आसान है परन्तु शुरुआत में इस पर आमल करना मुश्किल होता है जो लोग सोचते हैं मुझसे मुश्किल से खर्ट चल रहा है मैं इस महीने खुद को FFT नहीं दूँगा मैं इसे अगले महीने से दूँगा वे खुद को मुर्ख बना रहे हैं सबक आप अपने FFT के साथ तालमिल बिठाना सीख लेंगे तीन से चै महीने बाद आपको उस दन की याद नहीं आएगी जो आप अपने आर्थिक बविश्य को सुद्रड करने के लिए खुद को चुका रहे हैं दोलत इकठी करने के आगे आने वाले कदमों का अध्यन करें ताकि आप देख सकें कि आप अपनी कमाई के हिस्से को अपने लाब के लिए किस तरह निवेश्य कर सकते हैं और करेंगे कुझी तीन अपनी आमदनी को अधिक्तम करें हर साल हजारों पर करन बताते हैं कि किस तरह बहुत अधिक धन कमाने वाले लोगों ने उस धन को गवा दिया जिसे पाने के लिए उन्होंने कड़ी मेनत की थी जो लुई शायद अब तक के सबसे अच्छे प्राइज फाइटर रहे हैं परन्तु अब उनकी मोत हुई तो वे लास वेगास के एक कैसिनों में बहुंसर के रूप में नोकरी कर रहे थे राष्ट्रिय संपति के परतीक इस आदमी को विशेश सरदान्जली देते हुए संसद ने एक विशेश कानून पारित किया ताकि इंकम टेक्स विभाग को उनके पुराने टेक्स वसूल करने से रोक दिया जाए जो लुई सरकार के पुराने टेक्स नहीं चुका पाए थे यह ऐसा मन्य नहीं है कि कभी लखपती रहे, फुटबाल खिलाडी, फिल्म अविनेता, मनोरंजन के ख्षेतर के लोग और मीडिया परसनलिटी 40 या 50 साल की उमर में बूरी तरह कर्ज में डूब जाएं मैंने 32 लाख डालर कमाई और मेरे पास इस समय सिर्फ 31,000 डालर है खुद बाखुद आपको दोलत्मन नहीं बना देती, हाल ही में मैं 45 साल से ज्यादा उमर के एक आदमी से मिला, उसने मुझे बताया कि उसने अपने जीवन में 32 लाख डालर कमाई, परन्तु इस समय उसके पास सिर्फ 31,000 डालर की रकम है उसने बताया, मैंने बहुत सा धन कमाया, परन्तु मैंने कुछ मुर्कता पूर्ण निवेस किये और दो शादियां की, फिर 12 साल पहले मेरी इंकम टेक्स भी भाग से जंजट हो गई, और वे तब से मेरे पीछे पड़े हुए हैं मैंने खुद से कहा, अगर इस आदमे ने फाइनेंसियल फ्रीडम टेक्स चुकाया होता, तो आज इसके पास बहुत बड़ी रकम होती, मेरे एक दोस्त ने एक दसक तक हर साल पांच लाख डालर कमाई, वह एक महीने पहले मुझसे मिलने आया, यह सच है कि जब मैं बहुत इक धन कमा रहा था, तो मैं और मेरा परिवार बहुत अच्छे जिन्दगी जी रहा था, परंतु मैं अपनी बची हुई सारी रकम बिजनस में लगाता रहा, जब तक बहुत देर नहीं हो गई, तब तक मुझे यह पता नहीं चला, कि मेरा पार्टनर कमपनी के पैसों का इ हैं, तो बहुत कम लोगों के पास प्रचूर दोलत होती है, इस पर विचार करें, हम दुनिया के सबसे अमीर और दोलतमन दैस में रहते हैं, हर नागरिक के पास मुफ्च शिक्षा की गारंटी है, हर एक के पास समान आउसर है, फिर भी पिछले दसक में 31 लाख लोग दिव उठाएं, अगर आप अपनी परंद्रापर्ति सतामदनी को चक्रवर्ति ब्याज पर चलने दें, तो आप किसी भी तरह के आर्थिक तुपान को जहल सकते हैं, पुरोषकार के बारे में सोचें, तो त्याग में हरंद आएगा, दोलत का संग्रे, वह सबसे चुनोती पूर् खेल सकते हैं, अपने उर्जा और अनुसासन धन कमाने पर केंद्रित करें, धन कमाना त्याग करना नहीं है, यह सिर्फ एक अच्छे लक्षे को हासिल करने का आपका तरीका है, आर्थिक सोतंतर्ता, एक युवा दमपती, गेल और विक ने मुझे बताया, कि आर्थिक सोतं नोकरी नहीं करती, विक की सकलवार्शिकाई 31,250 डालर है, हमारे पास एक छोटा सा घर है, और एक साल पहले तक हम अपना पूरा पैसा खर्च कर देते थे, परन्तु अब हम दोलत इकटी करने की राह पर हैं, मैंने पूछा आप अब अलग क्या कर रहे हैं, विक और मैं से पूछा, क्या 12,000 डालर की चमचमाती हुई नई कार, तीन साल पुरानी 3,000 डालर की अच्छी कार से चार गुना ज्यादा मुल्यवान है, हम किसे परवावित कर रहे हैं, कितने समय तक, क्या दूसरे लोगों को सचमुच इस बात की परवा है, कि हमारी कार कितनी नई है, क्या 2000 डालर की चुटियों में हमें दुगना मजा आएगा, और दुगनी संतोष्टी मिलेगी, जबकि अच्छी तरह से कम शानो सोकत से पास में ही 1000 डालर की चुटियों मनाने में हमें सिर्फ आदा मजा ही आएगा, क्या हमें सचमुच दूसरे टीवी की जरूरत है, क्या जीवन विमा जरूरी है, हमने सिखा कि जब तक समय पूरा नहीं होता, तब तक हम अपने पैसे से सिर्फ विमा कंपनी को अमीर बना रहे हैं। विक और मैंने हर वह चेक देखा, जो हमने पिछले साल काटा था, हमने उस एक एक डालर पर ध्यान दिया, जो हमने खर्च किया था, मैंने पूछा, अपनी आर्थिक सोतंतरता के लिए अधिक धन जुटाने के लिए आपने कौन से दूसरे तरीके खोजे। हमने पाया कि हम मैगजिन खरीदते तो हैं, परन्तु उन्हें कभी पढ़ते नहीं हैं। गेल ने आगे कहा, और हम कुछ परडेक्ट सिर्फ इसलिए खरीदते थे, क्योंकि वे सेल में बिक रहे थे। हम काफी सारा जंक फूड करीते थे और दूसरे तरीकों से पैसे को अपने हाथ से फिसल जाने देते थे। इसलिए गेल ने आगे कहा, हमने अपने बजट में हो रही बरबादी की तरफ देखा और निवेश करने के लिए पैसा बचाने के कई छोटे बड़े तरीके खोजे। हमारे दिमाग में कुछ और विचार भी आई, ताकि दोलती कठी करने के लिए हम पैसे को अलग रख सकें। जैसे मैंने पूछा, जैसे सिगरेट पीना, गेल ने जबाब दिया, विक बरसों से हर दिन दो पैकेट सिगरेट पी रहा था। मैं उससे कहती थी कि सिगरेट पीना उसकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है, परन्तु इसका उस पर कोई असर नहीं हुआ, अब जब विक को यह है एसास हुआ कि वह हर मईने सिगरेट पर 75 डालर खर्च कर रहा था, जिने अगर 12% के चक्रूरती ब्याज पर अगले 32 साल के लिए निवेस किया जाए, यानि जब वह है 65 का होगा, तो यह है रकम पांच लाख डालर के करीब होगी, तो उसने सिगरेट पीना छोड़ दिया, मैंने कहा, यह है स्पस्ट है कि आपने खर्च करने और बचट बनाने में काफी विचार किया, निवेस करने में आपने अप किये, और यह विक के आई आर ए के अतिरिक्त है, मुझे बताई, मैंने पूछा, क्या यह सचमुच भारी त्याग साबित हुआ, गेल ने एक पल के लिए सोचा, फिर गंबिरता से कहा, यह कोई त्याग नहीं है, हम सिर्फ ज़्यादा समझदारी से जी रहे हैं, और इसमें मज़ा भी आ रहा है, अब हमें मैसूस होता है, कि हम सचमुच बेतर बविशे की और बढ़ रहे हैं, उनजी चार, स्मार्ट कर्ज का इस्तेमाल करें, और मुर्कता पूर्ण कर्ज से बचें, स्मार्ट कर्ज वह धन है, जिसे आप और अधिक धन कमाने के लिए उधार लेत हैं, माल लेजिए, आप 10% ब्याज पर धन उधार लेते हैं, और आपके पास उस धन पर 15, 20 या 25% अतिरिक्त धन कमाने की एक अच्छी योजना है, तो आप स्मार्ट कर्जदार हैं, हाम तोर पर अपने घर और दूसरे रियल इस्टेट को लंबे समय के माडगेज पर फाइ पान या फरनीचर को फाइनेंस करवाने के लिए किस्तों में बुगदान की योजनाओं में फंसते हैं, जब आप छुट्टियों, मनोरंजन, कपड़ों और शानो सोकत के दिखावे के लिए धन उधार लेते हैं, तो आप मुर्कता पूर्ण कर्ज ले रहे हैं, आप जो ब वाइत मैला को अपनी डाक खोलते देखा, वहे खुसी से चिखी, मुझे मिल गया, मुझे मिल गया, आपको क्या मिल गया, मैंने पूछा, क्योंकि मैं हैरान था कि मेरी मित्र किस बात पर इतनी खुश हो रही थी, मेरा अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड, यहे आ गया, इसकी त सेटस चाते हैं, लोग उन चीजों के स्वामी बनना चाते हैं, जो हर एक के नसीब में नहीं होती, इस मैला के लिए अमेरिकन एक्सप्रेस के कार्ड का आर्थ है, आपके पास एक अच्छी नोकरी है, आप अच्छी तरह से रहती है, आपकी शाख अच्छी है, अब आप आ जूती की मदद करेगा या बादा बनेगा, मेरे मन में दूसरे चीजें भी आई, जो कभी स्टेटस सिंबल समझी जाती थी, जैसे सिग्रेट, धुम्र पान के स्वास्ते सबंदी तथ्य पता चलतें से, पहले सिग्रेट निर्माताओं ने वाइदा किया था, कि सिग्रेट पीने से लोग आकरशक दिखते हैं, उनका परभाव ज्यादा होता है और लोग उनने ज्यादा पसंद करते हैं, कैमल सिग्रेट के निर्माता ने लोगों से वाइदा किया कि सिग्रेट तनाव कम करती है और पाचंस सही रखती है, विग्यापन में लोगों को यह कहते नहीं चल सकते। सिग्रेट पीने के कारण एंफी सेमा, कैंसर, हर्द्य रोग और सामान्य बूरी से तो वह बड़ी कीमत है जो सिग्रेट पीने वाले चुकाते हैं जिसके बारे में उन्होंने सोचा था कि यह स्टेटस सिंबल है। शराब को बेचते समय कहा जाता है कि इसमें आपको अलग हटकर बनाने की शक्ती होती है। आप जिंदा दिल बन जाते हैं और लोग रोल मडल के रूप में आपकी प्रसंसा करते हैं। क्रेडिट कार्ड एक आर्थिक बंदूक है। इसका इस्तेमाल कई लोग अपनी भावी समर्दी की हत्या करने में करते हैं। यह नशे के आदी व्यक्ति के लिए नशेली वस्तु की तरह है। कारण तत्काल आनन देता है। परंतु बाद में बहुत ज़्यादा कष्ट सबस्ते के लिए खतरनाक हो सकता है। इसका परिणाम आदिक खर्च, आर्थिक समझ्याई या आर्थिक मृत्यू हो सकती है। क्रेडिट कार्ड की अच्छाईयां हम सब जानते हैं। यह आसान है। यह बहुत सी जगाओं पर स्विकार किया जाता है। और हम ढेर सारी नग बिजनस में क्रेडिट कार्ड के बिना काम नहीं चल सकता। परंतु क्रेडिट कार्ड का नकारात्मक पहलू यह है कि यह आपके दोलत इकठी करने के कारेकरम में बादा बन सकता है। इसका कारण यह है कार्ड में आपको सालाना सेवा शुल्क देना पड़ता है। सामाने खरी दो, बाद में पैसे दो, एक आकरशक प्रलोबन होता है, जिससे बच पाना अधिकांस लोगों के लिए मुश्किल होता है। रेश्तरा मैनेजर भी, क्रेडिट कारड वाले एक राकों को पसंद करते हैं, क्योंकि वे नगद पैसे देने वाले राकों की तुलना में उस्तन सालिश परतिसर ज्यादा खर्च करते हैं और ज्यादा वड़ी टिप भी देते हैं। बाइबल का यह वाक्य कर्ज के बारे में पूरी तरह सही है। आपने जो बोया है आपको वही काटना पड़ेगा। आप अपने कर्ज की बहुत ज़्यादा कीमत चुकाते हैं, कर्ज मुफ्त में नहीं मिलता, इसमें हमेसा खर्च होता है। क्रेडिट कार्ड लोगों को फिजूल खर्ची के लिए प्रोटसाइद करता है। प्लास्टिक कार्ड की बज़े से आप सावधान रहना बंद कर देते हैं। आपको सुरक्षा का जोटा एसास होता है। और आप यह सोचने लगते हैं। मैं यह सोच लूँगा कि बाद में बुगतान कैसे किया जाई। गलत तरह से इस्तेमाल किएगे क्रेडिट कार्ड की बज़े से आप अपनी आर्थिक कब्र अपने ही आतों से खोटते हैं। हमारी संसक्रती में कई कावते हैं जो बताती है कि आपको अपनी कमाई का एक एक पैसा ततकाल खर्च कर देना चाहि आज के लिए जीओ और जो लिखा है वह होकर रहेगा सुख के कुछ आयक अल्पनिक नुस्के हैं। क्या यह समझदारी नहीं है कि जीवन के बारे में ज्यादा लंबी सकारात्मक और रचनात्मक योजना बनाई जाई। माइक्रो एकोनोमिक सोचें, सोचें मेरे लिए क्या सर्वस्रेष्ट है। दसकों से मैं एक सूपर मिलेनियर से गैराई से जुड़ा हूँ, सतासी साल की उमर में उनकी संपति 40 करोड डालर से ज्यादा है। इतनी प्रचूर दोलत के बावजूद उनकी जीवन सेली ऐसाधान रूप से साधगी पूर्ण है। याट भी नहीं, प्राइवेट हवाई जाज भी नहीं, सिर्फ 24 गंटे की एक नोकरानी। उनका प्रमुख आर्थिक लक्षे पैसा कमाना है, क्योंकि मुझे इसमें आनंद आता है। और मैं जितना अधिक कमाता हूँ, मैं दूसरों की उतनी ही ज़्यादा बलाई कर सकता हूँ। वे परोपकार के कमों में उदार हैं और बहुत से लोगों की मदद करते हैं। ज्यादातर बार उनका स्रे लिए विना। मेरे यह दूलतमन मित्र एक गरीब परिवार में पैदा हुए थे। इसलिए उन्होंने प्रचूर दूलत हासिल करने का सफर सुन्य से शुरू किया। परंतु वे अक्सर मुझसे कहते हैं, मेरे माता पिता ने मुझे धार्मिक से दांत सिखाए। और मुझे पैसे कमाने के जितने अच्छे विचार बाइबल से मिले, उतने बाकी सब पुस्तकों को मिला कर भी नहीं मिले। मेरे दोस्त और मैंने दोलत इकठी करने के रहशे पर गंटों तक चर्चा की, यहां पर एक सला दी जा रही है, जो आज लागू होती है, आप चानते हैं, उन्होंने कहा, मैं 45 साल का हो गया था, तब जाकर मुझे पता चला कि माइक्रो और मैक्रो एकोनोमिक शब्दों का क सिदान्तों का प्रियोग कर रहा था, देखिए, अधिकांस लोग हेडलाइन पढ़ते हैं, वे हर दिन बिजनस न्यूज सुनते हैं, वे सोचते हैं कि दिन प्रते दिन के उतार चड़ाओ मैक्तो पूर्ण है, मेरे साथ ऐसा नहीं है, लोग सोचते हैं कि उनका आर्थिक प उचाल आ रहा है, तो वे सोचते हैं कि उन्हें इसका लाब मिलने वाला है, यह मुर्खता पूर्ण है, मेरे मित्र ने आगे कहा, मैं अमेरिकी अर्थवेवस्ता, यूरोपियन अर्थवेवस्ता या विस्वेवस्ता की चिंता नहीं करता, मैं अपनी अर्थवेवस्ता की कभी ज्यादा ध्यान नहीं दिया मैं हर स्थिति के तरक को देखता हूं तरक ने मुझे 50 के दसक में बता दिया था कि 20 सदी का उत्रार्द दक्षन और दक्षन कैलिफोर्निया का है इसलिए मैंने अटलांटा डलास और सेंड येगो में रियल इस्टेट में निवेज किया उन उन्होंने आगे कहा चाहे अर्थ व्यवस्ता की हालत कैसी भी हो समझदार लोग पैसे कमा लेते हैं और मुर्ख अच्छे से अच्छे समय में भी अपना पैसा गवा देते हैं सिर्फ इसलिए कि दूसरे लोग आर्थिक रूप से बिमार हैं यह जरूरी नहीं है कि आप भी बिमार होने वाले हैं बूरी से बूरी महामारी में भी सिर्फ कुछ पर्दिसत को ही मरते हैं यहीं मंदी के बारे में सही है अधिकांस कंपनिया बच जाती है और सरुश्रेष्ट कंपनिया हामेसा बहतर हो जाती है स्वर्ण के बारे में क्या मैंने पूछा मेरे दोस्त ने जवाब दिया मैं आपको ठीक ठीक तो यह नहीं बता सकता कि सोना अगले साल कितना कमा कर देगा या अगले पांच साल में भी कितना कमाईगा परंतु मैं यह बात जानता हूँ लंबे समय में हमारे यहां हमेशा मुद्रास्पिती रही है और स्वर्ण की कीमत हमेशा सस्ते धन के साथ बढ़ी है मुझे याद है मैंने पढ़ा था कि हमने मैनहटन के लिए इंडियन्स को 25 डालर मुल्या के मनके दिये थे मैं इसे जिस निगा से देखता हूँ उस हिजाब से इंडियन्स के लिए यह फाइदे का सोदा था अगर मैंने इन 25 डालरों को 1626 में यानि जब हमने यह टापू खरीदा था तब निवेस किया होता और मुझे इस पर 15 परतिसत का ही चक्रवर्ति ब्याज मिलता तो मेरे पास इतना अधिक धन होता जितनी आज इस टापू की कीमत भी नहीं है आपने स्वर्ण के बारे में पूछा था जब रुजबेल्ट ने हमें स्वर्ण मांदंड से बाहर निकाला था तो इसकी कीमत 35 डालर परति योंस रखी गई थी जब मुद्रा स्विती हम पर दुबारा कसकर परहार करेगी तो सोने में एक बार फिर उच्छा लाएगा आप यह कह रहे हैं कि मुद्रा स्विती जारी रहेगी मैंने पूछा अरे हाँ उन्होंने स्पस्ट किया यह तो सोना ही है परंतु यह हमेशा जटकों में आती है यह कभी 5 या 11 परतिसक परतिवर्स की तरह स्थिर नहीं रहती कुछ काल खंडों के दोरान यह बिलकुल भी नहीं होगी या बहुत कम होगी शायद डिफलेशन भी हो परंतु हर दसक में एक बार उचाल आएगा बहराल मुद्रस पितिगी मुझे कोई चिंता नहीं होती अच्छे निवेस हमेशा मुद्रस पितिगी दर से अधिक धन कम आते हैं किसी वस्तु में निवेस करने से पहले मैं हमेशा कम से कम दो कई बार तीन या चार लोगों की राहे लेता हूं मैं सुनता हूं परंतु मैं हमेशा अपने निड़ने खुद लेता हूं मैं सोचता हूं कि यह मेरा पैसा है और यही काम करने में मुझ سے ज़्यादा रूची किसी दूसरे की नहीं हो सकती सबक माइक्रो एकोनुमी के संदर्म में सोचें सोचें कि आपके लिए क्या सर्वस्रेष्ट है कभी भी कोई काम खास कर धन का निवेश सिर्फ इसलिए ने करें क्योंकि दूसरे लोग ऐसा कर रहे है सला लें परंतु अपने निर्णे खुद लें कुझी पांस आने वाले स्वर्ण यूग में सहवागी बने हर यूग अवसर से भरा होता है परंतु बविश्य कभी इतने अधिक लोगों के लिए इतना आशापून नहीं था हम सच्चे स्वर्ण यूग के लांचिंग पैड़ पर खड़े हैं संसार उन गोड़ों की तरह है जो रोमान्चक और इनामी दोड़ के लिए तयार है इसके कारण ये है विश्व स्तिर्य आर्थिक सहयोग देश अब आर्थिक रूप से एक दूसरे पर अधिक निर्वर होते जा रहे हैं वस्तुओं और सेवाओं के बढ़ते विश्व व्यापार का मतलब यह है कि देश अपनी योग्यताओं जलवाईयू तकनिकी या संसादन के मान से प्रडेक्ट के उत्पादन में विश्व सग्यता का लाब उठा सकते हैं विश्व अर्थ्व्याउस्ता के सहयोग का एक महत्पूर्ण परिणाम यह होगा कि उत्पादक्ता बहुत बढ़ जाएगी अच्छी चीजें ज्यादा होगी जिनका लोग आनंद ले सकेंगे बढ़ती आर्थिक अंतर निर्वरता का एक और लाब होगा युद्ध की आशंका में कमी जिस तरह एक दूसरे की जुरूर्थ होने पर लोग आपस में नहीं लड़ते उसी तरह एक दूसरे पर निर्वर्देश भी युद्ध नहीं करेंगी जनसंख्या में व्रदी होती रहेगी दुवित्यवी सुजित के बाद रहद आर्थिक विस्तार का प्रमुक कारण जनसंख्या व्रदी थी 1945 से 85 के दोरान अमेरिकी जनसंख्या में 10 क्रोड की व्रदी हुई अधिक लोगों का मतलब था अधिक स्कूल, अधिक घर, चर्च, सडकें, पुस्तकें, मनोरंजन, मेडिकल सुईदाईं वे सभी प्रडेक्ट जिनकी लोगों को आवशिक्ता होती है कुछ लोग मैसूस करते हैं कि जनसंख्या व्रदी गलत है निराशावादी, पराजयवादी और दोस्दर्सी कहते हैं कि अमेरिका पहले से ही अतीज जनसंख्या का शिकार है उनके अनुसार हमारी भूमी, जल, भोजन, वाईयू और अच्छे जीवन के लिए आवशिक तक तो धीरे-धीरे कम होते जा रहे हैं इन ओचे नकारात्मक विचारों को अपने मस्दिस्क को दुशित ने करने दें 40-50 करोड लोगों की जनसंख्या होने पर भी अमेरिका को तीन या चार दस्कों में कोई समश्या नहीं आएगी इन तत्यों पर विचार करें पहला 1885 में जनसंख्या 9 करोड थी और 1985 में यह 24 करोड हो गई फिर भी पहले से कम एकर जमीन पर खेती की गई और लोगों को बेहतर कपड़े, बेहतर भोजन और बेहतर आवास मिले आज भूग का अस्तितव एक राजनेतिक समश्या है भूग अब उत्पादन, अर्थसास्तर और टेक्नोलजी की समश्या नहीं है दूसरा, हर अमेरिकी पुरुष, महिला और बच्चे के लिए 10 सेकर से अधिक भूमी उपलब्द है तीसरा, अगर लोग अधिक जनसंख्या गनातव वाले इलाके में रहते हैं तो एसा इसलिए है क्योंकि वे वहां रहना चाते हैं इसलिए नहीं क्योंकि उनके पास कहीं और रहने की जगए नहीं है चौथा, दुनिया की पिछे तर परतिसत भूमी पानी से डखी है अगर हमें इसकी जरूरत पड़े तो हमारे पास एसी टेकनोलजी उपलवद है जिसके द्वारा हम नमक और अन्य ऐसुदियां दूर करके उस पानी का उप्योग कर सकते हैं उन लोगों के लिए महान अवसरूपलवद है जो जन्संग के अवरदी को सकारात्मक रूप से देखते हैं टेकनोलजी में विस्तार होगा टेकनोलजी पहले से ही एक प्रमुखुद्योग है परंतो इसकी संभावना के संदर्ब में यह अब भी एक शिशू है जनेटिक इंजिनिरिंग सोर और वायूर जा रोग उन मुलन तथा बचाओ वे गहन अंतरिक्ष दोहन जैसे क्षित्रों में करियर, बिजनेस और निवेस की महान संभावनाई तेजी से बढ़ रही है टेक्नोलजी की मदद से हम अंतरराष्टी ये हाईवे सिस्टम बना पाएंगे ओसर जीवनायू 95 वर्सिया इससे अधिक हो जाएगी इतना ही नहीं आने वाले दसकों में और भी बहुत कुछ है वे दसक जो आपके बविश्य को सीधे प्रभावित करेंगे मानविय इच्छें तब भी संतुष्ट नहीं होगी एडम स्मित ने दो सदी पहले हमें यह अवधारणा दी थी सभी मानविय इच्छें संतुष्ट नहीं की जा सकती यह आज भी उतना ही सच है जितना की यह बहुश्य में होगा यात्रा पर विचार करें जो अवस्षर के दरजनों क्षेत्रों में से एक है लोग देश के अलग-अलग प्रांतों या दूसरे देशों में ब्रह्मन की अपनी इच्छाओं को संतुष्ट नहीं कर पाते सो में से सिर्फ एक अमेरिकी ने पिछले साल अमेरिका से बाहर की यात्रा की और जितने ज़्यादा लोग यात्रा करते हैं, वे उतनी ही ज़्यादा यात्रा करना चाते हैं। हालांकि अंतराष्टे प्रेटन ने पिछले साल सबसे उंचा रिकार्ड बनाया, परंतु यह संभव है कि अगले दो दस्कों में यह कम से कम पांच गुना बढ़ जाएगा। सामने खड़ा होने के बावजूद उसके प्रती अंदे थे। उसी तरह अधिकांस लोग आज भी स्वर्ण यूप को नहीं देख पाएंगे। जब तक कि लाव उठाने के लिए बहुत देर नहीं हो जाई। किसी बच्चे को यह समझाना मुश्किल है कि पिछले 40 सालों के परचूर आर्थिक विकास और सामजिक बेहतरी के बाद आज कोई गरीब कैसे हो सकता है। बविश्य में व्यक्तिकत गरीबी को समझाना और भी ज्यादा कठिन हो जाएगा। अभी हाल निरने लें कि आप अपने प्रियजनों और अपने लिए एक अद्बुत बविश्य बनाएंगे। समरदी की इन कुझियों का इस्तेमाल करें। पहला दोलत इकठी करने का पूर्ण संकल्ब करें। शुरुवात करने का समय अभी है। तब नहीं जब आपकी तनखोएं बढ़ेंगी या जब आपका खर्च बहुत कम होगा। इसी समय शुरुवात करें। दूसरा अपने आर्थिक सोतंदर्था का टेक्स दें। टेक्स चुका कर खुद को दोलत का पासपोर्ट दिलाएं। तीसरा जो भी आप कमाते हैं उसे अधिक्तम कर दें। फिजूल खर्चें ने करें। यह सोचें कि पूरुसकार और त्याग में आनंद है। चोथा स्मार्ड तरीके से कर्ज लेना सीखें और मुर्खता पूर्ण कर्ज से बचें। पांचवाँ यह सोचें कि आप किस तरह सम्रद होंगी। यह नए सोचें कि अर्थ व्यवस्ता किस तरह सम्रद होगी। चटा आने वाले स्वर्ण युग में सहबागी बने। सर्वय स्रेष्ट समय आने ही वाला है। धन्यवाद। आपका दिन शुब हो।